हेलो एवरीवन, आज के इस सेशन में हम class 8 science के फोर्टीन्थ चैप्टर को स्टार्ट करने जा रहे हैं and that is chemical effects of electric current. Previous sessions में हमने class 8 science के थर्टीन्थ चैप्टर साउंड को कर लिया है पूरा फिनिश कंप्लीट। उस चैप्टर के हर एक टॉपिक को हमने एकदम डिटेल में जाकर के डिस्कस कर लिया है। एक्सरसाइज क्वेश्चंस भी हम सॉल्व कर चुके हैं और तो और इन टेक्स्ट एक्टिविटीज़ को भी हम कर चुके हैं डिस्कस, यानी कि अपना चैप्टर नंबर 13 होता है पूरा फिनिश कंप्लीट। तो अब फाइनली बारी आती है एक न्यू चैप्टर को स्टार्ट करने की, चैप्टर नंबर 14 को स्टार्ट करने की। तो आज के सेशन में हम करने क्या वाले हैं, बेसिकली हम ये देखेंगे कि इस न्यू चैप्टर के अंडर हमें कौन-कौन से नए टॉपिक्स पढ़ने हैं, समझने हैं। सो आई होप आज के सेशन का जो टारगेट है वो सभी बच्चों को है एकदम क्लियर। तो एक काम करते हैं ना, जल्दी से आज के सेशन को हम स्टार्ट कर लेते हैं। So this is Vibhuti Khare, welcome to Magnet Brains, जहाँ पे आपको सभी चैप्टर्स के वीडियो लेक्चर्स मिलते हैं बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। यानी कि Magnet Brains में आपको दो चैप्टर्स पढ़ने के बाद किसी भी तरह का पेमेंट करने की या पैकेज परचेज करने की रिक्वायरमेंट बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि Magnet Brains आप सब तक पहुँचा रहा है क्वालिटी एजुकेशन बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। तो इसी अच्छी बात से हम स्टार्ट कर लेते हैं आज का हमारा सेशन एक नए चैप्टर के साथ। नया चैप्टर कौन सा है हमारा? Chemical effects of electric current. तो इस चैप्टर को हम स्टार्ट कहाँ से करेंगे? इसके फर्स्ट टॉपिक के साथ। और फर्स्ट टॉपिक कौन सा होगा? Do liquids conduct electricity. अब देखो ऐसा है कि ये जो हमारा class 8 science का जो सिलेबस है ना, इस सिलेबस में हमने कुछ ऐसे सॉलिड्स को डिस्कस किया है जो कि क्या करते हैं, Electric Current को कंडक्ट करवाते हैं। और वो सब्सटेंसेस जो कि Electric Current को कंडक्ट करवाते हैं उन्हें हम क्या बोलते हैं, कंडक्टर्स बोलते हैं। और जो नहीं करवाते हैं उन्हें हम क्या बोलते हैं, इंसुलेटर्स बोलते हैं। वही कंडक्टर का काम क्या है? कंडक्टर का काम यह है कि जब Electric Current उसके थ्रू पास करेगा तो वो उसको पास होने दे। मतलब फॉर एग्जांपल मैं एक कंडक्टर हूँ, तो अगर मेरे पास यहाँ से Electric Current आएगा तो इस Electric Current को मैं welcome करूँगी और अपने थ्रू इस Electric Current को मैं पास होने दूंगी, ताकि ये Electric Current मुझसे होते हुए कहाँ चला जाए, आगे चला जाए। तो यहाँ से Electric Current आ रहा था, मेरे अंदर गया और फिर मेरे अंदर जाकर के ये अपने रास्ते निकल गया। यानी कि जब Electric Current मेरे अंदर आया तो उसके फ्लो को मैंने रोका नहीं। तो हमारे कंडक्टर्स एग्जैक्टली ऐसे ही होते हैं कि जब Electric Current उनके थ्रू पास होता है तो वो उसे पास होने देते हैं, रोकते नहीं, उसके पैसेज को वो अलाउ करते हैं। और इंसुलेटर्स इसके ऑपोजिट होते हैं, यानी कि वो Electric Current अगर उनसे पास होना भी चाहेगा तो वो पास नहीं होने देते हैं, वो उसे रोक लेते हैं कि तुम जहाँ से आए हो ना वहीं रहो, आगे जाने की ज़रूरत नहीं है। कंडक्टर्स क्या करेंगे, Electric Current को, अ, बेसिकली अपने अंदर से पास होने देंगे और फिर उसको आगे भी भेज देंगे, रोक के नहीं रखते हैं। इतना समझ में आया? तो मैं आपसे ये बताना चाह रही थी कि class 8 science के सिलेबस में हमने कुछ ऐसे सॉलिड्स को डिस्कस किया है जो कि क्या होते हैं, कंडक्टर्स होते हैं, यानी कि Electric Current को कंडक्ट करवाते हैं। अब आप बोलोगे कि मैम ऐसे कौन से सॉलिड्स के ऊपर हमने डिस्कशन किया है, तो भाई ज़रा याद करो class 8 science का fourth chapter materials, metals and non metals. वहाँ पे मैंने आपको समझाया था कि हमारे जो मेटल्स होते हैं they are very good conductors of electricity, यानी कि मेटल्स क्या करते हैं, बहुत ही आसानी से, बहुत ही प्यार से Electric Current को कंडक्ट करवाते हैं अपने थ्रू। वहीं हमारे जो नॉन मेटल्स होते हैं they are very poor conductors of electricity, यानी कि हमारे पास अगर फॉस्फोरस है, सल्फ, सल्फर है, तो ये दोनों क्या है, नॉन मेटल्स ही है ना, तो इनके थ्रू अगर Electric Current पास होना चाहेगा तो ये दोनों पास नहीं होने देंगे। हाँ, कुछ एक्सेप्शंस भी होते हैं, फॉर एग्जांपल ग्रेफाइट है ना, ग्रेफाइट हम बोलते हैं कि अरे हमारे पेंसिल की जो लीड होती है ना, वो किसके बनी होती है, ग्रेफाइट की बनी होती है। और ग्रेफाइट क्या है, एक फॉर्म है कार्बन का। कार्बन क्या है, एक नॉन मेटल है। तो देखा जाए तो हमारे नॉन मेटल्स क्या होते हैं, they are poor conductors of electricity. लेकिन फिर भी उसी नॉन मेटल कार्बन का क्या बना है, ग्रेफाइट बना है, और वो ग्रेफाइट क्या करता है, Electric Current को कंडक्ट करवाता है। कैसे, तो अगर आपको याद हो तो हमने एक इलेक्ट्रिक सर्किट जो है ना बनाया था। उस सर्किट में हमारे पास एक बल्ब था, एक हमारे पास सेल था या बैटरी थी, और हम बोल सकते हैं कि एक स्विच भी था, और इन तीनों को ही कनेक्ट करने के लिए हमने क्या करा था, वायर का यूज़ किया था। और इसके अलावा जब हम उस you know switch को ऑन करते थे तो हमारा जो पूरा इलेक्ट्रिक सर्किट है वो कंप्लीट हो जाता था, और कंप्लीट होने से जो बल्ब हमने लगा करके रखा है वो बल्ब बेसिकली ग्लो करने लगता था, ठीक है। और जैसे ही हम स्विच ऑफ करते हैं उस इलेक्ट्रिक सर्किट का, तो जो सर्किट है वो ब्रेक हो जाता है। भाई जब सर्किट कंप्लीट होगा तब Electric Current प्रॉपरली फ्लो होगा वायर्स के थ्रू, और जिसके कारण जो बल्ब है वो ग्लो करने लगेगा। लेकिन अगर हमने स्विच ऑफ कर दिया, इसका मतलब क्या कि हमने इलेक्ट्रिक सर्किट को बीच में से तोड़ दिया है, काट दिया है, तो काटने पे क्या होगा, Electric Current फ्लो नहीं हो पाएगा, और अगर Electric Current फ्लो नहीं होगा तो फिर बल्ब कहाँ से जलेगा। अब ये तो एक बहुत ही you know basic सा हमने इलेक्ट्रिक सर्किट लिया था कि बल्ब है, बैटरी है या सेल है और एक स्विच है। फिर इसके बाद में हमने क्या करा था, ये देखने के लिए कि ग्रेफाइट एक अच्छा कंडक्टर होता है इलेक्ट्रिसिटी का या नहीं होता है, इसके लिए हमने क्या करा था, पेंसिल की जो लीड है ना उसको भी हमने अपने, अ, उस इलेक्ट्रिक सर्किट में इंसर्ट कर लिया था, इंक्लूड कर लिया था। फिर जैसे ही हम स्विच ऑन कर रहे थे तो ऑन करने पर क्या हो रहा था, बल्ब जल रहा था। बल्ब के ग्लो करने का क्या मतलब है, बल्ब का ग्लो, अ, बेसिकली वो ये इंडिकेट कर रहा है कि जो सर्किट है वो कैसा है, कंप्लीट है। कंप्लीट कैसे हुआ, हमने तो बीच में पेंसिल की लीड फंसा के रखी थी। सर्किट कंप्लीट इसलिए हुआ क्योंकि वो पेंसिल की लीड क्या कर रही थी, Electric Current को फ्लो होने दे रही थी अपने थ्रू। ऐसा नहीं कि सपोज मैं एक क्या हूँ, पेंसिल की लीड हूँ, अब मेरे पास यहाँ से Electric Current आ रहा है, मेरे अंदर जाएगा, अब क्या होगा, ऐसा नहीं होगा कि मैं इस Electric Current को रोक लूंगी, मैं इसको आगे नहीं जाने दूंगी। भाई मैं पेंसिल लीड हूँ, मैं किसकी बनी हूँ, ग्रेफाइट की बनी हूँ, तो मैं क्या करूँगी, यहाँ से जो भी Electric Current आ रहा होगा मेरे अंदर, उस Electric Current को मैं आगे भेज दूंगी। तो एग्जैक्टली यही काम होता है ग्रेफाइट, अ, से बनी पेंसिल लीड का। तो पेंसिल लीड का जो इंसर्शन है हमारे, इलेक्ट्रिक सर्किट में उस इंसर्शन से क्या हो रहा है, इलेक्ट्रिक सर्किट जब हम स्विच ऑन करेंगे तो वो पूरा सर्किट कंप्लीट हो जाएगा और फिर बल्ब ग्लो करने लगेगा। और अगर जब हम स्विच ऑफ कर देंगे तो फिर सर्किट ब्रेक हो जाएगा और फिर इसके बाद में बल्ब ग्लो करना बंद कर देगा। तो सीधी सी बात है, हमने अपने चैप्टर नंबर फोर में मेटल्स एंड नॉन मेटल्स वाले चैप्टर में हमने ये बात अच्छी तरीके से समझ ली है कि हमारे मेटल्स क्या होते हैं, they are good conductors of electricity and non metals क्या होते हैं, they are poor conductors of electricity. कुछ एक्सेप्शंस है जैसे कि मैंने आपको बताया ग्रेफाइट के बारे में। तो हमारे मेटल्स क्या होते हैं, मेटल्स जनरली सॉलिड ही तो होते हैं ना। कुछ हमारे पास मेटल्स ऐसे होते हैं जो कि रूम टेम्परेचर पे या रूम टेम्परेचर से स्लाइटली अबव टेम्परेचर पे वो लिक्विड स्टेट में पाए जाते हैं। फॉर एग्जांपल मरकरी, मरकरी हम बोलते हैं कि एक ऐसा मेटल है जो कि रूम टेम्परेचर पे एक ऐसा होता है, लिक्विड होता है। थर्मामीटर का पारा आपको याद है कि नहीं याद है? थर्मामीटर में डिजिटल वाले नहीं, जो हमारे ट्रेडिशनल ओल्ड फैशन थर्मामीटर होते हैं उनकी बात कर रही हूँ मैं। तो उनमें आप बोल सकते हो कि एक जो सिल्वर सिल्वर कलर का जो फ्लूइड होता है वो क्या है, बेसिकली मरकरी ही है। तो कहने को तो मेटल है लेकिन फिर भी रूम टेम्परेचर पे कैसा होता है, लिक्विड स्टेट में पाया जाता है। तो कुल मिलाकर के हम कंक्लूजन क्या निकाल सकते हैं कि हमारे मेटल्स क्या होते हैं, जनरली सॉलिड होते हैं और सॉलिड होते हुए भी वो क्या है, they are good conductors of electricity. लेकिन इस चैप्टर में हम क्या करने वाले हैं, इस कंडक्ट इस चैप्टर में हम कुछ ऐसे लिक्विड्स के बारे में बात करने वाले हैं जो कि इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करते हैं। अभी तक हमारे दिमाग में यही बैठा होता है कि सॉलिड्स ही क्या करेंगे, Electric Current को कंडक्ट करवाएंगे, तभी तो हमारे घरों के जितने भी बिजली के तार होते हैं, घरों के क्या बाहर के भी आप देख लोगे, जितने भी हमारे इलेक्ट्रिकल वायर्स होते हैं वो सब किसके बने होते हैं, मेटल्स के ही तो बने होते हैं ना, कॉपर वगैरह के ही तो बने होते हैं। तो कहीं ना कहीं चैप्टर नंबर फोर को पढ़ करके हमारे दिमाग में यही था कि हाँ मेटल्स सॉलिड्स, सॉलिड्स क्या करेंगे, Electric Current को कंडक्ट करवाएंगे, है ना। सॉलिड्स करवा सकते हैं, सॉलिड्स हो सकते हैं इलेक्ट्रिकल कंडक्टर, वो सॉलिड्स भी कौन से वाले, मेटल्स। लेकिन क्या कभी आपने लिक्विड्स के बारे में सोचा था कि हमारे लिक्विड्स भी क्या कर सकते हैं, इलेक्ट्रिकल कंडक्टर्स बन सकते हैं और इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करवा सकते हैं? अरे बिल्कुल करवा सकते हैं। तो आज के आप बोल सकते हो कि हमारा ये जो चैप्टर है ना, नया चैप्टर, इस चैप्टर में हमें यही चीज़ें पढ़नी है कि अब हम बात करेंगे कुछ ऐसे लिक्विड्स के ऊपर जो कि क्या कर सकते हैं, Electric Current को कंडक्ट करवा सकते हैं। तो हमारे चैप्टर का फर्स्ट टॉपिक यही होगा कि क्या लिक्विड्स इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करते हैं? हाँ बिल्कुल करते हैं। इस सवाल का जवाब तो मैंने आपको आज के इसी सेशन में दे दिया है, ठीक है। अब वो कौन से लिक्विड्स होते हैं, कैसे इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करवाएंगे, वो तो हम अपने मेन चैप्टर में ही पढ़ेंगे, ठीक है ना। फिर इसके बाद में फर्स्ट टॉपिक को पढ़ने के बाद में हम आएंगे कहाँ, अपने सेकंड टॉपिक के ऊपर। सेकंड टॉपिक क्या होगा, इंपॉर्टेंट टर्म्स। तो इस पूरे चैप्टर को एकदम प्रॉपरली समझने के लिए आ, हमें कुछ टर्म्स समझने होंगे। कौन से होंगे वो terms? Electrolyte, electrodes and electrolytic cell. क्या आपको इलेक्ट्रोलाइसिस का मतलब पता है? यहाँ पे मैं लिख देती हूँ इलेक्ट्रोलाइसिस। इलेक्ट्रोलाइसिस का मतलब क्या होता है? देखो, लाइसिस का मतलब होता है किसी भी चीज़ को तोड़ना, है ना, किसी भी चीज़ का टूटना। तो लाइसिस मतलब क्या? ब्रेकडाउन। आप यहाँ पे लिख सकते हो लाइसिस का मतलब क्या होता है? ब्रेकडाउन। तो कोई चीज़ टूट रही है, किसी चीज़ का ब्रेकडाउन हो रहा है। कैसे ब्रेकडाउन हो रहा है? तो ये जो वर्ड है ना इलेक्ट्रोलिसिस में इलेक्ट्रो, इलेक्ट्रो का मतलब क्या होता है? ये कहाँ से लिया गया है? Electric Current से लिया गया है ये वर्ड, ठीक है। तो हम बेसिकली यहाँ पे कर क्या रहे हैं? किसी चीज़ को तोड़ रहे हैं, किसी चीज़ का ब्रेकडाउन करवा रहे हैं। कैसे करवा रहे हैं? तो Electric Current को फ्लो करवा करके। आई बात समझ में? तो इलेक्ट्रोलाइसिस क्या है? इलेक्ट्रोलाइसिस हम बोलते हैं कि एक किसी चीज़ का ब्रेकडाउन होता है रिस्पेक्टिव सिंपलर फॉर्म्स में या सिंपलर सब्सटेंसेस में। वो ब्रेकडाउन कैसे होता है? तो जब उस सब्सटेंस में हम क्या करते हैं, Electric Current पास करवाते हैं, तब जाकर के वो चीज़ अपने सिंपल सब्सटेंसेस में या फॉर्म्स में टूटती है। इतना आया समझ में? चलो अब इलेक्ट्रोलाइट की हम बात करते हैं। तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि do liquids conduct electricity, तो हाँ बिल्कुल करते हैं। वो वाले लिक्विड्स जो कि इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करते हैं उन्हें हम क्या बोलते हैं? इलेक्ट्रोलाइट्स बोलते हैं, ठीक है। बेसिक मैं आपको यहाँ पे बता दे रही हूँ, लेकिन डिटेल में तो हम अपने सेकंड टॉपिक के अंडर ही पढ़ेंगे, ठीक है ना। तो वो वाले लिक्विड्स जो कि इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करते हैं उन्हें हम क्या बोलते हैं? इलेक्ट्रोलाइट्स बोलते हैं। इसके अलावा इलेक्ट्रोड्स, अब जैसे कि मैंने आपको बताया कि चीज़ों को तोड़ना है, हमारे जो इलेक्ट्रोलाइट्स हैं ये बेसिकली क्या करने वाले हैं, इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करवाने वाले हैं, है ना। इलेक्ट्रोलाइट्स के बारे में मैंने आपको क्या बताया है कि वो लिक्विड्स हैं जो कि Electric Current को कंडक्ट करवाते हैं। सवाल ये है कि ये Electric Current को कंडक्ट करवाएँगे कैसे? देखो यहाँ पे ना मैं आपको एक बहुत ही मेजर आप बोल सकते हो कि चीज़ बताने जा रही हूँ कि हमारे जो मेटल्स हैं ना वो डेफिनेटली Electric Current को कंडक्ट करवाते हैं, लेकिन उनका जो कंडक्शन है ना वो कुछ अलग तरीके से होता है, और लिक्विड्स जो Electric Current को कंडक्ट करवा रहे हैं उनका कंडक्शन कुछ और तरीके से होता है। मेटल्स जो इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करवा रहे हैं तो वो होता है हमारे इलेक्ट्रॉन्स के कारण। इलेक्ट्रॉन्स के कारण भाई किस जितनी भी हमारे आसपास चीज़ें हैं वो किसकी बनी हुई है? एटम्स की बनी हुई है ना। तो हमारे पास जो मेटल्स हैं, फॉर एग्जांपल हमारे पास कॉपर मेटल है, ठीक है, तो वो कॉपर मेटल किसका बना होगा?
एटम्स का ही बना होगा। तो एटम्स के अंदर क्या होता है? इलेक्ट्रॉन्स, प्रोटॉन्स एंड न्यूट्रॉन्स, बताया था मैंने आपको। तो बेसिकली हमारे जो मेटल्स Electric Current को कंडक्ट करवाते हैं ना, तो वो इलेक्ट्रॉन्स की वजह से करवाते हैं। लेकिन जब हम बात करते हैं लिक्विड्स की, जिनको कि हम क्या बोल रहे हैं, इलेक्ट्रोलाइट बोल रहे हैं, ये जब इलेक्ट्रोलाइट्स Electric Current का कंडक्शन करवाएंगे ना, तो इलेक्ट्रॉन्स की वजह से नहीं करवाएंगे। वो पता है किसकी वजह से करवाएंगे? वो करवाएंगे आयंस की वजह से। बेसिकली जो इलेक्ट्रोलाइट है ना, वो अपने आयंस में टूट जाते हैं और टूटने के बाद आयंस से ही क्या होता है, Electric Current कंडक्ट हो पाता है। अब आप खुद ही बताओ, मैंने आपको क्या को यहाँ पे इलेक्ट्रोलाइसिस के बारे में समझाया ना कि को-, कोई चीज़ टूट रही है, किसी चीज़ का ब्रेकडाउन हो रहा है, तो कैसे हो रहा है? जब हम Electric Current पास करवा रहे हैं तो हमारे पास जो इलेक्ट्रोलाइट्स हैं, अगर उनको इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करवाना है तो क्या करना पड़ेगा, उनको अपने आयंस में टूटना पड़ेगा। और वो टूटेंगे कैसे? जब हम उनको Electric Current सप्लाई करेंगे। और Electric Current सप्लाई करने के लिए कुछ होना तो चाहिए ना, जिसके थ्रू आप क्या करोगे, इलेक्ट्रोलाइट में करंट भेजोगे। तो इलेक्ट्रोड्स आप बोल सकते हो कि कार्बन के दो रॉड्स होते हैं या मेटल के जो दो रॉड्स होते हैं, उन्हें हम बोलते हैं क्या, इलेक्ट्रोड्स। इन इलेक्ट्रोड्स के थ्रू ही इलेक्ट्रोलाइट में Electric Current भेजा जाता है और करंट जा करके इलेक्ट्रोलाइट को तोड़ता है, इलेक्ट्रोलाइसिस होता है। इलेक्ट्रोलाइट किस में टूटता है, आयंस में टूटता है, और यही आयंस क्या करते हैं फिर फर्दर जा करके Electric Current का फ्लो करवाते हैं या उनका कंडक्शन करवाते हैं, ठीक है। और ये पूरी चीज़ जिस अपैरेटस में हो रही होती है उसे हम बोलते हैं क्या, इलेक्ट्रोलिटिक सेल। क्लियर है? चलो फिर इसके बाद में अब जैसे अगर मैं आपसे पूछूं कि एक बात बताओ, मैंने एक जनरलाइज्ड स्टेटमेंट दे दिया कि हमारे मेटल्स क्या होते हैं, they are good conductors of electricity, लेकिन क्या हमारे सभी मेटल्स एक ही लेवल के कंडक्टर्स होते हैं? यानी कि अगर मैं ज़ीरो से टेन की स्केल पे अगर मैं आपको बताऊं कि हमारे जितने भी मेटल्स हैं उनके, उनका जो कंडक्शन है वो टेन नंबर पे ही होता है। यानी कि सपोज मेरे पास चार मेटल्स हैं, कौन कौन से, सिल्वर, गोल्ड, एल्यूमिनियम और जिंक। तो ये क्या चारों के चारों एक ही लेवल पे इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्ट करवाएंगे? ज़ीरो से अगर टेन की स्केल पे अगर देखा जाए इनके कंडक्शन को, तो क्या एल्यूमिनियम भी टेन नंबर की ही पोजीशन पे आएगा या जिंक भी क्या टेन नंबर की पोजीशन पे आएगा? कि सभी का जो कंडक्शन है वो एक ही लेवल का होता है? नहीं, कंडक्शन हम बोलते हैं कि अलग-अलग लेवल का होता है। कुछ ज़्यादा अच्छी तरीके से कंडक्ट करवा पाते हैं Electric Current को, कुछ थोड़े कम त-, अच्छे तरीके से। फॉर एग्जांपल अगर मैं बात करूं सिल्वर की, तो सिल्वर हम बोलते हैं कि एक ऐसा मेटल है जो कि बेहतरीन कंडक्टर होता है Electric Current का। लेकिन अफसोस की बात यह है कि सिल्वर इतना अच्छा कंडक्टर है इलेक्ट्रिसिटी का, लेकिन फिर भी सिल्वर को हम अपने घरों के जो इलेक्ट्रिकल वायर्स हैं उनको, उसको बनाने में यूज़ नहीं कर सकते हैं। क्यों? बहुत महंगा होता है ना भाई सिल्वर, मतलब क्या, चांदी। अब चांदी के आप बिजली के तार बनाओगे तो बहुत दिक्कत होने वाली है। प्लस आप बोल सकते हो कि सिल्वर को, इलेक्ट्रिकल वायर्स में बनाने के लिए कुछ और भी you know परेशानियां आती हैं। इसलिए माना कि वो एक अच्छा कंडक्टर होता है इलेक्ट्रिसिटी का, बेहतरीन कंडक्टर होता है मेटल्स में, अमंग मेटल्स, लेकिन फिर भी उसको हम बिजली के तारों को बनाने में यूज़ नहीं करते हैं। किसको यूज़ करते हैं? तो सिल्वर से एक लेवल कम पे आता है कॉपर। कॉपर को हम यूज़ करते हैं कहाँ? बिजली के तारों को बनाने में। फिर कॉपर से कम अच्छा आ, कौन सा कंडक्टर होता है इलेक्ट्रिसिटी का? गोल्ड। गोल्ड से भी फिर नीचे कौन आएगा? एल्यूमिनियम आएगा। तो कुल मिलाकर के ऐसा नहीं है कि अगर मेटल्स कंडक्टर होते हैं इलेक्ट्रिक करंट के तो सभी के सभी एक ही लेवल पे आते हैं, नहीं, सबका लेवल अपना अलग आ, अपना होता है, अलग अलग होता है। सिमिलरली जब हम बात करेंगे लिक्विड्स की, जो कि क्या करते हैं, इलेक्ट्रिक करंट को कंडक्ट करवाते हैं, वो लिक्विड्स भी क्या हो सकते हैं, अलग अलग हो सकते हैं। हो सकता है कि कुछ लिक्विड्स वीक होते हैं और कुछ स्ट्रांग हो इलेक्ट्रिक करंट को कंडक्ट करवाने में। तो यहाँ पे हम क्या पढ़ेंगे, detection of weak current through a liquid. भाई अगर कोई लिक्विड वीक कंडक्टर होगा इलेक्ट्रिसिटी का, मैं ये नहीं बोल रही हूँ कि वो कंडक्शन करवा ही नहीं रहा है करंट का, करवा रहा है लेकिन वो थोड़ा सा वीक है, तो ऑब्वियस सी बात है वो लिक्विड जो होगा जो करंट कंडक्ट करवाएगा वो कैसा कराएगा, वीक करंट करवाएगा। तो उस वीक करंट को हम कैसे डिटेक्ट कर सकते हैं through flowing through a liquid, ये हम सीखेंगे। यहाँ पे हम कुछ इंटरेस्टिंग एक्टिविटीज करेंगे, ठीक है। फिर इसके बाद में the case of distilled water, tap water, sea water and rain water, इन सभी पानियों को हम क्या करने वाले हैं, समझने वाले हैं कि क्या डिस्टिल्ड वाटर के थ्रू इलेक्ट्रिक करंट फ्लो होगा, क्या टैप वाटर, सी वाटर और रेन वाटर के थ्रू इलेक्ट्रिक करंट फ्लो होगा, होगा तो क्यों होगा, नहीं हो रहा है तो क्यों नहीं हो रहा है, ठीक है। फिर इसके बाद में अपना नेक्स्ट टॉपिक क्या आएगा, chemical effects of electric current. जो इलेक्ट्रिक करंट फ्लो होता है ना, तो उसके कुछ ना कुछ आपको केमिकल इफेक्ट्स देखने को मिलते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पे आपको बताया कि जब इलेक्ट्रोलाइट में इलेक्ट्रिक करंट फ्लो होता है तो इलेक्ट्रोलाइट टूट जाते हैं अपने अपने आयंस में, तो ये केमिकल चेंज हुआ कि नहीं हुआ। तो कुल मिलाकर के आप बोल सकते हो कि जब भी इलेक्ट्रिक करंट फ्लो होता है तो कुछ ना कुछ केमिकल इफेक्ट्स उसके देखने को मिलते हैं। कहीं कलर चेंज हो जाएगा, कहीं कोई चीज़ टूट जाएगी, कुछ ना कुछ देखने को मिलेगा ही मिलेगा। डिटेल में हम उन सभी इफेक्ट्स को पढ़ेंगे कहाँ, अपने इस पर्टिकुलर टॉपिक में। क्लियर है? चलो आगे बढ़ जाते हैं। आगे हमारे पास क्या है, फिर आएगा applications of chemical effects of electric current. अब जो भी हम पढ़ेंगे ना इलेक्ट्रिक करंट के केमिकल इफेक्ट्स, उन केमिकल इफेक्ट्स के भी हम यहाँ पे क्या पढ़ने वाले हैं, एप्लीकेशंस पढ़ने वाले हैं। फॉर एग्जाम्पल इलेक्ट्रोप्लेटिंग। इलेक्ट्रोप्लेटिंग मतलब क्या होता है, देखो एक मेटल के ऊपर ना दूसरे डिजायर्ड मेटल की एक थिन लेयर की कोटिंग कर देना। क्या बोला मैंने? इलेक्ट्रोप्लेटिंग का मतलब क्या होता है कि हमारे पास एक मेटल है, वो हमको अच्छा भी लगता है, उसका हमने कोई चीज़ बना दिया है, ठीक है ना, लेकिन हम एक और मेटल को पसंद करते हैं, तो उस डिज़ायर्ड मेटल की हम क्या करने वाले हैं, एक थिन लेयर चढ़ाने वाले हैं उस दूसरे मेटल के ऊपर। इसे हम क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रोप्लेटिंग। ऐसा क्यों किया जाता है? तो बेसिकली चीज़ों को you know जंग लगने से, मतलब उसमें जंग ना लग जाए, उसको बचाने के लिए। फॉर एग्जांपल हमारे घरों में जो नल लगे होते हैं ना, तो देखा जाए तो वो लोहे वगैरह के ही बने होते हैं, स्टील वगैरह के ही बने होते हैं। अब लोहा स्टील तो भैया बहुत प्रोन होता है रस्टिंग के, कि कुछ जैसे ही you know पानी का कांटेक्ट आया तो उनमें जो है ना जंग लगनी शुरू हो जाएगी। तो भाई नलों का तो काम ही होता है, उनको तो हमेशा क्या करना है, पानी के कांटेक्ट में रहना ही रहना है। तो कुछ ना कुछ तरीका तो निकालना चाहिए ना, निकालना पड़ेगा जिससे कि हमारे जो नल हैं वो ख़राब ना हो, उनका जो लोहा है वो ख़राब ना हो। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, उसके ऊपर क्रोमियम जो कि एक दूसरा मेटल है उसकी कोटिंग कर देते हैं, जिसके कारण हमारे जो नल होते हैं बाथरूम वगैरह के वो बहुत ही बढ़िया तरीके से चमकने लगते हैं, उनमें शाइन आ जाती है और वो रस्टिंग से भी जो है ना प्रिवेंट हो जाते हैं, कोरोजन से भी प्रिवेंट हो जाते हैं। तो कुछ इस तरीके से इलेक्ट्रोप्लेटिंग हम और डिटेल में समझेंगे अपने इस पर्टिकुलर टॉपिक में, और कुछ और एग्जाम्पल्स भी देखेंगे। एक बेसिक एग्जाम्पल तो मैंने आपको दे ही दिया है कि बाथरूम के नलों के ऊपर क्रोमियम की प्लेटिंग की जाती है ताकि जंग ना लगे, प्लस उनमें एक बढ़िया सी शाइन आ जाए, वो अट्रैक्टिव दिखने लगे, ठीक है। फिर इसके बाद में प्योरिफिकेशन ऑफ मेटल्स। अब देखो हमारे जो मेटल्स होते हैं ना, उनको उनकी ओर से निकाला जाता है। अब ओर में तो कई तरह की इम्प्योरिटीज़ भी होती हैं, ओर में मेटल्स तो होते हैं लेकिन मेटल्स के साथ साथ बहुत तरह की इम्प्योरिटीज़ भी होती है। तो कुल मिलाकर के हमारा जो मेटल होता है वो कैसा होता है, इम्प्योर होता है। अब उस इम्प्योर मेटल को प्योर करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, chemical effects of electric current का यूज़ करना पड़ेगा, ठीक है। फिर इसके बाद में production of certain metal from the ores. तो बेसिकली जैसे कि मैंने आपको बताया कि हमारे पास जो मेटल्स हैं, कुछ मेटल्स या मोस्टली मेटल्स जो होते हैं वो अपनी ओर से ही निकलते हैं। तो उनको ओर से निकालने के लिए, एक्सट्रैक्ट करने के लिए, प्रोड्यूस करने के लिए हमें Electric Current के Chemical Effects को यूज़ करना पड़ता है। फिर production of chemical compounds and decomposing chemical compounds. अगर मैं आपसे बोलूँ कि Electric Current का ही यूज़ करके हम क्या कर सकते हैं, कुछ केमिकल कंपाउंड्स को बना सकते हैं, और Electric Current को ही यूज़ करके हम क्या कर सकते हैं, कुछ केमिकल कंपाउंड्स को डिकम्पोज कर सकते हैं। कैसे? पानी सुना होगा आपने, पानी, पानी का फॉर्मूला क्या होता है, H2O। किससे बना होता है पानी? हाइड्रोजन और ऑक्सीजन गैस से। तो जब हम पानी में Electric Current पास करवाते हैं तो पता है क्या होता है, ये टूट जाता है हाइड्रोजन और ऑक्सीजन गैस में। तो नए, दो नई चीज़ें बनी है कि नहीं बनी है? कैसे बनी है? जब आपने एक कंपाउंड को डिकम्पोज किया। भाई डिकम्पोजिशन का मतलब क्या होता है कि जब एक कंपाउंड टूट जाए, उसका ब्रेक डाउन हो जाए किसमें, अपने सिंपलर फॉर्म्स में, अपने सिंपलर सब्सटेंसेस में। तो यहाँ पे भी एग्जैक्टली यही तो हो रहा है कि हमारे पास पानी है, ये पानी क्या कर रहा है, जैसे इसमें हम Electric Current फ्लो करवाएंगे ये टूट जाएगा किसमें, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन गैसेस में। तो कुल मिलाकर के यहाँ पे आप बोल सकते हो कि कंपाउंड का डिकम्पोजिशन हुआ है कैसे, बाय Electric Current. सिमिलरली हमारा जो NaOH होता है, सोडियम हाइड्रोक्साइड, ठीक है, कॉस्टिक सोडा, उसको बनाने के लिए भी हम क्या करते हैं, Electric Current का ही यूज़ करते हैं। तो इसीलिए यहाँ पे बोला गया है कि कुछ केमिकल कंपाउंड्स के डिकम्पोजिशन के लिए और कुछ केमिकल कंपाउंड्स के प्रोडक्शन के लिए हमें Electric Current की ज़रूरत पड़ती है। तो डिकम्पोजिशन का तो मैंने आपको एक एग्जाम्पल दे दिया है और प्रोडक्शन का भी मैंने आपको एक एग्जाम्पल दिया है कि जो सोडियम हाइड्रोक्साइड होता है, जो कि एक स्ट्रॉन्ग बेस भी है, तो उसको बनाने के लिए हमें Electric Current चाहिए होता है। इतना कुछ पढ़ने के बाद में अल्टीमेटली हम पहुंच जाएंगे कहाँ, अपने इस चैप्टर के लास्ट टॉपिक के ऊपर, जो कि क्या होगा, exercise questions and in text activities, आपकी एनसीईआरटी बुक के। तो बेसिकली ये चैप्टर बहुत बड़ा नहीं है, बहुत ही डिफिकल्ट नहीं है, छोटा सा सिंपल सा ये चैप्टर है। उम्मीद करती हूँ कि आज के सेशन में मैंने आपको जो भी बातें बताई हैं वो सभी बातें आपके दिमाग में गई होंगी, आपको समझ में आई होंगी और आपको समझ में आया होगा कि इस चैप्टर में हम प्रोसीड कैसे करने वाले हैं, इस चैप्टर में हमें क्या-क्या पढ़ना है, कैसे कैसे पढ़ना है, ये सबको क्लियर हो गया होगा। तो भाई आज के सेशन के लिए बस इतना ही, मतलब इस सेशन के लिए बस इतना ही। अब हम मिलेंगे कहाँ, अपने नेक्स्ट सेशन में, और नेक्स्ट सेशन में प्रॉपरली इस चैप्टर को हम स्टार्ट करेंगे। कैसे स्टार्ट करेंगे, तो इस चैप्टर के फर्स्ट टॉपिक के साथ कि do liquids conduct electric. Hello everyone, आज के सेशन में हम class 8 science के fourteen chapter chemical effects of electric current का फर्स्ट टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं, and that is do liquids conduct electricity, यानी कि क्या हमारे लिक्विड्स इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करते हैं। प्रीवियस सेशन में इस चैप्टर का इंट्रोडक्शन हमने देख लिया है, हमें ये समझ में आ गया है कि इस चैप्टर के अंडर हमें कौन-कौन से टॉपिक्स पढ़ने हैं, समझने हैं, डिस्कस करने हैं। तो अब फाइनली बारी आती है इस चैप्टर के फर्स्ट टॉपिक को डिस्कस करने की। कौन सा है वो फर्स्ट टॉपिक? यही तो है, do liquids conduct electricity. So I hope आज के सेशन का जो टारगेट है वो सभी बच्चों को है एकदम क्लियर। तो एक काम करते हैं ना, जल्दी से आज के सेशन को हम स्टार्ट कर लेते हैं। So this is Vibhuti Khare, welcome to Magnet Brains, जहाँ पे आपको सभी चैप्टर्स के वीडियो लेक्चर्स मिलते हैं बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। यानी कि Magnet Brains में आपको दो चैप्टर्स पढ़ने के बाद किसी भी तरह का पेमेंट करने की या पैकेज परचेज करने की रिक्वायरमेंट बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि Magnet Brains आप सब तक पहुंचा रहा है क्वालिटी एजुकेशन बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। तो इसी अच्छी बात से हम स्टार्ट कर लेते हैं आज का हमारा ये सेशन, और इस नए सेशन में हम प्रॉपरली अपने न्यू चैप्टर को स्टार्ट करने जा रहे हैं इसके वेरी फर्स्ट टॉपिक के साथ। फर्स्ट टॉपिक कौन सा है? Do liquids conduct electricity.
तो बेसिकली ये एक सवाल ही तो है आपके लिए कि क्या हमारे लिक्विड्स इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करते हैं। तो इस सवाल का जवाब भी आपको इस सेशन में मिलने वाला है। वैसे तो मैं आपको प्रीवियस सेशन में, इंट्रोडक्शन वाले सेशन में एक हिंट दे ही चुकी हूँ, लेकिन हाँ, प्रॉपरली आज के इस सेशन में हम इस सवाल का जवाब पता करने वाले हैं, समझने वाले हैं। अब देखो यहाँ पे क्या लिखा गया है कि we have learned that some solid materials allow electric current to pass through them, whereas others do not allow electric current to pass through them. तो भाई ये हमने पहले भी पढ़ा हुआ है कि कुछ हमारे पास सॉलिड मटेरियल्स होते हैं जो कि Electric Current को अपने थ्रू पास होने देते हैं। वहीं हमारे पास कुछ ऐसे सॉलिड मटेरियल्स भी होते हैं जो कि Electric Current को अपने थ्रू पास नहीं होने देते। फॉर एग्जांपल, मैं एक ऐसा सॉलिड मटेरियल हूँ जो कि Electric Current को पास नहीं होने देना चाहता है। फॉर एग्जाम्पल, यहाँ से Electric Current आ रहा है मेरे अंदर, ठीक है ना, Electric Current मेरे अंदर भी गया, लेकिन अब मेरे अंदर ये जो Electric Current है ना, इसको मैं अपने बॉडी के बाहर निकलने नहीं दूंगी, इसको मैं आगे जाने नहीं दूंगी। तो Electric Current आप बोल सकते हो कि उसका जो फ्लो है वो रुक गया कि नहीं रुक गया। अच्छा खासा आ रहा था Electric Current यहाँ से, जाना उसको वहाँ था, लेकिन बीच में मैं आ गई। मैं कौन हूँ? एक ऐसा सॉलिड मटेरियल जो कि Electric Current को फ्लो नहीं होने देना चाहता है। तो जो भी Electric Current यहाँ से आएगा, आ करके बेचारा रुक जाएगा, वो आगे बढ़ ही नहीं पाएगा, है ना। तो बेसिकली Electric Current का फ्लो क्या हो चुका है, रुक चुका है, उसमें बाधा आ गई है उसके फ्लो में, ठीक है। और वहीं हमारे पास कुछ ऐसे सॉलिड मटेरियल्स भी होते हैं जो कि Electric Current को बहुत ही स्मूथली पास होने देते हैं खुद से। फॉर एग्जांपल, अब मैं एक ऐसा सॉलिड मटेरियल हूँ जो कि क्या करने वाला है, Electric Current को पास आ, होने देता है, ठीक है। फॉर एग्जांपल, यहाँ से एक Electric Current आया, मेरे अंदर गया। अब मेरे अंदर Electric Current आ तो गया है, अब इस Electric Current का क्या होगा? कुछ नहीं होगा, ये Electric Current मुझसे होते हुए बाहर निकल जाएगा। तो मैंने यहाँ पे Electric Current को रोका नहीं है फ्लो होने से। यहाँ से अच्छा खासा Electric Current आ रहा था, आते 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 मेरे अंदर गया, मुझसे, या बोल सकते हो कि मेरे बॉडी के थ्रू अब ये Electric Current आप बोल सकते हो कि पास होने वाला है, मुझसे बाहर निकलने वाला है। तो यहाँ से आ रहा था Electric Current और यहाँ चला गया। कैसे चला गया? तो मुझसे होते गया, मेरी बॉडी के थ्रू होते हुए गया। तो मैंने Electric Current को रोका नहीं है कि भाई तुम रुक जाओ, आज के बाद आगे तुम बढ़ोगे नहीं, नहीं, बिल्कुल भी नहीं, जाने दिया है उसको, ठीक है। The materials which allow electric current to pass through them easily are called good conductors of electricity. जैसे कि हमने आ, हमारा जो इंट्रोडक्शन था चैप्टर का प्रीवियस सेशन वाला, वहाँ पे भी मैंने आपको बताया था कि वो वाले सब्सटेंसेस जो कि Electric Current को पास होने देते हैं, रोकते नहीं हैं उनके पैसेज को, उन्हें हम क्या बोलते हैं, कंडक्टर्स बोलते हैं। In fact they are good conductors of electricity, कि वो Electric Current को आप बोल सकते हो कि फ्लो होने देते हैं, Electric Current को वो कंडक्ट करवाते हैं। भाई आपके घरों में जितने भी बिजली के तार होते हैं, इलेक्ट्रिकल वायर्स होते हैं, इनफैक्ट आपके जो इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेज हैं उनके जो तार होते हैं, वो सभी तार आप बोल सकते हो कि उन सभी वायर्स में, उन सभी तारों में Electric Current फ्लो होता है कि नहीं होता है, अ, उनमें आप बोल सकते हो कि करंट बहता है। तो करंट अगर फ्लो हो रहा है, अगर करंट आप बोल सकते हो कि पास हो रहा है उन बिजली के तारों से, इसका मतलब क्या कि डेफिनेटली वो बिजली के तार, वो इलेक्ट्रिकल वायर्स कुछ ऐसे मटेरियल के बने होंगे कि वो मटेरियल Electric Current को पास होने दे रहा है। ऑब्वियस सी बात है, जैसे कि मैंने बोला कि मैं क्या हूँ इस समय, एक ऐसा सब्सटेंस हूँ या एक ऐसा सॉलिड मटेरियल हूँ जो कि Electric Current को पास होने दे रहा है। तो यहाँ से करंट आएगा और यहाँ से निकल जाएगा मुझसे होते हुए। तो हमारे घरों में अगर इलेक्ट्रिकल वायर्स में करंट दौड़ता है, फ्लो करता है, इसका मतलब क्या कि उन वायर्स को बनाने वाला जो मटेरियल है वो मटेरियल क्या कर रहा है, Electric Current का पैसेज अलाउ कर रहा है। अगर मटेरियल ही अलाउ नहीं करेगा Electric Current का पैसेज, तो फिर चाहे आप कितने भी एक्सपेंसिव इलेक्ट्रिकल वायर्स क्यों ना ले लो, कितने भी सुंदर क्यों ना ले लो, कितने भी कलरफुल क्यों ना ले लो, उन वायर्स का कोई भी सिग्निफिकेंस नहीं होगा। क्यों? क्योंकि भाई आप तो चाहते हो ना कि Electric Current दौड़े तारों में। अब अगर वो तार ही ऐसे मटेरियल के बने हुए हैं जो कि अलाउ कर ही नहीं रहा है Electric Current के फ्लो को, तो फिर ऐसे तारों का मतलब क्या, फिर वो तो सिंपल वायर्स हो गए ना, वो इलेक्ट्रिकल वायर्स कहाँ से हुए? ठीक है, चलो। On the other hand, those materials which do not allow electric current to pass through them easily are called poor conductors of electrical, uh, electricity, या उनको हम नॉन कंडक्टर्स भी बोलते हैं इलेक्ट्रिसिटी के, या इंसुलेटर्स भी बोल सकते हैं। For example, the metals such as copper, aluminium allow electricity to pass through them or conduct electricity, so they are good conductors of electricity. तो हमारे पास मेटल्स हैं जैसे कि कॉपर हो गया, एल्यूमिनियम हो गया, ये क्या करते हैं, Electric Current को ईजीली, अ, पास होना अलाउ कर देते हैं। या आप ये भी बोल सकते हो कि, अ, कॉपर और एल्यूमिनियम इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करवाते हैं, so they are good conductors of electricity, यानी कि इलेक्ट्रिसिटी के क्या है, अच्छे कंडक्टर्स हैं। तो कुल मिलाकर के हमारे कॉपर और एल्यूमिनियम के पास ये प्रॉपर्टी होती है इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करवाने की, तभी तो फिर इनको हम अलग-अलग जगह पे यूज़ करते हैं ना, इनसे तार बनवाते हैं। एल्यूमिनियम की भी कुछ केबल बनती हैं, कॉपर की भी हम बोलते हैं कि कुछ केबल वगैरह तार वगैरह बनते हैं। क्यों? क्योंकि ये Electric Current को पास होने देते हैं ना। हमें तो एक ऐसा ही तार चाहिए है ना जो कि Electric Current को फ्लो होने दे। ऐसे तार का क्या मतलब जो कि Electric Current को रोक के रख रहा है कि नहीं आगे तुम नहीं जा पाओगे, फिर वो तार हमारे लिए यूजलेस रहेगा, हमारे लिए काम का नहीं रहेगा। ठीक है, चलो। On the other hand, the materials such as rubber, plastic, wood do not allow electric current to pass through them. या आप ये भी बोल सकते हो कि they do not conduct electricity, so they are poor conductors of electricity और नॉन कंडक्टर्स ऑफ इलेक्ट्रिसिटी। आपके घर में वो टेस्टर होता होगा ना, उम, अगर आप लोग you know थोड़ा बहुत भी बिजली के कामों में, अ, इंटरेस्ट दिखाते होंगे अपने पापा के साथ, या you know आपको इंटरेस्ट होगा, तो आपके घर में एक ज़रूर टेस्टर होता होगा। ठीक है, अगर आपको नहीं पता है तो आप अपने मम्मी पापा से जाकर के किसी से पूछ सकते हो, स्पेशली अपने पापा से, क्योंकि उन लोगों को पता होता है। तो टेस्टर में हम बोलते हैं कि मेटल की ना एक पतली सी रॉड होती है, टेस्टर में हम बोलते हैं कि मेटल की पतली सी रॉड होती है। इसका काम क्या होता है? टेस्टर का काम होता है टेस्ट करना, जैसा नाम है वही काम है। टेस्टर को हम you know कभी कभी हम बोलते हैं कि यार हमारा चार्जर, हमारा जो फ़ोन है वो चार्ज क्यों नहीं हो रहा है, या हमारा जो लैपटॉप है वो चार्ज क्यों नहीं हो रहा है। लैपटॉप तो सही चल रहा है, चार्जर को भी हमने अगर दूसरे सॉकेट में प्लग प्लग इन किया है तो वहाँ से लैपटॉप चार्ज हो रहा है या फ़ोन चार्ज हो रहा है। यानी कि गड़बड़ किस में है? गड़बड़ है इस पर्टिकुलर एक सॉकेट में। इस सॉकेट में जब हम कोई भी चीज़ चार्ज करने की कोशिश कर रहे हैं, चाहे वो you know phone हो या वो हमारा लैपटॉप हो, तो वो चीज़ें चार्ज नहीं हो रही। लेकिन अगर हम किसी दूसरे सॉकेट का यूज़ कर रहे हैं तो चीज़ें चार्ज हो रही हैं, यानी कि Electric Current फ्लो हो रहा है उनके अंदर। यानी कि प्रॉब्लम कहाँ है? उस पर्टिकुलर सॉकेट में है। तो उस सॉकेट में ये पता करने के लिए कि यहाँ पे Electric Current प्रॉपरली आ रहा है या नहीं हो रहा है, है ना। तो बेसिकली सॉकेट में हम बोलते हैं कि तीन गड्ढे होते हैं ऐसे वाले, है ना। ये क्या है, आपका एक टिपिकल सॉकेट है। तो आपकी समस्या ये है कि इस सॉकेट में कुछ भी लगा रहे हैं तो वो चीज़ चल ही नहीं रही है, ना लैपटॉप चार्ज हो रहा है ना फ़ोन चार्ज हो रहा है। तो हम क्या करते हैं, इलेक्ट्रिशियन को बुलाते हैं। इलेक्ट्रिशियन को बोलते हैं कि भाई इस सॉकेट में कुछ गड़बड़ी आ गई है, कुछ ज़रा देखो, इसको कुछ करो। तो इलेक्ट्रिशियन क्या करेगा, टेस्टर का यूज़ करेगा। जैसे कि मैंने आपको बताया कि टेस्टर में हम बोलते हैं कि आ, मेटल की क्या होती है, एक आप बोल सकते हो कि ट्यूब होती है, ठीक है ना। और ट्यूब के ऊपर ऐसा एक प्लास्टिक का कवर होता है और अंदर की तरफ हम बोलते हैं कि एक छोटा सा बल्ब भी होता है। क्या होता है, एक छोटा सा बल्ब भी होता है। तो जैसे ही मतलब अगर आपके सॉकेट में Electric Current आ रहा होगा तो इसको टेस्ट कैसे किया जाता है, टेस्टर उठाते हैं, ये जो इसकी आपको मेटल की ट्यूब दिखाई दे रही है, इस ट्यूब को या मेटल रॉड आप बोल सकते हो, not tube. Tube तो हम बोल सकते हैं कि हॉलो भी हो सकती है, ट्यूब नहीं, मेटल की एक छोटी सी रॉड होती है, ठीक है ना। इस रॉड को हम क्या करते हैं, इन गड्ढों में डाल देते हैं। गड्ढों में डालने के बाद आप होगा क्या, अगर Electric Current आ रहा होगा उस सॉकेट में तो उस Electric Current से टेस्टर के अंदर का जो बल्ब है ना वो जलने लगता है। तो जैसे ही टेस्टर के अंदर का बल्ब जला तो समझ लो कि Electric Current आ रहा है। अगर बल्ब नहीं जला इसका मतलब क्या कि टेस्टर के बल्ब तक Electric Current आया ही नहीं, और अगर Electric Current नहीं आया इसका मतलब क्या कि सॉकेट में इलेक्ट्रिक Electric Current नहीं आ रहा है। आई बात समझ में? तो टेस्टर का जैसा नाम है वही काम है कि ये टेस्ट करता है Electric Current को। ऐसे ही कुछ you know तार होते हैं, तारों को पकड़ने के पहले जो इलेक्ट्रिशियन है वो क्या करता है, टेस्टर से टेस्ट करता है कि भाई इस तार में कहीं Electric Current तो नहीं आ रहा है, पता चला छू जाए, छू ले अगर हमारा इलेक्ट्रिशियन तो उसको करंट लग जाए, शॉक लग जाए। तो सीधी सी बात है, हमारा जो टेस्टर है वो क्या करता है, Electric Current को टेस्ट करता है, ठीक है। अब सवाल मेरा ये है कि इस टेस्टर में जो मेटल की रॉड लगी होती है, उस रॉड के ऊपर ये प्लास्टिक का कवर क्यों होता है? भाई मेटल रॉड, उसको डायरेक्टली हम बल्ब से कनेक्ट करके बस ऐसे ही हाथ में पकड़ सकते थे। क्या ज़रूरत पड़ गई इस पूरे बल्ब वगैरह को जो है ना एक प्लास्टिक के कवर से कोट करने की या प्लास्टिक का कवर बनाने की? क्योंकि भाई अगर आपने यूँ ही मेटल की रॉड जाकर के छू ली ना तो करंट लग जाएगा। क्योंकि हमारे मेटल्स क्या होते हैं, they are good conductors of electricity. वही उनके ऊपर जो ऐसी प्लास्टिक की कवरिंग होती है ना, मोस्टली ग्रीन या ब्राउन कलर की, तो वो कवरिंग किसकी बनी होती है? प्लास्टिक की बनी होती है। प्लास्टिक क्या होते हैं? They are poor conductors of electricity. कि अंदर कितना भी करंट क्यों ना जा रहा हो, कितने भी अच्छी तरीके से जो है ना बल्ब तक करंट क्यों ना पहुंच रहा हो, वो करंट हम तक नहीं आएगा, क्योंकि हमें टेस्टर को यूज़ करना है। तो यूज़ करने के लिए हमें टेस्टर को उसके प्लास्टिक के कैप से ही पकड़ना पड़ता है। कभी मेटल की जो रॉड है ना उसको जाकर के मत छू लेना, हमेशा प्लास्टिक की जो कवर होती है हमेशा उससे ही हम पकड़ने वाले हैं किसको? अपने टेस्टर को। आई बात समझ में? चलो, तो good conductors of electricity metals, poor conductors of electricity rubber, plastic, wood, ये सब चीज़ें हो गई। अब इसके बाद में हम बात करेंगे किसकी? इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी ऑफ लिक्विड्स की। तो ये सब तो हमारे अभी क्या चल रहे हैं, सॉलिड्स ही चल रहे हैं ना। अब हम बात करेंगे लिक्विड्स की। Just as some of the solids conduct electricity, in the same way some of the liquids also conduct electricity. जैसे कि कुछ सॉलिड्स इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करवाते हैं, वैसे ही कुछ लिक्विड्स भी होते हैं जो कि इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करवाते हैं। The liquids that conduct electricity are solutions of acids, bases and salts in water. इस पूरे सेंटेंस को आप क्या कर लीजिएगा, अंडरलाइन करिएगा, हाईलाइट कीजिएगा और उसके ऊपर आप स्टार मार्क बना दीजिएगा। मैं तो कहती हूँ दो बना दो स्टार्स। क्यों? क्योंकि ये स्टेटमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है। हम लगातार अपने प्रीवियस सेशन से ये बोलते जा रहे हैं कि क्या लिक्विड्स इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करते हैं, तो हाँ बिल्कुल करते हैं, लेकिन वो लिक्विड्स हैं कौन? क्या दुनिया के सारे लिक्विड्स इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करवाएंगे? हो सकता है, ये पॉसिबल है, या ये ये भी हो सकता है कि नहीं, कि हमारे पास कुछ ही ऐसे लिक्विड्स होंगे जो कि क्या करेंगे, इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करवाएंगे। तो ज़रा हमें ये क्लियर कर दो मैम कि कौन से लिक्विड्स होने वाले हैं हमारे जो कि इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करवाएंगे, जिससे कि हमको सतर्क रहना है, जिससे कि हमें खतरा हो सकता है। तो आप बोल सकते हो कि acids, bases and salts in water. तीन ग्लास पानी लो, एक ग्लास में डाल दो एसिड, दूसरे ग्लास में डाल दो क्या बेस, और तीसरे ग्लास में डाल दो क्या नमक। तो पहला जो आपके पास ग्लास होगा उसमें एसिड प्लस वाटर होगा, दूसरे ग्लास में आपके पास बेस प्लस वाटर होगा, तीसरे ग्लास में आपके पास होने वाला है सॉल्ट प्लस वाटर। यानी कि अब आपके पास एसिड सोल्यूशन, बेसिक सोल्यूशन और सॉल्ट सोल्यूशन आ चुका है, और ये तीनों ही सोल्यूशंस क्या कर सकते हैं, इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करवा सकते हैं। करवा सकते हैं क्या? बिल्कुल करवाते ही हैं।
तो अब आप बोल सकते हो कि रहस्य से पर्दा you know उठ चुका है कि अब आपको पता चल गया कि कौन से वो ऐसे लिक्विड्स हैं जो कि इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करवाते हैं। तो acids, bases and salts in water, या एसिडिक सोल्यूशन, बेसिक सोल्यूशन या सॉल्ट सोल्यूशन, ये तीनों ही टाइप के सोल्यूशंस क्या करने वाले हैं, इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करवाने वाले हैं। आई बात समझ में? पहले बीकर में आपने क्या करा, पानी में एसिड डाल दिया। कौन सा एसिड डाला है? अपना मनपसंद, जो कि हमारे केमिस्ट्री लैब में बहुत ही इजीली अवेलेबल होता है, HCl यानी कि हाइड्रोक्लोरिक एसिड। ये HCl इतना मनपसंद क्यों है हमारा? क्योंकि ये हमारे टमी में यानी कि हमारे स्टमक में भी यही प्रेजेंट होता है। यही HCl क्या करता है, हमारे खाने को डाइजेस्ट करने में मदद करता है। इसके अलावा आपके पास एक बेस है। बेस हमने कौन सा लिया है? सोडियम हाइड्रोक्साइड लिया है, ठीक है ना, NaOH। और तीसरा हमने नमक कौन सा लिया है? नमक हमने लिया है NaCl। NaCl मतलब क्या? Sodium chloride. और ये सोडियम क्लोराइड नमक क्या कभी आपने खाया है? भाई आप रोज खाते हो, क्यों? हमारा जो कॉमन सॉल्ट है ना, वो कॉमन सॉल्ट है क्या? वो सोडियम क्लोराइड ही है, NaCl ही है। तो तीनों को ही हमने अलग अलग सेपरेट बीकर्स में डाला है अलॉन्ग विद वाटर। तो एसिडिक सोल्यूशन, बेसिक सोल्यूशन और सॉल्ट सोल्यूशन बन चुका है। आगे बढ़े क्या? चलो, for example a solution of sulphuric acid. भाई अब एसिड के नाम पे सिर्फ HCl थोड़ी ना होता है, ऐसे तो बहुत सारे एसिड एसिड होते हैं, जैसे कि सल्फ्यूरिक एसिड हो गया H2SO4, ठीक है, H2SO4। Hydrochloric acid के बारे में मैंने आपको बताया कौन सा हो गया, HCl हो गया। और any other acid in water conducts electricity. कोई भी आप एसिड ले लो, चाहे वो HCl हो, H2SO4 हो, नाइट्रिक एसिड हो, ठीक है, एसिटिक एसिड हो, कोई सा भी एसिड क्यों ना हो, वो सभी एसिड क्या करने वाले हैं, वाटर में जाकर के इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करवाएंगे। याद रखिएगा वाटर की प्रेजेंस बहुत इंपॉर्टेंट है। विनेगर जो कि हम अपने चाउमीन में, मंचूरियन वगैरह में ऐड करते हैं, उस विनेगर में भी एक एसिड होता है। अब आप बोलोगे कि मैम एसिड, विनेगर में अगर एसिड है और अगर विनेगर को हम खा रहे हैं तो कहीं हमारी बॉडी में डैमेज तो नहीं हो रहा है किसी भी तरीके का? नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि विनेगर में जो एसिड है, जिसको हम प्यार से एसिटिक एसिड बोलते हैं, ये एसिटिक एसिड इडेबल होता है, हम ये खा सकते हैं, काफ़ी माइल्ड भी होता है। तो ऑब्वियस सी बात है, इतने समय से आप मंचूरियन और चाउमीन खा रहे हो, है ना, एसिटिक एसिड या विनेगर उसमें डाल डाल करके, तो कोई डैमेज हुआ क्या? नहीं हुआ और ना ही होगा। क्यों? माइल्ड एसिड है, इडेबल एसिड है। फिर इसके बाद में लेमन जूस, लेमन जूस में भी एसिड होता है। कौन सा वाला? Citric acid. इनफैक्ट हमारे जितने भी खट्टे फल होते हैं, चाहे वो हमारे संतरे हो, है ना, मौसमी हो, नींबू वगैरह हो गया, सभी खट्टे फलों में क्या होता है, एसिड होता ही है। हमारे जितने भी सिट्रस फ्रूट्स होते हैं, सिट्रस फ्रूट्स का नाम सिट्रस क्यों पड़ा है? क्योंकि उनमें सिट्रिक एसिड प्रेजेंट होता है।
आई बात समझ में? तो ऐसे हमारे बहुत सारे you know mild edible acids हैं। हमारे पास जो बेकिंग पाउडर होता है ना, जिसमें, जिसको कि हम अपने केक को बनाते टाइम उसके बैटर में डालते हैं, तो बैटर में हम हमेशा बेकिंग पाउडर डालते हैं। तो बेकिंग पाउडर किसका बना होता है? बेकिंग सोडा प्लस एक माइल्ड ईडेबल एसिड जिसको कि हम बोलते हैं टार्टरिक एसिड। टार्टरिक एसिड और बेकिंग सोडा के कॉम्बिनेशन को हम क्या बोलते हैं? बेकिंग पाउडर। क्योंकि एक्चुअली होता क्या है कि अगर हम सिंपल बेकिंग सोडा डालें केक के बैटर में, तो बेकिंग सोडा हम बोलते हैं कि थोड़ा सा कड़वा होता है, ठीक है। तो उसके कड़वेपन को मारने के लिए हम क्या करते हैं, टार्टरिक एसिड डालते हैं। तो कुल मिलाकर के कंक्लूजन क्या निकला कि हमारे पास ऐसे कई सारे ईडेबल और माइल्ड एसिड्स होते हैं जिसको कि हम सेफली कंज्यूम कर सकते हैं, कोई नुकसान नहीं होने वाला है। उन्हीं में से दो हैं, कौन से? सिट्रिक एसिड जो कि नींबू में होता है, लेमन जूस में होता है, और एसिटिक एसिड जो कि विनेगर में होता है। Vinegar and lemon juice also conduct electricity because they are solutions of acids. Vinegar को पानी में डाल दो और लेमन जूस को पानी में डाल के मिक्स कर लो, फिर दोनों को ही जो है ना आप भेजो इलेक्ट्रिक करंट को आप कंडक्ट करवाने के लिए, दोनों ही करवाएंगे। क्यों? क्योंकि दोनों में ही क्या है, अपना अपना उनके पास रिस्पेक्टिव एसिड है, और पानी में डालने के बाद क्या बन जाएगा, एसिडिक सोल्यूशन बन जाएगा, और ये एसिडिक सोल्यूशन क्या करेगा, इलेक्ट्रिक करंट को आ, उसका, उसका जो फ्लो है वो अलाउ करेगा। Similarly a solution of sodium hydroxide, potassium hydroxide और any other soluble base in water conducts electricity. ये कहानी केवल एसिड की नहीं है, बेस की भी है। हमारे पास बेस कौन सा है, सोडियम हाइड्रोक्साइड है। सोडियम हाइड्रोक्साइड जिसको कि हम कॉस्टिक सोडा भी बोलते हैं। इसके अलावा हमारे पास पोटेशियम हाइड्रोक्साइड भी है, या कोई भी अदर सॉल्युबल बेस पानी में क्या कर सकता है, इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करवाएगा। तो ध्यान से समझिएगा, पानी की जो प्रेजेंस है वो बहुत इंपॉर्टेंट हो रही है हर जगह, एसिड में भी, एसिडिक सोल्यूशन में भी और बेस के साथ भी। And a solution of copper sulphate, copper sulphate क्या होता है, देखो कुछ इस तरीके का मिलता है। अब पता नहीं आप लोग को केमिस्ट्री लैब आपके टीचर लेकर के गए हैं कि नहीं गए हैं, आपने कभी कॉपर सल्फेट को देखा है नहीं देखा है। मैं बता देती हूँ कि कॉपर सल्फेट जो है ना इस तरह के ब्लू कलर का एक आ, आ, आप बोल सकते हो कि पाउडर होता है। ये पाउडर नहीं, क्रिस्टलाइन सब्सटेंस होता है ना। यहाँ पे आपको बहुत सारे कॉपर सल्फेट में छोटे छोटे से क्रिस्टल्स नजर आएंगे। ये सभी क्रिस्टल्स किसके होते हैं, कॉपर सल्फेट के ही होते हैं। और कलर इनका आप देख सकते हो कि बहुत ही प्यारा सा ब्लू होता है। करना क्या होता है हमें, हम कुछ इस तरीके से एक बीकर में पानी लेते हैं और पानी में थोड़ा सा हम कॉपर सल्फेट डाल देते हैं। तो कॉपर सल्फेट पानी में जाकर के अच्छी तरीके से डिसॉल्व हो जाएगा, तो आपके पास एक ब्लू कलर का सोल्यूशन आ जाएगा। अब ये ब्लू कलर का सोल्यूशन क्या है, ये है कॉपर सल्फेट सोल्यूशन, ठीक है। और ये कॉपर सल्फेट बेसिकली है क्या, ये एक सॉल्ट ही है। जैसे कि हमारा सोडियम क्लोराइड एक सॉल्ट होता है ना, वैसे ही कॉपर सल्फेट भी क्या है, एक सॉल्ट ही है। So a solution of copper sulphate, common salt sodium chloride और any other salt in the water also conduct electricity. तो चाहे वो NaCl हो, चाहे वो कॉपर सल्फेट का सोल्यूशन हो पानी में, ये सभी क्या करने वाले हैं, इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करवाने वाले हैं। तो आप देख सकते हो कि चाहे पानी ले, सॉरी, चाहे आप नमक ले लो, चाहे एसिड ले लो, फिर चाहे आप कोई भी सॉल्युबल बेस ले लो, सभी में, इन तीनों में ही पानी की प्रेजेंस बहुत ही इंपॉर्टेंट है। There are, however, some important differences in the conduction of electricity by solids such as metals and liquids such as solutions of acids, bases and salts. अब ये तो हमें समझ में आ गया कि हमारे पास ना सिर्फ ऐसे सॉलिड्स हैं जो कि इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करवाते हैं, बल्कि अब हमारे पास कुछ लिक्विड्स भी आ चुके हैं जो कि क्या करने वाले हैं, Electric Current का कंडक्शन करवाने वाले हैं। लेकिन क्या इन दोनों का ही जो इलेक्ट्रिक कंडक्शन है वो एक जैसा होता है? यानी कि क्या हमारे सॉलिड्स भी, सॉलिड्स का जो तरीका होता है Electric Current को कंडक्ट करवाने का, क्या वही तरीका लिक्विड्स के पास भी होता है Electric Current को कंडक्ट करवाने का? नहीं, ऐसा नहीं होता है। इसीलिए तो यहाँ पे लिखा गया है कि however some important differences in the conduction of electricity by solids and liquids are there. ठीक है, डेफिनेटली कुछ आप बोल सकते हो कि डिफरेंसेस होते हैं। कौन कौन से होते हैं, चलो अब उसमें हम आते हैं। These differences are given below. In solids, first difference आपके सामने आ चुका है कि in solids like metals, electricity is carried by electrons, but in liquids electricity is carried by, ओफो, यहाँ पे आयंस होना चाहिए, क्या होना चाहिए, आयंस। ठीक है, electricity is carried by ions, positively charged ions या नेगेटिवली चार्ज आयंस। अब आप बोलोगे कि मैम ये क्या चल रहा है, कुछ समझ में नहीं आ रहा है, अच्छे से बताओ। चलो मैं अच्छे से बता देती हूँ। मेटल्स के बारे में हमने क्या पढ़ा है भाई, अभी हम दो चीज़ें देख रहे हैं, सॉलिड्स और लिक्विड्स। ऐसे सॉलिड्स जो कि Electric Current को कंडक्ट करवा रहे हैं और ऐसे लिक्विड्स जो कि इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करवा रहे हैं, एक ही बात है मतलब। तो सॉलिड्स में हमारे पास कौन से सॉलिड्स आएंगे, तो मेटल्स। भाई ऐसे तो हमारे नॉन मेटल्स भी क्या होते हैं, कुछ सॉलिड होते हैं, लेकिन क्या वो solid non metals electric current को कंडक्ट करवाते हैं? बिल्कुल भी नहीं। हमें तो अभी उन सॉलिड मटेरियल्स की बात करनी है जो कि क्या करने वाले हैं, Electric Current को फ्लो करवाने वाले हैं। हमें यहाँ पे कंडक्टर्स की बात करनी है। तो कंडक्टर्स का अगर नाम आया है तो मेटल्स के बिना तो ये नाम पूरा होने वाला नहीं है। तो अभी हम बात कर रहे हैं किसकी, मेटल्स की। तो सवाल ये है कि मैम हमारे जो मेटल्स हैं वो क्यों Electric Current को कंडक्ट करवाते हैं, ऐसा उनमें क्या है? तो बेसिकली जैसे कि मैंने आपको बताया कि हर एक चीज़, मैंने आपको प्रीवियस सेशन में भी ये चीज़ समझाई थी कि हर एक चीज़ के पास क्या होते हैं, एटम्स होते हैं। अगर मैं इस प्लास्टिक के पेन की बात करूं तो इस प्लास्टिक के पेन में भी क्या होंगे, बहुत सारे एटम्स होंगे। अगर मैं बात करूं किसकी, इस चांदी के ब्रेसलेट की, तो इस ब्रेसलेट में भी क्या है, बहुत सारे एटम्स हैं। तो अगर मैं बोल रही हूँ कि ये किसका है, चांदी का है, इसका मतलब क्या, ये है सिल्वर ब्रेसलेट। सिल्वर क्या होता है, एक मेटल होता है। अगर मेटल है तो उसके पास क्या होने वाले हैं, उसके रिस्पेक्टिव मेटल के एटम्स होने वाले हैं, यानी कि इसमें बहुत सारे सिल्वर के एटम्स भरे पड़े हैं। अब सिल्वर के एटम्स की अगर बात की जाए तो एटम के अंदर क्या होता है, ये बात केवल सिल्वर के एटम की नहीं है। अभी मैं एक जनरली मैं आपको एक पॉइंट बताना चाह रही हूँ कि एक एटम के अंदर आपको क्या-क्या चीज़ें मिलती हैं। एटम के अंदर आपको तीन टाइप के सबएटॉमिक पार्टिकल्स मिलते हैं, that is, that are electrons, protons and neutrons. Electrons, protons and neutrons. Repeat after me. Atom के अंदर कौन-कौन से तीन टाइप के सबएटॉमिक पार्टिकल्स आपको मिलेंगे? Electrons, protons and neutrons. खास बात क्या होती है? खास बात ये होती है कि इलेक्ट्रॉन्स के ऊपर होता है नेगेटिव चार्ज, ठीक है, फिर इसके बाद में प्रोटॉन्स के ऊपर होता है पॉजिटिव चार्ज, और सबसे सीधे होते हैं हमारे कौन? न्यूट्रॉन्स। क्यों? क्योंकि न्यूट्रॉन्स के पास कोई ऊपर चार्ज होता ही नहीं है। तो एक एटम के अंदर आपको क्या मिलेगा? यही तीनों मिलेंगे, electrons, protons and neutrons. Electrons के ऊपर नेगेटिव चार्ज, प्रोटॉन्स के ऊपर पॉजिटिव चार्ज और न्यूट्रॉन्स के ऊपर कोई चार्ज नहीं होता है। अगर मैं एक सिल्वर के एटम की बात करूं इस समय, तो एक सिल्वर का जो एटम है, जैसे कि अगर मैं इस ब्रेसलेट की बात करूं तो ये सिल्वर का है, इसमें बहुत सारे सिल्वर के एटम्स प्रेजेंट हैं और सभी सिल्वर के एटम्स में, चलो सभी नहीं, मैं अभी आपको एक सिल्वर एटम की बात बताती हूँ। तो इस ब्रेसलेट का मैंने एक सिल्वर एटम उठा लिया और उठा करके आपके सामने यहाँ पे रख दिया कि भाई जो एक सिल्वर एटम आपके पास आया है उसमें आपको इलेक्ट्रॉन्स, प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन्स सभी के सभी दिखाई देंगे। अब अगर मैं बोल रही हूँ कि भाई इलेक्ट्रॉन्स के ऊपर नेगेटिव चार्ज है और प्रोटॉन्स के ऊपर पॉजिटिव चार्ज है, न्यूट्रॉन्स हम बोलते हैं कि कुछ नहीं है उनके ऊपर, तो जो भी आपके पास सिल्वर का एटम आया है इससे, तो डेफिनेटली इस सिल्वर के एटम के ऊपर क्या होने वाला है, कोई ना कोई चार्ज होने वाला है, या तो नेगेटिव चार्ज होगा या पॉजिटिव चार्ज होगा। अब आप बोलोगे कि मैम ऐसा क्यों? भाई सीधी सी बात है, एक एटम के अंदर इलेक्ट्रॉन्स हैं जो कि नेगेटिव चार्ज लिए हुए हैं, प्रोटॉन्स हैं जो कि अपने ऊपर पॉजिटिव चार्ज लिए हुए हैं, तो एटम के ऊपर भी तो कोई ना कोई चार्ज आएगा ना, या इधर पॉजिटिव और नेगेटिव, जबकि ऐसा होता नहीं है। क्यों? अधिकतर हमारे जो एटम्स होते हैं ना वो कैसे होते हैं, अपने न्यूट्रल स्टेट में होते हैं। क्यों होते हैं न्यूट्रल स्टेट में? क्योंकि एटम में इलेक्ट्रॉन्स एंड प्रोटॉन्स का नंबर कैसा होता है, बराबर बराबर होता है। यानी कि अगर एक सिल्वर के एटम में छह इलेक्ट्रॉन्स हैं तो नंबर ऑफ प्रोटॉन्स भी कितने होंगे, छह ही होंगे। इसका मतलब क्या कि छह इलेक्ट्रॉन्स का जो भी नेगेटिव चार्ज होगा वो छह प्रोटॉन्स के, छह प्रोटॉन्स के पॉजिटिव चार्ज से क्या हो जाएगा, कैंसिल आउट हो जाएगा, बैलेंस आउट हो जाएगा। तो जिसके कारण हमारा जो एटम होगा वो कैसा रहेगा, इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल रहेगा, वो न्यूट्रल रहेगा, उसके ऊपर कोई भी चार्ज नहीं होगा।
आई बात समझ में? तो कुल मिलाकर के देखा जाए तो एक एटम के अंदर तीन टाइप के subatomic particles, electrons, protons and neutrons. Electrons के ऊपर नेगेटिव चार्ज, प्रोटॉन्स के ऊपर positive charge, positive charge. Neutrons हमारे कैसे होते हैं? न्यूट्रल होते हैं, उनके ऊपर एज सच कोई भी चार्ज नहीं होता है। एक एटम इनिशियली कैसा होता है? न्यूट्रली होता है। क्यों? क्योंकि उसमें number of electrons and number of protons कैसे होते हैं? बराबर बराबर होते हैं। अब जब हमने इतना सीख ही लिया है तो मैं आपको एक और चीज़ यहाँ पे बताना चाहती हूँ कि इलेक्ट्रॉन्स, प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन्स, ये तो आपको समझ में आ गया कि एटम के अंदर होते हैं कहाँ प्रेजेंट होते हैं, लेकिन एग्जैक्टली कहाँ होते हैं ये तो मैंने आपको बताया नहीं। चलो बता देती हूँ। आपका अगर ये एक एटम है तो एक एटम के अंदर आपको उसका एक न्यूक्लियस भी दिखाई देगा। जैसे सेल, हमारे बॉडी में जो सेल होते हैं, सेल के पास उसका न्यूक्लियस होता है ना, वैसे ही एटम के पास भी क्या होगा, उसका एक न्यूक्लियस होगा। और इस न्यूक्लियस में आप बोल सकते हो कि न्यूट्रॉन्स होते हैं, न्यूक्लियस में हम बोलते हैं कि न्यूट्रॉन्स होते हैं एंड प्रोटॉन्स होते हैं। अब आप बोलोगे फिर मैम इलेक्ट्रॉन्स कहाँ जाएंगे? अरे कोई दिक्कत की बात नहीं है। ये जो न्यूक्लियस है ना, इसी न्यूक्लियस के अराउंड, इसी न्यूक्लियस के अराउंड आप बोल सकते हो कि कुछ शेल्स होते हैं और उन्हीं शेल्स में, उन्हीं शेल्स में हमारे इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट होते हैं। तो न्यूक्लियस के अंदर न्यूट्रॉन्स एंड प्रोटॉन्स और न्यूक्लियस के बाहर क्या होंगे, इलेक्ट्रॉन्स होंगे। बेसिकली पता है क्या होता है, जो न्यूक्लियस है ना वो इलेक्ट्रॉन्स को पकड़ करके रखता है, उसको खींच करके रखता है। जैसे कि हॉस्टल, हॉस्टल में हमारे वो ना गार्जियंस होते हैं कि जितने भी बच्चे हैं उन सभी पे क्या करना है, एक कंट्रोल पा करके रखना है, सभी बच्चों को कंट्रोल करना है। जैसे कि हमारे स्कूल की टीचर है, है ना, टीचर का काम क्या होता है कि अपने क्लास के बच्चों को कंट्रोल करना है, डिसिप्लिन में रखना है। वैसे ही एटम के अंदर जो न्यूक्लियस होता है वो क्या करते हैं, जो न्यूक्लियस है वो क्या करता है, सभी इलेक्ट्रॉन्स के ऊपर एक कंट्रोल रखता है कि सभी इलेक्ट्रॉन्स को हमको एक डिसिप्लिन में रखना है। लेकिन होता क्या है, हमारे क्लास में जो सबसे पीछे बैठने वाले जो बच्चे होते हैं लास्ट बेंच पर, जिसको कि आजकल हम लोग बैक बेंचर्स बोलते हैं, तो वो बैक बेंचर्स जो है ना पीछे की सीट पर बैठ करके खूब शैतानी करते हैं। क्यों? क्योंकि सबसे आखिरी वाली सीट पर टीचर का कंट्रोल उतना रह नहीं पाता है। भाई जो फर्स्ट बेंच पे जो बच्चे बैठते हैं वो तो बिल्कुल टीचर की नज़रों के सामने रह, रहते हैं, है ना, तो कुल मिलाकर के वो बच्चे शैतानी नहीं कर पाते, लेकिन सबसे पीछे जो बच्चे बैठे रहते हैं वो बहुत ही नॉटी होते हैं। वो टीचर की प्रेजेंस है क्लास में, उसके बाद भी कुछ ना कुछ शैतानी कर ही लेते हैं। यहाँ पे भी ऐसे ही होता है कि वैसे तो न्यूक्लियस सभी इलेक्ट्रॉन्स को पकड़ करके रखता है, लेकिन सबसे दूर न्यूक्लियस से सबसे दूर जो इलेक्ट्रॉन होता है ना वो बहुत नॉटी होता है, उस पे न्यूक्लियस का उतना कंट्रोल हो नहीं पाता। तो होगा क्या, जैसे ही हम थोड़ी सी भी एनर्जी देंगे एटम को, वो जो, जो सबसे आखिरी में इलेक्ट्रॉन बैठा होगा ना, वो आखिरी वाला इलेक्ट्रॉन एटम से निकल करके बाहर आ जाएगा। आप ये देखो कि इतना ज़्यादा नॉटी हो चुका है सबसे दूर वाला इलेक्ट्रॉन कि जैसे ही हमने एनर्जी दी एटम से वो इलेक्ट्रॉन, आखिरी वाला इलेक्ट्रॉन सीधे बाहर निकल कर के ही आ जाएगा।
और बाहर निकल करके जाएगा क्या, फ्लो करने लगेगा। और जहां इलेक्ट्रॉन्स फ्लो हुए, इलेक्ट्रॉन्स मतलब क्या, इलेक्ट्रॉन्स के ऊपर जो नेगेटिव चार्ज है जहां पे वो फ्लो हुआ, समझ लो वहां पे क्या होने वाला है, Electric Current फ्लो होने वाला है। तो ये जो आपको मेरे पीछे एक जीआईएफ दिखाई दे रही है वो एग्जैक्टली यही चीज़ को एक्सप्लेन कर रही है कि यहाँ पे हमारे पास देखो बहुत सारे एटम्स हैं। ये फर्स्ट वाला एटम है, ये दूसरा है, ये तीसरा है, ये फोर्थ है और ये फिफ्थ एटम है। तो यहाँ पे आपको बहुत सारे कुल मिलाकर के एटम्स दिखाई दे रहे हैं। एटम्स के अंदर क्या है, उनका एक रिस्पेक्टिव न्यूक्लियस भी है। अब हो क्या रहा है, जैसे ही हम एक एनर्जी दे रहे हैं, एनर्जी देने से हुआ क्या, एक एटम का जो इलेक्ट्रॉन है वो कूद करके बाहर निकल गया। बाहर तो निकला, फिर कहाँ गया वो, पड़ोसी वाले एटम में चला गया। पड़ोसी वाले एटम से भी क्या हुआ, हमने उसको भी थोड़ी सी एनर्जी दी, तो उससे क्या हुआ, उस एनर्जी के कारण पड़ोसी एटम ने जो भी इलेक्ट्रॉन लिया था अपने पड़ोसी से, वो इलेक्ट्रॉन फिर से बाहर निकल जाएगा। तो फिर इलेक्ट्रॉन जो है ना इसमें आ जाएगा, फिर यहाँ से निकल कर यहाँ आ जाएगा, फिर यहाँ से निकल करके यहाँ आ जाएगा, और फिर कुछ इस तरीके से उचक उचक के उचक उचक के इलेक्ट्रॉन क्या करने लगेगा, मूव करने लगेगा। और सिर्फ ये एक इलेक्ट्रॉन की कहानी नहीं होती है, कुछ इस तरीके से जैसे कि मैंने आपको बताया ना कि हम क्या करते हैं, मेटल्स को यूज़ करते हैं घरों के इलेक्ट्रिकल वायर्स वगैरह बनाने के लिए। तो वो जो वायर्स हैं वो किसके बने हैं, मेटल्स के बने हैं। और मेटल्स में हम बोलते हैं कि बहुत सारे एटम्स होते हैं। तो जब भी किसी मेटल के थ्रू हम Electric Current को फ्लो करवाते हैं तो मेटल के जो एटम्स होते हैं ना, उनके जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो कुछ इसी तरीके से कूद कूद के कूद कूद के क्या होते जाते हैं, मूव करते जाते हैं, to be more specific flow करते जाते हैं। और इलेक्ट्रॉन्स के इन्हीं फ्लो को आप बोल सकते हो कि क्या है, Electric Current फ्लो हो रहा है। जहां इलेक्ट्रॉन्स का फ्लो शुरू हुआ, या आप ये भी बोल सकते हो कि जहां इलेक्ट्रॉन्स के ऊपर जो नेगेटिव चार्ज है, भाई इलेक्ट्रॉन्स फ्लो हो रहे हैं, इसका मतलब क्या, उनके ऊपर जो नेगेटिव चार्ज लगा है वो भी तो फ्लो हो रहा है। और जहां इलेक्ट्रॉन्स का नेगेटिव चार्ज फ्लो हुआ वहां समझ लो Electric Current फ्लो होने लगा। आई बात समझ में? तो कुछ इस तरीके से हमारे मेटल्स क्या करने वाले हैं, Electric Current को आ, उसका जो पैसेज है या Electric Current को कंडक्ट करवाने वाले हैं। क्योंकि जहां पे जैसे ही हमने Electric Current कहाँ आप बोल सकते हो कि मेटल में पास करवाया, मेटल के एटम्स के जो सबसे बाहर की तरफ इलेक्ट्रॉन्स होंगे वो जो है ना अपना नोटीपन दिखाना शुरू कर देंगे। जैसे ही हमने एनर्जी दी, कूद कूद के कूद कूद के एटम के बाहर निकल आएंगे और फ्लो करना शुरू कर देंगे। ठीक है, तो अब आपको समझ में आ गया होगा कि हमारे मेटल्स इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट कैसे करते हैं। अब ज़रा हम आ जाते हैं अपने लिक्विड्स के ऊपर कि क्या हमारे लिक्विड्स भी सेम पैटर्न में Electric Current को फ्लो करवाते हैं? नहीं, ऐसा नहीं होता है। क्यों नहीं होता? क्योंकि भाई मेटल के पास तो उनके इलेक्ट्रॉन्स हैं, लेकिन हमारे लिक्विड्स के पास थोड़े ना इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, उनके पास पता है क्या होता है? उनके पास होते हैं आयंस। क्या होते हैं? आयंस। आयंस कैसे बनते हैं? अब जैसा कि मैंने आपको बताया था अभी अभी कि इनिशियली कोई भी जो हमारा एटम है वो कैसा होता है? इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल होता है। क्यों होता है न्यूट्रल? क्योंकि उसमें नंबर ऑफ डेफिनेटली एटम के अंदर पॉजिटिवली चार्ज प्रोटॉन्स, प्रोटॉन्स हैं, नेगेटिवली चार्ज इलेक्ट्रॉन्स हैं, लेकिन इनिशियली आप बोल सकते हो कि number of electrons number of protons के बराबर होते हैं। तो जितना भी नेगेटिव चार्ज होता है इलेक्ट्रॉन्स के ऊपर वो पूरा का पूरा बैलेंस हो जाता है किसके साथ? प्रोटॉन्स के ऊपर लगे हुए पॉजिटिव चार्ज के साथ। तो कुल मिलाकर के हमारा जो एटम है वो क्या हो जाता है? इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल हो जाता है। पर पता है कभी-कभी ऐसा होता है कि एटम को स्टेबल होना पड़ता है। हर एक एटम अपनी लाइफ में स्टेबल होना चाहता है, तो स्टेबिलिटी के लिए हो सकता है कि कभी उसको कुछ इलेक्ट्रॉन्स की कमी हो रही हो, या ये भी हो सकता है कि उसके अंदर कुछ ज़्यादा ही इलेक्ट्रॉन्स हो, तो उन एक्सेस इलेक्ट्रॉन्स को उसको अपने एटम से, अपनी बॉडी से बाहर निकालना होता है। तो कुल मिलाकर के जैसे कि मैंने आपको एग्जाम्पल दिया था कि एग्जाम्पल के लिए हम मानते हैं कि सिल्वर के एक एटम के पास छः इलेक्ट्रॉन्स हैं, तो नंबर ऑफ प्रोटॉन्स भी कितने हो जाएंगे? छः हो जाएंगे। अब क्या हुआ कि इलेक्ट्रॉन्स भी छः थे, प्रोटॉन्स भी छः थे, ठीक है, लेकिन छः इलेक्ट्रॉन्स के कारण जो सिल्वर का एटम है वो स्टेबल नहीं था, वो स्टेबल नहीं था, उसको एक इलेक्ट्रॉन की कमी आ रही थी। अगर उसको एक इलेक्ट्रॉन और मिल जाता, यानी कि अगर सिल्वर के एक एटम के अंदर टोटल सेवन इलेक्ट्रॉन्स होते तो हमारा सिल्वर का एटम स्टेबल हो जाता। तो पता है क्या होगा, स्टेबल तो होना है एटम को, तो वो क्या करेगा, कहीं कहीं और से बाहर से एक इलेक्ट्रॉन को ले लेगा, और जहां वो एक इलेक्ट्रॉन ले लेगा इसका मतलब क्या, अब उसके ऊपर हो गए हैं, अब एटम के अंदर हो गए हैं टोटल सेवन इलेक्ट्रॉन्स। कितने हो गए इलेक्ट्रॉन्स? सेवन इलेक्ट्रॉन्स हो गए। लेकिन प्रोटॉन्स तो अभी भी कितने हैं, छह ही है ना। इसका मतलब क्या कि इलेक्ट्रॉन्स का नंबर बढ़ गया है, प्रोटॉन्स का नंबर कहने को तो चेंज नहीं हुआ है, लेकिन इलेक्ट्रॉन्स के कंपैरिजन में प्रोटॉन्स का नंबर कम हो गया है। बढ़ा कौन है? इलेक्ट्रॉन्स का नंबर है। इसका मतलब क्या, पहले तो इनिशियली छह इलेक्ट्रॉन्स के नेगेटिव चार्ज को बैलेंस करने के लिए कौन था, छह प्रोटॉन्स थे, उनका पॉजिटिव चार्ज था छह प्रोटॉन्स का। लेकिन अब क्या हुआ, अब नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स हो गए सेवन, इसका मतलब अब सेवन इलेक्ट्रॉन्स के नेगेटिव चार्ज को बैलेंस करने के लिए उतने सफिशिएंट नंबर ऑफ प्रोटॉन्स के पॉजिटिव चार्ज है ही नहीं। इसका मतलब क्या कि अब एटम के ऊपर आने वाला है क्या, एक नेगेटिव चार्ज। तो हमारा एटम क्या हो जाएगा, नेगेटिवली चार्ज हो जाएगा, उसके ऊपर एक प्यारा सा नेगेटिव चार्ज आ जाएगा। और जहां एटम के ऊपर नेगेटिव चार्ज आया इसका मतलब क्या, अब हमारा एटम एटम नहीं कहलाया जाएगा, अब हमारा एटम कहलाया जाएगा क्या, एक आयन। और कैसा आयन, एक नेगेटिव आयन। आई बात समझ में? तो मैम क्या एटम एक पॉजिटिव आयन भी बन सकता है? हाँ बिल्कुल बन सकता है। कैसे बन सकता है? अभी तो हमारे एक एटम ने एक इलेक्ट्रॉन को, एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन को लिया था। अब ये भी तो पॉसिबल है ना कि एक एटम अपनी स्टेबिलिटी के लिए अपने आप से एक या दो इलेक्ट्रॉन दे दे। तो सपोज हमारे पास क्या है, अब सोडियम का एक एटम है, किसका एटम है? सोडियम का एक एटम है। उसके पास पता है नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितने हैं इनिशियली? 11 है। तो नंबर ऑफ प्रोटॉन्स भी कितने हो जाएंगे? 11 ही हो जाएंगे। तो इनिशियली हमारा जो सोडियम का एटम है वो कैसा है? न्यूट्रल है। लेकिन अब पता है क्या होगा, इस 11 पूरे पूरे 11 नहीं, 11 इलेक्ट्रॉन्स तो उसके पास हैं, लेकिन उन 11 में से जो सबसे बाहर वाला एक इलेक्ट्रॉन है ना, वो ज्यादा है। यहाँ पे इस एटम में एक इलेक्ट्रॉन की डेफिशिएंसी थी जिसके कारण स्टेबिलिटी नहीं मिल पा रही थी एटम को, और सोडियम एटम में क्या है, एक इलेक्ट्रॉन जरूरत से ज्यादा है। 11 में से एक इलेक्ट्रॉन जरूरत से ज्यादा है, तो उस जरूरत से ज्यादा वाले इलेक्ट्रॉन के कारण सोडियम एटम की स्टेबिलिटी जा रही है। अब स्टेबिलिटी को हम जाने नहीं दे सकते हैं, उसको ऑब्टेन करना ही, अचीव करना ही है हर हालत में। तो क्या होगा, एक सोडियम का एटम 11 इलेक्ट्रॉन्स में से एक इलेक्ट्रॉन दे देगा। तो अब उसके पास भाई अगर एक इलेक्ट्रॉन चला गया है तो अब उसके पास कितने इलेक्ट्रॉन्स रह गए हैं, अब उसके पास रह गए हैं केवल 10 इलेक्ट्रॉन्स। तो इनिशियली 11 इलेक्ट्रॉन्स के 11 का जो नेगेटिव चार्ज है उसको बैलेंस करने के लिए 11 प्रोटॉन्स के पॉजिटिव चार्ज थे, लेकिन अब क्या हुआ, अब हो गए हैं नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स 10। अगर नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कम हो गए, इसका मतलब क्या, प्रोटॉन्स का नंबर तो अभी चेंज नहीं हुआ है ना, प्रोटॉन्स तो अभी भी 11 हैं, इलेक्ट्रॉन्स हो गए हैं 10। तो 11 प्रोटॉन्स के पॉजिटिव चार्ज को बैलेंस करने के लिए क्या सफिशिएंट इलेक्ट्रॉन्स, क्या सफिशिएंट, अ, इलेक्ट्रॉन्स के नेगेटिव चार्ज होगा? नहीं होगा। भाई एक प्रोटॉन की यहाँ पे आप बोल सकते हो कि ज़्यादा है ना, यहाँ पे एक इलेक्ट्रॉन कम हो गया है, तो 10 प्रोटॉन्स के पॉजिटिव चार्ज को बैलेंस करने के लिए 10 इलेक्ट्रॉन्स का नेगेटिव चार्ज तो है, लेकिन एक एक्स्ट्रा जो प्रोटॉन है उसके पॉजिटिव चार्ज को बैलेंस करने के लिए और कोई एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन नहीं है। इलेक्ट्रॉन का नेगेटिव चार्ज नहीं, इसका मतलब क्या, एटम के ऊपर आने वाला है एक प्यारा सा पॉजिटिव चार्ज, यानी कि अब हमारा एटम बन चुका है क्या, एक पॉजिटिव आयन। क्या बन चुका है, एक पॉजिटिव आयन। तो कुछ इस तरीके से नेगेटिव और पॉजिटिव आयंस बनते हैं न्यूट्रल एटम से ही। ऐसा नहीं है कि अलग से कहीं से नेगेटिव और पॉजिटिव आयंस टपकते हैं, नहीं, एटम से ही क्या बन जाते हैं, आयंस बन जाते हैं। तो क्योंकि हमारे वो लिक्विड्स जो कि इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करवाते हैं उनके पास क्या होते हैं, ऐसे पॉजिटिव और नेगेटिव आयंस होते हैं, और वो पॉजिटिव और नेगेटिव आयंस क्या करते हैं, फ्लो करते हैं, और जहां वो आयंस फ्लो हुए, उनके चार्जेस फ्लो हुए, तो समझ लो वहां पे क्या होने वाला है, Electric Current फ्लो होने वाला है। तो कंक्लूजन आपको समझ में आया कि चार्ज को फ्लो होना है। अब आप चाहे कोई मेटल ले लो या फिर चाहे आप कोई लिक्विड ले लो, मेटल में हम बोलते हैं कि इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं उनके, है ना। वैसे तो न्यूक्लियस एटम में जितने भी इलेक्ट्रॉन्स हैं उन सभी इलेक्ट्रॉन्स को पकड़ के रखने की कोशिश करता है न्यूक्लियस, लेकिन जो सबसे पीछे बैठा होता है, सबसे दूर होता है इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस से, वो इलेक्ट्रॉन बहुत ही नॉटी होते हैं कि ज़रा सा एनर्जी दिया और जो इलेक्ट्रॉन है वो एटम से बाहर ही निकल के आ जाता है। तो बाहर कहाँ जाएगा? बेसिकली फ्लो होगा, और फ्लो होगा इसका मतलब क्या, इलेक्ट्रॉन का, का जो नेगेटिव चार्ज है वो फ्लो होगा, और जहाँ नेगेटिव चार्ज फ्लो होगा इसका मतलब क्या, करंट फ्लो होने लगा। सिमिलरली हमारे पास जो एसिड्स का सोल्यूशन, लिक्विड बेसिस का सोल्यूशन है ना, सॉल्ट सोल्यूशन, ये तीनों ही आपके पास जो सोल्यूशंस आए हैं, ये तीनों ही सोल्यूशंस इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट कैसे करवा पा रहे हैं, क्योंकि इनके पास क्या है, इनके रिस्पेक्टिव आयंस हैं, और जहां आयंस फ्लो करना शुरू करते हैं उनके चार्जेस फ्लो करते हैं, मतलब समझ लो वहां पे Electric Current फ्लो होने लगता है। तो मेटल्स के पास होते हैं इलेक्ट्रॉन्स और हमारे जो लिक्विड्स हैं उनके पास क्या होते हैं, आयंस होते हैं। आई बात समझ में? चलो आगे बढ़ जाएं क्या। For example in a solid like copper metal electricity is carried by electrons, but in liquid like copper sulphate solution, अभी अभी समझा था ना मैंने कि कॉपर सल्फेट क्या होता है। कॉपर सल्फेट हम बोलते हैं कि एक सॉल्ट होता है। कैसे लिखते हैं इसको? कॉपर सल्फेट। आई बात समझ में? तो कॉपर सल्फेट सोल्यूशन का मतलब क्या होता है? कॉपर सल्फेट पाउडर को हमने पानी में डाल दिया है और क्या बन चुका है, कॉपर सल्फेट सोल्यूशन बन चुका है। तो जब इसमें हम, आप बोल सकते हो कि नो Electric Current पास करवाएंगे, तो Electric Current के पास करवाने से होने क्या वाला है, जैसे ही Electric Current जाएगा ना, कॉपर सल्फेट सोल्यूशन का होने वाला है इलेक्ट्रोलाइसिस। इलेक्ट्रोलाइसिस मैंने आपको समझाया था, लाइसिस मतलब ब्रेकडाउन, इलेक्ट्रो मतलब Electric Current. तो जब Electric Current के कारण कोई चीज टूटती है, किसी चीज का ब्रेकडाउन होता है, तो उसे हम बोलते हैं क्या, इलेक्ट्रोलाइसिस। तो यहाँ पे क्या होने वाला है, कॉपर सल्फेट का इलेक्ट्रोलिसिस होने वाला है। कैसे होने वाला है, ये आपके पास कॉपर सल्फेट सोल्यूशन है कुछ इस तरीके से। आप यहाँ पे जैसे ही क्या करोगे, Electric Current को पास कराओगे तो इस सोल्यूशन में जो कॉपर सल्फेट होगा ना वो टूट जाएगा। अरे किस में टूटेगा, तो आयंस में टूट जाएगा। तो यहाँ पे हम बोलते हैं कि क्या बन जाएंगे, कॉपर आयंस बन जाएंगे और सल्फेट आयंस बन जाएंगे। आई बात समझ में? तो हमारे पास कॉपर सल्फेट सॉल्ट था, इसको हमने तोड़ा कैसे, Electric Current को पास करवा करके। तोड़ तो दिया, लेकिन टूटा किस में, तो अपने रिस्पेक्टिव आयंस में, कॉपर सल्फेट में, कॉपर आयंस में और सल्फेट आयंस में। सिमिलरली यहाँ पे तो आपने कॉपर सल्फेट लिया है ना, जरूरी नहीं है कि आप हमेशा कॉपर सल्फेट ही लोगे, आप वो ले लो ना, NaCl ले लो, कॉमन सॉल्ट ले लो। तो कॉमन सॉल्ट क्या होता है, NaCl। तो जब आप इसमें Electric Current पास करवाओगे तो ये टूटेगा, किस में टूटेगा, अपने आयंस में। आयंस कौन से हैं इसके, सोडियम आयंस हैं और क्लोराइड आयंस हैं। तो भाई जहां भी किसी एटम के ऊपर पॉजिटिव या नेगेटिव चार्ज आता है तो वो क्या बन जाता है, एक पॉजिटिव या नेगेटिव आयन बन जाता है। तो देखो ना यहाँ पे सोडियम आयन, अभी अभी मैंने आपको बताया था कि सोडियम आयन कैसे बनता है, और वैसे ही हम बोलते हैं कि क्लोराइड आयन का नेगेटिव आयन का फॉर्मेशन हो जाएगा। पॉजिटिव आयन हमेशा आप बोल सकते हो कि जब एक एटम इलेक्ट्रॉन रिलीज करता है तब बनता है पॉजिटिव आयन, और जब एक एटम इलेक्ट्रॉन की डेफिशिएंसी के चलते हुए, कमी के चलते हुए जब एक एटम इलेक्ट्रॉन ले लेता है स्टेबल होने के लिए, तो बनता है क्या, एक नेगेटिव आयन। तो यहाँ पे आपके पास एक पॉजिटिव आयन आ चुका है, एक नेगेटिव आयन आ चुका है। कैसे आए हैं ये दो आयन्स? क्योंकि आपने NaCl salt को तोड़ा है। कैसे तोड़ा है? Electric Current को पास करवा करके तोड़ा है, यानी कि यहाँ पे फिर से क्या हुआ है, सोडियम क्लोराइड का इलेक्ट्रोलिसिस हुआ है, सोडियम क्लोराइड सोल्यूशन का इलेक्ट्रोलिसिस हुआ है। आई बात समझ में? तो भाई जहां पे भी आपके पास आयंस आ चुके हैं, अब इस पूरे अपैरेटस में आपके पास या तो सोडियम और क्लोराइड आयंस आएंगे या आपके पास कॉपर और सल्फेट के आयंस आएंगे। अब होगा क्या कि ये आयंस जो है ना फ्लो करना शुरू कर देंगे, और जहां इनने फ्लो करना शुरू किया वहां समझ लो क्या होने वाला है, Electric Current फ्लो होने वाला है। आई बात समझ में? तो electricity is carried by copper ions and sulphate ions. तो अब जैसे ही आयंस फ्लो करेंगे Electric Current फ्लो होना शुरू कर देगा। तो आप ये बोल सकते हो कि आयंस क्या कर रहे हैं, कॉपर आयंस और सल्फेट आयंस इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करवा रहे हैं। When electricity is passed through a solid then no chemical change takes place. अच्छा, पहला आपको डिफरेंस समझ में आया कि मेटल्स किस तरीके से कंडक्ट करवाते हैं इलेक्ट्रिसिटी का और हमारे लिक्विड्स कैसे करवा रहे हैं। अब हम बात करते हैं दूसरे डिफरेंस की कि when electricity is passed through a solid then no chemical change takes place, but when electricity is passed through a liquid then chemical change takes place. जब सॉलिड के थ्रू, जब आपके मेटल वायर्स के थ्रू Electric Current फ्लो होता है तो उनमें कोई भी केमिकल चेंज नहीं होता है। भाई जो आपने वायर पहले लिए होंगे, जब आपने उसमें से Electric Current पास करवाया तो वो वायर वैसे के वैसे रहते हैं, उनमें कोई चेंज नहीं होता है, कोई केमिकल चेंज नहीं होता है। लेकिन जब हम बात करते हैं अपने लिक्विड्स की, तो जब लिक्विड्स में Electric Current फ्लो होता है तो भयंकर चेंज आ, आ जाता है। कैसे? अरे अभी तो बताया था, आपके पास कॉपर सल्फेट था, ये अपने रिस्पेक्टिव आयंस में टूट ही गया। यानी कि जब आपके पास कॉपर सल्फेट सोल्यूशन, यानी कि आपके पास एक टाइप का सॉल्ट सोल्यूशन आया और उसमें जब Electric Current क्यों ना पास हुआ तो वो तो अपने आयंस में ही जाकर के टूट गया, वो तो डिकम्पोज हो गया। तो ये एक बड़ा केमिकल चेंज हुआ कि नहीं हुआ? तो यहाँ पे भी सेम चीज बोली जा रही है कि for example when electricity is passed through a copper copper wire no chemical change takes place in it, but when electricity या electric current is passed through acidified water then a chemical change takes place in which water is decomposed into hydrogen and oxygen gases.
जैसे कि मैंने आपको प्रीवियस सेशन में बताया था कि पानी को अगर हमें तोड़ना है तो हम क्या कर सकते हैं, Electric Current उसमें पास करवाओ तो वो टूट जाएगा किसमें, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के, ऑक्सीजन गैसेस में। सिमिलरली जैसे कि मैं यहाँ पे मैंने आपको बताया कि जैसे ही हम Electric Current को, भाई ये क्या है, ये आपके पास कॉपर सल्फेट सोल्यूशन है ना, यानी कि यहाँ पे आपके पास कॉपर सल्फेट तो है ही, प्लस यहाँ पे आपके पास क्या है, पानी है, यानी कि एच टू ओ है। इस पानी को अभी के लिए मैं चलो ऐसे लिख देती हूँ मैं, तो जैसे हम Electric Current पास करवाएंगे कॉपर सल्फेट तो अपने आयंस में टूट ही जाएगा, नमक तो अपने आयंस में टूट ही रहा है, प्लस ये जो पानी है ना ये भी बेचारा हम बोलते हैं कि गैसेस में, रिस्पेक्टिव गैसेस में टूट जाएगा, हाइड्रोजन गैसेस में और ऑक्सीजन गैसेस में। आई बात समझ में? ये तो बात हुई किसकी, सॉल्ट सोल्यूशन की। हम एक एसिडिफाइड पानी भी ले सकते हैं। हमने अब लिया है क्या पानी में, H C L, H two O plus H C L. तो होगा क्या, जैसे Electric Current हम पास करवाएंगे एच सी एल एसिड टूटेगा H पॉजिटिव आयंस में और क्लोराइड आयंस में। सिमिलरली जो पानी है ये टूटेगा किस में, हाइड्रोजन गैस में और ऑक्सीजन गैस में। देखो डायरेक्टली हाइड्रोजन या ऑक्सीजन गैसेस नहीं बनती हैं, पहले भी इनके आयंस ही बनते हैं ना, H पॉजिटिव आयंस या हाइड्रोक्साइड आयंस, इसके बाद में जाकर के जो ना ये गैसेस बन जाती है। तो कुल मिलाकर के जब भी लिक्विड्स में Electric Current फ्लो होता है तो केमिकल चेंज देखने को मिलता है। एग्जाम्पल क्या है, पानी डिकम्पोज हो जाता है हाइड्रोजन या ऑक्सीजन गैसेस में। सो आई होप दोनों ही डिफरेंसेस अब सभी बच्चों को एकदम क्रिस्टल क्लियर हो चुके होंगे, क्योंकि दोनों ही डिफरेंसेस को मैंने आपको एकदम डिटेल में बेसिक तरीके से एक्सप्लेन कर दिया है। तो इसी अच्छी बात पे अब हम आगे बढ़ जाते हैं। आगे हमारे पास क्या है, अच्छा जैसे कि मैंने आपको बताया था, एग्जाम्पल दिया था कि हम हमेशा सॉल्ट सोल्यूशन की ही बात क्यों करें। अब हम एक एसिडिक सोल्यूशन की बात करते हैं। एसिडिक सोल्यूशन मतलब क्या है, जिसमें कि एक एसिड है जो कि पानी के साथ में मिक्स्ड है। तो पानी तो हम सबको पता है क्या होने वाला है, एच टू ओ ही होने वाला है। और एसिड के लिए हमने प्रीवियस एग्जाम्पल में कौन सा एसिड लिया था, हाइड्रोक्लोरिक एसिड यानी कि एच सी एल, ठीक है। तो अब हमारे पास क्या है, एक एसिडिक सोल्यूशन है। इस एसिडिक सोल्यूशन के अंदर जब हम Electric Current को पास करवाएंगे तो Electric Current क्या करने वाला है, सबसे पहले तो अगर हम बात करें अपने एच सी एल की, तो ये एच सी एल किसमें टूटेगा, देखो H पॉजिटिव आयंस में टूटेगा और सी एल नेगेटिव आयंस में टूटेगा, है ना। तो जितना भी एच सी एल होगा इस एसिडिक सोल्यूशन में, वो एच सी एल टूटने वाला है अपने रिस्पेक्टिव आयंस में, हाइड्रोजन आयंस में, H पॉजिटिव आयंस में और क्लोराइड आयंस में। लेकिन इस सोल्यूशन में केवल एसिड तो नहीं है, पानी भी तो है ना साथ में, तो पानी भी तो टूटेगा ना। कैसे टूटेगा, देखो यहाँ पे दिया गया है H पॉजिटिव आयंस और OH नेगेटिव आयंस में। तो पानी हम बोल सकते हैं कि उसके साथ उसके तो बहुत सारे मॉलिक्यूल्स होंगे, तो वो सभी के सभी मॉलिक्यूल्स क्या करने वाले हैं, H पॉजिटिव और OH नेगेटिव आयंस में टूटने वाले हैं। सिमिलरली बहुत सारे यहाँ पे एच सी एल के मॉलिक्यूल्स होने वाले हैं, तो वो मॉलिक्यूल्स डिसोसिएट हो जाएंगे किसमें, H पॉजिटिव और क्लोराइड आयंस में। आई बात समझ में?
तो कुछ इस तरीके से जब आप एसिडिक सोल्यूशन का इलेक्ट्रोलाइसिस करवाओगे, जब उसमें Electric Current फ्लो करवाओगे, तो पानी भी टूटेगा और एसिड भी टूटेगा अपने रिस्पेक्टिव आयंस में। और पानी, जैसे कि यहाँ पे आप सल्फ्यूरिक एसिड भी ले सकते हो, है ना, ये कहानी केवल HCl की थोड़ी है, यहाँ पे आप H2SO4 भी ले सकते हो। तो जब आप सल्फ्यूरिक एसिड लोगे, ये सल्फ्यूरिक एसिड काफ़ी डेंजरस एसिड होता है, केमिस्ट्री लैब में ये you know मिलता है आपको एक्सपेरिमेंट परफॉर्म करने के लिए, लेकिन इसको बहुत ही केयरफुली हैंडल करना पड़ता है। क्यों? क्योंकि अगर गलती से ये HCl हाथ में टच हो गया तो स्किन जो है जल जाती है, इंजरी वगैरह हो जाती है। तो कुल मिलाकर के अगर हमने अभी सल्फ्यूरिक एसिड सोल्यूशन लिया है, इसका मतलब क्या कि अब हमारे पास पानी में सल्फ्यूरिक एसिड मिक्स है, तो सल्फ्यूरिक एसिड में आप बोल सकते हो कि ये कैसे टूटेगा, ये टूटेगा H पॉजिटिव आयंस में और सल्फेट आयंस में। HCl टूटा था H पॉजिटिव आयंस में और क्लोराइड आयंस में, सल्फ्यूरिक एसिड टूटेगा H पॉजिटिव आयंस में और सल्फेट आयंस में। ठीक है, पानी तो हम बोल रहे हैं कि H पॉजिटिव और OH नेगेटिव आयंस में टूटेगा, आगे जाकर के इनसे हाइड्रोजन और ऑक्सीजन गैस भी बन जाएगी। ठीक है, तो कुल मिलाकर के जब हम पानी का इलेक्ट्रोलिसिस करते हैं तो वहाँ पे आप बोल सकते हो कि हाइड्रोजन, अ, गैस इवॉल्व होती है और ऑक्सीजन गैस इवॉल्व होती है। ठीक है, तो यहाँ पे हमने बोला कि Electric Current क्या कर रहा है, केमिकल चेंज कॉज कर रहा है। कब? जब वो लिक्विड्स में फ्लो होता है। अगर सॉलिड्स में फ्लो हो रहा है, मेटल्स में फ्लो हो रहा है, तो कोई भी केमिकल चेंज नहीं देखने को मिलेगा एज सच। लेकिन जब लिक्विड्स में स्पेशली जब वो फ्लो होता है तो केमिकल चेंजेस देखने को मिलते हैं। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो कि एसिड टूट रहा है, सॉल्ट टूट रहा है, साथ ही साथ जो पानी है वो भी टूट रहा है। जब हम पानी का इलेक्ट्रोलिसिस करते हैं तो पानी टूटता है किसमें, रिस्पेक्टिव गैसेस में, हाइड्रोजन में और ऑक्सीजन गैसेस में। क्लियर है? चलिए आगे अब हम बढ़ जाते हैं। From the above discussion we conclude that some liquids conduct electricity या Electric Current, कुछ भी बोल लो एक ही बात है। The liquids which conduct electricity are called conducting liquids या कंडक्टिंग सॉल्यूशंस। वो लिक्विड्स जो कि इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करते हैं उन्हें हम क्या बोलते हैं, कंडक्टिंग सॉल्यूशंस या conducting liquids. When electric current या electricity is passed through conducting liquids, then chemical change takes, then chemical changes take place. The chemical changes which take place in conducting liquids on passing electric current through them are called chemical effects of electric current. अब जिन चेंजेस की हम यहाँ पे बात कर रहे हैं ना, जो कि कहाँ देखने को मिलते हैं, लिक्विड्स में देखने को मिलते हैं, जब उनसे Electric Current फ्लो होता है, तो उन चेंजेस को ही हम क्या बोलते हैं, chemical effects of electric current बोलते हैं। आई बात समझ में? चलिए, तो मेरे हिसाब से आज के सेशन के लिए बस इतना ही। आज के सेशन में हमने इस सवाल का जवाब ढूंढा था कि क्या लिक्विड्स हमारे इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करते हैं, do liquids conduct electricity? Of course they do.
कैसे करते हैं? मेटल्स का कंडक्शन अलग होता है, लिक्विड्स का Electric Current का कंडक्शन अलग होता है। मेटल्स करते हैं इलेक्ट्रॉन्स के थ्रू और हमारे जो लिक्विड्स हैं वो करते हैं आयंस के थ्रू। ठीक है, तो इस सेशन के लिए बस इतना ही। अब हम मिलेंगे अपने नेक्स्ट सेशन में और नेक्स्ट सेशन में हम इस चैप्टर का जो सेकंड टॉपिक होगा, I guess important terms वाला है, उस टॉपिक को हम करेंगे डिस्कस डिटेल। हेलो एवरीवन, आज के इस सेशन में हम class 8 science के chapter chemical effects of electric current का एक और नया टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं and that is important terms. Previous session में हमने बात करी थी do liquids conduct electricity topic के ऊपर, जहां पे हमने एक बहुत ही बड़े सवाल का जवाब पता किया था। सवाल क्या था? सवाल ये था कि क्या हमारे लिक्विड्स इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करते हैं? तो इसका जवाब हमने क्या निकाला था कि हाँ जी बिल्कुल, हमारे पास कुछ ऐसे लिक्विड्स होते हैं, there are certain liquids which conduct electricity. कौन कौन से थे वो liquids? So the solution of acids, bases and salts in water. ये तीनों ही टाइप के सोल्यूशन क्या करते हैं? Electric Current के फ्लो को अलाउ करते हैं, होने देते हैं Electric Current को फ्लो। यानी कि ये तीनों ही टाइप के सॉल्यूशंस क्या करने वाले हैं? इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करने वाले हैं। करने क्या वाले हैं? करते ही हैं। तो इस टॉपिक को हमने एकदम डिटेल में डिस्कस किया था अपने प्रीवियस सेशन में और आज के इस सेशन में हम बात करेंगे एक नए टॉपिक के ऊपर। नया टॉपिक कौन सा है? अरे यही वाला, इंपॉर्टेंट टर्म्स। तो आज के इस सेशन में हम तीन इंपॉर्टेंट टर्म्स को अच्छी तरीके से समझने की कोशिश करेंगे। क्यों? क्योंकि इन टॉपिक्स को समझने के बाद में आप इस चैप्टर को और अच्छे तरीके से समझ सकते हो। तो कौन-कौन से टर्म्स पढ़ेंगे आज हम? Electrolyte, electrodes and electrolytic cell. तो मुझे लगता है कि अब हमारे सभी बच्चों को ये चीज़ क्लियर हो गई होगी कि आज के सेशन में हम करने क्या वाले हैं, पढ़ने क्या वाले हैं, टारगेट क्या है आज के हमारे सेशन का। तो एक काम करते हैं ना, जब टारगेट सेट हो ही चुका है तो क्यों ना हम अपने सेशन को भी स्टार्ट कर लें। So this is Vibhuti Khare, welcome to Magnet Brains, जहाँ पे आपको सभी चैप्टर्स के वीडियो लेक्चर्स मिलते हैं बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। यानी कि Magnet Brains में आपको दो चैप्टर्स पढ़ने के बाद किसी भी तरह का पेमेंट करने की या पैकेज परचेज करने की रिक्वायरमेंट बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि Magnet Brains आप सब तक पहुंचा रहा है क्वालिटी एजुकेशन बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। तो इसी अच्छी बात से हम स्टार्ट कर लेते हैं आज का हमारा ये सेशन, जहां पे हम कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स को डिस्कस करने जा रहे हैं। तो आज के हमारे सेशन में जो हम फर्स्ट इंपॉर्टेंट टर्म डिस्कस करेंगे वो कौन सा वाला होगा? वो होगा इलेक्ट्रोलाइट। सबसे पहले तो हम इलेक्ट्रोलाइट को ही समझने की कोशिश कर लेते हैं, ठीक है। अब देखो यहाँ पे ध्यान से सुनते जाइएगा, सबसे पहले स्टेटमेंट में आपको इलेक्ट्रोलाइट की डेफिनेशन ही दे दी गई है, यानी कि इस चीज़ को, इलेक्ट्रोलाइट को हमने शुरुआत ही, इसको हमने शुरू ही कैसे किया है, इसकी डेफिनेशन के साथ किया है। डेफिनेशन क्या बोलती है इलेक्ट्रोलाइट की?
कि अ लिक्विड और solution of a substance which can conduct electricity is called an electrolyte. यानी कि एक ऐसा लिक्विड जो कि क्या करता है, इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करवाता है या करता है, उस लिक्विड को हम क्या बोलते हैं, एक इलेक्ट्रोलाइट बोलते हैं। आई बात समझ में? अब आप बोलोगे कि मैम इस ब्रैकेट में जो लिखा हुआ है इसका क्या मतलब है कि a solution of a substance, यानी कि हमारे पास एक सब्सटेंस है उसको हमने पानी में डाल दिया, तो पानी में डालने के बाद हुआ क्या है, उस सब्सटेंस का सोल्यूशन बन गया है। देखो ऐसा है, आ, एक सोल्यूशन जो है ना उसके दो मेजर कंपोनेंट्स होते हैं। किसी भी सोल्यूशन के दो मेजर कंपोनेंट्स होते हैं, एक तो होता है सल्यूट, सॉल्यूट भी बोल सकते हो आप इसको, और दूसरा होता है सॉल्वेंट। ये थोड़ा सा आप बोल सकते हो कि हायर लेवल का you know topic है, इतना भी हायर लेवल नहीं है कि आपकी समझ में ना आए। अगर आप अभी थोड़ा सा समझ लोगे तो क्लास नाइन्थ में आपको दिक्कत नहीं होगी। क्यों? क्योंकि क्लास नाइन्थ में जाकर के आपको इन दोनों को एकदम डिटेल में पढ़ना है। तो थोड़ा सा आप बोल सकते हो कि बेसिक चीज़ जो है ना आप क्लास एट्थ में ही सीख करके आगे जाओ। तो ध्यान से समझने की कोशिश करिएगा कि कोई भी हमारे पास जो सोल्यूशन है, हमारे पास जो सोल्यूशन है उसके दो कंपोनेंट होते हैं, एक होता है सल्यूट और दूसरा होता है अपने पास कौन सा, सॉल्वेंट। ठीक है, सल्यूट एक ऐसा कंपोनेंट है जो कि सोल्यूशन में कम क्वांटिटी में होता है, या आप ये भी बोल सकते हो कि सल्यूट एक ऐसा कंपोनेंट है हमारे सोल्यूशन का जो कि किसी सॉल्वेंट में जाकर के डिसॉल्व हो जाता है। तो फिर सॉल्वेंट क्या होगा? सॉल्वेंट एक ऐसा कंपोनेंट होगा सोल्यूशन का जिसमें कि सॉल्यूट आकर के डिसॉल्व होता है, तो वो कंपोनेंट जो कि डिसॉल्व हो रहा है वो हुआ सॉल्यूट, और जिसमें कि वो सॉल्यूट डिसॉल्व हो रहा है वो कंपोनेंट होगा क्या, सॉल्वेंट। आई बात समझ में? अब आप बोलोगे कि मैम नहीं आ रहा समझ में, एग्जाम्पल दो, एग्जाम्पल दो और आसान इजी लैंग्वेज में बताओ। तो देखो एग्जाम्पल है मेरे पास पानी और शक्कर, हमारे पास पानी है और शुगर है। मैंने क्या किया, शुगर को पानी में डिसॉल्व कर दिया। तो पानी में डिसॉल्व करने के बाद हुआ क्या, अब वो क्या बन गया है, क्या वो अभी भी वाटर है? भाई अब वो वाटर नहीं कहलाएगा। क्यों नहीं कहलाएगा? क्योंकि अब उस पानी में शक्कर जाके घुल चुकी है, तो अब वो क्या, क्या कहलाएगा, शुगर सोल्यूशन बताएगा, है ना। तो अब मुझे आप ये बताइए कि वो जो हमारे पास शुगर सोल्यूशन आया है, सोल्यूशन तो है वो, और अभी अभी मैंने आपको बताया कि सोल्यूशन में सॉल्यूट भी होता है और सॉल्वेंट भी होता है। तो अब मुझे बताओ कि जो सोल्यूशन हमने बनाया है, जो शुगर सोल्यूशन हमने बनाया है, उसमें सॉल्यूट कौन है और सॉल्वेंट कौन है? तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि जो चीज़ डिसॉल्व हो रही है वो क्या हुआ, सॉल्यूट, और जिसमें कि डिसॉल्व वो हो रही है वो क्या हुआ, सॉल्वेंट। यानी कि शुगर क्या है? एक सल्यूट है, और पानी क्या है? एक सॉल्वेंट है। आई बात समझ? तो किसी भी सोल्यूशन में दो चीज़ें होती हैं, दो कंपोनेंट्स होते हैं, एक होता है सॉल्यूट और दूसरा होता है सॉल्वेंट। ठीक है, ये मैं आपको क्यों बता रही हूँ, वो इसलिए बता रही हूँ क्योंकि जब भी हम कोई सोल्यूशन बनाते हैं ना, तो अधिकतर केसेस में, मोस्ट ऑफ द केसेस में हम सॉल्वेंट किसको चूज करते हैं? पानी को ही चूज करते हैं। अधिकतर जो भी हमारे सल्यूट्स होते हैं ना, उनकी डिमांड ये होती है कि अगर हमसे सोल्यूशन बनाना है ना, तो प्लीज़ हमारे लिए पानी ही लेके आइए एज अ सॉल्वेंट। तो ऐसे सोल्यूशन को हम क्या बोलते हैं? एक्वस सोल्यूशन बोलते हैं, जहाँ पे सॉल्वेंट क्या है? एक पानी ही है। तो ये भले आपको याद ना रहे, बस आप इतना समझिएगा कि सोल्यूशन के दो कंपोनेंट, सॉल्यूट और सॉल्वेंट। क्या है सॉल्यूट, क्या है सॉल्वेंट, ये आप शुगर और पानी के सोल्यूशन से याद रखेंगे। मैं आपको ये समझाना चाह रही हूँ कि अधिकतर सोल्यूशन में सॉल्यूट को जब भी हम लेकर के आते हैं, किसी भी सॉल्यूट का हम सोल्यूशन बनाना चाह रहे होते हैं, तो वो सॉल्यूट यही बोलता है कि भाई मेरे लिए सॉल्वेंट तो आप लेकर के आओगे, लेकिन वो सॉल्वेंट कौन होना चाहिए? वो पानी होना चाहिए। तो हमारे पास एक एक्स वाई जेड सब्सटेंस है, उसको हमने क्या करा है? पानी में डाल दिया, तो उसका क्या बन चुका है? सोल्यूशन बन चुका है। तो जब ऐसे सब्सटेंस का सोल्यूशन क्या करे, इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करे, तो उसे हम क्या बोलेंगे? एक इलेक्ट्रोलाइट बोलेंगे। क्लियर है? In other words, a conducting liquid is called an electrolyte. A conducting liquid means a liquid which conducts electricity. या और आसान शब्दों में आप बोल सकते हो कि एक कंडक्टिंग लिक्विड ही क्या है? इलेक्ट्रोलाइट है। भाई आपसे अगर किसी ने पूछा कि जल्दी से बताओ, एक सेकंड के अंदर बताओ कि इलेक्ट्रोलाइट क्या है, तो आप बोलोगे electrolyte is a conducting liquid. कि कंडक्टिंग लिक्विड क्या होता है? एक ऐसा लिक्विड जो कि इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करता है। तो जिसने आपसे पूछा है ना, उस चीज उसको ये पता होना चाहिए कि कंडक्टिंग लिक्विड क्या होता है। अगर उसे पता है तो फिर वो आपको जो है ना अपना गुरु मान लेगा कि भाई इसने तो बिल्कुल you know shortest time में बता दिया कि इलेक्ट्रोलाइट क्या होता है। एक बहुत ही बेसिक सेंटेंस, सेंटेंस भी जो है ना अपना पूरा नहीं हुआ, एकदम इत्तू सा सेंटेंस में जो है ना आपने इलेक्ट्रोलाइट को समझा दिया कि भाई कंडक्टिंग लिक्विड ही क्या है, एक इलेक्ट्रोलाइट है। ठीक है। A solution of copper sulphate. अच्छा अब देखो जरा, प्रीवियस सेशन में मैंने आपको क्या समझाया था कि solutions of acids, bases and salts in water क्या करते हैं, Electric Current को कंडक्ट करवाते हैं। यानी कि अगर आपने तीन बीकर्स लिए हैं, तीनों ही बीकर्स में आपने क्या करा है, पानी डाल दिया है। एक बीकर में आपने पानी के साथ डाला है एसिड, दूसरे बीकर में आपने पानी के साथ डाला है बेस, और तीसरे बीकर में आपने पानी के साथ डाला है क्या, नमक। और इन तीनों ही बीकर्स को आपने छोड़ दिया है कि चलो देखते हैं कि कौन-कौन इसमें से Electric Current पास या you know conduct करवाने वाला है। तो आप ये रियलाइज करोगे, आप ये ऑब्जर्व करोगे कि तीनों ही जो आपने सोल्यूशंस बनाए हैं एसिड, बेस और सॉल्ट का, तीनों ही क्या करने वाले हैं, इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करवाने वाले हैं। तो अब आपके दिमाग में ये कंफ्यूजन आ सकती है कि मैम ये क्या बात हुई, आपने एसिड्स, बेसिस एंड सॉल्ट्स के सोल्यूशन को बोला था कि ये तीनों टाइप के लिक्विड्स क्या करते हैं, इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करवाते हैं। और अब आप कुछ और बोल रहे हो कि इलेक्ट्रोलाइट है वो लिक्विड जो कि इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करवाता है। तो क्या पहले जो हमने पढ़ा था और अब जो हम पढ़ रहे हैं, क्या इनके बीच में कोई रिलेशन है? अरे हाँ, बिल्कुल रिलेशन है। और रिलेशन क्या है? रिलेशन है डायरेक्ट वाला कि जो तीन लिक्विड्स हमने पढ़े ना, एसिड्स, बेसिस एंड सॉल्ट्स का सोल्यूशन इन वाटर, वो तीनों ही लिक्विड्स को हम क्या बोलते हैं? इलेक्ट्रोलाइट्स ही बोलते हैं। इलेक्ट्रोलाइट का मतलब क्या है? बेसिकली एक ऐसा लिक्विड जो कि इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करवा रहा है। अब वो लिक्विड तो भाई कोई भी हो सकता है ना, वो लिक्विड एक एसिडिक सोल्यूशन भी हो सकता है, वो लिक्विड एक बेस का सोल्यूशन भी हो सकता है, वो लिक्विड एक सॉल्ट का सोल्यूशन भी हो सकता है। ये कहाँ बोला गया है कि लिक्विड को जो है ना स्पेसिफिक होना पड़ेगा? नहीं, कोई ज़रूरत नहीं है स्पेसिफिक होने की। हमें सिर्फ एक ऐसे लिक्विड से मतलब है जो कि Electric Current को अपने थ्रू पास होने देगा, उसके फ्लो को अलाउ करेगा। उसी लिक्विड को हम क्या बोलेंगे? एक इलेक्ट्रोलाइट बोलेंगे। तो प्रीवियस चैप्टर में, सॉरी प्रीवियस सेशन में हमने पढ़ा है कि लिक्विड्स या solutions of acid, bases and salts in water क्या करते हैं, Electric Current को फ्लो करवाते हैं। तो वो तीनों के तीनों क्या कहलाएँगे? वो तीनों के तीनों कहलाएँगे हमारे इलेक्ट्रोलाइट्स। आई बात समझ में? A solution of copper sulphate in water is a liquid. Copper sulphate का जो बेसिकली कॉपर सल्फेट क्या होता है, एक सॉल्ट ही तो होता है ना, लिख दे लिख देती हूँ मैं यहाँ पे कॉपर सल्फेट। तो कॉपर सल्फेट क्या है, एक सॉल्ट है। इसको जब हम पानी में डालेंगे तो ये क्या बन जाएगा भाई, एक लिक्विड बन जाएगा, है ना। Copper sulphate solution conducts electricity, therefore copper sulphate solution क्या है, एक इलेक्ट्रोलाइट ही है। जो भी लिक्विड इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करवा रहा है, चाहे वो एसिड का सोल्यूशन हो, चाहे वो बेस का सोल्यूशन हो, चाहे वो सॉल्ट का सोल्यूशन हो, वो सभी लिक्विड क्या कर, क्या कहलाएँगे, इलेक्ट्रोलाइट्स ही कहलाएँगे। A conducting liquid or an electrolyte contains ions, positively charged ions and negatively charged ions. अब देखो ऐसा है, प्रीवियस सेशन में मैंने आपको एकदम डिटेल में समझाने की, एकदम बेसिक से समझाने की कोशिश करी थी कि मेटल्स जो कंडक्शन करवाते हैं Electric Current का वो अलग तरीके से होता है, और हमारे जो लिक्विड्स हैं, जो हमारे सॉल्यूशंस हैं एसिड्स, बेसिस एंड सॉल्ट्स के, वो सोल्यूशन कुछ अलग तरीके से Electric Current को कंडक्ट करवाते हैं। क्या फ़र्क होता है कि हमारे जो मेटल्स हैं ना वो इलेक्ट्रॉन्स का यूज़ करते हैं, और हमारे जो एसिड, बेसिस एंड सॉल्ट्स का जो सोल्यूशन है वो क्या करते हैं, हमारे जो लिक्विड्स हैं वो क्या करते हैं, आयंस का यूज़ करते हैं Electric Current को कंडक्ट करवाने के लिए। अब जैसे कि मैंने आपसे बोला कि वो सभी लिक्विड जो कि क्या करेंगे, Electric Current को फ्लो करवाएँगे, उन्हें हम क्या बोलेंगे, इलेक्ट्रोलाइट बोलेंगे, है ना, इलेक्ट्रोलाइट्स। अगर एक से ज़्यादा है तो मतलब इलेक्ट्रोलाइट्स। अब आप बोलोगे कि मैम एसिड का सोल्यूशन, बेस का सोल्यूशन और सॉल्ट का सोल्यूशन, ये तीनों ही क्या है, इलेक्ट्रोलाइट्स हैं। क्या इसके अलावा कोई एक और सोल्यूशन आ सकता है जो कि क्या करे, इलेक्ट्रोलाइट बन सके?
हो सकता है, या हो, ये भी हो सकता है कि ये पॉसिबल ना हो। भाई हमें किससे मतलब है? हमें मतलब है लिक्विड या सोल्यूशन के अंदर प्रेजेंट आयन से, क्योंकि अल्टीमेटली वो आयंस ही तो हैं जो कि फ्लो करेंगे और उनके फ्लो से Electric Current बहेगा। अगर आयंस ही नहीं होंगे तो Electric Current कैसे फ्लो हो पाएगा किसी भी सोल्यूशन में, किसी भी लिक्विड में? तो कुल मिलाकर के हमें सिर्फ और सिर्फ एक ऐसे सोल्यूशन या ऐसे लिक्विड की ज़रूरत है जिसके पास आयंस हो, और अगर उसके पास आयंस होंगे तो वो डेफिनेटली Electric Current को कंडक्ट करवाएगा, फ्लो करवाएगा। तो एसिड का सोल्यूशन, बेस का सोल्यूशन या सॉल्ट का सोल्यूशन, इन तीनों में सिमिलैरिटीज़ क्या हैं? इन तीनों में कहने को तो एसिड अलग चीज़ है, सॉल्ट अलग चीज़ है, बे-, बेस अलग चीज़ है, लेकिन इन तीनों ही, तीनों के ही सोल्यूशंस में सिमिलैरिटी क्या है? सिमिलैरिटी ये है कि इन तीनों के ही सोल्यूशंस में क्या प्रेजेंट होते हैं? आयंस प्रेजेंट होते हैं। और जहां आयंस आए वहां समझ लो उनका फ्लो शुरू हुआ, और जहां उनका फ्लो शुरू हुआ वहां पे समझ लो Electric Current भी क्या होने लगा है, फ्लो होने लगा है। The flow of these ions conduct electricity through conducting liquid या electrolyte. The solutions of acids, bases and salts in waters are, in water are electrolytes. ठीक है, इस पूरे सेंटेंस को आप हाईलाइट कर सकते हो, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है कि एसिड्स, बेसिस एंड सॉल्ट्स के जो सोल्यूशन होते हैं किसमें, पानी में, वो क्या होते हैं, इलेक्ट्रोलाइट्स ही होते हैं। ठीक है, जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो कि हमारे पास एक कंटेनर है, कंटेनर में हमने क्या करा हुआ है, कॉपर सल्फेट का सोल्यूशन डाला हुआ है। सोल्यूशन का मतलब क्या है कि कॉपर सल्फेट तो हमने ले ही लिया, प्लस हमने यहाँ पे पानी भी ले लिया। पहले मैंने आपको बताया था कि कॉपर सल्फेट कैसा दिखता है, ब्लू कलर का क्रिस्टलाइन सॉलिड होता है ना, इसके छोटे-छोटे से क्रिस्टल्स प्रेजेंट होते हैं ब्लू कलर के। तो पानी में जाने के बाद ये पूरे पानी का जो कलर है वो चेंज कर देगा। अब क्या होगा, जैसे ही, अ, हम Electric Current पास करवाएंगे कॉपर सल्फेट सोल्यूशन में, ये टूटने लगेगा। किस में टूटेगा, तो कॉपर आयंस में और सल्फेट आयंस में। ठीक है, तो पा-, पानी, अ, आप बोल सकते हो कि Electric Current के फ्लो के दौरान कॉपर सल्फेट टूट गया है कॉपर और सल्फेट आयंस में, और जहां आयंस बने वहां समझ लो Electric Current फ्लो होने लगा। जैसे कि मैंने आपको बताया था, अ, विनेगर के बारे में, है ना, कि विनेगर में क्या होता है, एसिटिक एसिड होता है। जैसे कि हमने एच सी एल के बारे में पढ़ा कि एच सी एल एक एसिड है, Electric Current आएगा तो ये एच पॉजिटिव और सी एल नेगेटिव आयंस में टूट जाएगा। वैसे ही हमारा जो एसिटिक एसिड होता है विनेगर वाला, C H three C O O H acetic acid, ठीक है, इसमें जब हम Electric Current पास करवाते हैं तो ये भी टूटता है। कैसे टूटेगा, तो C H three C O O negative ions में और एच पॉजिटिव आयंस में। तो कुल मिलाकर के हमें बस आयंस चाहिए हैं।
अब वो एसिड के सोल्यूशन से मिले, बेस के सोल्यूशन से मिले या सॉल्ट के सोल्यूशन से मिले, डजेंट मैटर एट ऑल। हमें सिर्फ आयंस चाहिए। जहाँ आयंस हमें मिलेंगे वहाँ पे हम उस सोल्यूशन को, उस लिक्विड को डिक्लेयर कर देंगे क्या कि भाई ये है क्या, इलेक्ट्रोलाइट, क्योंकि इसके पास आयंस हैं और अगर आयंस है तो इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन तो हंड्रेड परसेंट पॉसिबल है। ठीक है, चलो अब इलेक्ट्रोलाइट्स भी हम बोलते हैं कि देखो दो टाइप के होते हैं। अब देखो जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया था कि हमारे पास क्या है, आ, हमारे पास मेटल्स हैं। हम सबको पता है कि मेटल्स क्या होते हैं, they are good conductors of electricity. लेकिन क्या सभी मेटल्स एक ही लेवल पर इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करते हैं? नहीं, ऐसा नहीं होता है। सिल्वर की अगर बात करी जाए तो सिल्वर हम बोलते हैं कि सभी मेटल्स में से सबसे बढ़िया होता है इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्टर। फिर उससे कम थोड़ा सा और कौन सा होता है, कॉपर। फिर कॉपर से भी कम कौन होता है, गोल्ड। गोल्ड से भी हम बोलते हैं कि कम कौन होता है, एल्यूमिनियम। तो अगर हम मेटल्स में ये बोल रहे हैं कि सबकी कंडक्टिविटी एक जैसी नहीं होती है, कोई बहुत ज़्यादा ही अच्छा कंडक्टर है, कोई हम बोल रहे हैं कि कंडक्टर तो है लेकिन नाम का है, ठीक से कंडक्ट नहीं कर पा रहा है। तो वैसे ही जब हम बात कर रहे हैं कि इसकी इलेक्ट्रोलाइट्स की, तो इलेक्ट्रोलाइट्स में हम बोल रहे हैं कि एसिड का सोल्यूशन भी एक इलेक्ट्रोलाइट है, बेस का सोल्यूशन भी एक इलेक्ट्रोलाइट है इन वाटर, सॉल्ट का सोल्यूशन इन वाटर भी क्या है, एक इलेक्ट्रोलाइट है। तो क्या सभी इलेक्ट्रो इलेक्ट्रोलाइट्स का जो कंडक्शन का जो पावर होता है Electric Current के, क्या बराबर बराबर होता है? नहीं, अलग अलग होता है। तो उसी हिसाब से हम बोलते हैं कि इलेक्ट्रोलाइट्स को हम दो कैटेगरीज में डिवाइड करते हैं। Electrolytes are of two types, strong electrolytes and weak electrolytes. A strong electrolyte is a liquid or a solution which conducts electricity very well. A strong electrolyte is a good is a very good conductor of electricity because it contains a lot of ions in it. इस वाले स्टेटमेंट को आप क्या करेंगे, जाकर के अंडरलाइन कर देंगे और स्टार मार्क कर देंगे क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट लाइन है। हुआ क्या कि जैसे कि मैंने आपसे बोला कि सिल्वर बेहतरीन कंडक्टर है इलेक्ट्रिसिटी का, उससे कम कौन करवाएगा, कॉपर, उससे भी कम कौन करवाएगा, गोल्ड, उससे भी कम कौन करवाएगा, एल्यूमिनियम, उससे भी कम कौन आ जाएगा, जिंक आ जाएगा। वैसे ही हमारे पास इलेक्ट्रोलाइट्स भी होते हैं, कुछ वीक इलेक्ट्रोलाइट्स होते हैं, कुछ स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट्स होते हैं। स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट्स आर दोज जो कि बहुत ही बढ़िया तरीके से इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करवाएंगे। अब सवाल यह है कि ऐसा क्या है उन इलेक्ट्रोलाइट्स के पास कि वो बेहतरीन तरीके से Electric Current को कंडक्ट करवाते हैं। तो भाई इलेक्ट्रोलाइट्स करते कैसे हैं Electric Current को कंडक्ट? आयंस से ना। हमें किससे मतलब होता है सोल्यूशन में या लिक्विड में? आयन से। तो जिस इलेक्ट्रोलाइट के पास जितने ज़्यादा आयंस होंगे वो उतना ही क्या करेगा, बेहतरीन तरीके से Electric Current को कंडक्ट करवाएगा। एक ऐसा इलेक्ट्रोलाइट जिसके पास आयंस तो हैं लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं है, थोड़े बहुत ही हैं, तो जब आयंस ही कम होंगे तो ऑब्वियस सी बात है उनसे जो Electric Current फ्लो होगा वो भी थोड़ा सा ही होगा ना। तो डेफिनेटली वो वाले इलेक्ट्रोलाइट्स क्या कहलाएंगे, वीक इलेक्ट्रोलाइट्स कहलाएंगे। तो यहाँ पे बोला गया है कि स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट्स क्या होते हैं, जो कि इलेक्ट्रिसिटी को बहुत ही अच्छी तरीके से कंडक्ट करें। A strong electrolyte is a very good conductor of electricity. क्यों होता है? क्योंकि उसके पास आप बोल सकते हो कि लॉट ऑफ आयंस होते हैं, बहुत सारे आयंस होते हैं। तो जितने नंबर ऑफ आयंस, जितने ज़्यादा नंबर ऑफ आयंस, उतने अच्छी तरीके से इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन होता है। अब कुछ एग्जाम्पल्स आ गए आपके पास स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट्स के, जल्दी से एक बार देख लो। सल्फ्यूरिक एसिड सोल्यूशन, जैसे कि मैंने आपको बताया था H2SO4, ठीक है। मैं आपको बताऊं होता क्या है कि जैसे ही H2SO4 पानी में जाता है, अपने सोल्यूशन में जाता है, ये आप बोल सकते हो कि जितना भी आपने H2SO4 डाला है, भाई अगर आप सपोज एक एम एल डाल रहे हो H2SO4 पानी में या दो एम एल डाल रहे हो, तो एक और दो एम एल में H2SO4 acid के बहुत सारे मॉलिक्यूल्स जाएंगे। वो सभी के सभी मॉलिक्यूल्स क्या हो जाते हैं, अपने आयंस में डिसएसोसिएट हो जाते हैं, H पॉजिटिव आयंस में, सल्फेट आयंस में। तो जितना ज़्यादा सब्सटेंस के मॉलिक्यूल्स डिसएसोसिएट होंगे आयंस में, उतने ज़्यादा नंबर ऑफ आयंस मिलेंगे। और अगर नंबर ऑफ आयंस ज़्यादा होगा, इसका मतलब क्या कि वो इलेक्ट्रोलाइट क्या कहलाएगा, स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट कहलाएगा, क्योंकि वहाँ पे Electric Current का जो कंडक्शन है वो कैसा होगा, बढ़िया होगा। So sulphuric acid solution, hydrochloric acid solution, nitric acid solution, sodium hydroxide solution. Sodium hydroxide मतलब क्या, ये NaOH, caustic soda. Potassium hydroxide solution मतलब कि KOH, नाइट्रिक एसिड मतलब कि HNO3। और क्या है, कॉमन सॉल्ट, यानी कि इसके बारे में तो मैं आपको ऑलरेडी बता चुकी हूँ, NaCl जो कि सोडियम और क्लोराइड आयंस में टूटता है। कॉपर सल्फेट ये भी बता चुकी हूँ, ठीक है ना। सिल्वर नाइट्रेट AgNO3, कुछ इस तरीके से। तो ये सभी के सभी क्या हैं, स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट्स के एग्जाम्पल हैं कि इनमें भरपूर आयंस होते हैं। जब ये अपने अपने सोल्यूशंस में जाते हैं तो मैक्सिमम नंबर ऑफ आयंस में टूट जाते हैं, और जितने ज़्यादा नंबर ऑफ आयंस होंगे उतने बढ़िया तरीके से Electric Current को कंडक्ट करवाएंगे। क्लियर है? चलिए आगे हमारे पास क्या है, अब हम बात करते हैं वीक इलेक्ट्रोलाइट की। So a weak electrolyte is a liquid or solution which conduct electricity, which conducts electricity to a lesser extent. ऐसा नहीं है कि वो कर नहीं पा रहा है, कर पा रहा है, लेकिन you know अच्छे से नहीं कर पा रहा है। So a weak electrolyte is a weak conductor of electricity because, क्यों? It contains less number of elect ions, ठीक है ना। उसके पास हम बोलते हैं कि आयंस कैसे होते हैं, कम होते हैं। Some of the examples of weak electrolytes are, अब एग्जाम्पल्स देख लेते हैं वीक इलेक्ट्रोलाइट्स के। Vinegar, acetic acid solution, lemon juice, citric acid solution, carbonic acid solution, ammonium chloride solution, ordinary water या tap water and rain water. तो कुल मिलाकर के ये सब के सब क्या हैं, वीक इलेक्ट्रोलाइट्स के एग्जाम्पल हैं। ये कुछ ऐसे इलेक्ट्रोलाइट्स हैं जो कि वीक होते हैं, ज़्यादा मतलब कंडक्शन करवाएंगे इलेक्ट्रिसिटी का, लेकिन बहुत अच्छे तरीके से नहीं करवा पाते हैं। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ जाते हैं अब हम। आगे हमारे पास क्या है, तो ये एक पिक्चर के फॉर्म में जो है ना आपको एक्सप्लेन करने की कोशिश की जा रही है कि हमारे पास हम अलग-अलग you know liquids की इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी को देख रहे हैं। तो यहाँ पे आप बोल सकते हो कि इस बीकर में जो भी सोल्यूशन है, जो भी लिक्विड है, उसमें बहुत सारे आयंस आपको दिखाई दे रहे होंगे। तो अगर आयन ज़्यादा हैं इसका मतलब वो इलेक्ट्रोलाइट कैसा होगा, स्ट्रॉन्ग होगा। अब यहाँ पे ऐसा नहीं है कि सोल्यूशन में आपको आयंस दिखाई नहीं दे रहे हैं, दे रहे हैं लेकिन कम है, इसके कंपेरिजन में कम है, तो डेफिनेटली कैसा होगा, वीक इलेक्ट्रोलाइट होगा। और यहाँ पे तो हम बोल रहे हैं कि आयंस है ही नहीं, यहाँ पे तो सब क्या है, मॉलिक्यूल्स ही मॉलिक्यूल्स है। तो ऐसा लिक्विड जिसके पास आयंस हो ही ना, तो फिर वो इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट कैसे करवाएगा? और अगर कोई लिक्विड इलेक्ट्रिसिटी को या कोई सोल्यूशन अगर Electric Current को कंडक्ट नहीं करवा रहा है, इसका मतलब क्या कि वो कोई इलेक्ट्रोलाइट होगा ही नहीं। ये स्ट्रांग है, ये वीक है और ये डब्बा है, यानी कि ये कुछ नहीं है। ठीक है, चलो आगे बढ़ जाते हैं। तो हमने एक टर्म, तीन में से एक टर्म तो हमने समझ लिया है, कौन सा वाला, इलेक्ट्रोलाइट। अब हम बात करते हैं अपने नेक्स्ट टर्म की। नेक्स्ट टर्म कौन सा है, electrodes. So a solid electrical conductor through which an electric current enters or leaves something like a dry cell or an electrolytic cell is called an electrode. यानी कि इलेक्ट्रोड क्या होता है, एक सॉलिड इलेक्ट्रिकल कंडक्टर होता है जिसके थ्रू Electric Current क्या करता है, एंटर करता है और बाहर निकलता है। तो उसी को हम क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रोड बोलते हैं। इलेक्ट्रोड्स कार्बन रॉड्स होते हैं या मेटल के रॉड्स होते हैं, depending upon whether where they are being used, कहाँ उनको यूज़ किया जा रहा है उसके हिसाब से। तो कभी हम कार्बन की you know, rods लेते हैं, कभी हम बोलते हैं कि हम मेटल्स की रॉड, मेटल की रॉड्स ले रहे हैं। अधिकतर मेटल की ही रॉड्स ली जाती हैं। अगर हमें इलेक्ट्रोड्स को यूज़ करना है तो हम अधिकतर मेटल की ही रॉड्स लेते हैं। क्यों? अच्छे कंडक्टर है ना इलेक्ट्रिसिटी के, तो आसानी से करंट इनके थ्रू आएगा जाएगा, कोई टेंशन की बात नहीं है। अब हमारे जो इलेक्ट्रोड्स हैं वो दो टाइप के होते हैं। जैसे हमारे इलेक्ट्रोलाइट्स दो टाइप के थे, स्ट्रॉन्ग एंड वीक, वैसे ही हमारे जो इलेक्ट्रोड्स हैं वो भी दो टाइप के होते हैं। एक होता है एनोड, तो दूसरा होता है कौन सा, कैथोड। अब देखो यहाँ पे क्या लिखा गया है, the electrode which is connected to the positive terminal of the battery gets positively charged and the positively charged, uh, electrode is called anode. देखो एक मैं आपको बात बताती हूँ, आप चाहे क्लास 8 में चले जाओ, मतलब क्लास 8 में तो आप हो ही, क्लास 9th में चले जाओ या क्लास 10th में चले जाओ, एनोड और कैथोड की एक एक जो डेफिनेशन है ना, ये वाली, ये हमेशा ही आपको मिलने वाली है कि एनोड क्या होता है, पॉजिटिवली चार्ज्ड इलेक्ट्रोड, कैथोड क्या होता है, नेगेटिवली चार्ज्ड इलेक्ट्रोड। ये डेफिनेशन आपको एनोड और कैथोड की class 8, class 9th, class 10th, 11th, 12th हर कहीं देखने को मिलने वाली है। तो बेटर होगा कि आप अभी से जो है ना इन दोनों ही डेफिनेशंस को याद कर लीजिए, समझ लीजिए, अपने दिमाग में अच्छी तरीके से बिठा लीजिए। तो कुल मिलाकर के हमारे जो दो इलेक्ट्रोड्स हैं वो मतलब जो हमारे जो इलेक्ट्रोड्स हैं वो दो टाइप के होते हैं, दो होते हैं, एनोड और कैथोड। अब भाई अगर आपको Electric Current फ्लो करवाना है तो इसके लिए हम करना क्या चाह रहे हैं कि इलेक्ट्रोलाइट में Electric Current पास करवाना चाह रहे हैं ताकि वो जाकर के अपने आयंस में डिसएसोसिएट हो और उन आयंस का जो फ्लो हो बेसिकली वो शुरू हो जाए। देखो ऐसा है जैसे कि मैंने आपको बताया कि हमारे जो एसिड्स हैं वो जैसे ही अपने सोल्यूशन में या जो हमारे पास बेस हैं वो जैसे ही अपने सोल्यूशन में जाएंगे, सॉल्ट्स का भी ऐसे ही है, तो वो अपने आयंस में टूट जाते हैं, है ना। अब ज़रूरी नहीं है कि जितने भी मॉलिक्यूल्स हैं एसिड के, बेस के, सॉल्ट के, वो अपने अपने रिस्पेक्टिव आयंस में सभी के सभी जाकर के टूट जाएं। अधिकतर मॉलिक्यूल्स टूट जाते हैं अपने अपने आयंस में, लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है कि थोड़े बहुत आयंस मतलब थोड़े बहुत मॉलिक्यूल्स रह भी जाते हैं टूटने के लिए। तो जैसे ही हम Electric Current पास करवाते हैं ना, तो बचे कुछ जितने भी मॉलिक्यूल्स हैं एसिड्स के, बेसिस के, सॉल्ट्स के, वो अपने रिस्पेक्टिव आयंस में क्या हो जाते हैं, डिसएसोसिएट हो जाते हैं। आयंस में तो वो डिसएसोसिएट हो ही रहे हैं, लेकिन जैसे ही Electric Current उनके थ्रू फ्लो होगा, उनका जो मूवमेंट है ना, उनका जो फ्लो है वो स्टार्ट हो जाएगा। तो हो सकता है कि कुछ किताबों में या आपके स्कूल टीचर आपको ऐसा बोले कि जैसे ही हम इलेक्ट्रोलाइट के थ्रू Electric Current पास करवाएंगे तो इलेक्ट्रोलाइट के जो आयंस हैं वो फ्लो करना शुरू कर देंगे। तो इसमें कुछ गलत नहीं है, बिल्कुल सही है, है ना। तो ये मत सोचिएगा कि जब Electric Current आएगा तभी इलेक्ट्रोलाइट्स डिसएसोसिएट होंगे, नहीं, ऐसा नहीं है। जब आप किसी एसिड को, बेस को, सॉल्ट को जब आप पानी में डालते हो, उनके रिस्पेक्टिव सोल्यूशन बनाते हो, तो सोल्यूशन हम बोलते हैं कि बन रहा है तो क्यों बन रहा है, क्योंकि वो एसिड, बेस और सॉल्ट अपने अपने रिस्पेक्टिव आयंस में टूट रहे हैं। हो सकता है कि कुछ you know molecules टूटना रह जाए, तो जैसे ही Electric Current पास होगा बचे कुछ मॉलिक्यूल्स भी अपने आयंस में टूट जाएंगे। टूटने के बाद क्या होगा, Electric Current आया है तो वो अपना दौड़ना जो है शुरू कर देंगे, वो अपना फ्लो करना शुरू कर देंगे, ठीक है। तो दोनों चीज़ें मैंने आपको समझा दी हैं। तो हम कहाँ थे, हम यहाँ थे कि हमारे पास, हाँ, तो सीधी सी बात है, अगर आप इलेक्ट्रोलिसिस या आप इलेक्ट्रोलाइट के थ्रू Electric Current को फ्लो करवाना चाहते हो तो इसके लिए आपको आयंस चाहिए रहेंगे। आयंस का भी क्या चाहिए रहेगा, फ्लो चाहिए रहेगा। तो आपको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले तो इलेक्ट्रोलाइट में करंट भेजना पड़ेगा। अब करंट भेजने के लिए हम किसे यूज़ करते हैं, इलेक्ट्रोड को यूज़ करते हैं। लेकिन करंट को बनाने के लिए भी आपको क्या चाहिए है, एक बैटरी, एक सेल तो चाहिए है ना। बिना बैटरी सेल के, बिना पावर के आप कैसे Electric Current लेकर के आओगे? जब तक Electric Current आएगा नहीं आप इलेक्ट्रोड्स में भेजोगे किसे? अगर इलेक्ट्रोड्स में Electric Current आएगा नहीं तो फिर जाएगा कौन इलेक्ट्रोलाइट में? अगर इलेक्ट्रोलाइट में Electric Current जाएगा नहीं तो फिर वो फर्दर डिसएसोसिएट कब होंगे आयंस, या अगर हो भी गए हैं तो फिर आयंस फ्लो कैसे करेंगे? कुछ ऐसे, तो पूरा लिंक बना हुआ है। तो कुल मिलाकर के आपको एक बैटरी या एक सेल तो लेना ही पड़ता है, ठीक है।
बैटरी का एक पॉजिटिव टर्मिनल होता है और एक नेगेटिव नेगेटिव टर्मिनल होता है। तो बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से जो इलेक्ट्रोड जुड़ा होता है वो क्या हो जाता है, पॉजिटिवली चार्ज हो जाता है। भाई ऑब्वियस सी बात है ना, बैटरी का एक पॉजिटिव टर्मिनल है, एक नेगेटिव टर्मिनल है। जैसे कि ये आपकी बैटरी है, ठीक है, ये हो गया क्या उसका पॉजिटिव टर्मिनल और ये हो गया उसका नेगेटिव टर्मिनल। तो वो वाला इलेक्ट्रोड जो कि हमारे बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से जुड़ा हुआ है वो क्या हो जाएगा, पॉजिटिवली चार्ज्ड इलेक्ट्रोड हो जाएगा। और इस पॉजिटिवली चार्ज्ड इलेक्ट्रोड को हम क्या बोलते हैं, प्यार से एनोड बोलते हैं। सिमिलरली हमारी बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल से जो इलेक्ट्रोड जुड़ा रहता है उसके ऊपर हम बोलते हैं कि नेगेटिव चार्ज आ जाता है। तो नेगेटिवली चार्ज्ड इलेक्ट्रोड को हम क्या बोलते हैं, कैथोड बोलते हैं। आई बात समझ में? तो यहाँ पे वही चीज़ बोली जा रही है कि the electrode which is connected to the positive terminal of the battery gets positively charged. This positively charged electrode is called anode. The electrode which is connected to the negative terminal of the battery gets negatively charged. This negatively charged electrode is called what? Cathode. इतना आपको क्लियर है? चलिए अब हम जल्दी से आगे बढ़ जाते हैं। तो बेसिकली इस पिक्चर से आपको एनोड और कैथोड को समझाने की कोशिश की जा रही है। इस पिक्चर में हो क्या रहा है, अगेन आपके पास एक बीकर है, उसमें आपने कुछ इलेक्ट्रोलाइट वगैरह डाले हुए हैं, ठीक है। अब आप चाहते हो कि इनके जो आयंस हैं वो फ्लो करना शुरू कर दें, तो क्या होगा, आप इलेक्ट्रोड डालोगे, दोनों ही इलेक्ट्रोड्स को आप आपस में, मतलब इलेक्ट्रोड्स आ कहाँ रहे हैं, आपके इलेक्ट्रोलाइट में आ रहे हैं ना। इलेक्ट्रोलाइट के अंदर आप बोल सकते हो कि आधा आधा, मतलब दोनों ही इलेक्ट्रोड्स को आप आधा आधा डिप करके रखते हो। आप ये भी बोल सकते हो कि दोनों ही इलेक्ट्रोड्स का जो एक एक एंड है वो इलेक्ट्रोलाइट में डिप्ड होता है, और जो बचे हुए दो एंड्स हैं दोनों ही इलेक्ट्रोड्स के, उनको आप आपस में एक ऐसे बैटरी के थ्रू कनेक्ट करते हो। तो बैटरी का पॉजिटिव टर्मिनल जुड़ा हुआ है इस वाले इलेक्ट्रोड से, तो ये क्या हो जाएगा, एनोड हो जाएगा। और बैटरी का नेगेटिव वाला टर्मिनल जो कि जुड़ा हुआ है इस वाले इलेक्ट्रोड से, तो ये क्या बन जाएगा, कैथोड बन जाएगा। तो मैंने आपको अभी अभी समझाया कि एनोड क्या होता है, पॉजिटिवली चार्ज होता है, और हमारा जो कैथोड है वो कैसा होता है, नेगेटिवली चार्ज होता है। तो आप बोलोगे कि मैम आप इतना फोक, आप इतना जोर क्यों दे रहे हो कि एनोड इज पॉजिटिवली चार्ज या कैथोड इज नेगेटिवली चार्ज? वो इसलिए क्योंकि ये जो आपके आयंस है ना इलेक्ट्रोलाइट में, इन ये आयंस भी तो अपने ऊपर एक चार्ज कैरी कर रहे हैं ना। मैंने आपको ये तो बता दिया कि इलेक्ट्रोलाइट क्या हो रहे हैं, अपने आयंस में डिसएसोसिएट हो रहे हैं, लेकिन अब इन आयंस का होगा क्या? आप बोलोगे कि मैम ये आयंस फ्लो करेंगे, जब ये फ्लो करेंगे तब हम बोलेंगे कि Electric Current फ्लो होगा। सवाल ये है कि अब इन आयंस के नीचे क्या हम कोई मोटर फिट करने वाले हैं कि मोटर हमने ऑन करी और आयंस ने मूव करना या फ्लो करना शुरू कर दिया? बिल्कुल भी नहीं। तो सवाल यह है कि फिर आखिर ये आयंस बन तो गए हैं, लेकिन ये अब बने हुए आयंस फ्लो कैसे करेंगे? तो ये जो आपने दो पॉजिटिवली और नेगेटिवली चार्ज इलेक्ट्रोड्स लगाए हैं ना, इन्हीं की बदौलत। क्यों? याद करो, पहले भी मैंने आपको कई बार बताया है कि अपोजिट चार्जेस क्या करते हैं, अट्रैक्ट करते हैं। Positive negative attract, positive positive repel, negative negative repel. तो जैसे ही क्या होगा, सपोज आपके जो इलेक्ट्रोलाइट हैं उसमें पॉजिटिव आयंस भी हैं और नेगेटिव आयंस भी हैं। अब जैसे ही नेगेटिव आयंस को पता चलेगा कि भाई ये जो इलेक्ट्रोड है ना, इसके ऊपर क्या चार्ज है, पॉजिटिव चार्ज है, और पॉजिटिव नेगेटिव क्या करेंगे, अट्रैक्ट करेंगे। तो जितने भी नेगेटिव आयंस होंगे ना, वो सभी के सभी क्या करेंगे, इस इलेक्ट्रोड से चिपकने की कोशिश करेंगे। आई बात समझ में? एक और चीज़ यहाँ पे समझ लो कि जो पॉजिटिव या बोल सकते हो कि जो नेगेटिव आयंस होते हैं उनको हम एनायन भी बोलते हैं, और जो पॉजिटिव आयंस हैं उनको हम केटायन भी बोलते हैं। अब अगर इतना याद ना हो रहा हो तो दिक्कत की बात नहीं है, इतना समझ लो कि आपके इलेक्ट्रोलाइट्स में पॉजिटिव आयंस भी हैं, नेगेटिव आयंस भी हैं। तो जैसे ही नेगेटिव आयंस को पता चलेगा कि भाई यहाँ पे एक ऐसा इलेक्ट्रोड आया है जिसके ऊपर कैसा चार्ज है, पॉजिटिव चार्ज है, तो वो दौड़ते हुए कहाँ जाएंगे, पॉजिटिवली चार्ज इलेक्ट्रोड के ऊपर जाएंगे, उस पर चिपकने की कोशिश करेंगे। सिमिलरली जब पॉजिटिव आयंस को पता चलेगा कि भाई एक ऐसा इलेक्ट्रोड आया है जिसके ऊपर कैसा चार्ज है, नेगेटिव चार्ज है, यानी कि ऑपोजिट चार्ज है, तो वो क्या करेंगे, इलेक्ट्रोलाइट में, सोल्यूशन में दौड़ने की कोशिश करेंगे और दौड़ते दौड़ते कैथोड तक पहुंचेंगे और उससे चिपकने की कोशिश करेंगे। तो अब आपको समझ में आया कि इस सोल्यूशन में जो आयंस पड़े हैं इलेक्ट्रोलाइट्स के, वो आखिर फ्लो करना शुरू क्यों करते हैं? वो इसलिए करते हैं क्योंकि आपने क्या किया है, दो इलेक्ट्रोड्स डाले हैं और उन दोनों ही इलेक्ट्रोड्स पे आप चार्जेस लेकर के आए हो, ऑपोजिट चार्जेस, एक पे पॉजिटिव दूसरे पे नेगेटिव। कैसे लेकर के आए हो? क्योंकि आपने एक टर्म, एक इलेक्ट्रोड को बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से अटैच किया है और दूसरे इलेक्ट्रोड को आपने नेगेटिव टर्मिनल से कनेक्ट किया है। तो जब ऑपोजिटली चार्ज इलेक्ट्रोड्स आएंगे इलेक्ट्रोलाइट के अंदर, तो उनके जो आयंस होंगे ना, वो क्या करेंगे, ऑपोजिट चार्ज वाले इलेक्ट्रोड की तरफ भागने की कोशिश करेंगे, उनके तरफ अट्रैक्ट होकर के जाएंगे। ठीक है, अब यहाँ पे क्या लिखा गया है कि an arrangement having two electrodes kept in a conducting liquid या electrolyte in a vessel is called an electrolytic cell. यानी कि अब हम यहाँ पे तीसरा टर्म पढ़ने जा रहे हैं। तीसरा टर्म अपना कौन सा है, इलेक्ट्रोलाइटिक सेल। कि ये जो आप पूरा सिस्टम बनाया है ना, सेटअप बनाया है, बीकर है, उसके अंदर इलेक्ट्रोलाइट है, ठीक है, आपने जो है ना दो इलेक्ट्रोड्स डाले हुए हैं, दोनों को ही आपने एक बैटरी या एक सेल से कनेक्ट किया गया है। तो ये इस पूरे सेटअप को हम क्या बोलते हैं, एक इलेक्ट्रोलिटिक सेल बोलते हैं। ये an arrangement having two electrodes kept in a conducting liquid in a vessel is called an electrolytic cell. For example, if we keep two carbon electrodes in a beaker containing acidified water, it will be an electrolytic cell. यानी कि जब हम एक एसिडिफाइड पानी में कार्बन के जो अब दो इलेक्ट्रोड्स रखेंगे तो वो पूरा का पूरा सेटअप क्या कहलाएगा, इलेक्ट्रोलिटिक सेल कहलाएगा। An electrolytic cell is used for carrying out chemical reactions या chemical changes by passing an electric current through the conducting liquid या इलेक्ट्रोलाइट। तो बेसिकली इलेक्ट्रोलिटिक सेल का हम यूज़ करते कब हैं, जब हमें केमिकल रिएक्शंस करवानी होती है। कैसे? इलेक्ट्रोलाइट के थ्रू Electric Current को फ्लो करवा करके। The conducting liquids और electrolytes are not as good conductors of electricity as metals are. तो बेसिकली अगर हम मेटल्स या इलेक्ट्रोलाइट को कंपेयर करेंगे तो डेफिनेटली मेटल्स इलेक्ट्रोलाइट से ज़्यादा बेहतर कंडक्टर्स होते हैं इलेक्ट्रिसिटी के। ऐसा नहीं है कि इलेक्ट्रोलाइट्स कर नहीं रहे हैं, कर रहे हैं, लेकिन मेटल्स की कंपैरिजन में थोड़े से वो कमज़ोर पड़ जाते हैं। So in performing the activities on conduction of electricity through liquids, a single electric cell is not sufficient because it gives only a small amount of electric current. तो आप बोल सकते हो कि जब भी हम you know activities perform करते हैं Electric Current को फ्लो करवाने की थ्रू लिक्विड्स, तो उसमें जो सिंगल सेल लगा हुआ है ना, जैसे कि आपने यहाँ देखा होगा कि केवल एक छोटा सा सिंगल सेल लगा है, तो ऐसा सिंगल सेल जो है ना, आप बोल सकते हो कि ठीक से काम नहीं कर पा, करवा पाता है, ज़्यादा you know amount of electric current नहीं सप्लाई कर पाता है। So we have to use a battery made from number of electric cells. जो हमारे पास बैटरी होती है ना, अ, अगर मैं बात करूँ कि बैटरी है क्या, तो सेल्स का जो ग्रुप है उसको हम क्या बोलते हैं, एक बैटरी बोलते हैं। तो हमें बैटरी यूज़ करनी पड़ती है join together to study the conduction of electricity through liquids. ठीक है, चलिए, this battery will supply a larger amount of electric current. Thus a battery of cells is used to pass an electric current through the electrolyte taken in the electrolytic cell during the study of chemical effects of electric current. तो बेसिकली यहाँ पे आपको बता दिया गया है कि क्यों हम सेल की जगह बैटरी का यूज़ करते हैं जब भी हमें लिक्विड्स के थ्रू Electric Current को फ्लो करवाना होता है। ठीक है, अब एक काम करते हैं, आज के सेशन में बस हम इतना ही रखते हैं। अब हम मिलेंगे अपने नेक्स्ट। हेलो एवरीवन, आज के इस सेशन में हम class 8 science के fourteen chapter chemical effects of electric current का एक और नया टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं, and that is detection of weak current. Previous session में हमने बात करी थी तीन इंपॉर्टेंट टर्म्स के ऊपर। कौन-कौन से थे वो तीन important terms? Electrolyte, electrodes and electrolytic cell. एक ऐसा लिक्विड जो कि अपने थ्रू Electric Current को पास होने दे, या आप ये भी बोल सकते हो कि एक ऐसा लिक्विड जो कि इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन करवाए, तो उस लिक्विड को हम क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रोलाइट बोलते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर हम एसिड को पानी में डाल दें, बेस को पानी में डाल दें, या किसी सॉल्ट को हम पानी में डाल दें, तो ये तीनों ही सॉल्यूशंस क्या करने वाले हैं, इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन करवाने वाले हैं। इसका मतलब क्या कि हमारे एसिड्स के सॉल्यूशन, बेसिस के सॉल्यूशंस या सॉल्ट्स के सॉल्यूशंस, ये तीनों ही टाइप के सॉल्यूशंस क्या होते हैं, इलेक्ट्रोलाइट्स ही होते हैं।
अब एक बड़ा सवाल ये था हमारा कि आखिर हमारे इलेक्ट्रोलाइट्स के पास ऐसा क्या होता है कि जिसके कारण वो इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन करवाते हैं। तो भाई सीधी सी बात है, हमारे इलेक्ट्रोलाइट्स के पास होते हैं आयंस, बहुत सारे आयंस, और जब ये आयंस फ्लो करते हैं ना, हम तभी बोलते हैं कि इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन हो रहा है। तो अब हमारे पास एक इलेक्ट्रोलाइट आ गया है, उसके बहुत सारे आयंस भी आ गए हैं। अब मुद्दा ये है कि इलेक्ट्रोलाइट के आयंस को फ्लो कैसे करवाया जाए। तो इसके लिए हम यूज़ करते हैं किसका, Electric Current का। हम इलेक्ट्रोलाइट को Electric Current देते हैं जिसके कारण उस इलेक्ट्रोलाइट के आयंस फ्लो करने लगते हैं। अब सवाल यह है कि अगर हमें इलेक्ट्रोलाइट तक Electric Current को सप्लाई करना है तो किसी ना किसी चीज़ का तो हम यूज़ करना पड़ेगा ना। हम क्या यूज़ करते हैं, तो मेटल की रॉड्स का या मेटल की प्लेट्स का। तो इन्हीं मेटल की रॉड्स या प्लेट्स को हम क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रोड्स बोलते हैं। दो टाइप के होते हैं इलेक्ट्रोड्स, एक एनोड और दूसरा कैथोड। तो इन इलेक्ट्रोड्स को ही हम क्या करते हैं, किसी सेल या बैटरी से कनेक्ट करते हैं और इन्हीं इलेक्ट्रोड्स के थ्रू इलेक्ट्रोलाइट में Electric Current का को सप्लाई करते हैं। ठीक है, अब एक ऐसा वेसल, एक ऐसा कंटेनर जिसमें कि पूरी प्रोसेस चलती है कि एक हमारे पास वेसल है जिसमें कि इलेक्ट्रोलाइट भरा हुआ है, उसमें हम क्या कर रहे हैं, इलेक्ट्रोड्स के थ्रू Electric Current भेज रहे हैं। Electric Current के आते ही इलेक्ट्रोलाइट के जो आयंस है वो क्या करने लगे, फ्लो करने लगे, जिसके कारण Electric Current का फ्लो शुरू हो गया। तो एक ऐसा वेसल जिसमें कि पूरी ये प्रोसेस चलती रहती है, उससे हम क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रोलिटिक सेल बोलते हैं। तो इन तीनों ही टर्म्स को हमने और डिटेल में डिस्कस किया था अपने प्रीवियस सेशन में, और ये पूरी कहानी थी हमारे प्रीवियस सेशन की। उम्मीद करती हूँ कि सभी को ये कहानी समझ में आई होगी। और आज के इस सेशन में हम एक नया टॉपिक डिस्कस करेंगे। नया टॉपिक कौन सा है, यही वाला, डिटेक्शन ऑफ वीक करंट। यानी कि अब हमारे एक लिक्विड में क्या हो रहा है, एक वीक करंट फ्लो हो रहा है, तो उस वीक करंट को कैसे डिटेक्ट किया जाए। स्ट्रॉन्ग करंट को डिटेक्ट करना बहुत ही आसान होता है, लेकिन वीक करंट को डिटेक्ट करना काफ़ी मुश्किल होता है। चलो देखते हैं, आज की सेशन में हम सीखते हैं कि कैसे एक वीक करंट को डिटेक्ट किया जाए, कैसे उसका डिटेक्शन किया जाए। सो आई होप आज के सेशन का जो टारगेट है वो सभी बच्चों को है एकदम क्लियर। तो एक काम करते हैं ना, जल्दी से आज के सेशन को हम स्टार्ट कर लेते हैं। So this is Vibhuti Khare, welcome to Magnet Brains, जहाँ पे आपको सभी चैप्टर्स के वीडियो लेक्चर्स मिलते हैं बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। यानी कि Magnet Brains में आपको दो चैप्टर्स पढ़ने के बाद किसी भी तरह का पेमेंट करने की या पैकेज परचेज करने की रिक्वायरमेंट बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि Magnet Brains आप सब तक पहुंचा रहा है क्वालिटी एजुकेशन बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। तो इसी अच्छी बात से हम स्टार्ट कर लेते हैं आज का हमारा ये सेशन, जहाँ पे हम बात करेंगे अपने चैप्टर के एक और नए टॉपिक के ऊपर। अब इससे पहले कि हम ये सीखें कि वीक करंट को, जो कि एक लिक्विड के थ्रू फ्लो हो रहा है, उसको कैसे डिटेक्ट हम करें, इसके पहले ये जो आपके पास दो पिक्चर्स आपको दिखाई दे रही होंगी, इन पिक्चर्स को हम थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं कि यहाँ पे एग्जैक्टली हो क्या रहा है। आपके पास एक वेसल है जिसमें कि इस वेसल में क्या भरा हुआ है? हाइड्रोक्लोरिक एसिड भरा हुआ है, यानी कि HCl भरा हुआ है। क्या भरा हुआ है? HCl भरा हुआ है, ठीक है। साथ ही साथ यहाँ पे दो लोहे की कीलों का भी यूज़ किया गया है, यानी कि यहाँ पे दो आयरन नेल्स भी हैं हमारे पास। इन दोनों ही नेल्स को हमने एक सेल और एक बल्ब के थ्रू कनेक्ट किया है, ठीक है। तो ये पूरा आपको ये जो सेटअप है, क्या ये समझ में आया कि हमारे पास एक वेसल है, एक कंटेनर है जिसमें कि हमने HCl डाला हुआ है और आप बोल सकते हो कि HCl के साथ ही साथ हमारे पास क्या है, यहाँ पे थोड़ा सा पानी भी है, ठीक है। और दो हमने लोहे की कीलें डाल के रखी हुई हैं और इन दोनों ही आयरन नेल्स को हमने वायर्स के थ्रू कनेक्ट किया है, किसके साथ? एक सेल के साथ और एक बल्ब के साथ। होगा क्या, जैसे ही हम पूरा कनेक्शन बिठाएंगे, है ना, बैटरी वगैरह को, सेल वगैरह को जब हम ऑन कर देंगे, सपोज यहाँ पे क्या लगा हुआ है, एक स्विच भी लगा हुआ है, ठीक है। तो जैसे ही हम क्या करने वाले हैं, यहाँ पे स्विच ऑन करने वाले हैं या पूरा का पूरा हमारा जो you know setup है इसको हम रेडी करने वाले हैं, वैसे ही क्या होगा, ये जो बल्ब है ना, ये क्या करने लगेगा, ग्लो करने लगेगा। सेटअप आपको समझ में आ गया ना पूरा। अब इस सेटअप के बाद में हुआ क्या, इसको बनाने के बाद भी ये जो बल्ब हमने लगाया था ये क्या करने लगा, ग्लो करने लगा। ग्लो करने का मतलब क्या है कि बल्ब जो है वो जलने लगा, बल्ब से रोशनी आने लगी। अब मुद्दा यह है कि आखिर इसमें ऐसा क्या हो गया, इस सेटअप में हमने ऐसा क्या कर दिया कि ये जो इलेक्ट्रिक बल्ब है ये ग्लो करने लगा। तो बड़ा ही आसान है, इस वेसल में आपके पास था क्या, इस वेसल में आपके पास था HCl hydrochloric acid. और अभी अभी मैंने आपको बताया है थोड़ी देर पहले, इनफैक्ट हमने प्रीवियस सेशन में भी ये चीज़ डिस्कस करी है कि हमारे जो एसिड्स के जो सॉल्यूशंस होते हैं, कि आपके पास एक एसिड है उसको आपने पानी में डाल दिया तो वो क्या करेगा, वो इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन करवाएगा, यानी कि जो एसिडिक सोल्यूशन आया हमारे पास वो क्या है, एक इलेक्ट्रोलाइट ही तो है। तो यहाँ पे भी हमारे पास क्या था, एक एसिड ही तो था जिसको कि हमने थोड़े से पानी में डाला था। और हुआ क्या कि जैसे ही हमने आ, सेल वगैरह को जो है ना फिट किया तो सेल से आप बोल सकते हो कि एक Electric Current आया। Electric Current आया, कहाँ आया, इस HCl तक आया, यानी कि इलेक्ट्रोलाइट तक आया। कैसे? तो यहाँ पे जो हमने दो लोहे की कीलों का यूज़ किया है ना, ये दोनों ही आयरन नेल्स आपको पता है कैसे बिहेव कर रही हैं, इलेक्ट्रोड्स के समान बिहेव कर रही हैं। कैसे बिहेव कर रही हैं? इलेक्ट्रोड्स के जैसे। तो यहाँ पे दोनों ही आयरन नेल्स क्या हो गई हैं, इलेक्ट्रोड्स का काम कर रही हैं। तो हमने सेल लगा करके जो भी हम you know electric current या पोटेंशियल भेजना चाहते हैं इलेक्ट्रोलाइट तक, वो हमने भेजा। कैसे भेजा? तो इन दोनों आयरन नेल्स या इलेक्ट्रोड्स के थ्रू भेजा। अब हुआ क्या कि करंट आ चुका है, कहाँ आ चुका है, इलेक्ट्रोलाइट यानी कि हमारे HCl के लेवल तक आ चुका है। तो इस करंट जैसी करंट आएगा, करंट के आने से होगा क्या, HCl जो है वो अपने आयंस में टूट जाएगा या डिसएसोसिएट हो जाएगा और क्या बन जाएंगे, H पॉजिटिव आयंस बन जाएंगे और क्लोराइड आयंस बन जाएंगे। तो अब जब हमारे पास आयंस आ चुके हैं इस वेसल में, इस कंटेनर में, तो होने क्या वाला है, अल्टीमेटली ये आयंस अपना फ्लो शुरू कर देंगे और जहां आयंस का फ्लो शुरू हुआ वहां समझ लीजिए कि Electric Current का कंडक्शन शुरू हो चुका है और इसी Electric Current के कंडक्शन के कारण हमारा ये जो बल्ब है ये क्या करने लगा है, ग्लो करने लगा है। भाई सीधी सी बात है, अगर आपको अपने इस सेटअप को आसान बनाना होता तो आप क्या करते, ये जो पूरा आपने वेसल लिया है जिसके आपने अंदर you know HCl डाला है, लोहे की दो किलो को जो है ना लगाया है, या पूरा सेटअप लेते ही नहीं। आप इसको सिंप्लीफाई करने के लिए क्या करते, एक तार लेते, उसमें स्विच लगाते, एक बैटरी लगाते और एक बल्ब लगा देते। जैसे ही स्विच ऑन करते बल्ब तक करंट पहुंच जाता बैटरी का और जो बल्ब है वो जलने लगता। लेकिन हमें ये पता करना था कि HCl जो हमने लिया है वो HCl electric current का कंडक्शन करवा पा रहा है या नहीं करवा पा रहा है। तो इसीलिए हमने पूरे अपने इस सर्किट में क्या करा, ये एक वेसल जो है ना इंसर्ट कर दिया, इसको इंक्लूड कर दिया और इस कंटेनर में क्या भरा हुआ है, HCl भरा हुआ है। तो इस HCl में Electric Current को भेजने के लिए हमने क्या करा, दो लोहे की किलो का यूज़ किया। अब जैसे ही Electric Current आया HCl में, तो HCl जो है अपने आयंस में स्प्लिट हो गया, आयंस में डिसएसोसिएट हो गया, H पॉजिटिव और क्लोराइड आयंस बन गए। और यही आयंस क्या करने वाले हैं, अब ये आयंस फ्लो करने वाले हैं। और जहां इन आयंस ने फ्लो करना शुरू करा वहां समझ जाइए कि इलेक्ट्रोलाइट में क्या होने वाला है, इलेक्ट्रोलाइट में Electric Current का फ्लो होना शुरू हो चुका है और इसके कारण हमारा पूरा का पूरा ये जो सेटअप है ना, जो सर्किट है वो क्या हो गया, कंप्लीट हो गया। और इस कंप्लीट सर्किट के कारण जो बल्ब है, भाई देखो अगर मैं बोल रही हूँ कि HCl क्या कर रहा है, इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन करवा रहा है, इसका मतलब क्या कि जो भी करंट HCl तक आया है उस करंट को HCl आगे जाने देगा। क्या आप इस चीज़ को समझ रहे हो? जैसे कि हम बोलते हैं कि हम अपने you know बिजली के तारों को बनाने के लिए, इलेक्ट्रिकल वायर्स को बनाने के लिए हम क्या करते हैं, कॉपर मेटल का यूज़ करते हैं। क्यों यूज़ कर रहे हैं हम कॉपर का मेटल? फॉर एग्जांपल मैं कॉपर का वायर हूँ, ठीक है, यहाँ से Electric Current आ रहा है और इस Electric Current को कहाँ जाना है, यहाँ जाना है। लेकिन Electric Current यहाँ से वहाँ कैसे जा पाएगा, जब वो मुझसे क्रॉस होगा। मैं कौन हूँ, कॉपर का एक वायर हूँ। तो यहाँ से करंट आया, करंट मेरे अंदर गया। अब इस करंट को जो कि मेरे अंदर आया है, कॉपर वायर के अंदर आया है, कॉपर वायर इस करंट को रोकेगा नहीं, वो क्या करेगा, इसको आगे जाने देगा। तो कॉपर वायर ने करा क्या, इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन करवाया कि भाई जो भी करंट आ रहा है एक एंड से उसको आगे भेज दे वो दूसरे एंड तक। इसी को हम बोलते हैं क्या, इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन। तो यहाँ पे भी तो यही हो रहा है कि HCl में, HCl हम यहाँ पे हमारा क्या हो चुका है, एक इलेक्ट्रोलाइट हो चुका है ना। HCl क्या है यहाँ पे, एक इलेक्ट्रोलाइट ही तो है। तो HCl आप बोल सकते हो कि या इलेक्ट्रोलाइट तक, HCl के लेवल तक जो भी Electric Current आया है, उस Electric Current को HCl ने या इलेक्ट्रोलाइट ने रोका नहीं अपने पास, उसको आगे जाने दिया। और आगे जाने से हुआ क्या, अल्टीमेटली ये करंट कहाँ तक पहुँच गया, बल्ब तक पहुँच गया। और बल्ब तक पहुँचने के बाद हुआ क्या, बल्ब जलने लगा। तो बल्ब जो ग्लो कर रहा है, जो ग्लोइंग बल्ब है हमारे पास, वो क्या इंडिकेट कर रहा है कि भाई इस पूरे सेटअप में, इस पूरे सर्किट में जब हमने HCl को क्या किया है, शामिल किया है, तो ये HCl current को रोक नहीं रहा है बल्कि करंट को आगे जाने दे रहा है। इसका मतलब डेफिनेटली HCl क्या कर रहा है, यहाँ पे एक इलेक्ट्रोलाइट का काम कर रहा है। HCl क्या है, एक इलेक्ट्रोलाइट है जो कि इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन करवा रहा है। जो भी उस तक Electric Current आ रहा है उसको रोक के नहीं रख रहा है, उसको वो आगे जाने दे रहा है, उसको फ्लो करने दे रहा है। क्यों? क्योंकि HCl के पास क्या है, उसके प्यारे प्यारे आयंस हैं, H positive and chloride ions. ठीक है, ये समझ में आया। अब हम बात करते हैं अपने दूसरे इमेज की। दूसरे पिक्चर में हमारे पास क्या है, सेम सेटअप है हमारे पास, सेल है, बल्ब है, वायर्स हैं, दो हमारे पास लोहे की कीलें हैं। तो ये कीलें क्या करने वाली हैं, इलेक्ट्रोड्स का ही काम करने वाली हैं। अब हमने क्या करा कि इस बार अपने बीकर में, अपने वेसल में HCl और पानी वगैरह को नहीं डाला है, हमने यहाँ पे क्या कर लिया है, ग्लूकोज सोल्यूशन ले लिया है। क्या ले लिया है, ग्लूकोज सोल्यूशन ले लिया, यानी कि हमने पानी लिया और उसमें हमने क्या डाल दिया, ग्लूकोज डाल दिया। यहाँ पे तो हमने HCl solution लिया था, HCl में एसिड में थोड़ा सा पानी डाल दिया था, तो यहाँ पे हमारे पास क्या आ चुका था, HCl का सोल्यूशन आ चुका था। तो वो अपने आयंस में स्प्लिट हो गया, आयंस बन गए और इसके बाद में Electric Current का कंडक्शन हो गया। लेकिन यहाँ पे क्या मसला है, यहाँ पे जब हमने HCl solution की जगह पे क्या लिया है, ग्लूकोज का सोल्यूशन लिया है। अब क्या हमारा बल्ब ग्लो कर रहा है? नहीं कर रहा है। क्यों नहीं कर रहा है भाई? ऐसा तो नहीं है कि हमने बीकर के अंदर, वेसल के अंदर कुछ लिया ही नहीं था, सोल्यूशन लिया तो था। यहाँ पे भले ही हमारे पास HCl का था, लेकिन यहाँ पे भी तो हमने ग्लूकोज का सोल्यूशन लिया है। फिर यहाँ पे बल्ब क्यों नहीं ग्लो हुआ? वो इसलिए क्योंकि ग्लूकोज सोल्यूशन में आयंस होते ही नहीं है। अब जब आयंस ही नहीं होंगे तो फिर इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन कैसे पॉसिबल है? तो ऐसा नहीं है कि ग्लूकोज सोल्यूशन तक Electric Current आ नहीं रहा था, लोहे की कीलों के थ्रू आ रहा था, इलेक्ट्रोड्स के थ्रू ग्लूकोज सोल्यूशन में Electric Current आ रहा था, लेकिन क्योंकि ग्लूकोज सोल्यूशन के पास आयंस नहीं थे, जिसके कारण आप बोल सकते हो कि आयंस फ्लो नहीं कर पाए। जब भाई आयंस होंगे ही नहीं तो फ्लो कौन करेगा, और जब अगर आयंस का फ्लो नहीं होगा तो फिर Electric Current का भी कंडक्शन नहीं हो पाएगा। इसका मतलब क्या कि ग्लूकोज सोल्यूशन में जो भी Electric Current आ रहा था वो Electric Current आगे बढ़ ही नहीं पाया, और जब आगे बढ़ेगा ही नहीं तो बेचारा ये जो बल्ब हमने लगा करके रखा है ये ग्लो कैसे करेगा। तो अब आपको ये दोनों ही इमेजेस समझ में आई होंगी कि यहाँ पे क्यों बल्ब ग्लो कर रहा है और यहाँ पे क्यों बल्ब ग्लो नहीं कर रहा है। और ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल्स हम देखने वाले हैं आज के हमारे इस सेशन में। चलो अब यहाँ पे क्या बोला गया है, वीक कंडक्टर्स ऑफ इलेक्ट्रिसिटी के बारे में थोड़ी सी हमको you know बातें बताई गई हैं, उनको जल्दी से हम एक बार देख लेते हैं, पढ़ लेते हैं। In, in the previous case we have seen that electric current is passed through hydrochloric acid solution. The bulb glows brightly, indicating that the hydrochloric acid solution is a very good conductor of electricity. यहाँ पे हमने यही चीज़ तो देखी है कि हमारे पास जो हाइड्रोक्लोरिक एसिड का सोल्यूशन था, इस सोल्यूशन को जब हमने यूज़ किया तो बल्ब जो है हमारा बहुत ही बढ़िया तरीके से ग्लो कर रहा था। इसका मतलब क्या कि डेफिनेटली हाइड्रोक्लोरिक एसिड का जो सोल्यूशन है वो क्या है, इलेक्ट्रिसिटी का एक अच्छा कंडक्टर है। ठीक है, फिर इसके बाद में क्या बोला गया, but this is this is not so in the case of vinegar which is acetic acid solution या lemon juice which is a citric acid solution. तो जैसे इस इमेज में हमने क्या करा था, ये वाली इमेज में हमने ग्लूकोज सोल्यूशन लिया था। अब ग्लूकोज सोल्यूशन की जगह पे आप कोई दूसरा सोल्यूशन भी ले सकते हो, जैसे कि आप विनेगर भी ले सकते हो, आप लेमन जूस भी ले सकते हो। चाहे आप ग्लूकोज सोल्यूशन ले लो, चाहे आप विनेगर सोल्यूशन ले लो, या चाहे आप लेमन जूस सोल्यूशन ले लो, आप कुछ भी ले लो, जो बल्ब है ना वो ग्लो करने वाला ही नहीं है। जैसे ग्लूकोज ग्लूकोज सोल्यूशन में हमने बोल दिया कि बल्ब नहीं ग्लो करेगा, लेकिन जब हम बात करेंगे किसकी, विनेगर की, या आप बोल सकते हो कि you know lemon juice की, तो इसमें आप बोल सकते हो कि बल्ब ग्लो करेगा। तो ऐसा नहीं है कि लेमन जूस में और विनेगर में बल्ब ग्लो करेगा ही नहीं, करेगा, लेकिन जितना ब्रिलियंटली यहाँ पे HCl solution के साथ जो बल्ब ग्लो कर रहा था, जितने ब्रिलियंटली ग्लो कर रहा था, उतना ब्रिलियंट ग्लो आपको बल्ब का लेमन जूस या विनेगर के केस में बिल्कुल भी नहीं दिखेगा। ग्लूकोज तो आप बोल सकते हो कि सबसे क्या है, लीस्ट लेवल पे आता है, सबसे कमज़ोर है, वो तो किसी भी तरीके से कभी भी इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन करवाने वाला है ही नहीं। क्यों नहीं है? क्योंकि उसके पास आयंस नहीं है। जब आयंस ही नहीं होंगे तो फिर कहाँ से जो है ना इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन होगा। लेकिन हमारे ये जो दो है ना, विनेगर और लेमन जूस, ये दोनों के पास तो आयंस है। क्यों आयंस है? भाई सीधी सी बात है, हमारे जो एसिड्स होते हैं उनका सोल्यूशन, हमारे बेसिस का सोल्यूशन और हमारे सॉल्ट्स का सोल्यूशन, इन तीनों टाइप इन तीनों ही टाइप के सोल्यूशंस को हम इलेक्ट्रोलाइट्स क्यों बोल रहे हैं? वो इसीलिए बोल रहे हैं क्योंकि इन तीनों ही टाइप के सोल्यूशंस में क्या होते हैं, आयंस होते हैं। आयंस क्यों हो रहे हैं? क्योंकि अगर हम बात करेंगे किसी एसिड की, अगर हम बात करेंगे किसी बेस की, या अगर हम बात करेंगे किसकी, एक सॉल्ट की, तो ये सभी के सभी क्या होते हैं, आयनिक कंपाउंड्स होते हैं। ऐसे तो बहुत सारे कंपाउंड्स होते हैं, ठीक है, लेकिन आ, जो जिसके बारे में आप डेफिनेटली क्लास नाइन्थ में और क्लास टेंथ में पढ़ोगे केमिस्ट्री में डिटेल में, लेकिन क्लास 8th के लेवल पे मैं आपको इतना बता देना चाहती हूँ कि कई तरह के कंपाउंड्स होते हैं। उन्हीं में से आते हैं क्या कुछ आयनिक कंपाउंड्स, और हमारे एसिड्स, बेसिस एंड सॉल्ट्स, ये सब क्या होते हैं, आयनिक कंपाउंड्स ही होते हैं। क्यों बोल रहे हैं इनको आयनिक कंपाउंड्स? क्योंकि इनके पास आयंस होते हैं, बस इसीलिए, ठीक है। तो अब आप बोलोगे कि मैम आपने हमको प्रीवियस सेशन में बताया था कि जो विनेगर है जिसको कि हम अपने चाउमीन या you know noodles में डालते हैं, ये विनेगर, इस विनेगर में हम बोलते हैं कि एक एसिड होता है। कौन सा एसिड होता है? तो एसिटिक एसिड होता है। ऑल्दो ये एक माइल्ड एसिड है, एक इडेबल एसिड है और इसको हम कंज्यूम कर सकते हैं और कंजम्पशन से कोई भी लॉस हमें नहीं होता है, कोई भी डैमेज हमें नहीं होता है। तो आप बोलोगे कि मैम विनेगर में आपने बताया था कि क्या होता है, एसिटिक एसिड होता है। तो अगर हमने विनेगर को पानी में डाल दिया है तो क्या बन जाएगा हमारे पास, एसिटिक एसिड का सोल्यूशन बन जाएगा। तो ये भी तो एक एसिड है। तो फिर क्यों नहीं जब हम एक you know vessel में इलेक्ट्रोलाइसिस परफॉर्म कर ही रहे हैं और हमने क्या करा है, आप बोल सकते हो कि हमने जैसे कि यहाँ पे आपके पास HCl था ना, अब हमने HCl नहीं लिया है, यहाँ पे हमने क्या करा है, विनेगर सोल्यूशन लिया है, विनेगर सोल्यूशन लिया है, ठीक है। तो विनेगर सोल्यूशन हमने ले तो लिया, लेकिन इस सोल्यूशन को लेने के बाद जो बल्ब है वो ठीक से ग्लो क्यों नहीं कर पा रहा है? इनफैक्ट आप ये वाली इमेज देख लो तो ज़्यादा अच्छा आपको समझ में आएगा, ठीक है। इधर पे हो क्या रहा है, यहाँ पे हमने विनेगर लिया है, ये जो हमारे पास आपको पूरा वेसल दिखाई दे रहा होगा, ग्लास दिखाई दे रहा होगा, जिसमें कि दो आपके पास इलेक्ट्रोड्स डले हुए हैं, ये क्या है, विनेगर का ही सोल्यूशन है। तो फिर इस विनेगर सोल्यूशन के आने पर जो बल्ब है वो ठीक से ग्लो क्यों नहीं कर रहा है, बहुत ही लाइट या बोल सकते हो कि बहुत ही डिम है। डिम क्यों है, ब्राइटली ग्लो क्यों नहीं कर रहा है जैसे कि HCl में कर रहा था? वो इसलिए माना कि विनेगर में क्या है, एसिटिक एसिड है, और यहाँ पे हमारे पास क्या आ चुका है, in short acetic acid solution आ चुका है। और डेफिनेटली इस एसिटिक एसिड सोल्यूशन में क्या होने वाले हैं, आयंस भी होने वाले हैं। तो फिर समस्या क्या है भाई, एसिडिक एसिड सोल्यूशन है, इस सोल्यूशन में आयंस भी हैं, तो आयंस के होते हुए भी जो बल्ब है वो ठीक से ग्लो क्यों नहीं कर रहा है, इतना डिम क्यों पड़ा हुआ है? वो इसलिए क्योंकि माना तो यहाँ पे आयंस है, लेकिन आयंस ज़्यादा है ही नहीं। क्यों नहीं है? क्योंकि ये जो एसिटिक एसिड है ना, अभी बताया था कैसा एसिड होता है, माइल्ड होता है, ईडेबल होता है, काफ़ी you know कमज़ोर सा होता है, और एक ऐसा एसिड एसिड है जिसको कि हम खा सकते हैं, कंज्यूम कर सकते हैं, करते ही हैं और कोई नुकसान भी नहीं होता है उससे। तो कुल मिलाकर के आप बोल सकते हो कि जो सोल्यूशन आपने लिया है, सपोज यहाँ पे हमने एसिडिक सोल्यूशन लिया है, तो उस एसिडिक सोल्यूशन की जो स्ट्रेंथ है ना, उस पे भी डिपेंड, उसी पे डिपेंड करता है कि वो कितना अच्छा कंडक्टर है इलेक्ट्रिसिटी का या कितना अच्छा कंडक्टर नहीं है। हमने जो पहले जो एग्जाम्पल में एसिडिक सोल्यूशन लिया था वो किसका था सोल्यूशन, हाइड्रोक्लोरिक एसिड का सोल्यूशन था। वहाँ पे बल्ब बहुत बढ़िया तरीके से ग्लो कर रहा था, लेकिन यहाँ पे नहीं हुआ। यहाँ पे क्यों नहीं हुआ? एसिड तो हमने यहाँ भी लिया था, क्योंकि यहाँ पे हमने एक वीक एसिड लिया था।
मैंने आपको प्रीवियस सेशन में बताया था कि जब भी हम किसी एसिड को पानी में डालते हैं तो वो एसिड पानी में जैसे ही हम डालेंगे तो पानी में आने के बाद क्या होता है, एसिड अपने आयंस में टूट जाता है। जैसे कि हमने HCl डाला पानी में, तो जैसे ही HCl को कौन मिलेगा, पानी मिलेगा, पानी में जाकर के वो H पॉजिटिव और क्लोराइड आयंस में वो टूट जाता है। अब जब हम इस पूरे सोल्यूशन में, एसिडिक सोल्यूशन में जब हम Electric Current को पास करवाते हैं तो यही आयंस जो बने हैं HCl से, यही आयंस क्या करेंगे, सभी के सभी फ्लो करने लगेंगे और इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन हो जाएगा। तो HCl क्या है, एक स्ट्रॉन्ग एसिड है। स्ट्रॉन्ग एसिड हम क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि जैसे ही ये अपने पानी में जाएगा, अपने सोल्यूशन में जाएगा, ये अपने आयंस में स्प्लिट हो जाएगा। फॉर एग्जाम्पल, अगर हमने पानी में HCl के 10 मॉलिक्यूल्स डाले हैं तो दसों के दसों मॉलिक्यूल्स क्या करने वाले हैं, अपने आयंस में टूटने वाले हैं, डिसएसोसिएट होने वाले हैं। लेकिन ये केस एसिटिक एसिड का नहीं होता है। अगर हमने पानी में एसिटिक एसिड डाला है, एसिटिक एसिड के सपोज हमने कितने मॉलिक्यूल्स डाले हैं, 10 मॉलिक्यूल्स डाले हैं, तो 10 में से हो सकता है कि 2 से 3 मॉलिक्यूल्स क्या हो, आयंस में टूटे, बाकी के जो मॉलिक्यूल्स होते हैं वो नहीं टूटते हैं। अब आप खुद ही सोचो, एक तरफ आपने 10 मॉलिक्यूल्स लिए थे HCl के और दूसरे साइड में आपने एसिटिक एसिड के 10 मॉलिक्यूल्स लिए थे। पानी आपके पास सेम था, मतलब अलग अलग था, HCl का पानी अलग है और एसिटिक एसिड का पानी अलग है। तो कौन से वाले सोल्यूशन में आपको ज़्यादा आयंस मिलेंगे, HCl वाले में। क्यों? क्योंकि उसमें जो हमने 10 मॉलिक्यूल्स लिए हैं, दसों के दसों मॉलिक्यूल्स क्या हो जाएंगे, आयंस में टूट जाएंगे। लेकिन एसिटिक एसिड सोल्यूशन में क्या होने वाला है, 10 में से केवल 2 या 3 मॉलिक्यूल्स आयंस में टूटेंगे। तो सीधी सी बात है भाई, आयंस वहाँ पे क्या होने वाले हैं, नंबर ऑफ आयंस वहाँ पे कम होने वाले हैं। अब जब नंबर ऑफ आयंस ही कम होंगे तो कहाँ से इलेक्ट्रिसिटी का प्रॉपर कंडक्शन होगा, और अगर कंडक्शन नहीं होगा तो बेचारा ये जो बल्ब हमने लगा करके रखा है ये ठीक से ग्लो नहीं करेगा। कभी-कभी ऐसा होता है ना कि हमारे घर में वोल्टेज जो है ना ऊपर नीचे होता है, तो एक बल्ब या एक ऐसी ट्यूबलाइट जो कि बहुत ही बढ़िया तरीके से ग्लो करती है, उसकी लाइट क्या हो जाती है, जब वोल्टेज ऊपर नीचे होता है तो उसकी लाइट डिम हो जाती है। तो जैसे ही लाइट डिम हुई तो हम बोल देते हैं कि यार आज जो है ना शायद वोल्टेज कम है, वोल्टेज कम है, Electric Current जो है ना आप बोल सकते हो कि बल्ब या लाइट तक कम पहुंच रहा है, जिसके कारण उसकी ब्राइटनेस क्या हो गई है, कम हो गई है। तो यहाँ पे भी बल्ब की ब्राइटनेस कम क्यों हुई, क्योंकि यहाँ पे Electric Current कम पहुंच रहा था। कम क्यों पहुंचा, क्योंकि हमने एक वीक एसिडिक सोल्यूशन लिया था। वीक क्यों लिया है हमने, मतलब वीक कौन सा लिया है, तो एसिडिक एसिड सोल्यूशन हमने लिया है। इसके अलावा आप क्या ले सकते हो, लेमन जूस भी ले सकते हो, पानी में लेमन जूस डाल दो और उसको आप क्या करो, एज एन इलेक्ट्रोलाइट यूज करो, तो भी बल्ब की यही सिचुएशन आने वाली है। कंडीशन यही होगी बल्ब की, उसकी ब्राइटनेस बहुत ही कम होगी। कम क्यों होगी, क्योंकि कहने को तो लेमन जूस में क्या है, सिट्रिक एसिड है, एसिड है, और एसिडिक सोल्यूशन तो क्या होता है, उसमें बहुत सारे आयंस होते हैं, लेकिन सिट्रिक एसिड के सोल्यूशन में या लेमन जूस सोल्यूशन में ऐसा नहीं होगा। क्यों नहीं होगा, क्योंकि सिट्रिक एसिड भी क्या है, एक माइल्ड ईडेबल एसिड है। भाई नींबू खाते हो कि नहीं खाते हो, नींबू का अचार खाते हो कि नहीं खाते हो, आप कर क्या रहे हो नींबू के खाते टाइम या लेमन जूस को पीते टाइम, आप उसके एसिड को, सिट्रिक एसिड को आप अपनी बॉडी में ले रहे हो, कोई नुकसान होता है क्या? नहीं होता है। तो सिट्रिक एसिड एक माइल्ड ईडेबल एसिड है। अगर आप सिट्रिक एसिड को पानी में डालोगे और सपोज आपने 10 मॉलिक्यूल्स डाले हैं सिट्रिक एसिड की, तो हो सकता है कि 10 में से एक या दो मॉलिक्यूल्स क्या हो अपने आयंस में टूटे, बाकी नहीं टूटते हैं। तो जब आयंस आएंगे ही नहीं सोल्यूशन में ठीक से अच्छी तरीके से, तो फिर प्रॉपर कंडक्शन कैसे होगा इलेक्ट्रिसिटी का? तो ऑब्वियस सी बात है जो बल्ब है वो कैसा हो जाएगा, डिम हो जाएगा। आई बात समझ में? तो इसको हम क्या बोल रहे हैं, वीक करंट बोल रहे हैं। अब समझ में आया कि वीक करंट क्या होता है? चलो अब यहाँ पे क्या बोला गया है कि when an electric current is passed through vinegar या lemon juice taken in a beaker, then the bulb glows very dimly even when a large battery is applied. Previous session में हमने देखा था कि कभी-कभी क्या होता है कि प्रॉपर इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन करवाने के लिए हम एक सेल की जगह सेल्स का ग्रुप लेते हैं और सेल्स के ग्रुप को ही हम क्या बोलते हैं, बैटरी लेते हैं। तो कभी-कभी हम बोलते हैं कि इस प्रोसेस को या इलेक्ट्रोलाइसिस को करवाने के लिए हम सेल नहीं, हम बैटरी का यूज़ करते हैं। अब यहाँ पे हमने देखा कि हमारा जो बल्ब है, जब हमने विनेगर लिया, विनेगर सोल्यूशन लिया, जब हमने लेमन जूस सोल्यूशन लिया, तो जो बल्ब है वो बहुत ही डिम हो गया है। तो बल्ब की ब्राइटनेस को बढ़ाने के लिए, उसकी लाइट की ब्राइटनेस को बढ़ाने के लिए हमने क्या करा, लार्ज बैटरी ले ली। लेकिन लार्ज बैटरी से भी कुछ नहीं हुआ। क्यों? क्योंकि जो चीज़ चाहिए है इलेक्ट्रिसिटी के कंडक्शन के लिए वो चीज़ तो आप दे ही नहीं रहे हो ना, आप आयंस तो दे ही नहीं रहे हो। भाई देखो ऐसा है कि आपको ये लगा होगा कि बल्ब इसलिए लो मतलब डिम हो गया है क्योंकि उस तक ठीक से Electric Current पहुंच नहीं रहा है, या आप ये बोल सकते हो कि बल्ब इसलिए डिम हो रहा है क्योंकि ज़्यादा Electric Current नहीं पहुंच रहा है। तो ज़्यादा Electric Current को पहुंचाने के लिए आपने क्या करा, सेल की बजाय आपने एक बड़ी बैटरी ले ली। तो बड़ी बैटरी क्या करेगी, ज़्यादा वोल्टेज सप्लाई करेगी। तो आपने ये सोचा कि बल्ब जो है उस तक ज़्यादा करंट पहुंचेगा, लेकिन करंट पहुंचना किसके थ्रू था, लेमन जूस सोल्यूशन या एसिटिक एसिड सोल्यूशन के थ्रू पहुंचना था। अब ये दोनों क्या है, आयंस ही नहीं है इनके पास, तो क्या होगा, बैठ जाएंगे दोनों, थोड़ा बहुत ही करंट जो है ना अपने आयंस के थ्रू ये सप्लाई कर पाएंगे, और थोड़ा बहुत ही करंट कहाँ पहुंचेगा, बल्ब तक पहुंचेगा, और जिसके कारण जो बल्ब है वो एकदम क्या हो जाएगा, उस थोड़े बहुत करंट से जलेगा तो, लेकिन बहुत ही डिम हो जाएगा। तो बड़ी बैटरी यूज़ कर लो तो भी कोई फायदा नहीं होने वाला उसका। The very dim glowing of bulb indicates that through vinegar and lemon juice conduct electricity. अच्छा sorry, the very dim glowing of bulb indicates that though vinegar and lemon juice conduct electricity but they are weak conductors of electricity. माना कि ये जो बल्ब है हमारा ये ग्लो कर रहा है, लेकिन क्योंकि ये बल्ब कैसा है, डिम है, इसका मतलब क्या कि लेमन जूस और विनेगर इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट तो करवा रहे हैं, लेकिन वो कैसे हैं, वीक कंडक्टर्स हैं इलेक्ट्रिसिटी के। इतना क्लियर है? चलो आगे हमारे पास क्या है, if a large battery is not used to pass current through vinegar solution या lemon juice then the bulb may not glow at all. जैसा कि मैंने आपको सेशन की स्टार्टिंग में समझाया था, ग्लूकोज वाला एग्जाम्पल मैंने आपको दिया था ना कि ग्लूकोज के साथ क्या हो रहा है, जब हमने ग्लूकोज सोल्यूशन लिया है एज एन इलेक्ट्रोलाइट तो बल्ब ग्लो कर ही नहीं रहा है। और उस समय मैंने आपको बताया था कि अगर हम इस वेसल में ग्लूकोज सोल्यूशन की जगह पे विनेगर सोल्यूशन ले लें या लेमन जूस सोल्यूशन ले लें तो भी बल्ब जो है ना ग्लो नहीं करेगा। क्यों नहीं करेगा? क्योंकि यहाँ पे आपने सिर्फ एक सेल यूज़ किया है। अभी इस केस में बल्ब आप बोल सकते हो कि ग्लो कर रहा था, भले डिम था लेकिन ग्लो कर तो रहा था। क्यों? क्योंकि आपने एक बड़ी बैटरी का यूज़ किया था। और अब यहाँ से आपसे बोला जा रहा है कि अगर आप एक बड़ी बैटरी का यूज़ नहीं करोगे ना विनेगर सोल्यूशन या लेमन जूस सोल्यूशन के साथ, तो हो सकता है कि बल्ब ग्लो करे ही ना। तो इस केस में ग्लूकोज सोल्यूशन की जगह पे जब आप एसिडिक विनेगर सोल्यूशन या लेमन जूस सोल्यूशन लोगे तो बल्ब ग्लो नहीं करेगा। क्यों? क्योंकि लार्ज बल्ब नहीं, यहाँ लार्ज बैटरी नहीं, यहाँ पे तो एक सीधा सा सिंपल सा एक सेल यूज़ किया है। तो ये एक सिंगल सेल इतना सफिशिएंट करंट जो है ना सप्लाई नहीं कर पाएगा कि वो करंट कहाँ तक पहुँचे, बल्ब तक पहुँचे। ऐसा नहीं है, यहाँ पे जब हमारे पास HCl था तो यहाँ पे हमने वही सिंपल एक बल्ब लिया था, लेकिन वो एक ही बल्ब क्या कर रहा था, सॉरी एक ही हमने सेल लिया था, लेकिन वो एक ही सेल क्या कर रहा था, बल्ब को ग्लो करवा रहा था। क्यों? क्योंकि वो जो भी करंट निकाल रहा था सेल, वो पूरा का पूरा पूरा जो करंट है वो HCl solution के थ्रू कहाँ जा रहा था, बल्ब तक जा रहा था। लेकिन यहाँ पे नहीं होगा, यहाँ पे ये अकेला एक सिंगल सेल जो भी करंट सप्लाई करेगा किसको, एसिडिक एसिड सोल्यूशन में या you know vinegar या आप बोल सकते हो कि लेमन जूस सोल्यूशन में, वो करंट जाएगा उनके पास, लेकिन वो करंट वहाँ जाकर के रुक जाएगा। क्यों? क्योंकि वो दोनों लेमन जूस सोल्यूशन और विनेगर सोल्यूशन आगे करंट को पहुँचा ही नहीं पाएँगे। तो जब करंट यहाँ तक पहुँचेगा ही नहीं बल्ब तक, तो वो ग्लो कैसे करेगा? तो अगर बड़ी बैटरी हटा दी तो, तो फिर भैया बल्ब ग्लो करने ही नहीं वाला। चलो नेक्स्ट क्या है, and if we take ordinary water, मतलब कि नॉर्मल हमारे घरों में जो नल का पानी होता है, अगर हमने वो ले लिया है in the beaker and pass electricity through it, then the bulb will glow. अब अगर हमने नॉर्मल टैप वाटर या नलके का पानी लिया है और उसको हम इलेक्ट्रोलाइट की तरह यूज़ करेंगे, उसके थ्रू Electric Current को फ्लो करवाएँगे, तो क्या होगा, बल्ब हमारा ग्लो करेगा। When electric current is passed through distilled water, then the bulb will not glow. लेकिन जब हम एक डिस्टिल्ड वाटर के थ्रू इलेक्ट्रिसिटी को you know flow करवाना चाहेंगे तो बल्ब ग्लो नहीं करेगा। क्यों नहीं करेगा, चलो देखते हैं। आपको यहाँ पे एक इमेज से समझाने की कोशिश की जा रही है कि आपने इलेक्ट्रोलाइट के तौर पे अभी किसको यूज़ किया है, टैप वाटर, नल के पानी को यूज़ किया है। तो जब Electric Current सप्लाई किया गया तो जो बल्ब जुड़ा हुआ था वो ग्लो करने लगा, उसमें से रोशनी आने लगी। लेकिन इसी पूरे सेटअप में टैप वाटर को हटा करके जब हम डिस्टिल्ड वाटर लेंगे तो क्या होगा, क्या अब हमारा बल्ब ग्लो कर रहा है? बिल्कुल भी नहीं।
पानी तो दोनों जगह है, ऐसा नहीं है कि यहाँ पे एसिड है और यहाँ पे वाटर है सिंपल, नहीं, यहाँ भी पानी यहाँ भी पानी। फर्क क्या है, ये है टैप वाटर, नल का पानी, और ये है क्या, डिस्टिल्ड वाटर। तो डिस्टिल्ड वाटर के साथ में बल्ब ग्लो नहीं करेगा, नॉर्मल टैप वाटर के साथ, ऑर्डिनरी वाटर के साथ बल्ब ग्लो कर जाएगा। ऐसा क्यों हुआ, चलो वो देखते हैं। टैप वाटर होता क्या है? The water obtained from the various sources like नदी हो गया, तालाब हो गए, है ना, कुएं हो गए, taps etcetera, is not in the purest form. यानी कि नल का जो पानी होता है ना, वो प्योरेस्ट फॉर्म नहीं होता है पानी का। It contains many impurities in it, बहुत सारी हम बोलते हैं कि इम्प्योरिटीज़ होती हैं उसमें। These impurities include different salts too. अब नल का पानी जो इलेक्ट्रिसिटी का, you know, electricity को कंडक्ट करवा रहा है, तो वो क्यों करवा रहा है भाई? देखो ऐसा है, जब कोई भी लिक्विड इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन करवाएगा, इसका मतलब क्या कि उस लिक्विड में आयंस होने ही वाले हैं। अगर हमारा नॉर्मल टैप वाटर क्या कर रहा है, इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन करवा रहा है, जिसकी वजह से हमारा ये जो बल्ब है ये ग्लो कर रहा है, इसका मतलब क्या कि टैप वाटर में भी क्या है, आयंस है। आयंस कहाँ से आ गए हैं? तो सीधी सी बात है, जो टैप वाटर है वो कोई आप बोल सकते हो कि प्योरेस्ट फॉर्म तो होता नहीं है पानी का, उसमें बहुत सारी इम्प्योरिटीज़ होती हैं, प्लस बहुत सारे क्या होते हैं, सॉल्ट्स भी प्रेजेंट होते हैं उसमें। As a result of these salts, the tap water becomes a good conductor of electricity. अब भाई नमक है, है ना, नमक कहाँ मिला हुआ है, पानी में मिला हुआ है, तो ऑब्वियस सी बात है नमक भी क्या होता है, एक आयनिक कंपाउंड ही तो होता है। याद करो NaCl बताया था ना मैंने आपको, NaCl, तो ये नमक है। नमक हम बोलते हैं कि क्या है, एक आयनिक कंपाउंड है। जैसे आप इसको पानी में डालोगे तो ये Na पॉजिटिव आयंस और क्लोराइड आयंस में ये टूट जाता है। तो सीधी सी बात है, जो हमारे पास टैप वाटर है, नॉर्मल पानी है, उसमें भी बहुत सारे सॉल्ट्स प्रेजेंट होते हैं इम्प्योरिटीज़ के फॉर्म में, और ये सॉल्ट्स क्या करते हैं, पानी में जा करके अपने आयंस में टूट जाते हैं, और जैसे ही हम Electric Current इनसे पास करवाते हैं, आयंस फ्लो करने लगते हैं और Electric Current का कंडक्शन हो जाता है, जिसके कारण जो बल्ब है वो ग्लो करने लगेगा। सिंपल। अब यहाँ पे क्या बोला गया है, डिस्टिल्ड वाटर के बारे में बताया गया है कि distilled water, it is the purest form of water and does not contain any kind of impurities in it. Distilled water हम बोलते हैं कि पानी का प्योरेस्ट फॉर्म होता है और उसमें किसी भी तरह की कोई भी इम्प्योरिटीज़ नहीं होती है, यानी कि कोई नमक वमक कुछ नहीं होगा। तो जब नमक ही नहीं होगा तो फिर आयंस कहाँ से आएंगे, और जब आयंस ही नहीं आएंगे तो फिर भाई कैसे जो है ना इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन होगा, और अगर इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन नहीं हुआ तो ये बल्ब किस किस, किस you know किस हिसाब से ग्लो करेगा, ग्लो कर ही नहीं पाएगा। इस तक Electric Current तो पहुंचे तब जाके तो ये ग्लो करेगा, जब पहुंचेगा ही नहीं Electric Current तो बेचारा बैठा रहेगा बिना ग्लो करे। ठीक है, चलिए, तो hence it is a poor conductor of electricity. तो अब आपने अच्छे कंडक्टर्स देख लिए हैं इलेक्ट्रिसिटी के, मेटल्स नहीं, मैं लिक्विड्स की बात कर रही हूँ, है ना, वो वाले लिक्विड्स जो कि अच्छे कंडक्टर होते हैं इलेक्ट्रिसिटी के, हमने उनके बारे में पढ़ लिया। जो वीक कंडक्टर्स होते हैं इलेक्ट्रिसिटी के, जैसे कि lemon juice solution, vinegar solution, उनके बारे में हमने देख लिया। और जो पुअर कंडक्टर होते हैं इलेक्ट्रिसिटी के, उनके बारे में भी हमने पढ़ लिया, जैसे कि आपके पास डिस्टिल्ड वाटर आ गया है, ग्लूकोज सोल्यूशन आ चुका है, ठीक है। तो आपने तीनों ही आप बोल सकते हो कि कैटेगरीज के बारे में थोड़ा बहुत पढ़ लिया है, एग्जाम्पल्स भी आपको पता चली गए हैं तीनों ही कैटेगरीज के। चलिए आगे बढ़ जाते हैं अब हम। The current flowing in a circuit is usually detected by using a small electric bulb such as a torch bulb. जैसे कि टॉर्च लाइट में हमारे पास छोटा सा बल्ब होता है ना, वैसा ही हम छोटा सा बल्ब यूज़ करते हैं किस चीज़ के लिए, कि सर्किट में करंट फ्लो हो रहा है या नहीं, उस चीज़ को डिटेक्ट करने के लिए। तो the current flowing in a circuit is usually detected by एक छोटा सा electric bulb. When an electric current flows through a bulb, then due to the heating effect of current, the filament of bulb gets heated to a high temperature, becomes, uh, ये रेड हॉट होना चाहिए, ठीक है ना, एंड रेड हॉट या चलो वाइट हॉट भी आप लिख सकते हो, and glows to produce light. देखो ऐसा है कि हमारा जो Electric Current है ना, वो बहुत ही मल्टी टैलेंटेड होता है। अब एक टैलेंट मैं आपको उसका बता देती हूँ और अगला टैलेंट आपको कुछ ही देर में पता चल जाएगा। एक टैलेंट क्या है कि जब भी Electric Current फ्लो होता है ना, तो उसके फ्लो होने से एक हीट प्रोड्यूस होती है। अगर विश्वास ना हो तो आपने ये ज़रूर ऑब्जर्व किया होगा कि सपोज़ आप एक घंटे से अपना फ़ोन चार्ज कर रहे हो या लैपटॉप चार्ज कर रहे हो या सपोज़ आप अपना कंप्यूटर ही क्या कर रहे हो, चला रहे हो एक घंटे से लगातार, तो चलाते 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 कई बार आप ये रियलाइज़ करोगे कि जैसे ही आप फ़ोन का चार्जर हटाना हटाओगे आप, तो जैसे ही आप चार्जर छुओगे आपको ये रियलाइज़ होगा कि यार चार्जर क्या हो चुका है, गर्म हो चुका है। यही नहीं, जो लैपटॉप जो फ़ोन आप चार्ज कर रहे होगे वो फ़ोन भी क्या हो जाएगा, गर्म हो जाएगा। ऐसा क्यों भाई? हमने सिंपली अपने फ़ोन को चार्जिंग पे लगाया था। सपोज हमारे फ़ोन की बैटरी बहुत ही कम हो गई थी, ज़ीरो परसेंट हो गई थी, अब तो उसको चार्ज करना ही पड़ेगा ना, स्विच ऑफ हो गया हमारा फ़ोन। तो जब हम उसको एक घंटे के लिए कंटिन्यूसली चार्ज कर रहे हैं, उस टाइम में हम उसको यूज़ नहीं कर रहे हैं। कभी-कभी ऐसा होता है कि यूज़ करते करते फ़ोन गर्म हो जाता है, लेकिन अभी तो हम यूज़ कर ही नहीं रहे हैं, अभी तो हम सिर्फ क्या कर रहे हैं, अपने फ़ोन को चार्ज कर रहे हैं, सिंपल चार्ज कर रहे हैं। इस सिंपल चार्जिंग से भी क्या होता है, जो चार्जर है वो गर्म हो जाएगा और जो फ़ोन आप, अ, चार्ज कर रहे हो वो भी गर्म हो जाएगा। ऐसा क्यों? क्योंकि लगातार एक घंटे से उसमें Electric Current फ्लो हो रहा है। चार्जिंग मतलब क्या, Electric Current जा रहा है उसमें। तो Electric Current जा किसमें रहा है, फ़ोन में जा रहा है। किसके थ्रू जा रहा है, तो चार्जर के थ्रू जा रहा है। तो जिसमें जा रहा है और जिसके थ्रू जा रहा है, दोनों चीज़ें क्या हो जाएंगी, गर्म हो जाएंगी। क्यों? क्योंकि जब भी Electric Current फ्लो होता है तो हीट प्रोड्यूस होती है। सिमिलरली अब ये चीज़ आपको करके नहीं देखनी है, ये मैं आपको बता दे रही हूँ, है ना, तो आप उस चीज़ को मान जाओ। देखो चार्जर वाला एक ऐसा केस है जो कि आप पता कर सकते हो, है ना। एक घंटे के लिए लगातार अपना फ़ोन आप चार्ज करो, फिर छू के देखो, गर्म आपको लगेगा। बहुत गर्म भी नहीं कि सीधा ऑमलेट आप उस पर बना लो, नहीं, थोड़ा बहुत गर्म आपको ज़रूर लगेगा। एक और मैं आपको एग्जाम्पल बताती हूँ जो कि आपको करना नहीं है, सिर्फ सुनना है और समझना है और मान लेना है। हमारे जो बल्ब होते हैं या जो ट्यूबलाइट होती है, अगर आप उनको लगातार दो से तीन या चार घंटे तक ऑन रखोगे तो बल्ब भी क्या हो जाएगी, जो ट्यूबलाइट है, जो बल्ब है, वो दोनों क्या हो जाएंगे, गर्म हो जाएंगे। क्यों? क्योंकि लगातार तीन से चार घंटे तक उन पे क्या पहुंच रहा है, Electric Current पहुंच रहा है। तो Electric Current की सप्लाई से जहाँ जहाँ Electric Current फ्लो हुआ है वहाँ वहाँ पे क्या हो जाती है, हीट प्रोड्यूस हो जाती है। तो यहाँ पे हम बोलते हैं कि हमारे सर्किट में Electric Current फ्लो हो रहा है नहीं, इसको पता करने के लिए हम छोटे से बल्ब का यूज़ करते हैं, ठीक है ना। बल्ब में ऐसा क्या होता है, तो बेसिकली उसमें प्रेजेंट होते हैं फिलामेंट, है ना। और ये फिलामेंट किसके बने होते हैं, टंगस्टन के बने होते हैं, जो कि एक एलिमेंट ही होता है, ठीक है। तो टंगस्टन के यहाँ पे दो बहुत ही बारीक से फिलामेंट प्रेजेंट होते हैं हमारे एक नॉर्मल बल्ब में। तो जैसे ही Electric Current फ्लो होता है बल्ब में, ये Electric Current कहाँ जाता है, टंगस्टन के इन फिलामेंट्स पे जाता है। और फिलामेंट्स पे जा करके ये जो करंट है ये क्या करता है, एक हीटिंग इफेक्ट प्रोड्यूस करता है। या आप ये भी बोल सकते हो कि जैसे ही टंगस्टन के फिलामेंट्स में, बल्ब के फिलामेंट्स में Electric Current गया, हीट प्रोड्यूस हुई, और इसी हीट के कारण जो दोनों ही हमारे फिलामेंट्स होते हैं बल्ब के, टंगस्टन के फिलामेंट्स, ये क्या हो जाते हैं, गर्म हो जाते हैं। और गर्म होते होते आप बोल सकते हो कि वाइट हॉट, या आप बोल सकते हो कि मतलब गर्म हो जाते हैं। और जहाँ वो गर्म हुए वहाँ समझ लो उनने ग्लो करना शुरू कर दिया, और उनके ग्लो से ही हम बोलते हैं कि बल्ब से लाइट आने लगती है या रोशनी आने लगती है। आई बात समझ में? तो जब भी Electric Current फ्लो होता है बल्ब में, then due to the heating effect of current the filament of the bulb gets heated to a high temperature. और ऐसा नहीं कि थोड़ा बहुत ही टेम्परेचर होता है, नहीं, बहुत बढ़िया टेम्परेचर होता है। भाई सीधी सी बात है। अब आप बोलोगे कि मैम हम टंगस्टन के ही फिलामेंट्स क्यों यूज़ कर रहे हैं, कुछ और क्यों नहीं यूज़ करते हैं? इसलिए क्योंकि टंगस्टन का जो मेल्टिंग पॉइंट है ना वो बहुत ज़्यादा होता है। मेल्टिंग पॉइंट क्या, एक ऐसा टेम्परेचर जिस पे आकर के जो चीज़ें हैं वो मेल्ट होने लगे। फॉर एग्जांपल जो हमारी बर्फ़ है वो ज़ीरो डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर पे आकर के पानी में मेल्ट होने लगती है। वैसे ही किसी भी चीज़ का, हर एक चीज़ का क्या होता है, एक मेल्टिंग पॉइंट होता है।
टंगस्टन के लिए हम बोलते हैं कि इसका जो मेल्टिंग पॉइंट है वो काफ़ी हाई होता है, यानी कि आप इसमें कितना भी Electric Current भेज दो, उस Electric Current से कितनी भी हीट प्रोड्यूस क्यों ना हो जाए, इसका टेम्परेचर कितना ही बढ़ क्यों ना जाए, ये मेल्ट नहीं होता है। नॉर्मल अगर हम किसी दूसरे मेटल को यूज़ करें बल्ब के फिलामेंट्स को बनाने के लिए, तो वो मेटल क्या करेगा, Electric Current के फ्लो से जो भी हीट निकलेगी उस हीट से वो पिघल जाएगा, तो बल्ब आपका ख़राब हो जाएगा, है ना। उससे क्या मतलब है, तो इसलिए हम टंगस्टन का यूज़ करते हैं सोच समझ के, क्योंकि इसका मेल्टिंग पॉइंट ज़्यादा होता है। तो लगातार अगर आप पाँच से छः घंटे के लिए कोई बल्ब को ऑन करके रख रहे हो तो भी वो ख़राब नहीं होता है। क्यों? क्योंकि उस पाँच से छः घंटे के दौरान जो भी Electric Current गया है, उससे जो भी हीट प्रोड्यूस हुई है, उस हीट से जो टंगस्टन के जो फिलामेंट्स होते हैं ना, वो मेल्ट नहीं होते हैं, क्योंकि उनका मेल्टिंग पॉइंट बहुत ही ज़्यादा होता है। ये बहुत ही हाई टेम्परेचर पे जा कर के मेल्ट होते हैं, ठीक है। तो सीधी सी बात है, bulb gets heated to a high temperature, becomes white hot and glows to produce light, ठीक है। आगे बढ़ जाते हैं अब। When the current flowing through a circuit is large, the heating effect is large, due to which the bulb glows brightly. जब आप बोल सकते हो कि देखो भाई ऐसा है कि बल्ब ग्लो क्यों कर रहा है, क्योंकि वो उसके जो फिलामेंट्स हैं वो हीट हो रहे हैं, ठीक है ना। हीटिंग के कारण ही जो फिलामेंट है वो ग्लो करते हैं और बल्ब से रोशनी आ जाती है। बल्ब के फिलामेंट्स आप बोल सकते हो कि गर्म क्यों हो रहे हैं, क्योंकि उनके अंदर Electric Current जा रहा है। तो जितना ज़्यादा Electric Current जाएगा बल्ब के फिलामेंट्स में, उतने ही वो गर्म होंगे, और जितने वो गर्म होंगे वो उतना ग्लो करेंगे, और जितना वो ग्लो करेंगे जितना ज़्यादा, उतना ही वो ब्राइटली शाइन करने वाले हैं। And when the current flowing through a circuit is small, the heating effect is also small, due to which the bulb glows dimly. और अगर सर्किट में Electric Current ज़्यादा फ्लो नहीं हो पा रहा है, थोड़ा बहुत ही हो रहा है, तो जिसके कारण इस थोड़े से Electric Current के कारण जो हीटिंग इफेक्ट आएगा वो भी कैसा होगा, स्मॉल ही होगा। और अगर हीटिंग इफेक्ट स्मॉल है तो जो बल्ब के फिलामेंट्स होंगे वो ग्लो तो करेंगे लेकिन इतने प्रॉपरली ग्लो नहीं करेंगे, जिसके कारण बल्ब की लाइट क्या हो जाएगी, उसकी ब्राइटनेस क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी, बल्ब बेसिकली डिम हो जाएगा। If however the current flowing through the circuit is too weak, then the heating effect produced by the current in the filament is too little, due to which the filament does not get heated sufficiently and hence the bulb does not glow at all. और अगर सर्किट में बहुत ही वीक करंट फ्लो हो रहा है तो इस वीक करंट के कारण क्या होगा, जो हीटिंग इफेक्ट है वो भी हम बोलते हैं कि बहुत ही छोटा सा होगा, वेरी लिटिल होगा, जिसके कारण जो फिलामेंट है बल्ब का वो ग्लो करेगा ही नहीं, है ना, वो बेसिकली गर्म हो ही नहीं पाएगा।
फिलामेंट तभी ग्लो करता है, तभी बल्ब से रोशनी आती है जब फिलामेंट गर्म हो। अब यहाँ पे तो हम बोल रहे हैं कि करंट ही थोड़ा सा जा रहा है, जिसके कारण हीटिंग इफेक्ट काफ़ी कम है, और इस कम हीटिंग इफेक्ट के कारण जो बल्ब के फिलामेंट्स हैं वो गर्म हो ही नहीं पाएंगे। और अगर वो ठीक से गर्म, गर्म होंगे नहीं, है ना, सफिशिएंटली गर्म नहीं हो पा रहे हैं, तो अगर वो सफिशिएंटली गर्म नहीं होंगे तो फिर वो ग्लो नहीं करेंगे और बल्ब से बिल्कुल भी रोशनी नहीं आने वाली है। नेक्स्ट क्या है? The current in the circuit may be weak if the electrical conductivity of the liquid we are testing is very low. Obvious सी बात है, सर्किट में करंट हम बोल रहे हैं कि बहुत ही वीक होगा। क्यों? क्योंकि जिस लिक्विड की हम इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी को आ, आप बोल सकते हो कि पता टेस्ट करना चाह रहे हैं, अगर उस लिक्विड की इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी कैसी है, काफ़ी लो है, तो फिर सर्किट में जो करंट होगा वो भी कैसा होगा, बहुत ही वीक होगा। So if we test a liquid having very low electrical conductivity by using a torch bulb in the circuit, then the bulb may not glow at all due to too weak current flowing through it. अब हमारी गलती नहीं है, हमने तो एक ऐसा लिक्विड लिया है जो कि इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करवाता है। हाँ, वो बात अलग है कि उस लिक्विड की जो कंडक्टिविटी है वो कैसी है, थोड़ी आप बोल सकते हो कि कमी है, लो ही है, लेकिन ऐसा नहीं है कि हमने जो है ना बिल्कुल ही नॉन कंडक्टिंग लिक्विड लिया है, लिया है हमने कंडक्टिंग लिक्विड ही लिया है। फॉर एग्जाम्पल हम विनेगर सोल्यूशन या लेमन जूस का सोल्यूशन ले रहे थे ना, तो माना कि वो कैसे हैं, उनकी इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी कम है क्योंकि उनके पास नंबर ऑफ आयंस कम है, लेकिन कम से कम कंडक्टिंग तो है ना। तो होगा क्या, अगर हम ऐसे लो इलेक्ट्रिकल कंडक्टिव कंडक्टिविटी वाले लिक्विड्स को क्या करेंगे, आ, उनकी बेसिकली उनकी कंडक्टिविटी को टेस्ट करने के लिए हम सर्किट में क्या यूज़ करेंगे, टॉर्च का बल्ब यूज़ करेंगे। तो टॉर्च का जो बल्ब होगा ना वो कभी भी ग्लो नहीं करने वाला है। क्यों? क्योंकि अगर इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी किसी लिक्विड की कम है तो सर्किट में करंट कम फ्लो होगा और इतने कम करंट से हीटिंग इफेक्ट बहुत कम निकलेगा, जिसके कारण टॉर्च बल्ब के जो फिलामेंट्स हैं वो सफिशिएंटली गर्म नहीं हो पाएंगे, और अगर वो सफिशिएंटली गर्म नहीं हुए तो वो ग्लो नहीं करेंगे, और अगर वो ग्लो नहीं करे इसका मतलब क्या कि बल्ब जलेगा ही नहीं। अब बल्ब का ना जलना या बल्ब का ग्लो ना, ना करना एक अलग ही कहानी बता रहा है। कैसे? जैसे कि हमने ग्लूकोज सोल्यूशन लिया एज एन इलेक्ट्रोलाइट और हम क्या कर रहे हैं, विनेगर सोल्यूशन ले रहे हैं एज एन इलेक्ट्रोलाइट, दोनों में क्या हो रहा है, बल्ब ग्लो नहीं कर रहा है। तो कहीं ना कहीं हमारे दिमाग में ये आ जाएगा ना कि विनेगर सोल्यूशन भी क्या है, नॉन कंडक्टिंग लिक्विड है। जैसे कि ग्लूकोज एक नॉन कंडक्टिंग लिक्विड है, वैसे ही विनेगर सोल्यूशन भी क्या है, एक नॉन कंडक्टिंग लिक्विड ही है, जबकि ऐसा नहीं है, वो कंडक्शन करवा रहा है लेकिन इतना कम करवा रहा है कि बल्ब उस चीज़ को डिटेक्ट नहीं कर रहा है। तो ग्लूकोज सोल्यूशन के साथ आप बोल सकते हो कि एक अलग समस्या है। अलग समस्या क्या है कि ग्लूकोज सोल्यूशन के पास आयंस ही नहीं है।
अब जब भैया आयंस ही नहीं होंगे तो फिर Electric Current को कौन कंडक्ट करवाएगा? और अगर इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन हुआ ही नहीं है तो उस पूरी प्रोसेस में जो आपने इलेक्ट्रिक बल्ब लगा करके रखा है, जो टॉर्च बल्ब आपने लगा करके रखा है, उस तक Electric Current पहुंचेगा ही नहीं। और अगर करंट नहीं पहुंचेगा बल्ब तक तो फिर बल्ब कभी भी ग्लो नहीं करने वाला। तो जब हम ग्लूकोज सोल्यूशन को एक इलेक्ट्रोलाइट की तरह यूज़ करते हैं प्रोसेस में, तो बल्ब कभी भी ग्लो नहीं करेगा। क्यों? क्योंकि ग्लूकोज सोल्यूशन के पास में आयंस होते ही नहीं है, इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन वहाँ पे होगा ही नहीं, तो बल्ब ग्लो करेगा ही नहीं। लेकिन थैंकफुली ये सिचुएशन हमारे विनेगर सोल्यूशन के साथ नहीं होती है। क्यों नहीं होती है? भाई विनेगर सोल्यूशन है क्या? विनेगर में क्या होता है? एसिटिक एसिड होता है कि नहीं होता है? तो इस एसिटिक एसिड को हमने क्या करा है, पानी में डाला है। जैसे ही विनेगर का एसिटिक एसिड पानी में जाएगा वो अपने आयंस में टूट जाएगा, डिसएसोसिएट हो जाएगा। लेकिन हाँ, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि अगर हम पानी में 10 मॉलिक्यूल्स डाल रहे हैं एसिटिक एसिड के, तो 10 में से 2 या 3 मॉलिक्यूल्स क्या करेंगे, अपने आयंस में टूट जाएंगे, बाकी के मॉलिक्यूल्स वैसे के वैसे रहेंगे। तो विनेगर को पानी में डालने के बाद आयंस बने तो हैं, लेकिन वो नंबर ऑफ आयंस ज़्यादा नहीं है। अब जब नंबर ऑफ आयंस ज़्यादा होंगे ही नहीं तो इलेक्ट्रिसिटी का जो कंडक्शन है वो प्रॉपरली होगा ही नहीं। तो सपोज हमने क्या करा है, हमने विनेगर सोल्यूशन को एक इलेक्ट्रोलाइट के तौर पे लिया है और हम ये चाह रहे हैं कि ये विनेगर ऐसे, ये जो विनेगर का सोल्यूशन है ये क्या करे, इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन करवाए। तो विनेगर या आप बोल सकते हो कि एसिडिक एसिड का जो सोल्यूशन होगा ना, वो अपनी तरफ से पूरी कोशिश करेगा कि भाई उसके पास जितने भी नंबर ऑफ आयंस हैं उन नंबर ऑफ आयंस से वो क्या करे, इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन करवा दे। लेकिन इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन तो होगा लेकिन उतना बढ़िया नहीं हो पाएगा, यानी कि Electric Current सर्किट में आगे बढ़ेगा तो, लेकिन वो Electric Current सफिशिएंट नहीं होगा। इसका मतलब क्या कि उस पूरी प्रोसेस में जो हमने छोटा सा टॉर्च बल्ब यूज़ किया है, उस बल्ब तक, टॉर्च बल्ब तक सफिशिएंट Electric Current नहीं पहुंचेगा। और अभी अभी मैंने आपको पढ़ाया था कि अगर बल्ब तक सफिशिएंट Electric Current नहीं पहुंचे तो क्या होता है। देखो यहाँ पे, if however the electric, sorry, the current flowing through the circuit is too weak, अगर सर्किट में जो करंट फ्लो हो रहा है वो काफ़ी कम है, तो हीटिंग इफेक्ट जो प्रोड्यूस होता है बाय द करंट वो कैसा होगा, वो भी बहुत ही कम होगा, जिसके कारण बल्ब के जो फिलामेंट्स हैं वो सफिशिएंटली हीट नहीं हो पाएंगे। तो बेचारे विनेगर सोल्यूशन ने या एसिडिक एसिड सोल्यूशन ने कोशिश तो बहुत करी थी अपने गिने चुने आयंस के थ्रू कि वो Electric Current को क्या करे, कंडक्ट करवाएं। करंट पहुंचा भी बल्ब तक, टॉर्च बल्ब तक, लेकिन वो इतना सफिशिएंट नहीं था कि यू नो हीटिंग इफेक्ट ज़्यादा हो, जिसके कारण बल्ब के जो फिलामेंट्स होंगे वो सफिशिएंटली गर्म नहीं हो पाएंगे। और अगर वो गर्म नहीं हुए, इसका मतलब क्या कि बल्ब ग्लो कभी नहीं करने वाला। तो यहाँ पे विनेगर सोल्यूशन में जो बल्ब ग्लो नहीं कर रहा है ना, तो उसका ग्लो ना करना हमें गलत इन्फॉर्मेशन दे रहा है। एक बिल्कुल ही आप बोल सकते हो कि एब्सोल्युटली गलत इन्फॉर्मेशन हमको ये मिल गई कि भाई बल्ब ग्लो नहीं कर रहा है, इसका मतलब क्या कि इस प्रोसेस में जो भी आपने इलेक्ट्रोलाइट लिया है वो दरअसल इलेक्ट्रोलाइट है ही नहीं, वो एक कंडक्टिंग लिक्विड है ही नहीं, वो तो एक नॉन कंडक्टिंग लिक्विड है, जस्ट लाइक ग्लूकोज सोल्यूशन, जबकि ऐसा नहीं है। विनेगर सोल्यूशन एक है कंडक्टिंग लिक्विड, वो एक इलेक्ट्रोलाइट है। लेमन जूस भी हम बोल रहे हैं कि लेमन जूस का सोल्यूशन भी क्या है, एक कंडक्टिंग लिक्विड है। विनेगर का सोल्यूशन भी क्या है, एक कंडक्टिंग लिक्विड है। माना कि बल्ब ग्लो नहीं कर रहा है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि अगर बल्ब ग्लो नहीं करेगा तो वो सोल्यूशन क्या बन जाएगा, नॉन कंडक्टिंग लिक्विड बन जाएगा, ऐसा नहीं है। तो कुल मिलाकर के समस्या तो अभी भी वही की वही है कि जो टॉर्च बल्ब है वो क्या हो चुका है, फेल हो चुका है। मतलब कि if we test a liquid having very low electrical conductivity, भाई ये जो मैंने आपको एग्जांपल दिया है विनेगर सोल्यूशन का और लेमन जूस सोल्यूशन का, तो ये डेफिनेटली कंडक्टिंग लिक्विड्स तो हैं, लेकिन इन लिक्विड्स की जो इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी है वो कैसी है, काफ़ी कम है। तो ऐसी लो इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी वाले लिक्विड्स को जब आप टेस्ट करते हो, कैसे, एक टॉर्च बल्ब का यूज़ करके अपने सर्किट में, तो बल्ब जो है ना ग्लो करता ही नहीं है, जिसके कारण due to too weak current flowing through it. तो बेसिकली मतलब बल्ब में हम बोल रहे हैं कि बहुत ही कम करंट फ्लो हो रहा है, जिसके कारण बल्ब ग्लो करेगा ही नहीं। तो कहीं ना कहीं हमारे दिमाग में यही चीज़ आ जाएगी, अच्छा कि बल्ब ग्लो नहीं कर रहा है, इसका मतलब क्या कि डेफिनेटली जो हमने लिक्विड लिया है वो इलेक्ट्रोलाइट नहीं है, वो एक नॉन कंडक्टिंग लिक्विड है, इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करवा ही नहीं रहा है, जबकि ऐसा नहीं है। तो इसका मतलब क्या कि लो इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी वाले लिक्विड्स को जब आप टेस्ट करोगे सर्किट में बल्ब लगा करके, तो वहाँ पे बल्ब ग्लो नहीं करेगा, यानी कि जो टॉर्च बल्ब आपने लिया है ना वो लो इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी वाले लिक्विड्स की कंडक्टिविटी को टेस्ट करने के लिए क्या होता है, फेल हो जाता है, बल्ब का वहाँ पे यूज़ नहीं कर सकते हैं। फिर अब क्या करें, कुछ ना कुछ तो इंतजाम करना पड़ेगा, जुगाड़। क्या करेंगे जुगाड़? So a torch bulb can not be used to detect weak electric current flowing through a liquid in a circuit. यानी कि अगर आपने सर्किट में लिक्विड तो लिया है लेकिन वो कैसा है, वीक, या आप ये भी बोल सकते हैं कि वो क्या है, एक वीक इलेक्ट्रोलाइट है, है ना, वो एक लो इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी वाला लिक्विड है, और ऐसे लिक्विड को लेकर के आप क्या कर रहे हो, सर्किट में Electric Current को डिटेक्ट करवाना चाह रहे हो, तो फिर टॉर्च बल्ब काम नहीं आने वाला है। The weak electric current flowing through liquids having low electrical conductivity can be detected in two ways. अब दो तरीके आ जाते हैं आपके सामने जिसके थ्रू आप सर्किट में वीक करंट को डिटेक्ट कर सकते हो। कौन से हैं वो दो तरीके? By using LED. LED का यूज़ कर लो। एलईडी क्या होती है, फुल फॉर्म क्या होता है, लाइट एमिटिंग डायोड। और दूसरा तरीका क्या है, by using a compass surrounded by turns of circuit wires. तो बेसिकली आप बोल सकते हो कि इन दोनों तरीकों का यूज़ करके आप वीक करंट को जो कि सर्किट में दौड़ रहा है उसको आप सक्सेसफुली डिटेक्ट कर सकते हो। कैसे? तो सबसे पहले हम बात करते हैं किसकी, एलईडी की, लाइट एमिटिंग डायोड। ठीक है, ये बेसिकली कुछ इस तरीके के दिखते हैं। ये तो बहुत सारे आपके पास एलईडी आ गए हैं, ये एक अलग एलईडी है, ये अलग है, ये अलग है, ये अलग है, ठीक है ना। यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा होगा एक छोटा सा बल्ब, बल्ब क्या, यहाँ पे आप बोल सकते हो कि कलरफुल you know structures होते हैं, प्लास्टिक के बने होते हैं, और यहाँ पे आपको उसके दो फिलामेंट्स नज़र आते हैं, एक छोटा होता है और एक लंबा होता है ना। देखो ये वाला छोटा है ना, ये वाला, ये वाला लम-, छोटा है और ये वाला लंबा है, ये छोटा है, ये लंबा है। तो आपको यहाँ पे कई सारे क्या दिखाई दे रहे हैं, एलईडी दिखाई दे रहे हैं। We can use LED या light emitting diode, full form है इसका, in place of a torch bulb for detecting weak electric current passing through a liquid. तो हम टॉर्च बल्ब की जगह पे क्या करने वाले हैं, एलईडी यूज़ करने वाले हैं। क्यों? LED is a semiconductor device which glows even when a very weak current passes through it. यानी कि एलईडी क्या है, एक सेमीकंडक्टर डिवाइस होता है जो कि ग्लो करता है कब, even when a very weak current is pass through it. देखो ऐसा है कि बल्ब को ग्लो करवाने के लिए आपको करंट का जो ज़्यादा हीटिंग इफेक्ट है वो चाहिए है। जब हीटिंग इफेक्ट ज़्यादा होता है तभी उसके जो फिलामेंट है वो you know गर्म होते हैं, और गर्म होने के बाद में वो क्या करते हैं, ग्लो करते हैं। लेकिन जब हम टॉर्च बल्ब की जगह पे क्या यूज़ करते हैं, एलईडी यूज़ करते हैं, तो एलईडी में आप बोल सकते हो कि अगर सर्किट में या एलईडी में अगर कम करंट भी फ्लो हो रहा है तो वो उस कम करंट के कारण भी क्या करेगा, ग्लो करेगा। LEDs can be used to detect weak currents since their filament does not require much temperature to glow. अब कहने को तो फिलामेंट्स तो एलईडीज़ के भी हैं, तो फिर एलईडी को आप बोल सकते हो कि एलईडी क्यों जो है ना हम टॉर्च बल्ब को की जगह पे यूज़ कर सकते हैं वीक करंट को डिटेक्ट करने के लिए, वो इसलिए क्योंकि एलईडी के जो फिलामेंट्स होते हैं ना उनको ज़्यादा टेम्परेचर नहीं चाहिए होता है गर्म होने के लिए, उनको ज़्यादा हीट एनर्जी नहीं चाहिए होती है गर्म होने के लिए। थोड़ा बहुत भी अगर करंट उन तक पहुंच रहा है तो उस थोड़े बहुत करंट से जो भी हीटिंग इफेक्ट प्रोड्यूस हुआ है उस हीटिंग इफेक्ट से एलईडी के जो फिलामेंट्स होंगे वो क्या हो जाएंगे, गर्म हो जाएंगे, और जैसे ही वो गर्म होंगे वो ग्लो करना शुरू कर देंगे। तो हाँ, वीक करंट्स को सर्किट में डिटेक्ट करने के लिए टॉर्च बल्ब की जगह पे आप क्या यूज़ करो, एलईडी यूज़ करो, वरना तो आप हमेशा इसी कंफ्यूजन में रहोगे कि जो आपने सर्किट में लिक्विड यूज़ किया है वो कैसा है, नॉन कंडक्टिंग है, ग्लूकोज सोल्यूशन की जगह की तरह, जबकि ऐसा बिल्कुल भी सही नहीं है। चलिए, तो LEDs can be used to detect weak currents since their filament does not require much temperature to glow.
Now they can they have two terminals called anode and cathode. The length of anode lead is slightly longer. तो बेसिकली आपके पास जो एलईडी है उसके जो दो फिलामेंट्स होते हैं, आप उनको you know उनके जो एंड्स होते हैं आप उनको क्या बोल सकते हो, टर्मिनल्स बोल सकते हो, और वो दो होते हैं, कौन कौन से, एनोड और कैथोड। एनोड की जो लंबाई होती है, एनोड लीड की जो लंबाई होती है वो कैसी होती है, लॉन्गर होती है then the cathode lead and is always connected to positive terminal of the battery. तो जैसे मैं आपको बता रही थी कि हमारा जो एनो, जो हमारे पास एलईडी है, ठीक है ना, ये आपके पास जो एक एलईडी है तो उसमें आपको दिखाई दे रहा होगा इसके दो फिलामेंट्स होते हैं। आप इन दो फिलामेंट्स को क्या बोल सकते हो भाई, एनोड और कैथोड को भी बोल सकते हो, है ना। तो यहाँ पे क्या बोला जा रहा है कि एनोड की जो लंबाई होती है वो कैथोड से ज़्यादा होती है। तो ये जो लंबा वाला फिलामेंट है ना, ये क्या होगा एलईडी का, एनोड होगा। लंबा वाला फिलामेंट इज एनोड, और जो छोटा वाला फिलामेंट है वो क्या है, कैथोड है। और इंफॉर्मेशन, एक और इन्फॉर्मेशन दी गई है कि जो लंबा वाला फिलामेंट है, जो एनोड है, वो हमेशा हम बोलते हैं कि बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल के साथ ही क्या होता है, कनेक्टेड होता है। तो जब भी हम एलईडी को टॉर्च बल्ब की जगह पे यूज़ कर रहे हैं, उसको रिप्लेस कर रहे हैं टॉर्च बल्ब को एलईडी से, तो जो कनेक्शन है वो बिठाना प्रॉपरली ज़रूरी होता है। तो ये आपने एलईडी यूज़ कर ली है, ठीक है, ये क्या है, उसका लंबा वाला फिलामेंट है। अब आप बोलोगे कि मैम इस वाले डायग्राम में तो हमको दोनों ही फिलामेंट्स बराबर दिख रहे हैं। ध्यान से देखो, ये वाला जो फिलामेंट है वो कैसा है, बेंट है, मुड़ा हुआ है। जब आप इसको पकड़ करके सीधा करोगे तो डेफिनेटली ये क्या हो जाएगा, दूसरे वाले से लंबा हो जाएगा। तो जो लंबा वाला आप बोल सकते हो कि फिलामेंट है वो क्या है, एनोड है, और इस एनोड को हमेशा देखो बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से ही जोड़ा गया है। और जो दूसरा वाला फिलामेंट है जिसको कि आप कैथोड बोल रहे हो, उस कैथोड को हम बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल से जोड़ेंगे। On the hand, on the other hand, cathode lead is shorter and is connected to the negative terminal of the battery. यहाँ पे on the other hand लिख लेना, ठीक है। On the other hand जो कैथोड लीड है वो कैसी है, छोटी होती है लंबाई में और बैटरी के हमेशा नेगेटिव टर्मिनल से ही जोड़ी जाती है। चलिए आगे बढ़ जाते हैं अब हम। We can also detect weak electric current flowing through a liquid by using a compass by making use of magnetic effect of current. अब देखो, जैसे कि मैंने आपको पहले बताया था इसी सेशन में कि हमारा जो Electric Current है वो बहुत ही ज़्यादा टैलेंटेड होता है। एक टैलेंट मैंने आपको बताया था कि जब भी Electric Current फ्लो होता है तो वो क्या करता है, एक हीटिंग इफेक्ट प्रोड्यूस करता है। जहाँ भी वो फ्लो होगा वो चीज़ क्या हो जाएगी, गर्म हो जाएगी। अब एक और उसका मैं आपको टैलेंट बताती हूँ कि जब भी Electric Current किसी चीज़ से फ्लो होता है ना, तो वहाँ पे आप बोल सकते हो कि you know magnetic field produce हो जाती है। जब आप क्लास नाइन्थ में जाओगे तो आप इस चीज़ को, इनफैक्ट जब आप क्लास टेंथ में जाओगे, है ना, तो फिजिक्स के अंदर, अभी तो हम कहने को केमिस्ट्री पढ़ रहे हैं, लेकिन नाइन्थ और टेंथ में जाकर के ये पार्ट हम बोलते हैं कि फिजिक्स में आ जाता है कि अगर एक वायर के थ्रू Electric Current फ्लो हो रहा होता है ना, तो जैसे ही Electric Current उस वायर में फ्लो होगा, अब वो वायर जो है एक मैग्नेट की तरह बिहेव करेगा। और ये मैग्नेट क्योंकि आपके पास आ गया है तो इस मैग्नेट की क्या होगी, एक मैग्नेटिक फील्ड होगी। और इस मैग्नेटिक फील्ड के अंदर अगर आप कोई सच का कोई दूसरा मैग्नेट लेकर के आप आ जाओ ना, तो उसमें क्या होने लगेगा, डिफ्लेक्शन होने लगेगा। कंपास आपने देखा होगा, भाई आज के टाइम पे तो हमारा गूगल मैप है, कहीं भी जाना हो डायरेक्शन वगैरह बताने के लिए, नेविगेशन के लिए हम उसको यूज़ करते हैं। पहले के टाइम पे ऐसा नहीं होता था। इनफैक्ट हम बोल रहे हैं कि आज के टाइम पे भी जो आप बोल सकते हो कि पानी में जो भी ट्रांसपोर्टेशन होता है उसमें तो आज भी डायरेक्शन को पता करने के लिए कंपास वगैरह का ही जो है ना यूज़ किया जाता है। तो कंपास में हम बोलते हैं, जैसे कि ये आपका एक कंपास है, इसमें हम बोलते हैं कि अच्छे से बनाते हैं, ये क्या है आपका एक कंपास है, इसमें हम बोलते हैं कि डायरेक्शंस मार्क्ड होते हैं, नॉर्थ वेस्ट ईस्ट साउथ वगैरह, ठीक है। इसके अलावा इसमें क्या होती है, एक पतली सी नीडल भी होती है, कुछ इस तरीके की, है ना। अगर आपने कभी ध्यान से देखा हो कंपास को, तो उसमें हम बोलते हैं कि ऐसी एक नीडल भी होती है। ये बेसिकली नीडल क्या होती है, ये एक मैग्नेटिक नीडल होती है, ठीक है। ये क्या होती है, एक मैग्नेटिक नीडल होती है। तो बेसिकली होगा क्या, जैसे कि मैंने आपको बताया कि जब भी हम किसी भी वायर के थ्रू Electric Current को पास करवा रहे हैं, तो Electric Current के पैसेज से वो वायर जो है ना वो एक मैग्नेट की तरह बिहेव करने लगता है। इसका मतलब क्या कि अगर उस वायर से हम Electric Current को फ्लो करवाना बंद कर देंगे तो क्या वो दोबारा से नॉर्मल एक वायर हो जाएगा? हाँ बिल्कुल, एक वायर मैग्नेट तभी बना है जब उसके अंदर Electric Current फ्लो होगा, और जहां आप Electric Current का फ्लो करना बंद कर दोगे वहां मैग्नेटिज्म हम बोलते हैं कि ख़त्म हो जाएगा। अब जैसे कि मैंने आपको प्रीवियस चैप्टर में भी समझाया है, जब हम कॉन्टैक्ट और नॉन कॉन्टैक्ट फोर्सेस के बारे में पढ़ रहे थे, कि हर मैग्नेट की क्या होती है, एक मैग्नेटिक फील्ड होती है जिसके अंदर रह करके ही वो क्या कर सकता है, अट्रैक्टिव या रिपल्सिव फोर्स लगा सकता है। फॉर एग्जांपल, अगर मेरे पास ये एक मैग्नेट है और मुझे पता है कि मैग्नेट क्या करेगा, लोहा या जो लोहे की चीज़ें हैं उनको अट्रैक्ट करने वाला है, ठीक है। तो मेरे हाथ में एक तरफ क्या है, एक मैग्नेट है, ज़्यादा बड़ा नहीं, छोटा सा ही है, और दूसरे हाथ में मेरे पास क्या है, सपोज लोहे की कुछ कीलें हैं। तो आपको क्या लगता है, अगर मैं मैग्नेट और कीलों को इतने दूर दूर रखूंगी तो क्या तब भी मैग्नेट जो है ना लोहे की कीलों को अट्रैक्ट करने वाला है? बिल्कुल भी नहीं। जब तक मैं मैग्नेट और आयरन नेल्स के बीच में एक प्रॉपर डिस्टेंस ना बना दूं, तब तक मैग्नेट इन लोहे की कीलों के ऊपर अपना अट्रैक्टिव फोर्स नहीं लगा पा सकता है। तो जिस रेंज के अंदर मैग्नेट क्या करे, लोहे की चीज़ों को अपनी तरफ अट्रैक्ट कर पाए या लोहे की चीज़ों के ऊपर अपना अट्रैक्टिव फोर्स लगा पाए, जिस रेंज के अंदर वो रेंज ही क्या कहलाती है, मैग्नेट की मैग्नेटिक फील्ड कहलाती है। तो सीधी सी बात है, जब एक वायर के थ्रू Electric current, अच्छा ये तो मैंने आपको ब-, किसकी बात बताई है, अट्रैक्टिव फोर्स की बात बताई है। अब हम रिपल्सिव फोर्स की भी बात करते हैं। फॉर एग्जांपल मेरे पास दो मैग्नेट्स हैं, हम सबको पता है कि मैग्नेट के जो दो, मतलब दो मैग्नेट्स के जो अपोजिट पोल्स होते हैं वो क्या करते हैं, अट्रैक्ट करते हैं, और जो, अ, सेम पोल्स हैं वो क्या करते हैं, रिपल करते हैं। तो अगर मेरे पास एक मैग्नेट है और उसके सामने मैं कोई एक दूसरा मैग्नेट लेकर के आऊँ और दोनों के ही मैं क्या कर रही हूँ, सेम पोल्स को सामने लेकर के आ रही हूँ, तो आपको क्या लगता है, एक मैग्नेट ये है, दूसरा मैग्नेट ये है, तो, तो क्या इन दोनों के बीच में जब इतना सारा गैप होगा तो क्या तब भी इनके बीच में फोर्स ऑफ रिपल्शन लगेगा? बिल्कुल भी नहीं। फोर्स ऑफ रिपल्शन तभी लगेगा जब दोनों ही मैग्नेट्स क्या होंगे, एक प्रॉपर डिस्टेंस में आएंगे। या आप ये बोल सकते हो कि ये वाला जो मैग्नेट है ना, ये दूसरे वाले मैग्नेट के ऊपर तभी रिपल्सिव फोर्स लगाएगा जब ये वाला मैग्नेट इस वाले मैग्नेट की मैग्नेटिक फील्ड में आएगा। तो जब तक कि आप बोल सकते हो कि मैग्नेटिक फील्ड क्या है किसी भी मैग्नेट की, एक उसका इलाका है कि जब तक कोई भी चीज़ मैग्नेट के इलाके में नहीं आएगी तब तक मैग्नेट उसके ऊपर ना अट्रैक्टिव फोर्स लगाएगा ना रिपल्सिव फोर्स लगाएगा। तो हमने यहाँ पे हु-, अ, बोला क्या कि सपोज एक वायर के थ्रू क्या हो रहा है, Electric Current फ्लो हो रहा है, तो जो वायर है ना वो एक मैग्नेट बन जाएगा। तो अगर वो एक मैग्नेट है इसका मतलब क्या, डेफिनेटली क्या होगी, उसकी कोई ना कोई मैग्नेटिक फील्ड भी होगी। अब अगर इसी मैग्नेटिक फील्ड में हमने क्या करा है, हम कंपास लेकर के आ गए हैं, कंपास की जो नीडल है वो खुद क्या है, एक छोटा सा मैग्नेट ही है। तो हम कर क्या रहे हैं, एक मैग्नेट को दूसरे मैग्नेट की मैग्नेटिक फील्ड में लेकर के आए हैं। तो डेफिनेटली कंपास की जो नीडल होगी वो क्या करने लगेगी, ऐसे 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 करके डिफ्लेक्ट करने लगेगी। भाई कंपास की नीडल क्या है, ये एक मैग्नेट ही है, इसको आप कहाँ लेकर के आए हो, एक दूसरे मैग्नेट की मैग्नेटिक फील्ड में लेकर के आए हो। तो जिस मैग्नेट की मैग्नेटिक फील्ड में लेकर के आए हो ना, वो मैग्नेट क्या करने वाला है, इसके ऊपर कोई ना कोई अट्रैक्टिव या रिपल्सिव फोर्स लगाने वाला है, कोई ना कोई मैग्नेटिक फोर्स लगाने वाला है, जिसके कारण कंपास के अंदर रखी हुई जो नीडल है ना उसकी, वो क्या करेगी, डिफ्लेक्शन शुरू कर देगी, वो मूवमेंट शुरू कर देगी। तो हमें पता चलेगा कि अच्छा कंपास की नीडल अगर डिफ्लेक्ट कर रही है, इसका मतलब क्या कि हम कंपास को कहाँ लेकर के आए हैं, किसी दूसरे मैग्नेट के कॉन्टैक्ट में लेकर के आए हैं। अब आप बोलोगे कि मैम दूसरा मैग्नेट तो हमारे पास था ही नहीं, कहाँ से आ गया? अरे भाई वायर तो था ना, उस वायर में करंट तो फ्लो हो ही रहा था, तो अब वो वायर क्या बन चुका है, एक मैग्नेट, जिसकी क्या आ चुकी है, एक मैग्नेटिक फील्ड आ चुकी है। आई बात समझ में? तो यहाँ पे हम बोल सकते हैं कि तो यहाँ पे हमारे करंट का एक और टैलेंट आपके सामने आ चुका है कि जब भी करंट फ्लो होता है तो you know एक मैग्नेटिक इफेक्ट होता है करंट का जो कि प्रोड्यूस हो जाता है। ठीक है, तो एक हीटिंग इफेक्ट प्रोड्यूस होना वो एक इंपॉर्टेंट टैलेंट है Electric Current का, और मैग्नेटिक इफेक्ट प्रोड्यूस करना वो दूसरा टैलेंट है किसका, हमारे Electric Current का। ठीक है, तो बेसिकली अब इस इफेक्ट को, मैग्नेटिक इफेक्ट का यूज़ करके हम क्या कर सकते हैं, सर्किट में जो वीक करंट फ्लो हो रहा है उसको हम डिटेक्ट कर सकते हैं। कैसे, जरा देखते हैं। This can be done as follows. We take out a cardboard tray From the inside of a discarded match box. वो जो माचिस की डिब्बी होती है ना, उस माचिस की डिब्बी में से हम जो उसकी डिब्बी है, है ना, वो निकाल लेंगे, उसका बॉक्स निकाल लेंगे, कार्डबोर्ड की ट्रे निकाल लेंगे। Place a compass inside the cardboard tray, और एक कंपास को हम क्या करेंगे, उस कार्डबोर्ड की ट्रे में, माचिस की डिब्बी में रख देंगे। Wrap an electric wire a few times around the cardboard tray so as to make a type of a coil of wire around the compass. अब आपको क्या करना है, माचिस के डिब्बे में आपने कंपास रख तो दिया, रखने के बाद में आप क्या करोगे, रखने के बाद में आप पूरी की पूरी जो माचिस की डिब्बी है उसमें आप एक तार को लपेट दोगे, इलेक्ट्रिक वायर को आप क्या करने वाले हो, फ्यू टाइम्स रैप करने वाले हो। The match box tray containing the compass inside it and having two wound up wires around it is connected in a place of a torch bulb in a circuit of the liquid to be tested for conductivity. तो बेसिकली अब एक ऐसे लिक्विड की कंडक्टिविटी को आप टेस्ट करना चाह रहे हो जिसकी कंडक्टिविटी के बारे में आपको पहले से ये पता है कि कंडक्टिविटी क्या होने वाली है, इसकी कम होने वाली है, और जिसके कारण अगर हम टॉर्च बल्ब यूज़ करेंगे तो बल्ब ग्लो नहीं करेगा। लेकिन फिर भी टेस्ट तो करना ही है, तो हम क्या करेंगे, टॉर्च बल्ब की जगह पे अभी हम एलईडी यूज़ कर रहे थे, अब हम एलईडी भी नहीं, अब हम क्या यूज़ कर रहे हैं, इसी पूरे सेटअप को हम यूज़ करने वाले हैं। मैच बॉक्स की जगह पे हम, मतलब सॉरी, टॉर्च बल्ब की जगह पे हम क्या रखने वाले हैं, ये माचिस की डिब्बी रखने वाले हैं जिसके कि अंदर हमने कंपास को रखा है और पूरे के पूरे हमने जो है ना इस डब्बे को वायर से क्या कर दिया है, लपेट दिया है, रैप कर दिया है। ठीक है, अब क्या होगा, when an electric wire a few times, uh, अच्छा, wrap an electric wire a few times around the cardboard tray so as to make, ये हो चुका है क्या, अच्छा ये रिपीट हो गया है, चलो ठीक है। अब इसके बाद में क्या हुआ है, देखो कुछ इस तरीके से सेटअप आपको कुछ ऐसा होगा कि आपने जो है ना यहाँ पे बैटरी लगा दी है और आपने जो है एक वेसल भी ले लिया है जिसके अंदर क्या पड़ा हुआ है, लिक्विड पड़ा हुआ है जिसकी कंडक्टिविटी को आप टेस्ट करने वाले हो, और साथ ही साथ आपने क्या करा है, इस पूरे वायर्स के थ्रू आपने कुछ इस तरीके से अपने कंपास को अटैच किया है। अब क्या करेंगे, चलो देखते हैं। Even if a weak electric current flows through the liquid in the circuit, the magnetic needle of a compass will show deflection. भले ही सर्किट में कितना भी वीक इलेक्ट्रिक करंट क्यों ना you know flow हो रहा हो, तो भी कंपास की जो नीडल होगी, मैग्नेटिक नीडल, वो क्या करेगी, डिफ्लेक्शन शो करेगी। क्यों? This is because even a weak electric current flowing through a wire produces magnetic field around it. And this magnetic field of electric current acts on the magnetic needle of the compass and deflects it from its usual north-south position. तो ये यहाँ पे आपको एक बहुत ही अच्छा सा GIF दिखाई दे कर, दे रहा होगा। इस GIF में हो क्या रहा है कि अच्छा, इसमें जो है ना फिलहाल के लिए हमने कोई इलेक्ट्रोलाइट यूज़ नहीं किया है। इस जीआईएफ में आपको सिर्फ इतना बताया जा रहा है कि किस तरीके से एक करंट कैरिंग वायर मैग्नेट की तरह बिहेव करता है, जिसके कारण मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होती है। और जब हम इस करंट कैरिंग वायर की मैग्नेटिक फील्ड में कोई दूसरा मैग्नेट रखते हैं, कौन सा, कंपास की नीडल जब हम रखते हैं, तो देखो बाकायदा आपको नीडल में डिफ्लेक्शन नज़र आता है। उसकी जो यूजुअल पोजीशन होती है नॉर्थ साउथ पोजीशन, उस पोजीशन से वो डिफ्लेक्ट हो जाता है, वो शिफ्ट हो जाता है। तो देखो यहाँ पे हमारे पास सिंपल सा एक अपना बिजली का तार था जिसको कि हमने बैटरी के साथ में कनेक्ट किया। जैसे ही कनेक्ट किया तो जो वायर है उसमें जो है ना करंट फ्लो होने लगा। अब जैसे ही इस करंट कैरिंग वायर के पास हमने क्या रखा है, देखो नीचे कंपास रखा हुआ है, नीचे कंपास रखा है, साइड में बैटरी रखी है, बैटरी से हमने क्या करा है, एक तार को कनेक्ट कर दिया है। और हमारा सेटअप कुछ ऐसे है कि कंपास जो है ना उसके ठीक ऊपर से हम उस तार को लेकर के आए हैं। तो यहाँ पे हुआ क्या, यहाँ पे आप बोल सकते हो कि जैसे ही आपने पूरा सेटअप अपना कंप्लीट किया, कंपास की जो नीडल है वो क्या करने लगी, डिफ्लेक्ट करने लगी। क्यों करी है डिफ्लेक्ट? क्योंकि जैसे ही सर्किट कंप्लीट, सर्किट कंप्लीट हुआ, जो वायर है उसमें Electric Current फ्लो होने लगा और जैसे ही Electric Current फ्लो हुआ वो हो गई क्या, एक मैग्नेट। अब ये पूरा का पूरा जो करंट कैरिंग वायर है ये क्या बन चुका है, एक मैग्नेट बन चुका है। ऑल्दो ये एक टेम्प्रेरी मैग्नेट है लेकिन बन तो गया है ना थोड़े टाइम के लिए। तो इस मैग्नेट की क्या होगी, सपोज इतनी पूरी आप बोल सकते हो कि इस मैग्नेट की क्या है, मैग्नेटिक फील्ड है, मैग्नेटिक फील्ड है। तो जब इस मैग्नेट की मैग्नेटिक फील्ड में आप कंपास को लेकर क्या आओगे, भाई कंपास की जो नीडल है वो भी क्या है, एक छोटू सा मैग्नेट ही है। तो आप एक मैग्नेट की मैग्नेटिक फील्ड में दूसरे मैग्नेट को लेकर के आ रहे हो, तो डेफिनेटली वो जो बड़ा वाला मैग्नेट है वो क्या करने वाला है, छोटे वाले मैग्नेट के ऊपर या तो अट्रैक्टिव फोर्स लगाएगा या रिपल्सिव फोर्स लगाएगा, कुछ ना कुछ तो करने ही वाला है, मैग्नेटिक फोर्स तो लगने ही वाला है। तो एग्जैक्टली यहाँ पे यही तो हो रहा है कि करंट कैरिंग वायर के कांटेक्ट में जैसे ही आप क्या लेकर के आए हो, कंपास की नीडल को लेकर के आए हो, नीडल क्या करेगी, अपने यूजुअल नॉर्थ साउथ पोजीशन से डिफ्लेक्शन शो करेगी। इसका मतलब क्या कि करंट कैरिंग वायर ने मैग्नेटिक इफेक्ट प्रोड्यूस किया है किसके ऊपर, तो कंपास की नीडल के ऊपर। कोई ना कोई मैग्नेटिक फोर्स लगाया है, अट्रैक्टिव भी हो सकता है, रिपल्सिव भी हो सकता है। आई बात समझ में? अब इसी के कंटिन्यूएशन में, इसी के कंटिन्यूएशन में अगर आप क्या करो, एक इलेक्ट्रोलाइट ले लो। जैसे कि अभी तो मैंने आपको बताया था कि हमने अभी कोई इलेक्ट्रोलाइट लिया नहीं है। आप क्या करो, आगे जाकर के आप इलेक्ट्रोलाइट ले लो और यहाँ पे मतलब एक वेसल लो और उसमें आप क्या ले लो, इलेक्ट्रोलाइट ले लो।
ठीक है, ये रहा इलेक्ट्रोलाइट। तो जो भी आप करंट भेज रहे थे बैटरी से कहाँ, इलेक्ट्रोलाइट में, वो करंट, वो बेसिकली करंट जो है ना, इलेक्ट्रोलाइट जो है वो आगे भेज रहा है, और आगे भेजने के कारण ही वायर का जो ये वाला पोर्शन है, वायर का जो ये वाला पोर्शन है, इसमें क्या हो रहा है, Electric Current फ्लो हो रहा है, और यही Electric Current आगे जाकर के हम बोल रहे हैं कि बैटरी के दूसरे टर्मिनल में जा रहा है। इसका मतलब क्या कि बीच में अगर हम एक इलेक्ट्रोलाइट लगा भी देंगे तो क्या होगा, इलेक्ट्रोलाइट Electric Current को आगे भेजेगा, सर्किट कंप्लीट होगा, जिसके कारण जो पूरा का पूरा वायर है वो क्या हो जाएगा, करंट कैरिंग बन जाएगा और एक मैग्नेट की तरह बिहेव करेगा, जिसके कारण कंपास नीडल में क्या होगा, डिफ्लेक्शन होगा। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। So if a compass surrounded by wound up electric wire of a circuit including a liquid in it shows deflection, it will mean that the liquid conducts electricity और the liquid is a conductor of electricity. अगर हम बोल रहे हैं कि जो भी हम you know setup अपना तैयार करेंगे और वो लिक्विड क्या करेगा, बेसिकली uh, लिक्विड को इंक्लूड करने के बाद में अगर कंपास नीडल में डिफ्लेक्शन हुआ, इसका मतलब क्या, डिफ्लेक्शन क्या इंडिकेट कर रहा है कि जो भी आपने लिक्विड लिया है वो क्या है, इलेक्ट्रिसिटी का एक अच्छा कंडक्टर है। अच्छा नहीं तो एटलीस्ट कंडक्टर तो है ही, ठीक है। In order to to detect the electrical conductivity of a liquid, the two ends of a wire wound around the compass are connected at a place in the circuit where the two terminals of a torch bulb are normally connected. तो जैसे आप नॉर्मल बल्ब को कनेक्ट करते हो ना सर्किट में, वैसे ही आप क्या करने वाले हो, कंपास को कनेक्ट करने वाले हो, ठीक है। When we test the electrical conductivity of liquids such as vinegar, lemon juice, tap water, rain water, sea water, distilled water, milk, vegetable oil and honey with the help of a compass surrounded by uh, wire of a circuit. तो बेसिकली हमारे पास सब कुछ ऐसे सॉल्यूशंस हैं जिनकी इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी के ऊपर हमको पहले ही डाउट है, है ना। ना वो एसिडिक सॉल्यूशंस हैं, ना वो बेसिक सॉल्यूशन है, ना ही वो सॉल्ट सॉल्यूशंस हैं, ठीक है। वो मतलब एसिडिक सॉल्यूशन तो है लेकिन वीक एसिड वाले हैं, जैसे कि विनेगर, लेमन जूस, दूध हो गया, है ना, डिस्टिल्ड वाटर हो गया, टैप वाटर। देखो tap water, rain water, sea water, distilled water, इनके ऊपर हम अपने अगले सेशन में और थोड़ा सा डिटेल में डिस्कस करेंगे, ठीक है। मिल्क, वेजिटेबल ऑयल, हनी, इन सब के ऊपर हम क्या करने वाले वाले हैं, इन सभी लिक्विड्स की कंडक्टिविटी को हम टेस्ट करने वाले हैं। कैसे? तो मैग्नेट का यूज़ करके, कंपास का यूज़ करके। तो when liquids such as vinegar, lemon juice, tap water, rain water and sea water, इन सभी में से जब आप vinegar, lemon juice, tap water, rain water, sea water को जब आप शामिल करोगे तो डेफिनेटली कंपास की नीडल में क्या होने वाला है, डिफ्लेक्शन होने वाला है, जो कि क्या बताएगा, जो कि ये बताएगा कि भाई ये सब क्या है, कंडक्टिंग लिक्विड्स हैं। फॉर एग्जाम्पल आपको ये जीआईएफ दिखाई दे रहा होगा, बाकायदा आपने क्या करा है, वेसल में इलेक्ट्रोलिटिक सेल में आपने विनेगर लिया है, बैटरी लगाई है, पावर सेल लगाया आपने, और यहाँ पे आपने क्या करा हुआ है, कंपास रखा हुआ है। तो देखो जैसे आपका सर्किट कंप्लीट होता है, कंपास की जो नीडल है वो अपने नॉर्थ साउथ, यूजुअली जो कंपास की नीडल है वो कैसी होती है, नॉर्थ साउथ पोजीशन में ही होती है, क्योंकि वो अर्थ के हिसाब से होती है, ठीक है। उसका डिटेल आप क्लास नाइन में समझोगे। तो देखो डिफ्लेक्शन आपको दिखाई दे रहा है कि नहीं दे रहा है, क्यों हुआ? कहने को तो आपने विनेगर लिया था, अब अगर इसी की जगह पे मैं बल्ब रख देती, बल्ब अगर मैं रख देती तो बल्ब ग्लो नहीं करता, या करता भी तो हम बोलते हैं कि बिल्कुल you know dim. क्यों? क्योंकि सर्किट में डेफिनेटली क्या हो रहा है, कम Electric Current फ्लो हो रहा है, तो जिसके कारण पूरा का पूरा असर किस पे पड़ रहा था, बल्ब पे पड़ रहा था। लेकिन अब हमने बल्ब को लिया ही नहीं, वो मसला ही हमने खत्म कर दिया। जहाँ पे डाउट आ रहा है उसको हम हटा देंगे। तो हम क्या करेंगे, तो एलईडी का यूज़ करेंगे या फिर कुछ इस तरीके से हम कंपास नीडल का यूज़ करेंगे, ठीक है। फिर इसके बाद में अब देखो जब हमने लेमन जूस लिया है तो लेमन जूस लेने पे भी क्या हुआ है, बाकायदा आपको कंपास की जो नीडल है उसमें डिफ्लेक्शन नज़र आ रहा होगा। जहाँ डिफ्लेक्शन हुआ वहाँ समझ लो कि सर्किट में क्या हो रहा है, करंट फ्लो हो रहा है, तभी तो उस सर्किट में क्या आ चुकी है, एक मैग्नेटिक फील्ड आ चुकी है, और उसी फील्ड के कारण कंपास की जो मैग्नेटिक नीडल है वो क्या हो रही है, डिफ्लेक्ट हो रही है, क्योंकि उसके ऊपर कोई ना कोई फोर्स, मैग्नेटिक फोर्स लग ही रहा है। तो कुल मिलाकर के आप बोल सकते हो कि वो चाहे विनेगर हो या फिर वो चाहे क्या हो, लेमन जूस हो, आपको डिफ्लेक्शन तो डेफिनेटली देखने को मिलेगा ही मिलेगा। क्यों मिलेगा? क्योंकि भले ही Electric Current कम हो रहा है फ्लो, लेकिन हो तो रहा है ना एटलीस्ट। तो this shows that vinegar, lemon juice, tap water, rain water, sea water are conductors of what? Electricity. फिर when liquids like distilled water, milk, vegetable oil and honey are included in the circuit, no deflection is observed in the magnetic needle of the compass. This shows that, अच्छा अब जब आप डिस्टिल्ड वाटर को, दूध को, वेजिटेबल ऑयल को, इन सबको जब आप यूज़ करोगे तो कोई भी डिफ्लेक्शन नहीं होगा कंपास की नीडल में। ये क्या इंडिकेट कर रहा है कि भाई ये सब के सब क्या है, नॉन कंडक्टिंग लिक्विड्स हैं। From the above discussion, we conclude that some liquids are good conductors of electricity, whereas the other liquids are poor conductors of electricity. Most of the liquids that conduct electricity are solutions of acids, bases and salts. जैसा कि हमने विनेगर और उनकी बात करी थी, विनेगर की और you know lemon juice वगैरह की, तो उसमें हमने देखा था कि क्या है, वो एसिड्स के ही तो सोल्यूशन है। माना कि वो कैसे हैं, वीक एसिड्स हैं, लेकिन अल्टीमेटली आप बोल सकते हो ना कि विनेगर को अगर आप पानी में डालोगे तो वो एसिडिक सोल्यूशन ही बनेगा, एसिटिक एसिड सोल्यूशन। अगर आप लेमन जूस को पानी में डालोगे तो वो क्या बनेगा, सिट्रिक एसिड सोल्यूशन। तो कुल मिलाकर के वो एसिडिक सोल्यूशन ही होगा, भले वीक क्यों ना हो। This is because the solutions of acids, bases and salts contains, contain charged particles या called ions which conduct electricity through these solutions. आई बात समझ में? तो कुल मिलाकर के आज के सेशन के लिए बस इतना ही। तो आज के सेशन में हमने कई सारी बातें पढ़ ली हैं, समझ ली हैं, कैसे वीक करंट को हम, जो कि सर्किट में फ्लो हो रहा है लिक्विड के through, to be more specific, उसे हम कैसे डिटेक्ट करते हैं। हेलो एवरीवन, आज के इस सेशन में हम class 8 science के fourteen chapter chemical effects of electric current का एक और नया टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं, and that is the case of distilled water, tap water, sea water and rain water. अब टॉपिक के नाम को पढ़ते साथ ही डर मत जाइएगा कि बाप रे टॉपिक का नाम ही इतना बड़ा है तो पता नहीं टॉपिक कितना बड़ा होगा, जबकि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। बस Topic Name थोड़ा सा लंबा है, बाकी टॉपिक हमारा काफ़ी छोटा है। तो एक काम करते हैं ना, जल्दी से आज के हमारे इस सेशन को स्टार्ट कर लेते हैं और इस छोटे से टॉपिक को कवर कर लेते हैं। So this is Vibhuti Khare, welcome to Magnet Brains, जहाँ पे आपको सभी चैप्टर्स के वीडियो लेक्चर्स मिलते हैं बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। यानी कि Magnet Brains में आपको दो चैप्टर्स पढ़ने के बाद किसी भी तरह का पेमेंट करने की या पैकेज परचेज करने की रिक्वायरमेंट बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि Magnet Brains आप सब तक पहुँचा रहा है क्वालिटी एजुकेशन बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। तो इसी अच्छी बात से हम स्टार्ट कर लेते हैं आज का हमारा ये सेशन, जहाँ पे हम बात करेंगे एक नए टॉपिक के ऊपर। अब इससे पहले कि हम आज के हमारे इस सेशन के नए टॉपिक के ऊपर आएँ, उसके ऊपर हम चर्चा करें, उसको डिस्कस करें, प्रीवियस सेशन में जो हमने टॉपिक पढ़ा है उसको हम जल्दी से एक बार क्विकली रिवाइज कर लेते हैं। देखो, प्रीवियस सेशन में हमने ये पढ़ा था कि जब एक सर्किट में किसी लिक्विड या इलेक्ट्रोलाइट के थ्रू वीक करंट फ्लो होता है तो उस वीक करंट को कैसे डिटेक्ट किया जाए। नॉर्मली क्या होता है कि हमारे पास एक सर्किट है जिसमें कि लिक्विड के थ्रू करंट फ्लो हो रहा है, तो उस सर्किट में जो फ्लो होने वाला करंट है उस करंट को डिटेक्ट करने के लिए हम क्या करते हैं, एक छोटा सा टॉर्च बल्ब लगा देते हैं। उस टॉर्च बल्ब से ही हम ये पता करते हैं कि भाई सर्किट में लिक्विड के थ्रू करंट फ्लो हो भी रहा है या नहीं हो रहा है। कैसे? अगर बल्ब ग्लो करता है इसका मतलब क्या कि पूरे सर्किट में करंट फ्लो हो रहा है लिक्विड के थ्रू, और अगर बल्ब ग्लो नहीं कर रहा है इसका मतलब क्या कि कहीं ना कहीं कुछ समस्या है। समस्या क्या हो सकती है कि सर्किट में लिक्विड के थ्रू करंट फ्लो हो ही नहीं रहा है, तभी तो करंट बल्ब तक पहुँचा नहीं और बल्ब ग्लो करा नहीं। बल्ब में एग्जैक्टली होता क्या है कि जब भी Electric Current बल्ब के अंदर जाता है उस Electric Current के कारण एक हीट प्रोड्यूस होती है, और इसी हीट के कारण बल्ब के जो दो फिलामेंट्स होते हैं ना वो गर्म हो जाते हैं, और गर्म होने के बाद में वो ग्लो करने लगते हैं। इसका मतलब क्या कि बल्ब से रोशनी आने लगती है। तो सीधी सी बात है, हमने यहाँ पे क्या देखा था प्रीवियस सेशन में, Electric Current का हीटिंग इफेक्ट देखा था कि जब भी Electric Current फ्लो होता है एक हीट प्रोड्यूस होती है। अगर बल्ब के अंदर Electric Current फ्लो हो रहा है तो बल्ब के अंदर हीट प्रोड्यूस हो रही है, उसी हीट का फ़ायदा उठाते हैं कौन, बल्ब के दोनों फिलामेंट्स गर्म हो जाते हैं उस हीट से, और गर्म होने के बाद में ग्लो करने लगते हैं, यानी कि बल्ब से रोशनी आने लगती है।
और अगर आप बोल सकते हो कि Electric Current गया नहीं, गया ही नहीं बल्ब में, तो क्या होगा? अगर Electric Current बल्ब में जाएगा नहीं तो हीट प्रोड्यूस नहीं होगी। अगर हीट प्रोड्यूस नहीं हुई, इसका मतलब क्या कि बल्ब के जो दो फिलामेंट्स होंगे वो गर्म नहीं हो पाएंगे, और अगर वो गर्म नहीं हुए तो फिर क्या होगा, वो ग्लो भी नहीं करेंगे, यानी कि हमारा जो बल्ब है ना उससे रोशनी नहीं आने वाली है। तो कुल मिलाकर के नॉर्मली जब हमें सर्किट में Electric Current फ्लो हो रहा है या नहीं इसका पता करना होता है तो हम क्या करते हैं, एक छोटे से टॉर्च बल्ब का यूज़ करते हैं। लेकिन जब बात आती है एक वीक करंट की, तो वीक करंट को डिटेक्ट करने के लिए हम टॉर्च बल्ब नहीं ले सकते हैं। ऐसा क्यों? हमने सीखा था कि सपोज हमारे पास एक टॉर्च बल्ब है और उसके अंदर वीक करंट जा रहा है। ध्यान से सुनिएगा, करंट तो जा रहा है लेकिन वो करंट कैसा है, बल्ब में जाने वाला वीक है। तो एक बल्ब के अंदर Electric Current जा तो रहा है लेकिन वो वीक करंट है। तो वीक करंट से होगा क्या, जो हीट प्रोड्यूस होने वाली है ना वो भी कैसी होगी, थोड़ी कम ही होगी। अब इस कम हीट के कारण बल्ब के जो दो फिलामेंट्स होंगे ना वो प्रॉपरली गर्म नहीं हो पाएंगे, और अगर वो प्रॉपरली गर्म नहीं हुए तो क्या होगा, वो ग्लो ही नहीं करेंगे। इसका मतलब बल्ब से रोशनी आने ही नहीं वाली है। भाई अब इस केस में क्या हुआ, देखो जो मैंने आपको पहले दो केसेस बताए थे कि एक केस में करंट जा रहा था तो बल्ब ग्लो कर रहा था, दूसरे केस में Electric Current बल्ब के अंदर जा ही नहीं रहा था जिसके कारण बल्ब ग्लो नहीं कर रहा था। लेकिन इस तीसरे केस में क्या हुआ है, Electric Current बल्ब के अंदर जा रहा है, बाकायदा जा रहा है, लेकिन फिर भी बल्ब ग्लो नहीं कर रहा है। क्यों? क्योंकि जो करंट अंदर गया है वो कैसा है, वीक है, जिसके कारण सफिशिएंट हीट प्रोड्यूस नहीं हुई है, और सफिशिएंट हीट प्रोड्यूस ना होने के कारण जो दो फिलामेंट्स है बल्ब के वो गर्म नहीं हो पाए, वो ग्लो नहीं कर रहे हैं, तो बल्ब से रोशनी नहीं आ रही है। तो ये जो तीसरा केस है ना, ये तो उन दोनों ही हमारे फर्स्ट टू केसेस से क्या हो गया, काफ़ी अलग हो चुका है कि पहले में करंट आ रहा है तो बल्ब ग्लो कर रहा है, दूसरे में करंट नहीं आ रहा है तो बल्ब ग्लो नहीं कर रहा है। लेकिन यहाँ पे क्या हो रहा है, Electric Current जा तो रहा है बल्ब के अंदर लेकिन फिर भी बल्ब ग्लो नहीं कर रहा है। इसका मतलब क्या कि इस केस में, इस तीसरे केस में बल्ब का जो ना ग्लो करना है वो हमें एक गलत इन्फॉर्मेशन दे रहा है, एक फॉल्स इन्फॉर्मेशन दे रहा है कि भाई सर्किट में करंट फ्लो हो ही नहीं रहा है, सर्किट में लिक्विड के थ्रू करंट फ्लो नहीं हो रहा है जिसके कारण बल्ब ग्लो नहीं कर रहा है, जबकि ऐसा नहीं है, करंट फ्लो हो रहा था लिक्विड के थ्रू और वो करंट जा भी रहा था बल्ब में, लेकिन फिर भी बल्ब ग्लो क्यों नहीं किया, क्योंकि वो करंट कैसा था, वीक था। तो कुल मिलाकर के हम टॉर्च बल्ब का यूज़ नहीं कर सकते हैं सर्किट में वीक करंट को डिटेक्ट करने के लिए। तो फिर करें क्या, एक काम करते हैं ना, एलईडी ले लेते हैं हम, ठीक है ना, लाइट एमिटिंग डायोड। हम एलईडी का यूज़ करते हैं टॉर्च बल्ब की जगह। क्यों? क्योंकि एलईडी के जो दो फिलामेंट्स होते हैं ना, उनको ज़्यादा हीट नहीं चाहिए होती है गर्म होने के लिए, थोड़ी बहुत हीट से ही वो गर्म हो जाते हैं और गर्म होकर के वो ग्लो करने लगते हैं। तो अच्छा तरीका क्या है, सर्किट में वीक करंट को डिटेक्ट करने के लिए आप बल्ब की जगह, टॉर्च बल्ब की जगह पे आप एलईडी यूज़ कर लो। या दूसरा तरीका भी क्या हो सकता है, आप कंपास ले लो। कंपास मतलब वो मैथ्स वाला नहीं, नेविगेशन के लिए यूज़ होने वाला जो कंपास है आप वो ले सकते हो, ठीक है। क्यों? क्योंकि उसके पास अंदर उसकी क्या होती है, छोटी सी नीडल होती है, और वो कैसी होती है, वो मैग्नेटिक नीडल होती है। नॉर्मली उसकी पोजीशन क्या होती है, नॉर्थ साउथ होती है। तो सपोज आप एक, आपके पास जो भी सर्किट है, ठीक है ना, उस सर्किट में डेफिनेटली आपके पास क्या होंगे, वायर भी होगा, है ना। उस वायर के पास आप उस कंपास को लेकर के आ जाइए, तो जैसे ही उस वायर में करंट फ्लो होगा, भले ही वो कैसा हो, वीक क्यों ना हो, जैसे ही उस वायर में वीक करंट फ्लो होगा तो कंपास की जो नीडल होगी ना, वो अपनी नॉर्मल पोजीशन से डिफ्लेक्शन शो करने लगी, वो डिफ्लेक्ट हो जाएगी। ऐसा क्यों भाई? एक मैग्नेट कब डिफ्लेक्ट करता है? जब उसके कांटेक्ट में किसी दूसरे मैग्नेट की मैग्नेटिक फील्ड आ जाती है। कंपास की जो नीडल है वो कैसी है, वो एक मैग्नेट है, वो एक छोटा सा मैग्नेट है। तो ये छोटा सा मैग्नेट डिफ्लेक्शन क्यों कर रहा है? क्योंकि इसके ऊपर कोई ना कोई फोर्स लगा है, चाहे फोर्स ऑफ अट्रैक्शन या फिर चाहे फोर्स ऑफ रिपल्शन। किसने लगाया है? तो डेफिनेटली ये छोटा सा मैग्नेट किसी दूसरे मैग्नेट की मैग्नेटिक फील्ड के अंदर आया है, तब जाकर के इस पे फोर्स ऑफ अट्रैक्शन या रिपल्शन लगा है। अब सवाल ये है कि दूसरा मैग्नेट क्या है? तो भाई जिस वायर के पास आप लेकर के आए हो ना कंपास को, वो वायर ही क्या है, एक मैग्नेट है। कैसे बन गया वो एक मैग्नेट? वो तो एक सिंपल सा वायर था जिसमें कि करंट फ्लो हो रहा था। एग्जैक्टली वायर में करंट फ्लो हो रहा था, यानी कि टेम्पररी बेसिस पे वो क्या बन चुका है, वायर एक मैग्नेट बन चुका है जिसकी क्या है, अपनी खुद की एक मैग्नेटिक फील्ड है। तो यहाँ पे हमने करंट की एक और इफेक्ट को पढ़ा था जो कि है मैग्नेटिक इफेक्ट। हीटिंग इफेक्ट अलग होता है करंट का और मैग्नेटिक इफेक्ट अलग होता है। तो करंट कैरिंग वायर क्या बन जाता है, एक छोटा सा मैग्नेट बन जाता है, और उस मैग्नेट की क्या होती है, मैग्नेटिक फील्ड होती है। तो जब आप किसी दूसरे मैग्नेट की मैग्नेटिक फील्ड में एक मैग्नेट को लेकर के आओगे तो डेफिनेटली आपको डिफ्लेक्शन मिलेगा। तो अगर लिक्विड में करंट फ्लो हो रहा है सर्किट में, कैसा, वीक वाला, तो उसको जांचने के लिए आप क्या करोगे, कंपास लेकर के आओगे। जहां उसकी नीडल ने डिफ्लेक्शन शो किया वहां समझ जाइए कि डेफिनेटली सर्किट में करंट फ्लो हो रहा है, भले वीक हो रहा है लेकिन एटलीस्ट हो तो रहा है। कैसे पता चला? तो कंपास की नीडल ने डिफ्लेक्ट होकर के हमें ये बताया है। ये पूरी कहानी हमने पढ़ी थी अपने प्रीवियस सेशन में, और आज के इस सेशन में हम बात करने वाले हैं अलग-अलग टाइप के पानी के ऊपर। क्या लिखा गया है यहाँ पे हम देख लेते हैं कि if we take some distilled water in a beaker and pass electricity through it.
We will find that there is no deflection in the magnetic needle of the compass. ठीक है, तो देखो ऐसा है कि प्रीवियस सेशन में हमने जो भी चीज़ें पढ़ी हैं उनका हम रिवीजन क्यों करते हैं, ताकि आज जो चीज़ें हमें पढ़नी है ना तो उनके बीच में हम एक लिंक बिठा पाएँ, हमें, हम चीज़ों को रिलेट कर पाएँ। ठीक है, तो यहाँ पे हमने क्या करा, एक बीकर में पानी तो लिया है लेकिन वो पानी कैसा है, डिस्टिल्ड वाटर है, और इसके बाद में हमने इसमें दोनों ही इलेक्ट्रोड्स भी डाल करके रख दिए हैं और इलेक्ट्रोड्स को हमने बाकायदा जो है ना वायर के थ्रू सेल के साथ कनेक्ट किया है और हमने अपना वही नॉर्मल जो हम अपना मैग्नेटिक कंपास नीडल लेते हैं वो हमने लिया है। ठीक है, हुआ क्या, इस पूरे सर्किट को कंप्लीट करने के बाद में हम इस कंपास की नीडल को देखेंगे कि क्या आप में कोई डिफ्लेक्शन हो रहा है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली इस कंपास की नीडल में कोई भी डिफ्लेक्शन नहीं हुआ। वही सीधी सी बात है, हमने वीक करंट को डिटेक्ट करने के लिए यहाँ पे बल्ब की जगह पे क्या लिया था, कंपास की नीडल ली थी, ताकि अगर सर्किट में ज़रा सा भी करंट फ्लो हो लिक्विड के थ्रू तो उस ज़रा से करंट को भी ये जो कंपास है उसकी जो नीडल है वो क्या कर पाए, आप बोल सकते हो कि डिटेक्ट कर पाए। लेकिन हुआ क्या, यहाँ पे हमने डिस्टिल्ड वाटर लिया और सोचा कि सर्किट में करंट फ्लो होगा, जिसके कारण इस कंपास की, इस कंपास की जो मैग्नेटिक नीडल है वो क्या करेगी, डिफ्लेक्शन शो करेगी। लेकिन अनफॉर्चुनेटली नीडल में कोई भी डिफ्लेक्शन नहीं हुआ। इसका मतलब क्या कि सर्किट में वीक करंट भी फ्लो नहीं हो रहा है। अगर वीक करंट फ्लो हो रहा होता तो यहाँ पे डिफ्लेक्शन डेफिनेटली देखने को मिलता, लेकिन अगर डिफ्लेक्शन नहीं हुआ इसका मतलब क्या कि करंट फ्लो हो ही नहीं रहा है, ना स्ट्रॉन्ग ना वीक ना कुछ भी, करंट फ्लो हो ही नहीं रहा है। This shows that distilled water does not conduct electricity. Obvious सी बात है, अगर यहाँ पे डिफ्लेक्शन हो ही नहीं रहा है तो हम यहाँ पे क्या कंक्लूड करेंगे कि जो डिस्टिल्ड वाटर है ना वो इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन करवाता ही नहीं है। In other words, distilled water is a poor conductor of electricity और a non conductor of electricity. तो आप और आसान शब्दों में कैसे बोल सकते हो कि जो डिस्टिल्ड वाटर है वो क्या है, इलेक्ट्रिसिटी का एक पुअर कंडक्टर है या नॉन कंडक्टर है, वो इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करवा ही नहीं सकता है। बाकायदा आपने यहाँ पे सेल बैटरी वगैरह सब लगा के रखी थी। अगर इस डिस्टिल्ड वाटर की जगह पे आप पता है क्या ले लेते, एच सी एल प्लस पानी का सोल्यूशन ले लेते ना, तो बहुत बढ़िया डिफ्लेक्शन आपको देखने को मिलता कंपास की नीडल में। लेकिन जो कि यहाँ पे आपने इस कॉम्बिनेशन की जगह पे क्या लेके रखा है, डिस्टिल्ड वाटर लेकर के रखा है, तो डिफ्लेक्शन शो होने ही नहीं वाला है, चाहे कितनी भी कोशिश कर लो कुछ नहीं यहाँ पे होने वाला है। Now dissolve a pinch of common salt या sodium chloride in distilled water. When salt is dissolved in distilled water, we get salt solution. अब अभी तक हमारे पास क्या था, नॉर्मल प्लेन डिस्टिल्ड वाटर था। अब हम क्या करेंगे, वही डिस्टिल्ड वाटर के साथ, के साथ में आपने एक एक्सपेरिमेंट, एक एक्टिविटी करके देख ली ना कि डिस्टिल्ड वाटर बिल्कुल भी करंट का you know फ्लो करवाता ही नहीं है। एक अच्छा करंट तो छोड़ो, वीक करंट भी जो है ना डिस्टिल्ड वाटर के थ्रू फ्लो हो ही नहीं सकता। तभी तो मैग्नेटिक नीडल जो थी कंपास की उसमें कोई भी डिफ्लेक्शन नहीं हुआ। लेकिन अब हमने क्या करा, अब हमने उसी डिस्टिल्ड वाटर में एक पिंच या एक आप बोल सकते हो कि चुटकी नमक, कॉमन सॉल्ट हमने ले लिया और उसमें डाल दिया, डिसॉल्व कर दिया। फिर इसके बाद में अब हमारे पास वो क्या आ चुका है, सॉल्ट सोल्यूशन आ चुका है। भाई सीधी सी बात है, एक ग्लास पानी में एक चम्मच, एक चमचा या एक पिंच नमक डालो, तीनों ही केस में आपके पास अल्टीमेटली सॉल्ट सोल्यूशन ही बनने वाला है। ऐसा नहीं होगा कि जब तक आप एक ग्लास पानी में एक चम्मच नमक नहीं डालते हो तब तक कि वो सॉल्ट सोल्यूशन नहीं कहलाएगा, ऐसा नहीं है। एक पिंच भी अगर आपने डाला है, एक चुटकी भी अगर आपने नमक डाला है पानी में, तो वो सॉल्ट सोल्यूशन ही कहलाएगा। अब यहाँ पे हुआ क्या, <coughs> अब जब हमने सॉल्ट को डिस्टिल वाटर में डाला और हमारे पास क्या आ गया, सॉल्ट वाटर आ गया। और फिर इसके बाद में इसको हमने यूज़ किया अपने इस पूरे you know setup में, तो हमें क्या देखने को मिला कि बकायदा कंपास की जो नीडल है वो क्या कर रही है, डिफ्लेक्शन शो कर रही है। अभी तक तो कोई डिफ्लेक्शन नहीं हुआ था यहाँ पे, लेकिन जैसे ही हमने एक पिंच नमक क्या डाल दिया डिस्टिल वाटर में, बकायदा जो नीडल है वो आपको डिफ्लेक्ट करती हुई दिखाई दे रही है कि नहीं दिखाई दे रही है, ये वाली, ठीक है ना, रेड और ब्लू कलर की। तो यहाँ पे बकायदा आपको डिफ्लेक्शन नीडल का दिखाई देने लगेगा। अब ऐसा क्या हो गया भाई, एक चम्मच नमक डाल के कि सेम डिस्टिल वाटर था हमारे पास जो पहले इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन नहीं करवा रहा था या Electric Current का you know conduction नहीं करवा रहा था, अब ऐसा क्या हुआ कि नमक डालते साथ ही कंडक्शन शुरू हो गया। If we test this salt solution by passing current through it, we will find that the magnetic needle of the compass shows deflection. Thus, distilled water becomes a good conductor of electricity on dissolving a little, little salt in it. तो अगर हम डिस्टिल्ड वाटर में थोड़ा सा भी नमक डाल देंगे तो अब वो क्या बन जाता है, एक अच्छा कंडक्टर बन जाता है इलेक्ट्रिसिटी का। अब वो करवा रहा है electric current. In other words, salt solution is a good conductor of electricity. मुद्दा तो वही है ना कि आखिर हुआ क्या ऐसा नमक को डालने के बाद। भाई सीधी सी बात है, नमक क्या होता है भाई, नमक कॉमन सॉल्ट NaCl। तो जब ये कंपाउंड, भाई नमक भी क्या है, जैसे पानी एक कंपाउंड है वैसे नमक भी क्या है, एक कंपाउंड ही है। तो जब नमक कंपाउंड पानी कंपाउंड में जाता है, मिक्स होता है, तो वो अपने आयंस में टूट जाता है, यानी कि सोडियम क्लोराइड टूटेगा किसमें, सोडियम आयंस में और क्लोराइड आयंस में। और यही अल्टीमेटली आयंस क्या करने वाले हैं, फ्लो करके इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन करवाने वाले हैं। भाई ये चीज़ तो हम ऑलरेडी अपने इस चैप्टर में सेकेंड सेशन से समझने की कोशिश कर रहे हैं कि अगर कोई भी लिक्विड इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन करवाता है तो वो कैसे करवा पा रहा है, क्योंकि उस लिक्विड के पास क्या है, डेफिनेटली आयंस हैं।
मेटल्स की बात अलग होती है, मेटल्स के पास हम बोलते हैं कि फ्री इलेक्ट्रॉन्स हैं जिसके कारण वो इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन करवाते हैं। लेकिन जब बात आती है किसी लिक्विड की, तो लिक्विड इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन कैसे करवा पा रहा है? क्योंकि उसके पास क्या होते हैं, आयंस होते हैं। बिना आयंस के कुछ भी पॉसिबल नहीं है, किसी भी लिक्विड के लिए पॉसिबल नहीं है बिना आयंस के कि वो क्या करे, इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन करवाए। तो इसीलिए आप बोल सकते हो कि नॉर्मल हमारे पास जो डिस्टिल्ड वाटर था, ये क्यों नहीं करवा रहा था इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन, क्यों यहाँ पे कोई भी जो है ना नीडल में डिफ्लेक्शन नहीं हुआ था, क्योंकि इस डिस्टिल्ड वाटर के पास आयंस थे ही नहीं। अब जब आयंस ही नहीं होंगे तो फ्लो कौन करेगा, और अगर आयंस ही फ्लो नहीं करेंगे तो फिर इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन कैसे पॉसिबल होगा? दिमाग लगाओ। अब जब हमने इस डिस्टिल्ड वाटर में नमक डाल दिया है तो नमक डालने से हुआ क्या, जैसे ही नमक डालोगे डिस्टिल्ड वाटर में नमक टूट जाएगा अपने रिस्पेक्टिव आयंस में, सोडियम आयंस में और क्लोराइड आयंस में। और यही दोनों आयंस क्या करने वाले हैं, जैसे ही इस distilled water, salt in distilled water से Electric Current फ्लो होगा तो ये आयंस क्या करने लगेंगे, अपना मूवमेंट शुरू कर देंगे, फ्लो होना शुरू कर देंगे। और जहां ये फ्लो हुए वहां समझ लो कि लिक्विड में क्या होने वाला है, इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन होने वाला है। यानी कि जो आपके पास अब जो इलेक्ट्रोलाइट आया है, पहले आपके पास जो डिस्टिल्ड वाटर आया था इसको आप इलेक्ट्रोलाइट नहीं बोल सकते हो। क्यों नहीं बोल सकते हो? पहले मैंने आपको समझा दिया है कि इलेक्ट्रोलाइट क्या है, एक वो लिक्विड है जो कि इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन करवाता है। ये करवा रहा है क्या? नहीं करवा रहा है। इसका मतलब क्या, डिस्टिल्ड वाटर को आप इलेक्ट्रोलाइट नहीं बोलोगे। ठीक है, ये लिक्विड है लेकिन इलेक्ट्रोलाइट नहीं है, ये इलेक्ट्रोलाइट है। क्यों? क्योंकि इसके पास आयंस आ चुके हैं तो ये इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन करवाने वाला है। तो कुल मिलाकर के अब बाकायदा जो है आपको कंपास की जो नीडल है उसमें डिफ्लेक्शन आपको डेफिनेटली नज़र आएगा, जो कि हमें क्या बताएगा कि अब ये जो आपके पास इलेक्ट्रोलाइट है ये इलेक्ट्रोलाइट इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन करवा रहा है। भले ही वीक हो करंट लेकिन एटलीस्ट करवा तो रहा है ना, जिसके कारण डिफ्लेक्शन देखने को मिला है। जो वायर है वो क्या बन चुका है, एक टेम्पररी मैग्नेट बन चुका है। जैसे ही करंट रुकेगा तो अब जो वायर होगा वो मैग्नेट नहीं कहलाएगा, लेकिन क्योंकि इस इलेक्ट्रोलाइट के थ्रू पूरे सर्किट में करंट फ्लो हो रहा है तो जो तार है वो क्या बन जाएगा, टेम्पररी बेसिस पे एक मैग्नेट बन जाएगा। तो सिमिलरली यहाँ पे आपको नीडल में डिफ्लेक्शन देखने को मिलेगा, कंपास की नीडल में। चलिए, तो कुल मिलाकर के ये चीज़ आपको समझ में आई होंगी कि distilled water is a poor conductor of electricity because it does not contain any dissolved salts in it. Distilled water में हम बोलते हैं कि सॉल्ट्स होते ही नहीं है, बिल्कुल भी नहीं होते हैं। और जब सॉल्ट्स ही नहीं होंगे तो आयंस कहाँ से आ जाएंगे, और अगर आयंस नहीं होंगे तो इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन भूल ही जाओ, which can provide it ions to conduct electricity. आई बात समझ में? चलिए फिर इसके बाद में क्या है, Thus distilled water is pure water and it does not conduct electricity. तो प्रीवियस सेशन में भी हमने ये बात पढ़ी थी, समझी थी कि डिस्टिल्ड वाटर के लिए हमने बोला था कि ये, ये पानी का प्योरेस्ट फॉर्म होता है, इसमें कोई भी डिजॉल्व सॉल्ट्स प्रेजेंट नहीं होते हैं। We can make distilled water या pure water to conduct electricity in the following ways. Uh, अब हम डिस्टिल वाटर को भी हेल्प कर सकते हैं। किस चीज़ में? कि वो इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन करवा पाए। तो कैसे? We can dissolve some common salt or any other salt in distilled water या pure water to make it a good conductor of electricity. देखो ऐसा है कि डिस्टिल्ड वाटर अगर आपको देखना हो कि वो कैसा दिखता है, कैसा लगता है, तो आप अपने स्कूल की जो केमिस्ट्री लैब है वहाँ पे जाके आप देख सकते हो, ठीक है। केमिस्ट्री लैब में डिस्टिल्ड वाटर आराम से मिल जाएगा आपको, क्योंकि कई सारे एक्सपेरिमेंट्स डिस्टिल्ड वाटर के साथ ही होते हैं, ठीक है। नॉर्मली हो सकता है कि मार्केट में आपको you know ऐसे अलग से आप खरीदने ना जाओ, आपको देखने को ना मिले, लेकिन हाँ केमिस्ट्री लैब में, आपकी स्कूल्स की केमिस्ट्री लैब में आपको आसानी से देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो देखने में जो डिस्टिल्ड वाटर है वो हमारे सिंपल पानी से कुछ अलग नहीं होता है। ऐसा नहीं है कि डिस्टिल्ड वाटर जो है ना उसमें आयंस नहीं होते हैं, मतलब सॉल्ट्स वगैरह नहीं होते हैं तो उसका कलर कुछ और होता होगा, नहीं, सेम ही होता है, बस हाँ प्रॉपर्टीज हम होता है थोड़ी सी अलग हो जाती है, ऑब्वियसली बात है क्योंकि उसमें डिजॉल्व सॉल्ट्स नहीं होते हैं। अब यहाँ पे हमने क्या करा है कि अगर हमें डिस्टिल्ड वाटर के थ्रू इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन करवाना है तो हम क्या करेंगे, थोड़ा सा नमक, कॉमन सॉल्ट सॉल्ट या कोई भी दूसरा सॉल्ट आप डाल दोगे तो बेसिकली देखो कंडक्शन करवाना है इलेक्ट्रिसिटी का तो आयंस चाहिए हैं। अब आयंस हम बोलते हैं कि आप किसी भी तरीके से ले आओ डिस्टिल्ड वाटर में, चाहे आप कॉमन सॉल्ट की को डाल करके ले आओ, ठीक है, या आप किसी भी दूसरे सॉल्ट को डाल करके लेके आ जाओ, बस आयंस ले आओ तो वो क्या करने लगेगा, इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन करवाने लगेगा। We can add a little acid, जैसे कि मैंने आपको बोला कि बस आपको क्या करना है, आयंस लेकर के आने हैं। अब ऐसा थोड़ी है कि बस नमक के पास ही आयंस होते हैं, भाई एसिड्स के पास भी आयंस होते हैं, बेसिस के पास भी आयंस होते हैं। तो आप डिस्टिल्ड वाटर में या तो नमक डाल दो, कॉमन सॉल्ट या कोई दूसरा सॉल्ट जो भी आपको पसंद हो, या इसके अलावा आप क्या कर सकते हो, लिटिल एसिड भी डाल दो, तो डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड भी आप डाल सकते हो, लेमन जूस या विनेगर भी डाल सकते हो in distilled water or pure water to make it a good conductor of electricity. Similarly, we can add a little amount of base such as sodium hydroxide या potassium hydroxide in distilled water या pure water to make it, it a good conductor of electricity. For example, अगर आपके पास क्या है, सोडियम हाइड्रोक्साइड है और आपके पास पोटेशियम हाइड्रोक्साइड है, ठीक है, तो ये क्या है, ये दोनों ही बेसिस हैं और जब इनको आप प्योर वाटर या डिस्टिल्ड वाटर में डालोगे ना तो ये अपने आयंस में टूट जाएंगे। कैसे टूटेंगे, तो यहाँ पे आपके पास आ जाएगा सोडियम आयंस और यहाँ आपके पास आ जाएंगे OH नेगेटिव आयंस यानी कि हाइड्रोक्साइड आयंस। सिमिलरली यहाँ पे आपके पास आ जाएंगे पोटेशियम आयंस और यहाँ आपके पास आ जाएंगे फिर से हाइड्रोक्साइड या OH नेगेटिव आयंस। तो एसिड्स, बेसिस या सॉल्ट्स कुछ भी डालो डिस्टिल्ड वाटर में ताकि उसके पास आयंस आ जाए और जैसे ही आयंस आएंगे तो वो एक अच्छा कंडक्टर बन जाएगा इलेक्ट्रिसिटी का, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। The water that we get from sources such as taps, hand pumps, कुएं, पॉन्ड्स एक्सेट्रा is not pure. तो जैसे कि मैंने आपको बताया है कि जो हमारा डिस्टिल्ड वाटर होता है उसमें कोई भी डिसॉल्व्ड सॉल्ट्स प्रेजेंट नहीं होते हैं, जिसके कारण पानी को, पानी का हम उसको क्या बोलते हैं, प्योरेस्ट फॉर्म बोलते हैं। लेकिन वो वाला पानी जो कि हमें हमारे नलों से मिलता है, घर के नलों से, कुएँ से मिलता है, तालाब से मिलता है, नदी से मिलता है, है ना, वो पानी कैसा होता है, प्योर नहीं होता है, वो इम्प्योर होता है। क्यों? क्योंकि उसमें बहुत सारे सॉल्ट्स डिसॉल्व होते हैं। The water of taps, hand pumps, wells and ponds contain small amount of several salts which are naturally present in it. और अच्छा, ऐसा भी नहीं है कि जो पानी हमें मिल रहा है उसमें हम अपनी तरफ से जाकर के नमक डाल रहे हैं, नहीं, ऐसा नहीं है, है ना। आ, देखा जाए तो जो ओशन का, जो समुद्र का पानी होता है उसको हम मरीन वाटर बोलते हैं। इसके ऊपर हम ऑलरेडी अपने किसी प्रीवियस चैप्टर में डिस्कशन कर चुके हैं। I guess जब हम टेडपोल वाला you know case पढ़ रहे थे तो वहाँ पे हमने शायद मरीन वाटर को you know discuss किया था। तो समुद्र का जो पानी होता है, ओशन वाटर जो होता है, उसे हम क्या बोलते हैं, मरीन वाटर बोलते हैं। क्यों बोलते हैं? क्योंकि उस पानी में सॉल्ट का जो कॉन्सेंट्रेशन होता है वो बहुत ज़्यादा होता है। कहने को तो हम बोल रहे हैं कि हमारे प्लेनेट अर्थ पे समुद्र बहुत सारे हैं और समुद्र का पानी भी बहुत सारा है, लेकिन फिर भी हम बोल रहे हैं कि पानी को केयरफुली यूज़ करना चाहिए, पानी को वेस्ट नहीं करना चाहिए। क्यों? क्योंकि पानी कम है। अब ऐसे कैसे पॉसिबल है कि पानी कम है और साथ ही साथ हम ये भी बोल रहे हैं कि समुद्र का पानी बहुत ज़्यादा है, तो क्या समुद्र के पानी को हम पीने के लिए यूज़ नहीं कर सकते हैं? नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते? क्योंकि समुद्र के पानी में सॉल्ट का जो कॉन्सेंट्रेशन होता है वो बहुत ज़्यादा होता है और हमारा जो ड्रिंकिंग वाटर होता है, है ना, हमारे घरों में जो आता है नदियों से, तालाब से, हैंडपम्प से, वो वाला जो पानी होता है उसमें भी सॉल्ट प्रेजेंट होते हैं, लेकिन इतने नहीं होते हैं कि वो पानी हमें कैसा लगे, नमकीन लगे। ओशन वाटर तो इतना ज़्यादा खारा होता है, इतना ज़्यादा नमकीन होता है कि आप उसको पी सकते ही नहीं हो। इनफैक्ट उसमें इतना सारा नमक होता है कि वहीं से, ओशन वाटर से ही हम क्या करते हैं, अपने खाने का नमक लेकर के आते हैं। ओशन वाटर से ही हमारा जो कॉमन सॉल्ट है, सोडियम क्लोराइड है, हम उसी से ऑब्टेन करते हैं। कैसे? तो ओशियन बेड पर, समुद्र के किनारे हम, आप बोल सकते हो कि you know shallow tanks बना दिए जाते हैं या शैलो बेड्स बना दिए जाते हैं, ठीक है ना, और उसमें समुद्र के पानी को भर दिया जाता है और नेचुरली उस समुद्र के पानी को एवेपोरेट होने के लिए छोड़ दिया जाता है। तो नमक, आप बोल सकते हो कि पानी जो है, समुद्र का पानी धूप की गर्मी से और हवा से अपने आप क्या हो जाता है, भाप में या वेपर्स में चेंज हो जाता है, यानी कि एवेपोरेट हो जाता है और उस पानी में जो डिजॉल्व्ड सॉल्ट्स होते हैं ना, वो पीछे छूट जाते हैं। तो सपोज आपने क्या करा है, एक नैरो बैंक बनाया है, एक नैरो बेड बनाया है समुद्र के किनारे और उसमें हम बोल रहे हैं कि बहुत सारा पानी भरा हुआ है समुद्र का, तो पूरा का पूरा जो पानी होगा वो उड़ जाएगा और उस उस पानी में जो सॉल्ट प्रेजेंट होंगे ना, वो इस बेड में ही पीछे छूट जाएंगे।
फिर इसके बाद में इस सॉल्ट को निकाला जाता है और उसको प्योरीफाई किया जाता है और यहीं से जो हमारे खाने वाला नमक होता है ना, कॉमन सॉल्ट, वो ऑब्टेन किया जाता है। तो आप सोच सकते हो कि समुद्र के पानी में कितना ज़्यादा नमक होता है कि वहाँ से हम अपने खाने वाले नमक को भी ऑब्टेन कर लेते हैं। तो कुल मिलाकर के इसीलिए उसके पानी को हम क्या बोलते हैं, मरीन वाटर बोलते हैं। तो क्या समुद्र के पानी में हमने जाकर के नमक घोला है? नहीं। मैं ये नहीं बोल रही हूँ कि सिर्फ जो नमक है वो समुद्र के पानी में ही होता है। जो हमारे बाकी नेचुरल वाटर रिजर्वायर्स हैं, जैसे कि तालाब हो गया, नदी हो गई और इसके अलावा अंडरग्राउंड वाटर हो गया, उसमें भी सॉल्ट प्रेजेंट होते हैं, लेकिन इतने ज़्यादा नहीं होते हैं कि पानी जो है ना वो खारा हो जाए। समुद्र के पानी को हम खारा बोलते हैं और जो you know नदी का पानी होता है या जो ग्राउंड वाटर होता है उसको हम क्या बोलते हैं, मीठा पानी बोलते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे हम बोल रहे हैं कि नेचुरली जो सॉल्ट्स हैं वो प्रेजेंट होते हैं कहाँ, पानी में। So water from all these sources is a conductor of electricity. तो ऑब्वियस सी बात है, इलेक्ट्रिसिटी के कंडक्शन के लिए हमें क्या चाहिए है? अगर हम चाहते हैं कि पानी में इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन हो, पानी क्या करे, Electric Current का कंडक्शन करवाए, तो इसके लिए हमें आयंस चाहिए हैं। आयंस कैसे मिल रहे हैं? हमें डालने की ज़रूरत ही नहीं पड़ रही है भाई। डिस्टिल्ड वाटर के थ्रू Electric Current को फ्लो करवाने के लिए हमें डिस्टिल्ड वाटर में या तो नमक डालना पड़ रहा था या एसिड या बेस ऐड करना पड़ रहा था, लेकिन यहाँ पे एज सच हमें कुछ भी करने की ज़रूरत है ही नहीं। क्यों ज़रूरत नहीं है? क्योंकि ऑलरेडी पानी में बहुत सारे सॉल्ट्स डिजॉल्व हैं और इन बहुत सारे सॉल्ट्स के क्या होने वाले हैं, बहुत सारे आयंस भी होने वाले हैं। तो नेचुरली आप बोल सकते हो कि पानी में क्या प्रेजेंट है, आयंस प्रेजेंट है। तो ऑब्वियस सी बात है इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन तो अच्छा खासा होगा ही होगा। For example, tap water is a conductor of electricity because it contains small amounts of various salts dissolved in it. These salts are naturally uh, present to the tap water because tap water comes from rivers, lakes या tubewells which contain dissolved salts. तो हमारे घरों में जो नल लगे होते हैं, नलों से जो पानी आता है, ठीक है, उनके लिए हम बोल सकते हैं कि उनमें नेचुरली सॉल्ट्स प्रेजेंट होते हैं। क्यों? क्योंकि वो जहाँ से आ रहे हैं, मतलब जो मेन सोर्स है ना पानी का, पानी कहाँ से आ सकता है? तालाबों से आ सकता है, नदी से आ सकता है, ठीक है ना, ट्यूबवेल से आ सकता है। तो इन सभी पानी के सोर्सेज में क्या है, ऑलरेडी नमक प्रेजेंट है पानी में, और वही पानी कहाँ आ रहा है, हमारे घर तक आ रहा है नलों के through. The small amount of mineral salts present naturally in tap water are beneficial for human health, but these salts make tap water a conductor of electricity. अब आप बोलोगे कि मैम इतने सारे सॉल्ट्स प्रेजेंट हैं, मिनरल सॉल्ट्स, तो क्या हमारी बॉडी को कोई नुकसान नहीं होता है? नहीं, बिल्कुल भी नहीं होता है। इनफैक्ट ये जो मिनरल सॉल्ट्स है ना, ये हमारी बॉडी के लिए असेंशियल होते हैं, ये बेनिफिशियल होते हैं। ऐसा क्यों? देखो, आ, पहले जो है ना सिंपल प्योरीफायर वगैरह चलते थे, सिंपल फिल्टर। अब इसके बाद में क्या हुआ, और एडवांसमेंट हो गई टेक्नोलॉजी में, तो हम बोल रहे हैं कि आरओ सिस्टम आ गया। आरओ प्योरीफाइड वाटर जो होता है डेफिनेटली वो काफ़ी क्लीन होता है, जितने भी जर्म्स हैं वगैरह सब हट जाते हैं। लेकिन पहले जो आरओ आते थे ना उसमें आ, पानी तो साफ होता था, लेकिन साथ ही साथ पानी के जो मिनरल्स होते थे ना वो भी चले जाते थे। इसीलिए आज के टाइम पे जो आरओ आते हैं, आपने देखा होगा टीवी वगैरह पे, एड वगैरह में, कि आज के टाइम पे जो भी आरओ आते हैं ना उसमें अलग से एक मिनरल का फ़िल्टर भी लगाया जाता है कि पानी की सफाई के दौरान जो भी you know चीज़ें गई हैं, मिनरल्स का लॉस हुआ है, उस लॉस को जो है ना उसकी भरपाई की जाती है। कैसे? तो अलग से फ़िल्टर लगाया जाता है किसमें, आरओ के अंदर, कि जो भी पानी में मिनरल्स हटे हैं उन मिनरल्स को वापस पानी में डाल दिया जाए। तो कुल मिलाकर के पानी में जो नेचुरल मिनरल सॉल्ट्स प्रेजेंट होते हैं ये हमारी बॉडी के लिए फ़ायदेमंद ही होते हैं। अगर ये चले जाते हैं तो अलग से इनको डाला जाता है पानी में ताकि पानी क्या रहे, हेल्दी रहे। तो सीधी सी बात है, ये जो सॉल्ट्स होते हैं ये हमारे लिए बेनिफिशियल तो होते हैं, एट द सेम टाइम भी क्या कर सकते हैं, इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन भी करवाते हैं। तो we should never operate an electric switch या touch any working electrical appliance with wet hands. तो ऑब्वियसली बात है, आ, हमें कोई भी जो है ना इलेक्ट्रिक स्विच या इलेक्ट्रिकल अप्लायंस को जो भी काम कर रहा है उसको जो है ना गीले हाथों से नहीं छूना चाहिए। क्यों? हाथों में अगर पानी होगा इसका मतलब क्या, हाथों में सॉल्ट्स होंगे। भाई पानी है हाथ में, इसका मतलब क्या, पानी के सॉल्ट्स भी होंगे, उसके आयंस भी होंगे। तो अगर कभी इलेक्ट्रिक करंट गलती से आपकी बॉडी में आ गया तो आप बोल सकते हो कि हाथों में जो आयंस प्रेजेंट है ना उन आयन से क्या होगा, इलेक्ट्रिक करंट का कंडक्शन शुरू हो जाएगा और हमें झटका लग जाएगा। It is dangerous to operate an electric switch or touching a working electrical appliance with wet hands because the tap water present on wet hands is a conductor of electricity, due to which it may conduct electric current from the electric switch या electrical appliance to our hand and give us an electric shock. Obviously बात है, electric current आकर के लगेगा हमें तो झटका तो लगेगा ही ना। क्यों electric current हम तक पहुंच रहा है? क्योंकि हमारे हाथों में पानी के आयंस थे। तो ये आयंस क्या करते हैं, इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन करवाते हैं। तो स्विच में आप बोल सकते हो या, या इलेक्ट्रिकल अप्लायंस में जो भी करंट होगा ना वो करंट कंडक्ट होकर के हमारे हाथों तक पहुंच जाएगा, हमारी बॉडी तक आ जाएगा और झटका लग जाएगा, शॉक लग जाएगा। चलिए फिर इसके बाद में तो अब आपको समझ में आया होगा कि क्यों आपके पेरेंट्स मना करते हैं कि भाई अगर गीले हाथ हो तो कोई स्विच मत छूना, है ना, कोई इलेक्ट्रिकल अप्लायंस जो है ना वो मत छूना। Similarly we should never handle an electric electrical appliance while standing barefooted on a wet floor. और सिमिलरली आप बोल सकते हो कि अगर फर्श पर पानी पड़ा हुआ है, भाई आपको मम्मा ने बोला कि देखो जाके जो है ना जो वॉशिंग मशीन है उसका स्विच ऑफ करके आ जाओ या ऑन करके आ जाओ। अब आपने बोला कि, और मम्मा ने आपसे ये भी बोला कि देख के जाना हाथ जो है ना गीले ना हो, वरना क्या होगा, शॉक लग जाएगा। और आपने भी जो है ना मम्मा का कहना माना कि हाँ भैया अगर स्विच को हमें ऑन या ऑफ करना है तो हमारे हाथ बिल्कुल भी गीले नहीं होने चाहिए। तो हमने ये मेक श्योर कर लिया कि हमारे हाथ क्या है, बिल्कुल ही प्रॉपरली आप बोल सकते हो कि सूखे हुए हैं। लेकिन हुआ क्या, जब आप वॉशिंग मशीन के स्विच को ऑन या ऑफ करने गए तो फर्श पे क्या पड़ा हुआ था, पानी पड़ा हुआ था और आपने कोई स्लिपर्स भी नहीं पहनी हुई थी। तो क्या होगा, जो करंट है ना, अगर स्विच में से करंट आ रहा होगा, वैसे तो नहीं आता लेकिन अगर आ गया तो हमें क्या पता आ रहा है कि नहीं आ रहा भाई। तो सीधी सी बात है, जब हम स्विच को छुएंगे तो Electric Current जो होगा ना, क्योंकि हमने पैर जो है हमारे वो कहाँ है, पानी में है, है ना, तो पानी में क्या है, आयन से, तो कुल मिलाकर के स्विच से जो भी करंट आ रहा होगा ना वो हमारी पूरी बॉडी में कंडक्ट हो जाएगा। और बॉडी में अगर Electric Current कंडक्ट हो गया इसका मतलब क्या कि झटका लग जाएगा। In case of a fire, before the fireman use a big water hose, flexible water pipes to throw water on a burning house या building, they usually cut off the electricity supply of that area. अब यहाँ पे बोला गया है कि इस जब भी you know आग वगैरह लग जाती है अनफॉर्चुनेटली, तो आग को बुझाने के पहले, आग को यूजुअली हम बोलते हैं कि you know पानी से ही बुझाया जाता है, तो इससे पहले कि फायरमैन जो है आग लगी हुई बिल्डिंग में या हाउस में पानी डाले, इसके पहले उस पूरी बिल्डिंग की जो इलेक्ट्रिक सप्लाई है उसको बंद कर देते हैं, शट डाउन कर देते हैं। क्यों? क्योंकि भाई ऑलरेडी वहाँ पे क्या है, आप बोल सकते हो कि आग लगी हुई है, और हम बोल रहे हैं कि पानी क्या होता है भाई, जो हमारे फायरमैन पानी डालेंगे वो कोई डिस्टिल वाटर थोड़ी ना होगा, वो अपना नॉर्मल टैप वाटर ही होगा, है ना, नदी का पानी वगैरह ही होगा। तो सीधी सी बात है, अगर वो पानी वहाँ पे चला गया तो पानी क्या करेगा, इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन करवा देगा। और फिर जहाँ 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 पानी जाएगा, अब ऐसा तो है नहीं कि फायरमैन ने यहाँ पानी डाला तो पानी जो है ना सिर्फ इस वाले एरिया में ही गया, नहीं, पानी तो हम बोलते हैं कि यहाँ भी फैलेगा, यहाँ भी फैलेगा। अब हुआ क्या कि जिस बिल्डिंग में पानी डाल, जिस बिल्डिंग में हम बोल रहे हैं कि आग लगी है, सपोज़ ये बिल्डिंग है और यहाँ पे हम बोल रहे हैं कि आग लगी है, और यहाँ पे हम बोल रहे हैं कि क्या है, Electric Current भी है, यहाँ पे क्या है, Electric Current भी है। तो हुआ क्या कि जैसे ही फायरमैन ने पानी डाला आग को बुझाने के लिए, उस बिल्डिंग में जो Electric Current था वो Electric Current हम बोलते हैं कि पूरे पानी में फैल जाएगा। क्यों फैलेगा? क्योंकि भाई पानी के पास तो खुद ही आयंस है ना, तो वो आयंस क्या करने वाले हैं, इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन करवाने वाले हैं। तो कुछ जगहों पे तो हम चाहते हैं कि पा, पानी क्या करे, इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन करवाए, बाकी जगहों पर, ऐसी जगहों पर हम बिल्कुल नहीं चाहेंगे कि पानी क्या करे, इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन करवाए। तो यहाँ पे होगा क्या कि अगर घर में इलेक्ट्रिसिटी होगी, बिल्डिंग में इलेक्ट्रिसिटी होगी, तो उस पूरे Electric Current को पानी क्या करेगा, अपने अंदर जो है ना कंडक्शन करवाना शुरू कर देगा, और जहाँ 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 पानी जाएगा वहाँ वहाँ Electric Current भी जाएगा। तो हो सकता है कि बिल्डिंग में तो अभी तो केवल एक ही बिल्डिंग में आग लगी हो, अब पानी हम बोल रहे हैं कि पड़ोस वाली बिल्डिंग में भी जा रहा हो, तो पता चले पड़ोस वाली बिल्डिंग में बेवजह जो है ना आग लग गई। क्यों? क्योंकि सीधी सी बात है ना, पानी वहाँ भी गया था, और पानी जा तो रहा था लेकिन अपने अंदर Electric Current को भी लेकर के जा रहा था। और ना सिर्फ आसपास की बिल्डिंग में आग और बढ़ने का जो है ना वो रहता है पॉसिबिलिटी, जो फायरमैन है उसको खुद को शॉक लगने का you know एक डर रहता है, एक चांस वो भी रहता है, पॉसिबिलिटी वो भी होती है कि फायरमैन, क्योंकि अल्टीमेटली जो पानी का जो सोर्स है वो आ कहाँ से रहा है, फायरमैन के पास से ही आ रहा है। तो Electric Current जो है वो पूरे पानी में फैल जाएगा और जो फायरमैन है उसको खुद को शॉक लग सकता है। तो कुल मिला करके जैसे कि हमने अपने previous chapter combustion and flame में भी पढ़ा था कि देखा जाए तो आग को बुझाना कैसे है, ठीक है। तो जैसे कि अगर हमारे किसी पड़ोस में जो है ना आग लगी है, ठीक है, और हम वहाँ पे अपनी हेल्प करना चाहते हैं, तो हेल्प हम कैसे करेंगे? हमने सोचा कि आग लगी है, एक काम करते हैं, पानी ले जा करके फेंक देते हैं। इससे क्या होगा, जो कांटेक्ट होगा जलते हुए फ्यूल का ओ टू के साथ में वो टूट जाएगा, प्लस हम बोलते हैं कि फ्यूल थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा, अपने इग्निशन टेम्परेचर से थोड़ा नीचे उतर पा, आ, आ पाएगा। लेकिन हुआ उल्टा, क्यों उल्टा हुआ? क्योंकि वो जो आग थी वो किसकी वजह से लगी थी? बिजली की वजह से ही लगी थी, है ना। आप बोल सकते हो कि कोई शॉर्ट सर्किट वगैरह हुआ होगा, आपने क्या करा, उठा करके पानी डाल दिया, आग और फैल गई और मुसीबत हो जाएगी। तो इसीलिए अगर आपको आग लगने का रूट कॉज ना पता हो तो इससे अच्छा क्या है कि आसपास के जितने भी लोग हैं ना उनको आप वहाँ से हटाओ, आप लोगों को रेस्क्यू कर सकते हो। जहाँ भी आग लगी है उसके आसपास से जो भी you know ऐसी जलने वाली चीज़ होगी उसको आप वहाँ से हटा लो और वेट करना चाहिए कि जब तक फायरमैन ना आ जाए। जब वो आएंगे वो उनको पता रहेगा कि भाई आग कैसे लगी, कैसे बुझाना है, वो अपना काम खुद कर लेंगे, ठीक है ना। ऐसा ना हो कि हमारी हेल्प से कुछ और ही जो है मुसीबत हो जाए। तो कुल मिलाकर के ये सब चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। The electric supply is cut off to prevent electrocution of firemen who are busy in firefighting operations. तो बेसिकली Electric Current जो है ना फायरमैन तक ना आ जाए, तो इसीलिए इलेक्ट्रिक सप्लाई को बंद किया जाता है। तो जैसे कि हमने पहले भी पढ़ा है कि जो भी हम बोल रहे हैं कि बिजली की वजह से जो आग लगती है उसको बुझाने के लिए हम कार्बन डाइऑक्साइड वगैरह का यूज़ करते हैं ना, powdered carbon dioxide. Ordinary water is a conductor of electricity, so if the electricity supply is not cut off, the firemen come in contact with the electric switches, electrical wires and other uh, electrical appliances, और इसके बाद में उनको झटका लग जाएगा, है ना, electrocuted. Tap water is drinking water. Drinking water contains small amount of distilled या dissolved salts in it, but sea water contains a large amount of dissolved salts in it. तो सीधी सी बात है, जो नल का पानी आता है उसी को तो हम फिल्टर करके पीते हैं, तो उसमें हम बोलते हैं कि थोड़े बहुत अमाउंट में सॉल्ट प्रेजेंट होते हैं, लेकिन समुद्र के पानी में तो बहुत सारे नमक होते हैं। फिर since the sea water contains more salts, therefore the electrical conductivity of sea water is much more than of drinking water. तो क्योंकि नंबर ऑफ या जो अमाउंट है डिजॉल्व सॉल्ट्स का वो सी वाटर में ज़्यादा है तो ऑब्वियसली बात है आयंस ज़्यादा होंगे, और अगर आयन ज़्यादा हैं तो इलेक्ट्रिसिटी का जो कंडक्शन है वो ज़्यादा करवाएंगे। तो इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी की अगर हम ऑर्डर की बात करें तो जो सी वाटर है वो ज़्यादा इलेक्ट्रिकली कंडक्टिंग होता है किसके कंपैरिजन में, टैप वाटर या ड्रिंकिंग, ड्रिंकिंग वाटर के कंपैरिजन में। So if we test drinking water and sea water for their electrical conductivity by passing electric current through them, one by one we'll find, uh, that the deflection of magnetic needle of compass is much more in case of sea water than in the case of drinking water. तो हम क्या करने वाले हैं, सी वाटर और ड्रिंकिंग वाटर को लेकर के ये जो हमने पूरा सेटअप बनाया है ना, इस सेटअप में अब हम क्या रखेंगे, सी वाटर और टैप वाटर रखेंगे। तो जैसे कि यहाँ पे हमने भी टैप वाटर रखा है, डिफ्लेक्शन आपको देखने को मिल रहा होगा, लेकिन अगर इसकी जगह पे हमने क्या रख दिया, सी वाटर रख दिया, तो डिफ्लेक्शन तो आपको तब भी मिलेगा लेकिन डिफ्लेक्शन ज़्यादा मिलेगा। क्यों ज़्यादा मिलेगा? क्योंकि अब इस पूरे सर्किट में जो करंट आप बोल सकते हो कि, अ, सप्लाई हो रहा है वो कैसा होगा, ज़्यादा होगा। क्यों होगा? क्योंकि टैप वाटर में, सॉरी सी वाटर में आप बोल सकते हो कि आयंस ज़्यादा हैं, और अगर आयंस ज़्यादा होंगे तो करंट का कंडक्शन ज़्यादा होगा, करंट ज़्यादा फ्लो करेगा, और जितना ज़्यादा करंट फ्लो होगा उतना ज़्यादा डिफ्लेक्शन आपको यहाँ पे नीडल में, कंपास की नीडल में देखने वाला है। ठीक है, चलिए फिर क्या है नेक्स्ट हमारे पास, अच्छा ये सब चीज़ें तो हो चुकी थी ना, ठीक है। अब हम बात करते हैं किसकी, ऑर्डिनरी वाटर की। So ordinary water is a conductor of electricity. So if we, if the electricity supply is not cut off, अच्छा ये भी हो चुका था, ठीक है। सिंस द सी वाटर, ये भी हो गया, ये भी हो गया, तो कंपास नीडल और, uh, में जो डिफ्लेक्शन हो रहा है उससे हम कंपेयर कर सकते हैं कि सी वाटर और टैप वाटर में ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी कौन अच्छी तरीके से कंडक्ट करवा सकता है। चलिए नेक्स्ट क्या है, this is because due to presence of large amount of dissolved salts in it, sea water is a much better conductor of electricity than drinking water, which contains only a small amount of dissolved salts in it. Rain water is said to be pure water. ठीक है, बारिश का जो पानी होता है उसको हम कई हद तक प्योर वाटर ही कहते हैं। But when rain water falls to the earth through the atmosphere, it dissolves an acidic gas carbon dioxide from the air and forms a weak acid called carbonic acid. अब हुआ क्या, बारिश का जो पानी आ रहा था वो हम बोल रहे हैं कि कैसा था, प्योर वाटर ही था। बारिश के पानी को तो हम क्या कहते हैं, अच्छा खासा मीठा पानी कहते हैं। क्यों? क्योंकि उसमें डिसॉल्व्ड सॉल्ट्स का जो अमाउंट है वो आप बोल सकते हो कि काफ़ी कम होता है। कब आप बोल सकते हो कि जब बारिश का पानी हमारे अर्थ के एटमॉस्फेयर में जब तक प्रॉपरली नहीं आया है तब तक बारिश के पानी में, रेन वाटर में सॉल्ट्स नहीं होते हैं, लेकिन जैसे ही हमारे अर्थ के एटमॉस्फेयर में वो प्रॉपरली आता है, ठीक है, तो हम बोल सकते हैं कि हमारे आसपास की जो एयर है उसमें क्या प्रेजेंट होती है, कार्बन डाइऑक्साइड गैस प्रेजेंट होती है। तो सीधी सी बात है, जब रेन वाटर हमारे अर्थ के you know अर्थ के एटमॉस्फेयर के थ्रू सरफेस तक आता है तो इस दौरान एटमॉस्फेयर में जो कार्बन डाइऑक्साइड गैस प्रेजेंट होती है वो पूरी की पूरी गैस जाकर के मिल जाती है पानी में, और पानी में मिल जाने के कारण वहाँ पे क्या बन जाता है, रेन वाटर में एक वीक एसिड बन जाता है और उस वीक एसिड का नाम क्या है, कार्बोनिक एसिड है। ठीक है, तो रिएक्शन आप कुछ ऐसे लिख सकते हो कि रेन वाटर में जब कार्बन डाइऑक्साइड आकर के मिलेगी तो यहाँ पे क्या बनने वाला है, weak acid carbonic acid. H two C O three क्या होता है, कार्बोनिक एसिड ही होता है। तो कुल मिलाकर के रेन वाटर का जो पानी है वो तो काफ़ी प्योर था, लेकिन जैसे ही वो हमारे अर्थ के एटमॉस्फेयर के थ्रू पास होकर के आता है अर्थ के सरफेस तक, तो एटमॉस्फेयर में एयर में जो भी कार्बन डाइऑक्साइड है वो मिक्स हो जाती है पानी में और वहाँ पे क्या बन जाता है, वीक कार्बोनिक एसिड बन जाता है। अब अगर एसिड आ चुका है रेन वाटर में, इसका मतलब क्या, आयंस आ चुके हैं, और अगर आयंस आए हैं तो फिर रेन वाटर को कौन रोक सकता है इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करवाने में? तो रेन वाटर में also dissolve other acidic gases such as sulphur dioxide and nitrogen oxides which are present in polluted air. अब भाई हमारे आसपास की जो हवा है उसमें सिर्फ कार्बन डाइऑक्साइड या O2 नहीं होती है, इसके अलावा बहुत सारी अदर गैसेस भी होती हैं जैसे कि सल्फर डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन ऑक्साइड्स। कैसे? पॉल्यूशन इतना ज़्यादा है ना, तो जब रेन वाटर अर्थ के एटमॉस्फेयर के थ्रू अर्थ के सरफेस तक आता है तो ना सिर्फ कार्बन डाइऑक्साइड बल्कि आप बोल सकते हो कि सल्फर डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन ऑक्साइड्स ये भी जाकर के रेन वाटर में मिल जाते हैं, जिसके कारण हम बोलते हैं कि रेन वाटर में सल्फ्यूरिक एसिड और नाइट्रिक एसिड भी बन जाता है। यानी कि आप रिएक्शन कैसे लिख सकते हो, रेन वाटर में कार्बन डाइऑक्साइड मिल गई तो यहाँ पे क्या बन गया, रेन वाटर में कार्बोनिक एसिड। इसके अलावा रेन वाटर में अगर सल्फ्यूरिक या आप बोल सकते हो कि सल्फर डाइऑक्साइड है ना, सल्फर डाइऑक्साइड गैस मिल गई जो कि एटमॉस्फेयर में ही प्रेजेंट होती है, एयर में ही होती है, तो यहाँ पे क्या बन जाएगा, सल्फ्यूरिक एसिड बन जाएगा। अगर इसी रेन वाटर में हम बोलते हैं कि नाइट्रोजन ऑक्साइड्स, अब नाइट्रोजन ऑक्साइड्स हम बोलते हैं कि कैसे भी हो सकते हैं, अगर वो मिल गए तो यहाँ पे क्या बन जाएगा, नाइट्रिक एसिड बन जाएगा, यानी कि एच एन ओ थ्री। तो कहने को तो हमारा जो रेन वाटर था वो काफ़ी प्योर था, लेकिन जैसे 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 वो अर्थ के सरफेस के पास आया, अर्थ के सरफेस तक आया, अर्थ के एटमॉस्फेयर के थ्रू, एयर के थ्रू, तो एयर में हम बोल रहे हैं कि इतनी सारी गैसेस थी, ये सभी गैसेस जाके कंबाइन हुई पानी से और वहाँ पे क्या बन गए, रिस्पेक्टिव एसिड्स बन गए, sulphuric acid, nitric acid, carbonic acid. कुल मिलाकर के काफ़ी सारे आयंस आने वाले हैं रेन वाटर के पास। Due to presence of small amounts of acids in it, rain water becomes a conductor of electricity. अब जब इतने सारे एसिड्स आ ही जाएंगे पानी में, रेन वाटर में, तो इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन तो हो ही जाएगा। So if we pass electric current through a sample of rain water, we will see a deflection in the magnetic needle of the compass. तो ऑब्वियसली बात है, अगर हम रेन वाटर में क्या करेंगे, Electric Current को आ, पास करवाएंगे, तो डेफिनेटली कंपास की जो नीडल होगी वहां पे आपको डिफ्लेक्शन देखने को मिलेगा ही मिलेगा।
चलिए नेक्स्ट क्या है? This will show that rain water is a conductor of electricity. Since rainwater is a conductor of electricity, it is not safe for an electrician to carry out electrical repairs in the outdoor areas during heavy rain या heavy downpour. तो बेसिकली कभी-कभी ऐसा होता है ना कि बारिश के मौसम में अचानक से लाइट चली गई है ना, खूब बारिश हो रही है, आंधी आ रही है तो लाइट चली गई। तुरंत हम क्या करते हैं, अपने इलेक्ट्रिशियन को फ़ोन लगाते हैं कि भैया जरा कि चेक करो कि आखिर क्यों ये लाइट चली गई है। और बेचारा जो इलेक्ट्रिशियन है उसका तो काम ही होता है चेक करना कि भाई लाइट क्यों गई है, क्या प्रॉब्लम हुई है। वो क्या करता है, जहाँ बारिश हो रही है उसी बारिश में हम बोलते हैं कि वो बिजली का काम करने लग जाता है। क्या वो चीज़ सही है? आप खुद ही बताओ भाई। बारिश का पानी हम बोल रहे हैं कि जब तक हमारे अर्थ के सरफेस तक आता है तब तक ऑलरेडी उसमें बहुत सारे एसिड्स मिल चुके होते हैं, एसिड्स बन चुके होते हैं, क्योंकि कई सारे गैसेस उस रेन वाटर में डिसॉल्व हो चुकी होती हैं। यानी कि रेन वाटर में कई सारे आयंस होते हैं और रेन वाटर क्या कर सकता है, इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन करवा सकता है। तो अगर बरसते हुए पानी में इलेक्ट्रिशियन क्या कर रहा है, बाहर, घर के बाहर, घर के अंदर नहीं, घर के बाहर अगर बिजली का काम कर रहा है तो बहुत ज़्यादा चांसेस है कि वो जो बिजली है उसकी बॉडी तक कंडक्ट हो जाए और उसको झटका लग जाए, शॉक लग जाए। The rain water being a conductor of electricity may cause electrocution of the electrician. तो बेसिकली झटका लग सकता है इलेक्ट्रिशियन को। नाउ अब इतना सब कुछ हमने पढ़ लिया है तो उन सभी चीज़ों को पढ़ करके हम क्या कर सकते हैं, एनसीईआरटी की ही बुक में ये एक क्वेश्चन दिया गया है उसको हम सॉल्व कर सकते हैं। The bulb does not glow in the experimental setup shown in the figure. ये फिगर है, लिक्विड लिया है, बल्ब लगा करके रखा है, बैटरी लगाई है, लेकिन पूरा सेटअप हमने रेडी कर लिया, लेकिन फिर भी जो बल्ब है वो ग्लो नहीं कर रहा था। अब आपको बताना है कि बल्ब के ग्लो ना करने का रीजन क्या हो सकता है, पॉसिबल पॉसिबिलिटीज क्या है। The connections of wires in the electric circuit may be loose. भाई ज़रूरी थोड़ी है भाई, देखो अभी तक हमने इस चैप्टर में जो भी पढ़ा है, है ना, उसके हिसाब से हम क्या बोलते हैं कि अगर बल्ब ग्लो नहीं कर रहा है तो या तो करंट वीक होगा, है ना, या फिर हम बोल रहे हैं कि इलेक्ट्रोलाइट में ही प्रॉब्लम होगी कि वो कंडक्टिंग होगा ही नहीं शायद। इसके अलावा भी तो रीज़न हो सकते हैं ना, हमेशा हम इलेक्ट्रोलाइट या करंट पर ही जो है ना ब्लेम क्यों डालें। ये भी तो हो सकता है कि जो वायर से सर्किट की वो प्रॉपरली लूज हो, मतलब वो प्रॉपरली हम बोलते हैं कि जुड़े ना हो, हो सकता है वो लूज हो। इसके अलावा बल्ब हो सकता है कि ऑलरेडी फ्यूज हो, अब उसमें आप कितना भी इलेक्ट्रिक करंट क्यों ना भेज दो, अगर बल्ब खराब है, वो फ्यूज है, तो कभी भी वो ग्लो नहीं करने वाला। इसके अलावा द बैटरी में भी डेड, हो सकता है कि बैटरी खराब हो। The liquid may be very weak conductor of electricity, the liquid may be poor conductor या ऑफ इलेक्ट्रिसिटी। तो बेसिकली आप बोल सकते हो कि ये पॉसिबिलिटीज़ हैं uh, जिसके कारण ये जो बल्ब है इस फिगर में वो ग्लो नहीं कर रहा है। तो बल्ब खराब होगा, वायर्स आपने ठीक से नहीं लगाए होंगे, या आप बोल सकते हो कि you know बैटरी जो है ना वो ख़राब होगी। लिक्विड हो सकता है कि एक अच्छा कंडक्टर ना हो इलेक्ट्रिसिटी का, कंडक्टिंग लिक्विड हो ही ना, या आप ये भी बोल सकते हो कि सर्किट में वीक करंट फ्लो हो रहा होगा जिसके कारण जो वीक करंट है वो बल्ब डिटेक्ट कर ही नहीं पा रहा होगा। तो कुल मिलाकर के ये पॉसिबिलिटीज़ हैं, इन पॉसिबिलिटीज़ को आप ध्यान रखोगे। और आज के सेशन के लिए बस इतना ही। तो इस सेशन में हमने सभी तरह के पानी को जो है ना डिस्कस कर लिया है, रेन वाटर को, सी वाटर को, टैप वाटर को, डिस्टिल वाटर को। उम्मीद करती हूँ कि आज के सेशन की सभी बातें सबको समझ में। हेलो एवरीवन, आज के इस सेशन में हम class 8 science के fourteen chapter chemical effects of electric current का एक और नया टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं and that is chemical effects of electric current. अब देखो ऐसा है कि अभी तक हमने इस चैप्टर में कई सारे टॉपिक्स पढ़ लिए हैं और उन सभी टॉपिक्स को पढ़ करके हमें दो चीज़ें अच्छी तरीके से क्लियर हो गई हैं। पहली चीज़ तो ये कि हमारे Electric Current का एक हीटिंग इफेक्ट होता है। दूसरी चीज़ ये कि हमारे Electric Current का एक मैग्नेटिक इफेक्ट भी होता है। फॉर एग्जाम्पल, अगर एक वायर के थ्रू Electric Current फ्लो हो रहा है तो उस वायर में ना थोड़ी बहुत हीट भी प्रोड्यूस हो जाएगी। क्यों? क्योंकि हमारे Electric Current की प्रॉपर्टी ही होती है कि जिस भी चीज़ में Electric Current फ्लो होगा उस चीज़ में ना हीट प्रोड्यूस हो ही जाएगी। अब हमारे पास कुछ ऐसे इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस हैं या इलेक्ट्रॉनिक अप्लायंसेज हैं जहाँ पे इंटेंशनली जानबूझ के करंट को चेंज किया जाता है किसमें, हीट में। फॉर एग्जाम्पल, हमारे पास जो इलेक्ट्रॉनिक आयरन होती है जिससे कि हम अपने कपड़ों को प्रेस करते हैं, उस आयरन में होता क्या है कि जो भी हम उसको Electric Current सप्लाई करते हैं ना, उस Electric Current को जानबूझ के इंटेंशनली चेंज किया जाता है हीट में। क्यों? क्योंकि वहाँ पे हीट की रिक्वायरमेंट होती है। अब आप खुद ही सोचो ना, अगर आपकी इलेक्ट्रॉनिक आयरन ठीक से गर्म नहीं होगी, ठीक से हीट प्रोड्यूस नहीं करेगी, तो फिर क्या आपके कपड़े अच्छी तरीके से प्रेस हो पाएंगे? नहीं। तो वहाँ पे आप बोल सकते हो कि इलेक्ट्रॉनिक आयरन में हीट की रिक्वायरमेंट है, इसलिए जो भी उसको हम Electric Current सप्लाई कर रहे हैं उस करंट को चेंज किया जा रहा है किसमें, हीट में। सिमिलरली हमारी जो पानी को गर्म करने वाली रॉड होती है जिसको कि हम इमर्शन रॉड कहते हैं, वहाँ पे भी सेम चीज़ होती है कि जो भी हम Electric Current सप्लाई करते हैं उस रॉड को, उस करंट को चेंज किया जाता है किसमें, हीट में। क्यों? क्योंकि रॉड का काम क्या है, पानी को गर्म करना। अब वो पानी को तभी गर्म कर पाएगी ना जब वो खुद गर्म होगी। खुद कैसे गर्म हो सकती है? तो सीधी सी बात है, हम उसको Electric Current सप्लाई कर देंगे तो Electric Current को वहाँ पे चेंज कर दिया जाएगा किसमें, हीट में। तो कुल मिलाकर के आप कंक्लूजन ये निकाल सकते हो कि there are certain electrical appliances या डिवाइसेस जहाँ पे करंट को इंटेंशनली चेंज किया जाता है किसमें, हीट में, क्योंकि वहाँ पे उन इलेक्ट्रिकल डिवाइसेस में, अप्लायंसेस में हीट की ही रिक्वायरमेंट होती है। वहीं हमारे पास कुछ इलेक्ट्रॉनिक अप्लायंसेस या डिवाइसेस ऐसे भी होते हैं जिनमें कि हम नहीं चाहते हैं कि जब उनमें Electric Current फ्लो हो तो हीट भी प्रोड्यूस हो। फॉर एग्जाम्पल, अगर हम अपना फ़ोन चार्ज कर रहे हैं तो हम नहीं चाहेंगे कि चार्जिंग के दौरान हमारा फ़ोन गर्म हो या हमारा चार्जर गर्म हो। या अगर हम अपना लैपटॉप चार्ज कर रहे हैं, है ना, तो लैपटॉप चार्ज करने के दौरान होता क्या है, Electric Current जो है ना सॉकेट से कहाँ आता है, चार्जर में आता है, फिर चार्जर से कहाँ जाता है, आपके फ़ोन या लैपटॉप में जाता है। तो इस चार्जिंग की प्रोसेस के दौरान हम नहीं चाहेंगे कि बेवजह Electric Current के फ्लो होने से क्या हो, हीट प्रोड्यूस हो। भाई हमें अच्छा थोड़ी ना लगेगा कि हमारा जो चार्जर है फ़ोन का या लैपटॉप का वो बेवजह गर्म हो जाए। सिमिलरली अगर हमारे घर में एक ट्यूबलाइट जल रही है या एक बल्ब जल रहा है तो हम नहीं चाहेंगे कि जलते जलते वो क्या हो जाए, गर्म हो जाए।
लेकिन हाँ, आप बोल सकते हो कि थोड़ी बहुत हीट का प्रोडक्शन तो होता ही है जब भी Electric Current फ्लो होता है किसी भी चीज़ में। वो तो आजकल you know technology में इतनी एडवांसमेंट हो चुकी है कि Electric Current के फ्लो होने से जो भी हीट प्रोड्यूस होती है उस हीटिंग, या बोल सकते हो कि उस हीट को या उस हीटिंग इफेक्ट को कई हद तक जो है मिनिमाइज कर लिया जाता है। लेकिन हाँ, थोड़ी बहुत हीट का प्रोडक्शन तो होता ही होता है। खैर, ये हुआ क्या हमारे Electric Current का हीटिंग इफेक्ट। इसके बाद में मैंने आपको बताया था कि जब सपोज एक वायर में क्या हो रहा है, Electric Current फ्लो हो रहा है, तो टेम्प्रेरी बेसिस पे वो जो वायर है ना वो एक मैग्नेट की तरह बिहेव करेगा। कैसे पता करा था हमने? तो याद करो प्रीवियस सेशंस में हम एक कंपास लेकर के आए थे, नॉर्मल अपना कंपास जिसको कि हम नेविगेशन के लिए यूज़ करते हैं, मैथ्स वाला कंपास नहीं, नेविगेशन वाला कंपास। तो उसमें होता क्या है कि कंपास में एक नीडल होती है छोटी सी, जिसकी पोजिशन यूजुअली कैसी होती है, नॉर्मली नॉर्थ साउथ होती है, ठीक है। वो नीडल है क्या? वो बेसिकली एक छोटा सा मैग्नेट ही होता है। तो जब हम एक कंपास को, उसकी नीडल को एक करंट कैरिंग वायर के पास लेकर के आएंगे तो होगा क्या, कंपास की जो नीडल है वो क्या करने लगेगी, डिफ्लेक्शन शो करने लगेगी। अब ऐसा क्यों हुआ? तो भाई देखो ऐसा है कि वो जो कंपास की छोटी सी नीडल है ना वो किसी दूसरे मैग्नेट की मैग्नेटिक फील्ड में आ गई है, जिसके कारण उसके ऊपर या तो अट्रैक्टिव फोर्स लग रहा होगा या रिपल्सिव फोर्स लग रहा होगा, जिसके कारण वो क्या हो चुकी है, डिफ्लेक्ट हो चुकी है। अब आप बोलोगे कि मैम दूसरा मैग्नेट कौन सा था? तो भाई जिस वायर के पास आप लेकर के आए थे कंपास को, वही वायर क्या है, एक टेम्परेरी मैग्नेट बन चुका है। क्यों? क्योंकि उस वायर में क्या हो रहा है, करंट फ्लो हो रहा है। तो जब तक करंट फ्लो हो रहा है वायर में तब तक वो क्या करेगा, एक मैग्नेट की तरह बिहेव करेगा, जिसकी क्या होगी, अपनी एक मैग्नेटिक फील्ड होगी। और जैसे ही उस वायर में करंट का फ्लो बंद होगा वो वायर नॉर्मल बन जाएगा, अब वो मैग्नेट नहीं रह जाएगा। तो इन दोनों ही एग्जाम्पल से हमें क्या समझ में आया था कि डेफिनेटली हमारे करंट के, Electric Current के दो इफेक्ट्स होते हैं। पहला हो गया कौन सा अपना हीटिंग इफेक्ट और दूसरा हो गया अपना इलेक्ट्रिक, सॉरी अपना मैग्नेटिक इफेक्ट, ठीक है। आज के इस सेशन में हम क्या करने वाले हैं, करंट का, Electric Current का एक और इफेक्ट देखने वाले हैं, जो कि कौन सा होगा, Chemical Effect. तो आप बोल सकते हो कि इस पूरे चैप्टर में अभी तक हमने जो भी चीज़ें पढ़ी हैं उन सभी चीज़ों का निचोड़ जो है ना आज के सेशन में आपको मिलने वाला है। तो हम करंट का एक और इफेक्ट देखने जा रहे हैं आज के सेशन में, Chemical Effect, और साथ ही साथ उसके कुछ एप्लीकेशंस भी हम देखेंगे, इलेक्ट्रोप्लेटिंग वगैरह कुछ इस तरीके से। तो I hope आज के सेशन का जो टारगेट है वो सभी बच्चों को है एकदम क्लियर कि आज के सेशन में हम करने क्या वाले हैं। ब्रीफिंग मैंने आपको कर दी है, अब फटाफट से हम क्या करते हैं, अपने सेशन को जल्दी से स्टार्ट कर लेते हैं। So this is Vibhuti Khare, welcome to Magnet Brains, जहाँ पे आपको सभी चैप्टर्स के वीडियो लेक्चर्स मिलते हैं बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। यानी कि Magnet Brains में आपको दो चैप्टर्स पढ़ने के बाद किसी भी तरह का पेमेंट करने की या पैकेज परचेज करने की रिक्वायरमेंट बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि Magnet Brains आप सब तक पहुंचा रहा है क्वालिटी एजुकेशन बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। तो इसी अच्छी बात से हम स्टार्ट करते हैं, जल्दी से स्टार्ट करते हैं आज का हमारा बहुत ही इंटरेस्टिंग सेशन, ठीक है, अपने चैप्टर के एक मेन टॉपिक के साथ। कौन सा है ये? Chemical Effects of Electric Current. अभी Chemical Effects of Electric Current होता क्या है? देखो ऐसा है जैसे कि मैंने आपको थोड़ी देर पहले समझाया कि जब भी करंट फ्लो हो रहा है, किसी भी चीज़ में करंट फ्लो हो रहा है, फॉर एग्जांपल हमने वायर लिया है, है ना, वायर में अगर Electric Current फ्लो हो रहा है तो उसी वायर में आपको करंट का हीटिंग इफेक्ट भी नज़र आ जाएगा और उसी वायर में आपको करंट का मैग्नेटिक इफेक्ट भी नज़र आ जाएगा। हीटिंग इफेक्ट का मतलब क्या है कि हीट प्रोड्यूस हो रही है। मैग्नेटिक इफेक्ट का मतलब क्या है कि वो जो करंट कैरिंग वायर है वो क्या बन चुका है, एक टेम्पररी बेसिस पे मैग्नेट बन चुका है। लेकिन आखिर इस केमिकल इफेक्ट का मतलब क्या होता है? केमिकल इफेक्ट का मतलब ये है कि जिस भी चीज़ में करंट फ्लो होगा, कहीं ना कहीं उस चीज़ की जो केमिकल प्रॉपर्टी है ना, वो चेंज होने वाली है। इस पूरे चैप्टर में हमने करंट को कहाँ फ्लो करवाया है? लिक्विड्स में फ्लो करवाया है ना, या तो हम एसिडिक सोल्यूशन ले रहे हैं या हम बेसिक सोल्यूशन ले रहे हैं या हम सॉल्ट सोल्यूशन ले रहे हैं। तो कुल मिलाकर के हम इलेक्ट्रोलाइट के अंदर ही क्या कर रहे हैं, Electric Current को फ्लो करवा रहे हैं। तो जब इलेक्ट्रोलाइट के अंदर Electric Current आता है या उसके थ्रू you know flow होता है, तो डेफिनेटली उस इलेक्ट्रोलाइट में कुछ ना कुछ केमिकल चेंज होने ही वाला है। तभी तो हमने क्या कंक्लूड किया है कि भाई हमारे Electric Current का क्या होता है, उसके कुछ केमिकल इफेक्ट्स भी होते हैं। कैसे, चलो देखते हैं। Electric current can bring about chemical changes, so it is said to have a chemical effect. जैसे कि मैंने आपको बोला कि इस चैप्टर में हम इलेक्ट्रोलाइट के थ्रू ही क्या कर रहे हैं, Electric Current को फ्लो करवा रहे हैं। तो जो भी आप बोल सकते हो कि आपने इलेक्ट्रोलाइट लिया है ना, उसमें कुछ ना कुछ केमिकल चेंज आपको देखने को मिलेगा। और जहां केमिकल चेंज हुआ इलेक्ट्रोलाइट में, किसकी वजह से, Electric Current की वजह से, तो हम क्या कंक्लूड कर देंगे कि भाई Electric Current का केमिकल इफेक्ट भी होता है। क्या आपको ये चीज़ समझ में आई कि अगर इलेक्ट्रोलाइट में करंट के फ्लो होने के कारण केमिकल चेंज हुआ है तो हम ये कंक्लूड करते हैं कि भाई Electric Current का क्या होता है, केमिकल इफेक्ट भी होता है, along with heating and magnetic effects. For example, when electric current is passed through acidified water by using carbon electrodes. अच्छा, हो सकता है कि कुछ बच्चों को यहाँ पे डाउट हो जाए कि मैम कार्बन इलेक्ट्रोड्स, कार्बन तो आपने बोला था कि एक नॉन मेटल होता है, प्रीवियस चैप्टर से हम पढ़ के आए हैं materials, metals and non metals में से, और जो कार्बन है वो क्या है, एक नॉन मेटल है जो कि पुअर कंडक्टर होता है इलेक्ट्रिसिटी का। तो फिर क्यों हम you know इस पूरी इलेक्ट्रोलाइसिस की प्रोसेस में हम कार्बन इलेक्ट्रोड्स का यूज़ कर रहे हैं? अरे भाई कार्बन तो है, लेकिन ये आ, कौन सा वाला कार्बन है? तो आप बोल सकते हो कि यह है ग्रेफाइट वाला कार्बन। ग्रेफाइट तो एक अच्छा कंडक्टर होता है ना इलेक्ट्रिसिटी का, बताया था ना मैंने आपको कि अगर आप अपने पूरे इलेक्ट्रिक सर्किट में पेंसिल की जो लीड होती है ग्रे कलर की, है ना, ग्रेइश ब्लैक कलर की, अगर आप उसको इंसर्ट कर दोगे तो भी आपका जो इलेक्ट्रिक सर्किट है वो कैसा होगा, कंप्लीट ही होगा। उस पेंसिल की लीड को अटैच करने के बाद में, इंक्लूड करने के बाद भी आपका जो पूरा सर्किट है ना उसमें Electric Current फ्लो होगा। तो सीधी सी बात है, यहाँ पे जो आप कार्बन के इलेक्ट्रोड्स ले रहे हो ना, वो टू बी मोर स्पेसिफिक कौन से इलेक्ट्रोड्स हैं, वो है ग्रेफाइट के इलेक्ट्रोड्स। इतना क्लियर है? अब देखो आगे कि हमारे पास क्या है, एक एसिडिफाइड वाटर है। अब तो आपको एसिडिफाइड वाटर का मतलब समझ में आने लगा होगा कि आपने क्या लिया है, पानी लिया है, उसमें थोड़ा सा आपने एसिड डाल दिया है। कौन सा एसिड? अपने मन का डाल दो, एच सी एल डाल दो या एच टू एस ओ फोर डाल दो, ठीक है। अब इस एसिडिफाइड वाटर में हमने क्या करे हैं, दो इलेक्ट्रोड्स डाल दिए हैं कार्बन के, यानी कि ग्रेफाइट वाले इलेक्ट्रोड्स। और इसके बाद में हम क्या कर रहे हैं, अब इसमें Electric Current को फ्लो करवा रहे हैं। When the chemical reaction takes place to form hydrogen gas and oxygen gas, the chemical reaction can be written as। अच्छा, अब इसके बाद में क्या होगा कि केमिकल रिएक्शन होने वाली है। जो भी आपने इलेक्ट्रोलाइट लिया है एसिडिफाइड वाटर, उसमें केमिकल रिएक्शन होंगी और उन्हीं केमिकल रिएक्शंस का नतीजा क्या होगा कि हाइड्रोजन गैस और ऑक्सीजन गैस बन जाएगी। अब आप ये बताओ कि क्या आपके पास पहले से, अ, हाइड्रोजन गैस या ऑक्सीजन गैस थी? नहीं। जब आपने इलेक्ट्रोलिसिस शुरू किया था तो क्या आपके पास थी हाइड्रोजन और ऑक्सीजन गैस? नहीं थी। लेकिन जब आपने इलेक्ट्रोलिसिस किया, जब आपने एसिडिफाइड वाटर में कार्बन इलेक्ट्रोड्स के थ्रू Electric Current को पास करवाया, तब जाकर के आपके पास हाइड्रोजन गैस या ऑक्सीजन गैस आई है। इसका मतलब क्या, दो नई चीज़ें बन रही हैं। और मैंने आपको पहले भी बताया है कि जब भी कोई नई चीज़ बनती है, भले ही दो बन रही हो या एक बन रही हो, जब भी कोई एक नई चीज़ बनती है तो समझ लो वहाँ पे क्या हुआ है, एक केमिकल रिएक्शन हुई है। क्लास नाइन्थ में जाकर के आप फिजिकल और केमिकल चेंजेस को आप डिटेल में समझोगे। You know, हमारे पास आसपास कई तरह के चेंजेस होते हैं, कुछ फिजिकल होते हैं, कुछ केमिकल होते हैं। फिजिकल चेंजेस वो होते हैं जिनको कि आप रिवर्स कर सकते हो। फॉर एग्जांपल, अगर आपने मोम को, वैक्स को पिघलाया है तो आप उसको जो है ना, पिघली हुई वैक्स को आप दोबारा से जमा भी सकते हो, है ना। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपने बर्फ़ को पिघला दिया है तो वो क्या है, एक चेंज है, तो उस पिघले हुए बर्फ़ को आप दोबारा से जमा भी सकते हैं ना, कि आप पानी को दोबारा से आप क्या कर सकते हो, फ्रीज भी कर सकते हो आइस में। तो कुल मिलाकर के फिजिकल चेंजेस वो होते हैं जिनको कि आप रिवर्स कर सकते हो, लेकिन केमिकल चेंजेस वो होते हैं जिनका जो रिवर्स है वो पॉसिबल नहीं होता है। केमिकल चेंज कब होते हैं, जब आप, अ, you know, जब वहाँ पे केमिकल रिएक्शन हो। बिना केमिकल रिएक्शन के केमिकल चेंज नहीं होता है। तो आप खुद ही सोचो, यहाँ पे आपको दो नई चीज़ें बनती हुई नजर आ रही हैं, हाइड्रोजन गैस और ऑक्सीजन गैस। क्यों बन रही है? क्योंकि यहाँ पे केमिकल चेंज हुआ है। केमिकल चेंज क्यों हुआ है? क्योंकि यहाँ पे केमिकल रिएक्शन हुई है। आई बात समझ में? तो रिएक्शन को हम कैसे लिख सकते हैं, केमिकल रिएक्शन को? पानी है, उसमें आपने क्या करा है, Electric Current डाला है, केमिकल रिएक्शन हुई जिसके कारण हाइड्रोजन और ऑक्सीजन गैस बन चुकी है। तो जो भी आपने एसिडिफाइड वाटर लिया था, ठीक है, आपने पानी के साथ हो सकता है कौन सा, अम, एच सी एल लिया होगा या एच टू एस ओ फोर लिया होगा, ठीक है ना। तो होगा क्या, आपके पास दो नई गैसेस बन के रेडी हो जाएंगी, हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन गैस।
ठीक है, तो ये क्या हुआ भाई, केमिकल रिएक्शन हुई है बाकायदा आपके इलेक्ट्रोलाइट में। Water is a chemical compound and hydrogen and oxygen are elements. पानी हम सबको पता है कि क्या होता है, कंपाउंड होता है, केमिकल कंपाउंड होता है। अगर हम बात करेंगे हाइड्रोजन की और ऑक्सीजन की तो दोनों ही क्या होते हैं, एलिमेंट्स होते हैं। So in this reaction a chemical compound water has been decomposed into elements या into two elements hydrogen and oxygen by the action of electric current. अब मुद्दा तो ये है ना कि आखिर दो नई चीज़ें जो हमें मिल रही हैं, जो दो नई गैसेज हमें मिल रही हैं हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन, ये दोनों आई कहाँ से हैं? तो सीधी सी बात है भाई, आपके पास जो पानी है ना, उस पानी में क्या किया गया है, Electric Current को भेजा गया है, जिसके कारण पानी क्या हो गया, टूट गया। एक बात बताओ मुझे, पानी किसका बना होता है? पानी का फॉर्मूला, वाटर का फॉर्मूला H2O। इस फॉर्मूले से आपको क्या समझ में आ रहा है कि पानी बना हुआ है टोटल दो एलिमेंट से, कौन कौन से, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन, है कि नहीं? तो आपका जो पानी है वो बना हुआ है दो एलिमेंट से, पहला है हाइड्रोजन और दूसरा है क्या, ऑक्सीजन। इनिशियली जब हमने अपनी प्रोसेस को, इलेक्ट्रोलिसिस को जब हमने शुरू किया था, तब हमारे पास ये दोनों ही एलिमेंट्स अलग-अलग नहीं थे, ये कंबाइन होकर के क्या करा था इन्होंने, एक कंपाउंड बनाया था। अब जब Electric Current इसमें से फ्लो होगा, पानी में से फ्लो होगा, तो आप बोल सकते हो कि पानी में, ठीक है, जैसे कि मैंने आपको बताया कि Electric Current जैसे ही पानी में फ्लो होगा, पानी टूट जाएगा, पानी डिकम्पोज हो जाएगा। किसमें डिकम्पोज होगा? तो उन दो एलिमेंट्स में जिन्होंने उसको मिलकर के बनाया होगा। ऑब्वियस सी बात है, अगर आपको किसी चीज़ को तोड़ना है, है ना, तो वो चीज़ टूटेगी किसमें, जिससे कि वो चीज़ बनी होगी। तो पानी बना है हाइड्रोजन और ऑक्सीजन दो एलिमेंट से, तो जब पानी को तोड़ा जाएगा तो वो टूटेगा किसमें, इन्हीं दोनों में टूटेगा। तो अब आपको समझ में आया कि क्यों एसिडिफाइड वाटर की इलेक्ट्रोलिसिस से हमको हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन गैसेस मिल रही हैं, क्योंकि Electric Current के पैसेज से हुआ क्या है कि पानी टूट गया है, वो डिकम्पोज हो चुका है। The compound water has been decomposed into two elements, hydrogen and oxygen, by the action of electric current. So this reaction is an example of chemical effect of electric current. तो आप बोल सकते हो कि ये जो रिएक्शन है ये क्या है, Electric Current का जो केमिकल इफेक्ट है ना, उसी का एग्जाम्पल है। कैसे? The breaking up of water into hydrogen and oxygen is actually a chemical decomposition. Obvious सी बात है ना, यहाँ पे चीज़ें टूट रही हैं। देखो कंपोजिशन का मतलब क्या है कि कोई चीज़ कंपोज हो रही है, कोई चीज़ बन रही है, और डिकम्पोजिशन का मतलब क्या है कि कोई चीज़ टूट रही है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, केमिकली पानी का डिकम्पोजिशन हो रहा है। Reaction caused by passing an electric current through acidified water which is a conducting liquid. तो ऑब्वियस सी बात है, पानी को कोई शौक नहीं था हाइड्रोजन या ऑक्सीजन में टूटने का, उसको तोड़ा गया है। किसने तोड़ा है? तो Electric Current ने तोड़ा है।
तो सीधी सी बात है कि जो तोड़ना हुआ है, जिसको कि हम केमिस्ट्री की भाषा में क्या बोल रहे हैं, डिकम्पोजिशन बोल रहे हैं, ये डिकम्पोजिशन क्यों हुआ है? Electric Current के कारण हुआ है। इस डिकम्पोजिशन में हुआ क्या? इस डिकम्पोजिशन में आप बोल सकते हो कि एक केमिकल चेंज हुआ है। आपके पास इनिशियली हाइड्रोजन था, आपके पास सॉरी आपके पास इनिशियली पानी था, एक कंपाउंड था, और ये कंपाउंड अब अपने कॉन्स्टिट्यूएंट एलिमेंट्स में जाकर के टूट गया है। तो टूटा तो डिकम्पोज तो हुआ, लेकिन ये डिकम्पोजिशन क्या है भाई? ये एक केमिकल चेंज ही तो है। और ये केमिकल चेंज कौन लेकर के आया है? हम लेकर के आए हैं क्या? नहीं, ये केमिकल चेंज लेकर के आया है Electric Current. तो आप बोल सकते हो कि यहाँ पे Electric Current का क्या हुआ है, उसने अपना केमिकल इफेक्ट शो किया है कि हाँ भाई मैं क्या हूँ, एक Electric Current हूँ और मेरे कारण ही पानी में पानी का डिकम्पोजिशन हुआ, यानी कि पानी में केमिकल चेंज आया है। तो इसे हम क्या बोलेंगे, Electric Current का केमिकल इफेक्ट बोलेंगे। आई बात समझ में? तो कुल मिलाकर के कहानी यही है कि ये जो रिएक्शन हुई है हमारी पानी वाली, वो क्या है, करंट का ही, Electric Current का ही एक केमिकल इफेक्ट का एग्जाम्पल है। अब ऐसा नहीं है कि हमारे Electric Current का बस यही जो ना एक केमिकल इफेक्ट होता है कि वो क्या करने वाला है, चीज़ों को तोड़ने ही वाला है। नहीं, ऐसा नहीं है, कुछ और भी केमिकल इफेक्ट्स होते हैं हमारे Electric Current के। देखते जाते हैं हम आगे। The chemical decomposition produced by passing an electric current through a conducting liquid is called electrolysis. तो बेसिकली जैसे कि मैंने आपको प्रीवियस सेशन में भी समझाया था, इनफैक्ट मैंने आपको इस चैप्टर के इंट्रोडक्शन में भी समझाया था कि इलेक्ट्रोलाइसिस का मतलब क्या होता है। लाइसिस मतलब यहाँ पे क्या हो रहा है, लाइसिस मतलब किसी चीज़ का ब्रेकडाउन हो रहा है, ठीक है। लाइसिस का मतलब क्या होता है, ब्रेकडाउन। तो ये चीज़ टूट कैसे रही है, किसी भी चीज़ का ब्रेकडाउन कैसे हो रहा है, तो इलेक्ट्रो, इलेक्ट्रो वर्ड कहाँ से आया है, Electric Current से आया है। तो सीधी सी बात है, Electric Current के कारण ही क्या हो रहा है, कोई चीज़ टूट रही है। तो उस टूटने की प्रोसेस को, उस ब्रेकडाउन की एंटायर प्रोसेस को ही हम क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रोलाइसिस बोलते हैं। तो यहाँ पे जो केमिकल डिकम्पोजिशन हुआ है by the passage of electric current through a conducting liquid, इसी को हम क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रोलाइसिस बोलते हैं। Is that clear? The decomposition of acidified water into hydrogen and oxygen by passing an electric current is an example of electrolysis. तो यहाँ पे आप बोल सकते हो कि एसिडिफाइड वाटर का जो डिकम्पोजिशन हुआ है किसमें, हाइड्रोजन में और ऑक्सीजन में by the passage of electric current, वो क्या है, एक एग्जाम्पल है इलेक्ट्रोलाइसिस का। Pure water is not a good of acid to it. इसका क्या मतलब हुआ? The water containing a little of acid is called conducting liquid by the addition of small amount of acid to it. मेरे ख्याल से इस स्टेटमेंट में थोड़ा सा करेक्शन होना चाहिए। कुल मिलाकर के देखा जाए तो आप बोल सकते हो कि जो प्योर वाटर होता है वो एक कंडक्टिंग लिक्विड नहीं बन सकता है। क्यों नहीं बन सकता? प्रीवियस सेशन में ऑलरेडी हम पढ़ के आए हैं। प्योर वाटर में हम बोलते हैं कि आयंस नहीं होते हैं, और जब तक आयंस नहीं होंगे तो वो प्योर वाटर हमारा कंडक्टिंग लिक्विड नहीं बन सकता है।
ठीक है, तो यहाँ पे आप बोल सकते हो कि पानी में थोड़ा बहुत आप क्या करो, मैं ये नहीं बोल रही हूँ कि एक लीटर पानी में जब तक आप एक लीटर एसिड नहीं डालोगे तब तक वो जो है ना कंडक्टिंग लिक्विड नहीं बनेगा, ऐसा नहीं है। पानी में अगर आपने थोड़ा बहुत भी एसिड डाला है, ठीक है, तो वो क्या बन जाएगा, एक कंडक्टिंग लिक्विड बन जाएगा। क्यों? क्योंकि जैसे ही पानी में आप क्या डालोगे, एसिड डालोगे, एसिड के जो मॉलिक्यूल्स होंगे वो अपने आयंस में टूट जाएंगे, डिसएसोसिएट हो जाएंगे। और अगर आपने एक स्ट्रॉन्ग एसिड डाल दिया, for example H two S O four या एच सी एल टाइप का एसिड डाल दिया है, तो, तो आपको वहाँ पे बहुत सारे आयंस मिलने वाले हैं। क्यों? क्योंकि हमारे जो स्ट्रॉन्ग एसिड्स होते हैं ना वो तो कम्प्लीटली क्या हो जाते हैं, डिसएसोसिएट हो जाएंगे। अगर आपने दस मॉलिक्यूल्स भी डाले हैं, दस तो बहुत ही कम होते हैं, आप ज़्यादा ही डालोगे, ठीक है, दस मॉलिक्यूल्स भी अगर आपने डाले हैं एच सी एल के, तो वो दसों के दसों मॉलिक्यूल्स क्या करने वाले हैं, आयंस में जाकर के टूटने वाले हैं, यानी कि कुल मिलाकर के आपके पास काफ़ी ज़्यादा आयंस आने वाले हैं। तो कुल मिलाकर के प्योर वाटर एक बैड कंडक्टर होता है इलेक्ट्रिसिटी का। क्यों? क्योंकि आयंस नहीं होते हैं, आयंस एब्सेंट होते हैं। लेकिन हाँ, अगर आपने पानी में क्या कर दिया है, एसिड डाल दिया है, तो वो एक कंडक्टिंग लिक्विड बन जाएगा by the addition of a small amount of acid to it. इतना क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। तो एसिडिफाइड वाटर का हमने क्या कर लिया है, अभी इलेक्ट्रोलिसिस देख लिया है। आगे बढ़ते हैं। The water containing a little of acid is called acidified water. We use acidified water for carrying out the electrolysis of water. ठीक है, देखो ऐसा है, अगर आपको पानी को डिकम्पोज कराना है, ठीक है ना, पानी को अगर आपको डिकम्पोज करवाना है उसके कॉन्स्टिट्यूएंट एलिमेंट्स में, तो अगर आप पानी में यूं ही Electric Current डालोगे तो शायद वो डिकम्पोज ना हो। इसीलिए तो यहाँ पे आया है स्टेटमेंट कि जो प्योर वाटर है, प्योर वाटर हम बोलते हैं कि you know electricity को कंडक्ट नहीं करवा सकता है। तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, उसमें एसिड डालना ही पड़ेगा। तो पानी में एसिड डालने के बाद में वो क्या बन जाएगा, एक एसिडिफाइड वाटर बन जाएगा। तो एसिडिफाइड वाटर का ही हम क्या करते हैं, यूज़ करते हैं पानी के इलेक्ट्रोलाइसिस को कंडक्ट करवाने के लिए, कि अगर हम चाहते हैं कि पानी क्या हो जाए, अपने कॉन्स्टिट्यूएंट एलिमेंट्स में डिवाइड हो जाए या डिकम्पोज हो जाए, तो इसके लिए हमें कौन सा पानी यूज़ करना पड़ेगा, प्योर वाटर नहीं, एसिडिफाइड वाटर। ठीक है। So we can also add some base. अब ऐसा नहीं है कि सिर्फ एसिड ही एसिड ऐड करेंगे, नहीं, हम एक बेस भी ऐड कर सकते हैं। For example sodium hydroxide to make a water a good conductor for carrying out its electrolysis. तो पानी आप बोल सकते हो कि एक अच्छा कंडक्टर बन जाए ताकि उसका इलेक्ट्रोलिसिस हो जाए, उसके लिए ज़रूरी नहीं है कि आप हमेशा एक एसिड ही यूज़ करो, बेस भी डाल सकते हो पानी में। Water can be decomposed into hydrogen and oxygen gases by electrolysis. This can be demonstrated as follows. अच्छा, अब क्या हुआ कि इस चीज़ को, पानी का जो इलेक्ट्रोलिसिस है उसको डेमोन्स्ट्रेट करने के लिए बहुत पहले जो है, कब 1800 में, 1800 में हम बोल रहे हैं कि एक एक्सपेरिमेंट किया गया था। क्या था वो, ये आपकी एनसीईआरटी बुक में दिया गया है, ठीक है ना। जो भी चीज़ें यहाँ पे मैं आपको बता रही हूँ, ना सिर्फ इस सेशन में बल्कि जितने भी सेशंस अभी तक हमारे हो चुके हैं उन सभी सेशंस में मैंने आपको जो भी बातें समझाई हैं वो सब आपकी एनसीईआरटी की ही दी हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखो क्या हुआ है, to demonstrate the chemical effect of electric current. अब Electric Current के केमिकल इफेक्ट को डेमोन्स्ट्रेट करने के लिए हुआ क्या, In the year 1800 a British chemist William Nicholson had shown that if electric current is passed through acidified water, then the bubbles of oxygen and hydrogen gas are produced at the two electrodes immersed in it. अब जैसे कि मैंने आपको इतने आसानी से समझा दिया कि देखो पानी का जो इलेक्ट्रोलिसिस है वो क्या बता रहा है, Electric Current का केमिकल इफेक्ट बता रहा है। इलेक्ट्रोलिसिस पानी का हुआ है, पानी टूटा है अपने कॉन्स्टिट्यूएंट एलिमेंट्स में, तो ये क्या है, डिकम्पोजिशन है। डिकम्पोजिशन क्या है, एक केमिकल चेंज है। ये केमिकल चेंज कौन लेकर के आया है, Electric Current लेकर के आया है। तो क्योंकि केमिकल चेंज को प्रोड्यूस किया है किसने, Electric Current ने, तो हम क्या बोल देंगे उसको, Electric Current का केमिकल इफेक्ट बोल देंगे। अब जितने प्यार से मैंने आपको चीज़ समझा दी है, है ना, और उतने ही प्यार से वो आपने चीज़ समझ भी ली है। लेकिन ये चीज़ मैं आपको समझा कैसे पाई हूँ, क्योंकि कहीं ना कहीं ये जो फैक्ट है ना, ये स्टेब्लिश हो चुका है। अब इस सभी, सभी लोग जो है ना इस चीज़ को जान गए हैं, पहचान गए हैं, अच्छी तरीके से मान गए हैं। लेकिन कभी ना कभी इस फैक्ट को भी जो है ना डिस्कवर किया गया होगा। भाई आगे जाकर के इस फैक्ट को जो है ना स्टेब्लिश किया गया कि हाँ भाई हमारे Electric Current का along with heating and magnetic effect एक केमिकल इफेक्ट भी होता है। Electric Current क्या करता है, केमिकल चेंज भी लेकर के आता है। लेकिन इस फैक्ट को स्टेब्लिश करने के पहले इसको ढूंढा भी गया होगा, इसको you know discover भी किया गया होगा और काफ़ी रिसर्च करी गई होगी। तो यहाँ पे वही हुआ कि 1800 ईयर में एक ब्रिटिश साइंटिस्ट आए थे, केमिस्ट आए थे, जिनका नाम क्या था, विलियम निकलसन था। और उन्होंने क्या करा था, सबसे पहले आप बोल सकते हो कि Electric Current को पास करवाया था एसिडिफाइड वाटर के थ्रू। और फिर इसके बाद में हमारे जो केमिस्ट थे विलियम निकलसन, इसके बाद में उन्होंने क्या अपने ऑब्जर्वेशंस बताए कि भाई जब मैंने एसिडिफाइड वाटर के थ्रू Electric Current को फ्लो करवाया या पास करवाया तो पता है क्या हुआ कि जो दो इलेक्ट्रोड्स हमने एसिडिफाइड वाटर में डुबो करके रखे थे या डिप करके रखे थे, उन दोनों ही इलेक्ट्रोड्स पे बबल्स दिखाई दिए। और वो बबल्स किस चीज़ के थे? Number one oxygen gas and number two hydrogen gas. तो ये ऑब्जर्वेशन था किसका, हमारे ब्रिटिश केमिस्ट विलियम निकलसन का, कि भाई जब एसिडिफाइड वाटर के थ्रू आप क्या करोगे, Electric Current को फ्लो करवाओगे या उसका पैसेज करवाओगे, तो जो दो इलेक्ट्रोड्स आपने उसमें डाल करके रखे हैं ना, उन दोनों ही इलेक्ट्रोड्स पे, सिर्फ एक नहीं दोनों ही इलेक्ट्रोड्स पे बबल्स मिलने वाले हैं, वो भी अलग अलग गैसेस के। पहली गैस होगी ऑक्सीजन और दूसरी होगी हाइड्रोजन। इसके बाद में उन्होंने अपने ऑब्जर्वेशंस को और फर्दर एक्सप्लेन किया कि oxygen gas is formed at the positive electrode या anode which is connected to the positive terminal of the battery. अब ये चीज़ तो हम सबको पता है ना, दो इलेक्ट्रोड्स होते हैं, एक होता है एनोड और दूसरा होता है कैथोड। तो बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से जो इलेक्ट्रोड जुड़ा होता है, अटैच्ड होता है, उसको हम क्या बोलते हैं, एनोड बोलते हैं। और बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल से जो इलेक्ट्रोड जुड़ा होता है उसे हम क्या बोलते हैं, कैथोड बोलते हैं। यही उनकी पहचान होती है। तो विलियम निकलसन ने ये तो बता दिया कि हाँ भाई O2 और H2 gas जो है प्रोड्यूस हुई, लेकिन कहाँ कहाँ हुई है? तो उन्होंने बताया कि एनोड जो कि बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से जुड़ा होता है उस पर ऑक्सीजन गैस बनी है, और सिमिलरली बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल से जुड़ा होने वाला कैथोड जो है उसके ऊपर क्या प्रोड्यूस हुई है, क्या फॉर्म हुआ है, हाइड्रोजन गैस फॉर्म हुए हैं। We have described the chemical effect of electric current on water, or rather we can say acidified water. An electric current can also produce a chemical effect on some other substances such as acids, bases, salts and solutions and certain molten compounds. तो कुल मिलाकर के ये एक्टिविटी भी, मतलब ये आपने जो डेमोन्स्ट्रेशन था, जो एक्सपेरिमेंट था हमारे ब्रिटिश केमिस्ट का, विलियम निकलसन का 1800 ईयर्स में, वो भी आपने देख लिया है। तो कुल मिलाकर के आ, हमारे Electric Current का जो केमिकल इफेक्ट है उसकी शुरुआत कब से हुई है, किसने करी है, वो आपको पता चली गया। अब ऐसा नहीं है कि सिर्फ विलियम निकलसन ने ही जो है ना Electric Current के केमिकल इफेक्ट के ऊपर जो है ना एक्सपेरिमेंट किया था, नहीं, बहुत सारे साइंटिस्ट आए थे, लेकिन आपके सिलेबस में सभी को पढ़ना नहीं है। जिसके बारे में एनसीईआरटी में दिया गया है उसी के बारे में हमने पढ़ लिया है। तो कुल मिलाकर के हमारे Electric Current का जो केमिकल इफेक्ट है, मुझे लग रहा है कि अब आपको कहीं ना कहीं समझ में आ रहा होगा कि भाई Electric Current क्या करता है, केमिकल चेंज लेकर के आता है, केमिकल प्रॉपर्टीज़ जो है ना उसके कारण बदल जाती हैं। अब आप खुद ही सोचो, अच्छा खासा हमारे पास पानी था, एसिडिफाइड वाटर था, है ना, और देखते ही देखते जैसे ही हमने उस एसिडिफाइड वाटर में Electric Current फ्लो करवाया तो जो पानी है वो अपने कॉन्स्टिट्यूएंट एलिमेंट्स में टूट गया। भाई आपके घर में भी तो पानी होता है, नल का पानी होता है, आरओ का पानी होता है, फिल्टर का पानी होता है। क्या कभी आपका पानी यूँ ही टूट जाता है अपने कॉन्स्टिट्यूएंट एलिमेंट्स में कि आपको दिख रहा हो कि हाँ आपके ग्लास में पानी है और आप उसको पीने ही वाले थे, लेकिन अचानक से क्या हुआ, आपको बबल्स बनते हुए दिखाई दिए। बबल्स किसके थे? तो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन गैस के थे, और पूरा का पूरा जो पानी है वो इन दोनों ही अपने कॉन्स्टिट्यूएंट एलिमेंट्स के फॉर्म में क्या हो गया, उड़ गया। क्या कभी ऐसा होता है? नहीं होता है। तो सीधी सी बात है, हमारा जो पानी था वो क्या है, एक कंपाउंड ही है, और वो कंपाउंड अपने कॉन्स्टिट्यूएंट एलिमेंट्स में टूट चुका है, उससे गैसेस बन चुकी हैं। क्यों बनी है? क्योंकि Electric Current ने बनवाया है। कैसे बनवाया? तो बेसिकली डिकम्पोजिशन हुआ है वहाँ पे, उसको तोड़ा गया है, और इस तोड़ने को ही हम क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रोलिसिस बोलते हैं। किसका हुआ है? पानी का हुआ है, इसलिए इलेक्ट्रोलिसिस ऑफ वाटर हम बोल देते हैं। ये क्या है? एक केमिकल चेंज है। वही केमिकल प्रॉपर्टीज ही चेंज हो गई हैं। कहाँ पानी और कहाँ hydrogen and oxygen gases. State भी चेंज हुआ है। भाई पानी तो अपने लिक्विड फॉर्म में था, और जब वो अपने कॉन्स्टिट्यूएंट एलिमेंट्स में टूटा तो आपके पास गैस बन चुकी है दोनों। तो स्टेट में तो चेंज हुआ ही है, ये तो फिजिकल चेंज आप बोल मतलब फिजिकल प्रॉपर्टी में चेंज हुआ है, स्टेट में चेंज। लेकिन इसके अलावा पानी अलग होता है, हाइड्रोजन गैस और ऑक्सीजन गैस की जो प्रॉपर्टीज हैं वो एकदम अलग अलग होती हैं। आई बात समझ में? तो कुल मिलाकर के आप बोल सकते हो कि केमिकल प्रॉपर्टीज चेंज हो जाती है जब भी केमिकल चेंज होता है, और इसीलिए कहीं ना कहीं नया सब्सटेंस बनता है जब भी कोई भी केमिकल रिएक्शन होती है। तो केमिकल रिएक्शन में आप बोल सकते हो कि नया सब्सटेंस बना। क्यों बना? क्योंकि केमिकल रिएक्शन में हुआ क्या, केमिकल चेंज हुआ है, केमिकल प्रॉपर्टीज बदल चुकी हैं। और ये सब किसकी वजह से हो रहा है अभी यहाँ? Electric Current की वजह से। तो Electric Current का क्या होता है, केमिकल इफेक्ट भी होता है। अब जैसे कि हमने केमिकल इफेक्ट को पढ़ा है Electric Current के, किसमें, पानी में, या आप बोल सकते हो कि राधा एसिडिफाइड वाटर में। इसके अलावा Electric Current अपना केमिकल इफेक्ट और कहाँ प्रोड्यूस कर सकता है, कुछ अदर सब्सटेंसेस में भी प्रोड्यूस कर सकता है, फॉर एग्जांपल एसिड्स में, बेस में और सॉल्ट सॉल्यूशंस में, एंड सर्टेन मोल्टन कंपाउंड्स में या पिघले हुए कंपाउंड्स में भी, ठीक है। When an electric current is passed through these liquids या molten compounds, chemical reactions takes place. We called, we call these chemical reactions electrolysis. From this discussion, we conclude that when an electric current flows through a conducting solutions, it causes a chemical reaction या chemical change. तो एसिडिफाइड वाटर तो अलग हो ही गया है। इसके अलावा जब हम बेसिस के, सॉल्ट्स के सोल्यूशन में या मॉल्टन कंपाउंड्स में, पिघले हुए कंपाउंड्स में हम क्या करते हैं, केमिकल या Electric Current को जब हम पास करवाते हैं तो डेफिनेटली केमिकल रिएक्शंस वहाँ पे होती हैं, और इन्हीं केमिकल रिएक्शंस को हम क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रोलाइसिस बोलते हैं उन कंपाउंड्स का। तो सीधी सी बात है, कंक्लूजन यहाँ पे क्या निकलता है कि when an Electric Current एक कंडक्टिंग सोल्यूशन से क्या होता है, फ्लो होता है, केमिकल रिएक्शन होती ही होती है, और इसी केमिकल रिएक्शन को हम क्या बोलते हैं, आप इलेक्ट्रोलाइसिस बोल सकते हो, ठीक है। केमिकल रिएक्शन मतलब क्या, केमिकल चेंज हुआ है। The chemical reactions brought about by an electric current may produce one or more of the following effect. अब जो केमिकल रिएक्शंस हुई हैं हमारे इलेक्ट्रोलाइट्स में Electric Current के दौरान के कारण, may produce one or more of the following effects. अब कुछ इफेक्ट्स आपके सामने आने वाले हैं, इन इफेक्ट्स को ध्यान से देखिएगा। बबल्स ऑफ गैस और गैसेस may be formed on the on the electrodes. भाई सीधी सी बात है ना, अ, जब भी इलेक्ट्रोलाइट में Electric Current का फ्लो होता है तो वहाँ पे आप बोल सकते हो कि केमिकल रिएक्शंस होती हैं, और उन केमिकल रिएक्शंस के ये सारे इफेक्ट्स आपको देखने को मिल सकते हैं। हो सकता है अकेले ये वाला मिले या ये वाला मिले या ये वाला मिले, हो सकता है दो, तीनों में से दो मिल जाए, या ये भी हो सकता है कि तीनों के तीनों मिल जाएं, कुछ भी हो सकता है। तो जब भी इलेक्ट्रोलाइट में Electric Current फ्लो होगा, केमिकल रिएक्शन होगी, और उन केमिकल रिएक्शन से आप बोल सकते हो कि कुछ आपके सामने इफेक्ट्स आ सकते हैं। कौन कौन से? ये वाले। तो बबल्स बन सकते हैं गैसेस के, जैसे कि हमने देखा ही था एसिडिफाइड वाटर से जब हमने Electric Current को फ्लो करवाया था तो इलेक्ट्रोड्स पे गैसेस के बबल्स बने थे ना। पहली आपके पास आई थी हाइड्रोजन गैस और दूसरी आई थी आपके पास ऑक्सीजन गैस। इसके अलावा डिपॉजिट्स ऑफ मेटल में फॉर्म ऑन इलेक्ट्रोड्स। इलेक्ट्रोड्स पे हम बोलते हैं कि कभी-कभी मेटल आकर के भी डिपॉजिट हो जाते हैं, और ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इफेक्ट है, केमिकल इफेक्ट है Electric Current का।
इलेक्ट्रोप्लेटिंग, जैसा कि आपको मैंने इस चैप्टर के इंट्रोडक्शन में समझाया था कि हमारे घरों के जो you know नल होते हैं ना, नलों में आपने देखा होगा कि बहुत ही प्यारी सी शाइन होती है सिल्वर कलर की। कहने को तो जो नल है वो किसके बने हैं, लोहे के बने हैं, है ना। और लोहा हम बोलते हैं कि बहुत दिनों तक शाइन नहीं करता है, ऑब्वियस ही बात है। सबसे पहली बात तो यह है कि लोहे को पेंट करना पड़ता है और जहाँ उसका पेंट निकला वहाँ पे उसमें जंग लग जाती है। तो कुल मिलाकर के हमारे घरों के जो you know नल होते हैं वो किसके बने होते हैं, लोहे के ही बने होते हैं, लेकिन फिर भी वो ब्रिलियंटली शाइन करते हैं। कैसे? क्योंकि उनके ऊपर क्रोमियम की कवरिंग होती है, क्रोमियम की एक you know plating होती है। इसे हम क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रोप्लेटिंग बोलते हैं। तो इलेक्ट्रोप्लेटिंग में होता क्या है बेसिकली कि एक मेटल के ऊपर किसी दूसरे डिजायर्ड मेटल की लेयर या कोटिंग चढ़ाई जाती है। तो यहाँ पे हुआ क्या, इलेक्ट्रोड के ऊपर कभी-कभी मेटल्स भी आकर के डिपॉजिट हो जाते हैं और इसी वजह से इलेक्ट्रोप्लेटिंग पॉसिबल है। कैसे पॉसिबल है ये हम समझेंगे अपने नेक्स्ट सेशन में। अभी मैं आपको सिर्फ इफेक्ट्स बता रही हूँ कि जब भी इलेक्ट्रोलाइट में Electric Current फ्लो होगा तो केमिकल रिएक्शंस होंगी, तो उन केमिकल रिएक्शंस के कौन-कौन से इफेक्ट आपको देखने को मिलेंगे। दो हो गए। तीसरा क्या हो सकता है कि सोल्यूशन का कलर भी चेंज हो सकता है। आई बात समझ में? चलो इसको हम समझते हैं इन दो इमेजेस से। इसमें हुआ क्या कि आपने इस बार बल्ब की जगह जो है, टॉर्च बल्ब की जगह आपने क्या लिया, यहाँ पे एक कंपास लिया है, ठीक है, बैटरी भी ली है आपने, और इन दोनों को ही आपने वायर्स के थ्रू कनेक्ट किया है। किसके साथ? आधे कटे हुए पोटैटो के साथ, ठीक है। आपने कच्चा बॉइल्ड नहीं या ना ही फ्राइड, आपने कच्चा पोटैटो लिया है और पोटैटो को आपने हाफ कट किया है और कट करने के बाद आपने एक हाफ लिया है और उस हाफ में आपने क्या करा है, कुछ इस तरीके से वायर्स आपने फिट कर दिए हैं और फर्दर इन वायर्स को आपने बैटरी और कंपास के साथ क्या करा, फिक्स किया। तो बेसिकली यहाँ पे होने क्या वाला है, ये जो कंपास की जो नीडल है वो क्या करेगी, डिफ्लेक्शन शो करेगी। डिफ्लेक्शन शो क्यों हुआ है? क्योंकि ऑब्वियस सी बात है, ये जो आपने पूरा सर्किट बनाया है ना भाई, इस कंपास के ऊपर जो आपने तार लपेटा हुआ है ना, इस तार में क्या होने वाला है, Electric Current फ्लो होने वाला है। इसका मतलब कि ये जो तार है वो एक टेम्परेरी मैग्नेट की तरह बिहेव करेगा। इसका मतलब क्या कि जो आपने कंपास लिया है उसकी जो आपने नीडल ली है वो नीडल क्या हो चुकी है, किसी दूसरे मैग्नेट की मैग्नेटिक फील्ड में आ चुकी है। तो इसका मतलब क्या, डिफ्लेक्शन तो उसमें होगा ही, है ना। वो अपनी नॉर्मल नॉर्थ साउथ पोजीशन से क्या हो जाएगी, डिफ्लेक्ट हो जाएगी। तो कुल मिलाकर के यहाँ पे इस कंपास की नीडल में डिफ्लेक्शन जो है, जो हो रहा है, उससे हमें ये समझ में आएगा कि भाई इस पूरे आपके सर्किट में Electric Current फ्लो हो रहा है। और Electric Current फ्लो हो तो रहा है, लेकिन किसके थ्रू हो रहा है? ये जो आधा आपने कटा हुआ आ, आपने पोटैटो लिया है ना, इसके थ्रू Electric Current फ्लो हो रहा है। हो तो गया, इसमें नई बात क्या है? नई बात यह है कि इसके एक एंड पर, एक एंड में आप बोल सकते हो कि ग्रीन ग्रीन सा कुछ you know dot या पैच आपको नजर आएगा, ठीक है ना। फिर इसके बाद में ये आपको समझ में आया। दूसरा यहाँ पे क्या हुआ है, यहाँ पे आपने कॉपर सल्फेट सोल्यूशन लिया था, एनोड डाल दिया, कैथोड डाल दिया, बैटरी से कनेक्ट कर दिया, स्विच लगाया हुआ था। चलो हम स्विच को क्या कर देते हैं, दबा भी देते हैं ताकि आपको जो सर्किट है वो पूरा क्या हो जाए, कंप्लीट हो जाए। हम क्या देखेंगे कि धीरे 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 करके जो है ना किसी एक इलेक्ट्रोड पे कॉपर जो है जाकर के जमने लगेगा। भाई आपने तो जो कॉपर सल्फेट सोल्यूशन लिया था वो तो सोल्यूशन था, वो तो इलेक्ट्रोलाइट था, लेकिन धीरे धीरे पता है क्या होगा, एनोड या कैथोड में से किसी एक पे जाकर के कॉपर डिपॉजिट होने लगेगा। ऐसा क्यों हुआ, चलो देखते हैं। These are the some of the chemical effects of electric current. The chemical effect produced by an electric current depends on the nature of the conducting solution through which it is passed and on the nature of the electrodes used for passing the electric current. अब ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसलिए इसको मैंने आप स्पेशली हाईलाइट करा हुआ है। आप भी क्या करोगे, अपने जब भी नोट्स बनाओगे तो उसमें इसको स्टार मार्क कर लेना कि डेफिनेटली Electric Current क्या करता है, केमिकल इफेक्ट्स प्रोड्यूस करता है, लेकिन वो जो केमिकल इफेक्ट्स होते हैं ना आ, वो किस पे डिपेंडेंट होते हैं, जिस कंडक्टिंग सोल्यूशन में या जिस इलेक्ट्रोलाइट में आपने क्या करा है, Electric Current को फ्लो करवाया है, उस इलेक्ट्रोलाइट के नेचर पे डिपेंड करता है वो केमिकल इफेक्ट। इसके अलावा on the nature of the electrodes used for the passing of electric current, और जिन इलेक्ट्रोड्स का आपने यूज किया है करंट को इलेक्ट्रोलाइट तक पहुंचाने के लिए, उस इलेक्ट्रोड्स के नेचर पे भी हम बोलते हैं कि डिपेंडेंट होता है क्या, chemical effect of electric current. तो सीधी सी बात है, कंक्लूजन यहाँ पे क्या निकलता है कि जो इलेक्ट्रोलाइट आपने लिया है और जो इलेक्ट्रोड्स आप यूज कर रहे हो उन दोनों के ही नेचर पे क्या डिपेंड करने वाला है, Electric Current का केमिकल इफेक्ट डिपेंड करने वाला है। For example, bubbles of gases are formed when an electric current is passed through acidified water. जब एसिडिफाइड वाटर हम लेते हैं तो बबल्स बन जाते हैं इलेक्ट्रोड्स पे। इसके अलावा deposit of metal is formed when electric current is passed through copper sulfate solution. अब शुरुआत में आपने क्या लिया था, एसिडिफाइड वाटर लिया था, तो एसिडिफाइड वाटर लेने से हुआ क्या, गैसेस बन गई। तो गैसेस का जो बनना है, है ना, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन गैसेस का जो बनना है वो क्या हुआ, एक केमिकल इफेक्ट हुआ ना। भाई इन केमिकल इफेक्ट्स को मैंने आपको पढ़ाया है ना कि या तो गैसेस के बबल्स बन जाते हैं या इलेक्ट्रोड पे जाके कोई मेटल डिपॉजिट हो जाता है या you know solution का कलर ही चेंज हो जाता है। ये क्या है, ये सभी के सभी आप बोल सकते हो कि Electric Current जब इलेक्ट्रोलाइट में फ्लो होता है तो केमिकल रिएक्शंस होती हैं इलेक्ट्रोलाइट में, तो उन्हीं केमिकल रिएक्शंस के ये क्या है, तीनों केमिकल इफेक्ट्स हैं। तो अगर आप एसिडिफाइड वाटर लेते हो तो क्या होगा, गैसेस के बबल्स बन जाएंगे, हाइड्रोजन एंड O2 gas के बबल्स बन जाएंगे। एसिडिफाइड वाटर की जगह पे अब आप क्या ले लो, कॉपर सल्फेट सोल्यूशन ले लो, तो क्या होगा, एक इलेक्ट्रोड के ऊपर कॉपर मेटल जाकर के डिपॉजिट हो जाएगा। अब कहने को तो आपने जो दोनों इलेक्ट्रोलाइट्स लिए थे वहाँ पे आप कर क्या रहे थे, वहाँ पे आप इलेक्ट्रिसिटी का you know conduction ही करवा रहे थे, लेकिन हुआ क्या, एक केस में एक लिक्विड में आपके पास दो गैसेस बन गई इलेक्ट्रोड्स में, और दूसरे केस में दूसरे लिक्विड में क्या हुआ, मेटल जाकर के डिपॉजिट हो गया किसी एक इलेक्ट्रोड पर। ऐसा क्यों हुआ? यहाँ पे आपको दोनों ही केसेस में दो अलग-अलग केमिकल इफेक्ट्स क्यों दिखाई दिए? क्योंकि दोनों ही केस में फर्क किस में था, इलेक्ट्रोलाइट में था, कंडक्टिंग लिक्विड में था। एक इलेक्ट्रोलाइट आपने लिया था क्या, एसिडिफाइड वाटर, और दूसरा इलेक्ट्रोलाइट आपने कौन सा लिया था, कॉपर सल्फेट सोल्यूशन। तो क्योंकि यहाँ पे दोनों ही इलेक्ट्रोलाइट्स या दोनों ही जो कंडक्टिंग लिक्विड्स हैं वो कैसे थे, अलग-अलग थे, इसीलिए आपको दोनों ही केस में दो अलग-अलग केमिकल इफेक्ट्स देखने को मिले हैं। एक जगह गैसेस के बबल्स बन रहे हैं तो दूसरी जगह पे आप बोल सकते हो कि मेटल जाकर के डिपॉजिट हो रहा है इलेक्ट्रोड के ऊपर। And a change of colour occurs when electric current is passed through a cut potato. अब ये जो हमने पोटैटो वाला लिया था इसमें तो कुछ अलग ही मसला हो गया ना, इसमें कोई मेटल का डिपॉजिशन हुआ ना यहाँ पे कुछ गैसेस बन रही हैं, बल्कि यहाँ पे आपको एक ग्रीन कलर का पैच दिखाई दे रहा है, यहाँ पे कलर चेंज हो गया है। आई बात समझ में? तो कुल मिलाकर के डिपेंड करता है कि आपने कौन से इलेक्ट्रोड्स लिए हैं, कौन सा आपने इलेक्ट्रोलाइट या कंडक्टिंग लिक्विड लिया है, दोनों के ही नेचर के ऊपर केमिकल इफेक्ट जो है Electric Current का वो डिपेंडेंट होता है। कहीं गैसेस बन जाएंगी, कहीं डिपोजिशन हो जाएगा मेटल का इलेक्ट्रोड के ऊपर, कहीं चेंज हो जाएगा कलर में, कुछ भी हो सकता है। चलिए नेक्स्ट क्या है, The fact that a greenish blue spot on potato surface is always formed around the electrode connected to the positive terminal of a battery can be used to identify the positive terminal of a battery which is concealed in a box and whose terminals cannot be seen from outside. तो बेसिकली यहाँ पे हुआ क्या, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि जो आलू है उसको आप, अ, you know आधा कट करो और इसके बाद में वायर्स के थ्रू उसको कनेक्ट करो और वहाँ पे आप एक टॉर्च बल्ब की जगह पे आप एक, अ, you know compass की नीडल ले लो, बैटरी ले लो। तो कुल मिलाकर के अच्छा आपने पोटैटो को जोड़ तो दिया है वायर्स के थ्रू, लेकिन कैसे, बाकायदा यहाँ पे आपने क्या करे हैं, इलेक्ट्रोड्स भी डाले हैं। ये क्या है दोनों, ये इलेक्ट्रोड्स हैं, ऑल्दो ये वायर की तरह ही दिखाई दे रहे हैं कंटेनेशन में, लेकिन ये दोनों हैं क्या, इलेक्ट्रोड्स ही हैं। तो ये जो आपको कलर चेंज दिखाई दिया है, एक greenish bluish you know patch आपको दिखाई दे रहा है, कलर का पैच दिखाई दे रहा है, ये कहाँ दिखाई देगा, वो वाले इलेक्ट्रोड पर जो कि बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से जुड़ा होगा। और बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से देखो ना यहाँ पे लिखा गया है कि greenish blue spot on potato surface is always formed around the electrode connected to the positive terminal of a battery.
ठीक है, वही वाले हम-, हमेशा इलेक्ट्रोड से जो कि बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से जुड़ा होता है, सिर्फ उसी इलेक्ट्रोड के आसपास पोटैटो सरफेस में आपको ग्रीनिश या ब्लू स्पॉट दिखाई देगा। तो वहाँ पे आप आइडेंटिफाई भी कर सकते हो कि भाई आपने जो है ना पोटैटो ले लिया और आपने इसको इलेक्ट्रोड्स के थ्रू क्या कर दिया, कनेक्ट कर दिया। अब आपको नहीं पता कि एनोड कौन सा है, कैथोड कौन सा है, तो आप बस ये देख लेना कि भाई कौन से इलेक्ट्रोड के आसपास पोटैटो सरफेस पे ग्रीनिश या ब्लू स्पॉट आपको दिखाई दे रहा है। ठीक है, तो जैसे ही आपको स्पॉट दिखाई दे जाएगा फिर वहाँ से आप कंक्लूड कर लोगे कि भाई ये एनोड हो सकता है या ये कैथोड हो सकता है, ये एग्जैक्टली हो क्या सकता है। ठीक है, सो, अ, तो बेसिकली वो क्या होगा, एनोड ही होगा ना। बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से अटैच होने वाला जो इलेक्ट्रोड है वो क्या होता है, एनोड ही तो होता है ना। समझाया था ना यहाँ पे हमने, कहाँ गई वो वाली स्टेटमेंट, बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से जो इलेक्ट्रोड जुड़ा होता है उसी को हम क्या बोलते हैं, एनोड। तो आप ये बोल सकते हो कि एनोड के नीचे ही पोटैटो सरफेस पे आपको ग्रीनिश ब्लू स्पॉट दिखाई देगा, पैच दिखाई देगा, कैथोड पे दिखाई नहीं देगा कभी भी। वो जो स्पॉट हुआ है ना, ये स्पॉट हमें क्या बता रहा है कि डेफिनेटली वहाँ पे कोई ना कोई केमिकल रिएक्शन हुई है, कोई ना कोई केमिकल चेंज हुआ है जिसके कारण इफेक्ट आपको देखने को मिला है। इफेक्ट क्या है, वो ग्रीनिश ब्लूइश पैच, उसका कलर। ठीक है, तो वो जो कलरफुल पैच आपके पास आया है वो क्या बता रहा है कि भाई कोई ना कोई केमिकल रिएक्शन हुई है पोटैटो के अंदर। क्यों हुई है, क्योंकि आपने Electric Current उसमें फ्लो करवाया है, तो उस Electric Current के फ्लो होने के कारण कोई ना कोई केमिकल रिएक्शन हुई है, कोई ना कोई केमिकल चेंज हुआ है और उस केमिकल चेंज के कारण ही आपको कोई ना कोई उसका इफेक्ट देखने को मिला है। From the above activity, we conclude that fresh fruits and vegetables conduct electricity to some extent due to the presence of various salt solutions in them. तो हमारे जो फ्रेश फ्रूट्स और वेजिटेबल्स होते हैं वो भी क्या कर सकते हैं, इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करवा सकते हैं टू सम एक्सटेंट। क्यों? क्योंकि उनके पास क्या होते हैं, कुछ सॉल्ट सॉल्यूशंस होते हैं। भाई पोटैटो वाला जो आपने केस लिया उसमें जो नीडल थी कंपास की वो डिफ्लेक्ट हुई ना, क्यों हुई डिफ्लेक्ट? क्योंकि वहाँ पे जो सर्किट है उसमें करंट फ्लो हो रहा था, ऑल्दो वो करंट बहुत ही कम था जिसको कि डिटेक्ट करने के लिए हम टॉर्च बल्ब का यूज़ नहीं कर सकते थे। वीक करंट था, तो वीक करंट को डिटेक्ट करने के लिए हम सबको पता है कि हम एलईडी का यूज़ करते हैं या कंपास, अ, जो नीडल होती है उसका हम यूज़ करते हैं। Some fruits and vegetables also contain acid solutions in them. कौन से वाले? सिट्रस फ्रूट्स, उनके पास तो सिट्रिक एसिड होता है ना। तो कुल मिलाकर के ये कहानी हुई किसकी, हमारी, अ, Electric Current के Chemical Effects की। अब इसके बाद में उनके कुछ एप्लीकेशंस भी हैं, जैसे कि electroplating of metals, purification of metals, production of certain metals from their ores, Production of chemical compounds and decomposition of chemical compounds. ये तो कोई कुछ एप्लीकेशंस हैं हमारे you know उसके Electric Current के Chemical Effects के, और इन एप्लीकेशंस को हम आज नहीं पढ़ेंगे, हम अगले सेशन में ले लेते हैं। हेलो एवरीवन, आज के इस सेशन में हम class 8 science के 14th chapter Chemical Effects of Electric Current का एक और नया टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं, and that is applications of chemical effects of electric current. अभी तक हमने इस चैप्टर में कई सारे टॉपिक्स पढ़ लिए हैं और उन सभी टॉपिक्स को पढ़ करके हमें ये समझ में आया है कि हमारे Electric Current के तीन तीन इफेक्ट्स होते हैं। कौन-कौन से? Heating effect, magnetic effect and chemical effects. अगर मैं बात करूँ हीटिंग इफेक्ट की, तो इसका क्या मतलब हुआ कि जब भी हमारा Electric Current फ्लो होता है तो एक हीट प्रोड्यूस होती है। भाई आपके पास एक सर्किट है और उस सर्किट में आपने एक बल्ब लगा करके रखा हुआ है, तो जैसे ही आपके सर्किट में करंट फ्लो होगा तो वो जो बल्ब है ना, जो सर्किट से जुड़ा हुआ है, वो बल्ब ग्लो करने लगेगा। सवाल ये है कि आखिर ये बल्ब ग्लो क्यों कर रहा है, इससे रोशनी क्यों आ रही है? क्योंकि आपके सर्किट में Electric Current फ्लो हो रहा है। ये करंट कहाँ जा रहा है? ये करंट जा रहा है बल्ब के अंदर। इससे क्या होगा कि बल्ब के अंदर एक हीट प्रोड्यूस हो जाएगी और उसी हीट के कारण बल्ब के अंदर जो दो फिलामेंट्स हैं ना, वो गर्म हो जाएँगे। और जहाँ बल्ब के फिलामेंट्स गर्म हुए, समझ लो वो वहाँ पे क्या करने लगेंगे, ग्लो करने लगेंगे। इसका मतलब क्या कि पूरा का पूरा हमारा वो जो बल्ब है ना, वो ग्लो करने लगेगा, उससे रोशनी आने लगेगी। तो सीधी सी बात है, यहाँ पे हमने क्या सीखा कि Electric Current का एक हीटिंग इफेक्ट भी होता है कि जब Electric Current फ्लो होता है तो एक हीट प्रोड्यूस हो जाती है। इसके अलावा अगर एक वायर में Electric Current फ्लो हो रहा है तो टेम्पररी बेसिस पे वो जो करंट कैरिंग वायर है वो एक मैग्नेट की तरह बिहेव करेगा। अब हम सबको पता है कि मैग्नेट की क्या होती है, एक मैग्नेटिक फील्ड भी होती है। तो ये एक्सपेरिमेंट हमने ऑलरेडी किया हुआ है कि एक करंट कैरिंग वायर के पास हम क्या करेंगे, एक कंपास लेकर के आएँगे, वही वाला कंपास जो कि हम नेविगेशन के लिए यूज़ करते हैं। तो जैसे ही हम कंपास लेकर के आएँगे करंट कैरिंग वायर के पास, कंपास के अंदर जो उसकी नीडल होगी ना, वो अपनी नॉर्मल पोजीशन से, नॉर्मल पोजीशन क्या होती है कंपास की नीडल की, नॉर्थ साउथ, तो वो अपने नॉर्मल पोजीशन से क्या करने लगेगी, ऐसे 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 डिफ्लेक्ट करने लगेगी। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि कंपास की जो नीडल है ना, वो खुद क्या है, एक छोटा सा मैग्नेट है। अब जब हम एक मैग्नेट को किसी दूसरे मैग्नेट की मैग्नेटिक फील्ड में लेकर के आते हैं तो डेफिनेटली दोनों ही मैग्नेट्स के बीच में या तो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लगेगा या फोर्स ऑफ रिपल्शन लगेगा, यानी कि कुछ ना कुछ मैग्नेटिक फोर्स तो लगने ही वाला है। और एग्जैक्टली यही होता है कि जब हम कंपास की नीडल को एक करंट कैरिंग वायर के पास लेकर के आते हैं तो वो अपनी जगह से डिफ्लेक्ट करने लगती है। क्यों? क्योंकि वो जो करंट कैरिंग वायर है ना, वो क्या बन चुका है, कुछ देर के लिए एक मैग्नेट बन चुका है। और हम कंपास को कहाँ लेकर के आए हैं, उसकी नीडल को कहाँ लेकर के आए हैं, उस मैग्नेट की मैग्नेटिक फील्ड में लेकर के आए हैं, जिसके कारण नीडल के ऊपर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन या फोर्स ऑफ रिपल्शन कुछ ना कुछ तो लग ही जाता है। ठीक है, तो इस एक्सपेरिमेंट से हमें क्या समझ में आया कि डेफिनेटली Electric Current का क्या होता है, एक मैग्नेटिक इफेक्ट भी होता है। इसके अलावा हमने प्रीवियस सेशन में बात करी थी कि Electric current का केमिकल इफेक्ट्स भी होते हैं। कैसे? तो देखो, इस चैप्टर में हमने Electric Current को फ्लो तो करवाया है, लेकिन किसके थ्रू करवाया है? लिक्विड्स के थ्रू। वो वाले लिक्विड्स जो कि Electric Current के का जो फ्लो है उसको अलाउ कर देते हैं अपने थ्रू, उन्हें हम क्या बोलते हैं? इलेक्ट्रोलाइट्स बोलते हैं, है ना, जो कि गुड कंडक्टर्स होते हैं इलेक्ट्रिसिटी के, उन लिक्विड्स को हम बोलते हैं इलेक्ट्रोलाइट्स। तो इस पूरे चैप्टर में हमने Electric Current तो फ्लो को फ्लो करवाया है, लेकिन किसके थ्रू? इलेक्ट्रोलाइट्स के थ्रू। तो जब भी इलेक्ट, अ, कोई Electric Current इलेक्ट्रोलाइट के थ्रू फ्लो होता है ना, तो उस इलेक्ट्रोलाइट में कुछ चेंजेस आने लगते हैं। कैसे? या तो लिक्विड का कलर चेंज हो जाएगा, या किसी इलेक्ट्रोड के ऊपर मेटल आकर के डिपॉजिट होने लगेगा, या हम बोलेंगे कि पूरे के पूरे you know electrolytic cell में गैसेस इवॉल्व होने लगेंगी। तो जब भी Electric Current फ्लो होता है किसी लिक्विड या किसी इलेक्ट्रोलाइट के थ्रू, कुछ ना कुछ चेंजेस आपको देखने को मिलते हैं। कलर चेंज हो जाएगा, मेटल का डिपोजिशन हो जाएगा इलेक्ट्रोड के ऊपर, गैसेस जो है ना बनने लगेंगी। ये चेंजेस क्यों हो रहे हैं? ये चेंजेस इसलिए हो रहे हैं क्योंकि हमारा जो Electric Current है ना, जब वो इलेक्ट्रोलाइट के थ्रू फ्लो होता है तो उसमें केमिकल रिएक्शंस लेकर के आता है। क्या आप इस चीज़ को समझे कि जब करंट इलेक्ट्रोलाइट के थ्रू फ्लो होता है तो उस इलेक्ट्रोलाइट में केमिकल रिएक्शंस होती हैं और उन्हीं केमिकल रिएक्शंस के कारण आपको चेंजेस दिखाई देते हैं। तो उन चेंजेस को देख करके आप क्या बोलते हो कि ये इफेक्ट है किसका? Electric Current का। भाई अगर इलेक्ट्रोलाइट में Electric Current फ्लो होता ही नहीं तो वो चेंजेस भी आपको देखने को नहीं मिलते हैं। वो चेंजेस आपको देखने को मिल रहे हैं, इसीलिए आप बोल रहे हो क्या कि ये इफेक्ट है। किस चीज़ का इफेक्ट है? Electric Current का इफेक्ट है। और क्योंकि वो चेंजेस क्यों हुए हैं? क्योंकि केमिकल रिएक्शंस हुई हैं, इसीलिए हम क्या बोलते हैं Electric Current के इफेक्ट्स को? Chemical effects of electric current. आई बात समझ में? तो ये पूरी कहानी हमने पढ़ी थी अपने प्रीवियस सेशन में, और आज के इस सेशन में हम इन्हीं केमिकल इफेक्ट्स के कुछ एप्लीकेशंस देखने वाले हैं और काफ़ी इंटरेस्टिंग होते हैं ये एप्लीकेशंस। तो एक काम करते हैं, जल्दी से आज के हमारे सेशन को स्टार्ट कर लेते हैं। So this is Vibhuti Khare, welcome to Magnet Brains, जहाँ पे आपको सभी चैप्टर्स के वीडियो लेक्चर्स मिलते हैं बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। यानी कि Magnet Brains में आपको दो चैप्टर्स पढ़ने के बाद किसी भी तरह का पेमेंट करने की या पैकेज परचेज करने की रिक्वायरमेंट बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि Magnet Brains आप सब तक पहुँचा रहा है क्वालिटी एजुकेशन बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। तो इसी अच्छी बात से हम स्टार्ट कर लेते हैं आज का हमारा ये सेशन। और इस सेशन में हम एप्लीकेशंस तो पढ़ने ही वाले हैं, एक नया टॉपिक तो पढ़ने ही वाले हैं, लेकिन मैं आपको बता दूं कि ये टॉपिक हमारे चैप्टर का एक लास्ट टॉपिक भी है। यानी कि इस टॉपिक को पढ़ने के बाद ऑलमोस्ट हमारा पूरा का पूरा चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। ऑलमोस्ट क्यों बोला है? क्योंकि अभी इस चैप्टर के एक्सरसाइज क्वेश्चंस और एक्टिविटीज़ को डिस्कस करना बचा है, तो जो कि हम अपने नेक्स्ट सेशन में कवर करेंगे। ठीक है, तो फटाफट से इस टॉपिक को हम जल्दी से you know cover कर लेते हैं और अपने चैप्टर को फिनिश करते हैं। तो देखो, आज के सेशन में हमें ये पांच एप्लीकेशंस पढ़नी है। ये एप्लीकेशंस किस चीज़ के हैं? Chemical effects of electric current के ही हैं। पहली हम बात करेंगे इलेक्ट्रोप्लेटिंग ऑफ मेटल्स की, इसके बाद में हम बात करेंगे मेटल्स के प्योरिफिकेशन की। थर्ड एप्लीकेशन है production of certain metals from their owns. Fourth है प्रोडक्शन ऑफ केमिकल कंपाउंड्स और फिफ्थ एप्लीकेशन है डिकम्पोजिशन ऑफ केमिकल कंपाउंड्स। एक एक करके सभी एप्लीकेशंस को हम देखते जाते हैं, डिस्कस करते जाते हैं। फर्स्ट जो हम एप्लीकेशन डिस्कस कर रहे हैं वो है इलेक्ट्रोप्लेटिंग। ठीक है, इलेक्ट्रोप्लेटिंग के बारे में ऑलरेडी मैंने जो है ना आपको इस चैप्टर के इंट्रोडक्शन वाले सेशन में मैंने आपको थोड़ा सा बताया था कि हमारे घरों में जो नल लगे होते हैं, कहने को तो वो किसके होते हैं, लोहे के होते हैं या स्टील वगैरह के होते हैं, लेकिन फिर भी उनके ऊपर एक बहुत ही बढ़िया सी चमक होती है, एक शाइन होती है। वो शाइन क्यों है? क्योंकि वो जो आपके नल है ना, उनके ऊपर क्या की गई है, इलेक्ट्रोप्लेटिंग की गई है, उनके ऊपर क्रोमियम की एक कवरिंग होती है। तो कहने को तो वो लोहे के ही बने हैं या स्टील के बने, लेकिन उनके ऊपर किसी दूसरे एलिमेंट की कोटिंग होती है। दूसरा एलिमेंट कौन सा है, क्रोमियम है। तो क्रोमियम की कवरिंग और कोटिंग के कारण ही वो नल जो है ना बहुत ही अट्रैक्टिव, सुंदर, शाइनी दिखते हैं। प्लस उनकी जो लाइफ है, है ना, वो भी थोड़ी सी इंप्रूव हो जाती है। क्यों? जंग नहीं लगती है ना। क्रोमियम की प्लेटिंग कर दो अगर नलों के ऊपर तो उनमें इतनी आसानी से जंग नहीं लगती है। भाई हम सबको पता है कि जो लोहा है या जो लोहे से बनी हुई चीज़ें हैं, अगर मैं स्टील की बात भी करूँ तो स्टील में हम बोलते हैं कि 98% तो लोहा ही होता है ना, बाकी 2% 1.5% कार्बन और दूसरे एलिमेंट्स होते हैं। तो चाहे वो लोहा हो चाहे वो स्टील हो, जंग इन दोनों में ही लग सकती है। जंग कैसे लगती है भाई? मॉइस्चर के कांटेक्ट में आने में, है ना। तो लोह, आप बोल सकते हो कि नलों का तो काम ही होता है पानी के कांटेक्ट में पूरे टाइम रहना, लेकिन फिर भी उनमें आसानी से जंग क्यों नहीं लगती है? क्योंकि क्रोमियम की हमने कवरिंग चढ़ा करके उस पर रखी हुई है। तो देखो वो जो, हाँ, तो हमारे जो शाइनी टैप्स जो होते हैं ना, वो किसके एग्जाम्पल हैं? वो इलेक्ट्रोप्लेटिंग के ही एग्जाम्पल्स हैं। अब देखो प्रॉपर, प्रॉपरली इस पूरे प्रोसेस में होता क्या है। The process of depositing a thin layer of a desired metal over another metal with the help of electric current is called electroplating. ठीक है ना। प्लेटिंग से मतलब आप क्या समझते हो? प्लेटिंग का मतलब यह है कि आप एक मेटल के ऊपर, एक मेटल के ऊपर आप किसी दूसरे डिजायर्ड मेटल की क्या कर रहे हो, थिन लेयर चढ़ा रहे हो। आई बात समझ में? प्लेटिंग का मतलब क्या है कि आपके पास एक मेटल है और उस मेटल के ऊपर आप किसी दूसरे डिजायर्ड मेटल की एक पतली सी लेयर चढ़ा रहे हो, कवर कर रहे हो उसको। और ये कवरिंग कैसे पॉसिबल है, ये प्लेटिंग कैसे पॉसिबल है? क्योंकि Electric Current है आपके हाथ में। एक मेटल के ऊपर जो आप दूसरे डिजायर्ड मेटल की थिन लेयर चढ़ा रहे हो ना, तो वो किसकी वजह से चढ़ा पा रहे हो? वो आप Electric Current की मदद से ही कर पा रहे हो। तो इसीलिए इस पूरी प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रोप्लेटिंग। ये प्लेटिंग तो हो रही है एक मेटल के ऊपर दूसरे मेटल की, लेकिन वो प्लेटिंग कैसे हो पा रही है? Electric Current के कारण। इसीलिए पूरा नाम क्या पड़ गया है, इलेक्ट्रोप्लेटिंग। इतना क्लियर है? चलो, The purpose of electroplating is to is to protect the metal objects from the corrosion या rusting, to make the metal objects look more attractive. ठीक है, दो पर्पस होते हैं इलेक्ट्रोप्लेटिंग के। पहला पर्पस तो यही है कि लाइफ जो है ना मेटल की बढ़ाना, यानी कि उसमें किसी भी तरह की रस्टिंग या कोरोजन से उसको बचाना। दूसरा पर्पस क्या होता है इलेक्ट्रोप्लेटिंग का कि मेटल ऑब्जेक्ट को थोड़ा सा you know attractive बनाना, सुंदर बनाना। अगर नल जो है ना हमारे सामने, सपोज आप गए हो शॉप पे कि हाँ आज जो है ना हम अपने बाथरूम को रिनोवेट करेंगे, सुंदर सुंदर से you know नल लगवाएंगे, तो आप गए हो शॉप, शॉप पे, है ना, और आपके सामने उनने दो तीन टैप्स जो है ना रख दिए हैं, उसमें से एक ऐसा है जो बहुत ही बढ़िया शाइन कर रहा है और बाकी के जो ऐसे हैं वो ज़्यादा शाइन नहीं कर रहे हैं, बहुत ही एकदम बेकार दिख रहे हैं देखने में। तो आप क्या करोगे? ऑब्वियस सी बात है जिसमें शाइन होगी आप वही वाले नल को लेकर के आओगे ना, क्योंकि वो दिखने में अच्छा लग रहा है। तो इलेक्ट्रोप्लेटिंग के दो पर्पस होते हैं कि मेटल की लाइफ बढ़ाना, उसको किसी भी तरह के कोरोजन से बचाना, रस्टिंग से बचाना, इसके अलावा उसको और अट्रैक्टिव बनाना दिखने में। क्लियर है? तो पर्पस आपको समझ में आ गया। इलेक्ट्रोप्लेटिंग में आप बोल सकते हो कि होता क्या है वो आपको समझ में आ गया, क्यों नाम पड़ा है पूरा इलेक्ट्रोप्लेटिंग वो भी मैंने आपको बता दिया। अब ज़रा हम इसकी you know, a, process जो है इसकी पूरी जो प्रोसीजर है इलेक्ट्रोप्लेटिंग का उस पर थोड़ा सा हम फोकस करते हैं, क्योंकि असली दम कहाँ है? असली दम है इलेक्ट्रोप्लेटिंग की प्रोसीजर में ही, जो आपको पता होना चाहिए। The metal object on which electroplating is to be done is made the negative electrode या cathode. It is connected to the negative terminal of the battery. जिस मेटल के ऊपर आप किसी दूसरे डिजायर्ड मेटल की क्या करना चाहते हो, कवरिंग चढ़ाना चाहते हो, उस मेटल को हम क्या करते हैं, नेगेटिव इलेक्ट्रोड यानी कि कैथोड बना देते हैं। भाई सीधी सी बात है, जो हम इलेक्ट्रोप्लेटिंग समझने वाले हैं ना वो कैसे होती है, वो Electric Current के हेल्प से ही होती है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, दो इलेक्ट्रोड्स लेंगे, एक लेंगे एनोड और दूसरा लेंगे कैथोड। हम सबको पता है कि एनोड को हम बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से जोड़ते हैं और जो कैथोड है उसको हम बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल से जोड़ते हैं। तो एनोड हम बोलते हैं कि ऑब्वियसली अगर आप उसको बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से जोड़ रहे हो तो वो क्या होता है, पॉजिटिवली चार्ज इलेक्ट्रोड होता है। सिमिलरली कैथोड को अगर आप बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल से जोड़ रहे हो तो वो कैथोड क्या होगा, नेगेटिवली चार्ज इलेक्ट्रोड होगा, है ना। इतना तो हम सबको अभी तक समझ में आ ही गया है, पढ़ाया मैंने आपको। अब यहाँ पे बोला जा रहा है कि जब हमें इलेक्ट्रोप्लेटिंग करनी होती है तो इसके लिए हमें वो वाला मेटल जिसके ऊपर हम चाहते हैं कि भाई you know वो अच्छा दिखे, उसकी लाइफ थोड़ी सी बढ़ जाए, कोरोजन उसमें ना हो, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, उसके ऊपर कवरिंग चढ़ाएंगे। तो जिस मेटल के ऊपर आपको कवरिंग चढ़ानी होती है उस मेटल को आप क्या बना देते हो, कैथोड बना देते हो, यानी कि नेगेटिव इलेक्ट्रोड बना देते हो। इसका ऑपोजिट क्या होगा कि metal whose layer is to be deposited, जो डिजायर्ड मेटल है, है ना, जिसकी आप चाह रहे हो कि हाँ भाई इस वाले मेटल की कोटिंग इस वाले बेचारे मेटल के ऊपर चढ़ जाए, तो उस डिजायर्ड मेटल को आप क्या करते हो, पॉजिटिव इलेक्ट्रोड यानी कि एनोड बना देते हो। It is connected to the positive terminal of the battery. तो आप ये समझ लो कि जो हमारा डिजायर्ड मेटल है ना, जिसको कि हम पसंद कर रहे हैं, जिसको कि हम चाहते हैं कि हाँ भाई इसकी कोटिंग उसमें आ जाए, तो वो क्या है, एक पॉजिटिव मेटल है।
भाई आपको ये याद रखना पड़ेगा ना कि कौन से मेटल को आप क्या बना रहे हो, कैथोड बना रहे हो किसको, एनोड बना रहे हो किसको। तो कैसे याद रखोगे कि डिजायर्ड मेटल जिसकी कि हम कोटिंग चढ़ाना चाह रहे हैं वो क्या है, एक पॉजिटिव मेटल है, तो उसको हम क्या करेंगे, एक पॉजिटिव इलेक्ट्रोड बनाएंगे, यानी कि उसको हम एनोड बनाएंगे। और वो वाला मेटल जिसके ऊपर कोटिंग कराने की ज़रूरत है वो क्या है, एक नेगेटिव मेटल है, तो उसको हम नेगेटिव इलेक्ट्रोड यानी कि कैथोड बना देंगे। अब याद रहेगा ना। चलो, अब water soluble salt of the metal to be deposited is taken as the electrolyte. ये पूरा जो सेटअप है ना वो आप बोल सकते हो कि इलेक्ट्रोलाइटिक सेल में ही होता है। इलेक्ट्रोप्लेटिंग हम बोलते हैं कि उसके लिए अज-, अ, अलग से जो ना कोई आपको अपैरेटस लेकर के नहीं आना पड़ता है, जो आपकी अभी तक इलेक्ट्रोलाइटिक सेल चल रही है ना उसी में इलेक्ट्रोप्लेटिंग हो जाती है। कैसे? तो एनोड और कैथोड का इंतजाम तो हो चुका है। अब हम बात करते हैं इलेक्ट्रोलाइट की। तो इलेक्ट्रोलाइट कैसे बनेगा? तो जिस मेटल को आप डिपॉजिट करवाना चाह रहे हो ना उसी मेटल का हम बोलते हैं कि एक वाटर सोल्यूबल सॉल्ट ले लेंगे, ठीक है ना, और उसी को हम क्या बना लेंगे, इलेक्ट्रोलाइट बना लेंगे। फॉर एग्जाम्पल अगर हम चाह रहे हैं कि कॉपर की प्लेटिंग हो जाए, हमारे पास लोहा है, मान के चलो अभी हमारे पास लोहा है, उस लोहे पे हम चाहते हैं कि कॉपर की प्लेटिंग हो जाए, तो लोहे को हम क्या करेंगे, लोहे को हम बना देंगे क्या, कैथोड। कॉपर को हम बना देंगे क्या, एनोड। और इलेक्ट्रोलाइट क्या लेंगे, उसी कॉपर का एक वाटर सोल्यूबल सॉल्ट ले लेंगे। For example copper sulphate. Copper sulphate क्या है, सॉल्ट है कॉपर का, और जो कि पानी में सोल्यूबल भी होता है। याद करो मैंने आपको बताया था कि कॉपर सल्फेट सोल्यूशन का कलर क्या होता है, ब्लू कलर का होता है ना। वो खुद ही जो कॉपर सल्फेट है वो क्या है, एक सॉल्ट ही तो है, तो क्रिस्टलाइन ब्लू कलर का सॉलिड होता है, है ना। और जब उसको हम पानी में डिसॉल्व करते हैं तो वो अच्छी तरीके से मिल जाता है, सॉल्युबल होता है पानी में, और ब्लू कलर का पानी बन जाता है आपके पास। इतना क्लियर है? चलिए, the electrolyte contains the metal to be deposited in the form of soluble salt, bracket बंद, ठीक है। आगे बढ़ जाते हैं अब हम। Electroplate a key made of iron metal with a thin layer of copper metal. Any other object made of iron can also be used in the place of key. और इसके अलावा हम बोलते हैं कि एक की वगैरह भी हम ले लेते हैं, ठीक है ना। फिर इसके बाद में for electroplating an iron object with copper metal. अच्छा, अब जैसा कि मैं आपको एग्जांपल दे ही रही थी कि हमारे पास क्या है, एक आयरन का लोहे का ऑब्जेक्ट है जिसके ऊपर हम कॉपर की कोटिंग करवाना चाह रहे हैं, कॉपर प्लेटिंग करवाना चाह रहे हैं, यानी कि हम ये चाह रहे हैं कि आयरन ऑब्जेक्ट के ऊपर कॉपर मेटल का क्या हो जाए, थोड़ा सा यू नो डिपोजिशन हो जाए, उसका कवर आ जाए, ठीक है। तो इसके लिए सेटअप देख लो क्या है हमारे पास। लोहे की हमें कोई चीज़ चाहिए है तो लोहे की चीज़ हम क्या ले सकते हैं, चाबी ले लेते हैं, एक की ले लेते हैं, की हमने यहाँ पे ले ली है। इसके अलावा जैसे कि मैंने आपको बताया कि इस लोहे की चीज़ के ऊपर, लोहे की चीज़ क्या है, की है ना, तो इसको हम क्या बनाने वाले हैं, नेगेटिव इलेक्ट्रोड। नेगेटिव इलेक्ट्रोड मतलब क्या, इसे हम बनाएंगे कैथोड। सिमिलरली आप इसके ऊपर कॉपर की कोटिंग करवाना चाहते हो तो कॉपर का आप यहाँ पे क्या करने वाले हो, आप एनोड बनवाने वाले हो, ठीक है। तो आप बोल सकते हो कि जो की है ना, इसको आपने बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल से जोड़ दिया। भाई सीधी सी बात है, वो इलेक्ट्रोड जो कि बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल से जुड़ा होता है उसको हम क्या बोलते हैं, कैथोड ही तो बोलते हैं। अब अगर आपको चाबी को, लोहे के सामान को कैथोड बनाना है तो इसके लिए आप क्या करोगे, उसको आप वायर के थ्रू बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल से उसको जोड़ दोगे। सिमिलरली आप दूसरी तरफ क्या लोगे, कॉपर की एक रॉड ले लोगे। कॉपर की ही प्लेटिंग आप करवाना चाहते हो तो कॉपर आपके लिए क्या हो गया, एक डिजायर्ड मेटल। तो डिजायर्ड मेटल क्या होगा, पॉजिटिव होगा। तो इसको हम क्या करेंगे, वायर के थ्रू कॉपर की रॉड को बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से जोड़ देंगे तो वो क्या बन जाएगा, पॉजिटिवली चार्ज इलेक्ट्रोड यानी कि एनोड, ठीक है। तो यहाँ पे आपके पास कैथोड भी आ गया है और आपके पास यहाँ पे एनोड भी आ गया है। इतना क्लियर है? तो ये पूरा सेटअप है। The iron object is made negative electrode, जैसे कि मैंने आपको बताया। This means that the iron object is connected to the negative terminal of the battery. अगर कैथोड बनाना ही है आयरन ऑब्जेक्ट को तो बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल से जोड़ दो, क्या बड़ी बात है। तो कॉपर प्लेट, कॉपर मैं रॉड बोल रही हूँ, आप प्लेट भी ले सकते हो, कुछ भी ले सकते हो। कॉपर प्लेट जो है उसको पॉजिटिव इलेक्ट्रोड बनाने के लिए हम क्या करेंगे, उसको बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से जोड़ देंगे। अब जैसे कि मैंने आपको बताया था कि आ, अगर आपको इलेक्ट्रोप्लेटिंग करवानी है तो आपको कोई ना कोई इलेक्ट्रोलाइट भी तो चाहिए है ना। तो इलेक्ट्रोलाइट आप क्या करोगे, जिस मेटल का डिपोजिशन आप करवाना चाहते हो दूसरे मेटल के ऊपर, उसी मेटल का आप एक सॉल्युबल सॉल्ट ले लोगे, एक सॉल्ट ले लोगे जो कि क्या होगा, वाटर सॉल्युबल होगा। तो क्योंकि यहाँ पे हमारे पास किस मेटल को हम डिपॉजिट करवाना चाहते हैं, कॉपर, तो कॉपर का हम क्या करेंगे, वाटर सोल्यूबल सॉल्ट लेंगे। क्या होगा वाटर सोल्यूबल सॉल्ट, वही वाला कॉपर सल्फेट। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, कॉपर सल्फेट सोल्यूशन ले लेंगे। Is taken as electrolyte, it contains copper metal in dissolve form as copper ion. तो ऑब्वियस सी बात है, कॉपर सल्फेट सोल्यूशन जो आपके पास आया, सोल्यूशन हम क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि आपने कॉपर सल्फेट को पानी में डाल दिया है। ऐसा नहीं है कि आपने बस जो है ना अपने इलेक्ट्रोलिटिक सेल में, बीकर में, वेसल में बस जो है ना कॉपर सल्फेट का पाउडर या जो उसके जो क्रिस्टलाइन सॉलिड्स हैं वो बस डाल दिए, नहीं, प्रॉपरली आपने उनको पानी में मिक्स किया है, डिसॉल्व किया है, इसीलिए आपके पास कॉपर सल्फेट सोल्यूशन आया। और इस कॉपर सल्फेट सोल्यूशन में डेफिनेटली क्या है, कॉपर आयंस हैं, ठीक है ना। तो इट कंटेन्स क्या, कॉपर सल्फेट सोल्यूशन के पास कॉपर मेटल होता है, किसके फॉर्म में, तो कॉपर आयंस के फॉर्म में।
ठीक है, चलो भाई, कॉपर सल्फेट क्या, सी यू एस ओ फोर ना, तो इस कॉपर सल्फेट सोल्यूशन में कॉपर मेटल है कि नहीं? हाँ बिल्कुल है। कैसे है? कॉपर आयंस के फॉर्म में है, कॉपर आयंस के फॉर्म में। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। The process of electroplating of copper on an iron key can be explained as follows. अब प्रॉपर प्रोसीजर देख लो। The copper sulfate solution taken as electrolyte has copper metal in the dissolved form. सही बात है। In fact, the copper sulfate solution consists of free positively charged copper ions and negatively charged sulfate ions. When electric current is passed through copper sulfate solution, then the following changes takes place. तो ऑब्वियसली बात है, जो आपने कॉपर सल्फेट सोल्यूशन लिया, जैसे कि मैंने आपको बताया, वो कॉपर सल्फेट सोल्यूशन है क्या? कॉपर का ही तो एक वाटर सोल्यूबल सॉल्ट है ना, यानी कि उस सॉल्ट में क्या होने वाला है या उस सोल्यूशन में क्या होने वाला है, कॉपर मेटल होगा। कैसे होगा? तो अपने आयंस के फॉर्म में होगा, जैसे कि मैंने बताया कि क्या सिर्फ, अच्छा तो ये बताओ कि जो कॉपर सल्फेट सोल्यूशन आया है हमारे पास, क्या उसमें सिर्फ कॉपर के ही आयंस होंगे? नहीं, उसमें सल्फेट के भी तो आयंस होंगे ना, उसमें सल्फेट के भी आयंस होंगे। तो होगा क्या, जैसे ही आप कॉपर सल्फेट को उसके यू नो क्रिस्टलाइन, अ, सॉलिड वगैरह को आप पानी में डालोगे, तो जैसे ही पानी में जाएँगे तो, अ, जो पूरा का पूरा सॉल्ट है ना वो अपने आयंस में डिसएसोसिएट होने लगेगा। अभी आपके पास क्या था, एक सॉल्ट था कॉपर सल्फेट, जैसे आप इसको पानी में डालोगे तो हो सकता है कि पानी में जाते साथ ही क्या हो, ये अपने आयंस में टूटना या डिसएसोसिएट होना शुरू कर दे। यानी कि अब आपके पास जो सोल्यूशन आया कॉपर सल्फेट सोल्यूशन, उसमें कॉपर आयंस हैं, सल्फेट आयंस हैं। अब क्या होने वाला है, ऐसे ही इलेक्ट्रोलाइट में हम Electric Current फ्लो करवाने वाले हैं। तो जब हम electro current, Electric Current flow करवाएँगे तो क्या होगा, ये वाले चेंजेस होंगे। The dissolved copper metal present in the copper sulfate solution as positively charged copper ions get attracted to the negative terminal, uh, so, sorry, to the negatively charged electrode that is iron key. अब हुआ क्या, इस पूरे सेटअप को आप फिर से देखिए। यहाँ पे हमने करा क्या था, चाबी को, लोहे की चाबी को, अब मैं बार-बार की बोलूँगी या चाबी बोलूँगी तो ये अंडरस्टूड रहेगा कि वो किसकी बनी है, लोहे की बनी है, ठीक है। तो चाहो तो यहाँ पे मैं लिख भी देती हूँ, तो आप कोई डाउट मत रखना, ठीक है। हम, हमारे पास ये जो चाबी थी इसको हमें कैथोड बनाना था, इसे हमें नेगेटिवली चार्ज्ड इलेक्ट्रोड बनाना था, तो इसलिए हमने क्या करा था, इसको हमने वायर के थ्रू बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल से जोड़ दिया था। बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल से जोड़ने से हुआ क्या कि अब ये जो चाबी है ना, इसके ऊपर ये क्या बन चुकी है, बेसिकली ये नेगेटिवली चार्ज्ड बन चुकी है। ये चाबी क्या बन चुकी है, नेगेटिवली चार्ज्ड कैथोड या इलेक्ट्रोड बन चुकी है। सिमिलरली आपने यहाँ पे जो कॉपर की प्लेट ली थी, इसको आपने, अ, पॉजिटिव इलेक्ट्रोड बनाने के लिए वायर से बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से जोड़ा था। तो ऑब्वियस सी बात है, ये जो कॉपर की प्लेट होगी ये क्या बन चुकी है, ये बन चुकी है पॉजिटिवली चार्ज्ड। तो चाबी है नेगेटिवली चार्ज्ड और प्लेट है, कॉपर की प्लेट है क्या, पॉजिटिवली चार्ज। अब जैसे कि मैंने आपको बताया कि एज एन इलेक्ट्रोलाइट आपने क्या लिया है, कॉपर सल्फेट लिया है। जैसे ही आप कॉपर सल्फेट को, भाई आप किसी भी नमक को पानी में डालते हो तो पानी में जाने के बाद वो डिसॉल्व हो जाता है ना। नमक आपके पास जो खाने वाला नमक होता है उसको पानी में डाल करके देखो, पहले भी हमने किया ये वाला एक्सपेरिमेंट, नमक आसानी से जाकर के पूरे पानी में घुल जाएगा। ऐसा ही यही हो रहा है, बस फर्क क्या है कि यहाँ पे हमारे पास कॉमन सॉल्ट नहीं है, यहाँ पे हमारे पास कॉपर सल्फेट है। तो जैसे ही हम कॉपर सल्फेट सॉल्ट को पानी में डालेंगे वो घुल जाएगा, यानी कि अपने आयंस में टूट जाएगा। कॉपर सल्फेट आयंस आ जाएंगे, सॉरी कॉपर के आयंस आ जाएंगे और सल्फेट आयंस आ जाएंगे, ठीक है। अब क्या होगा, जैसे ही हम Electric Current फ्लो करवाएंगे इस कॉपर सल्फेट या सोल्यूशन के थ्रू या इलेक्ट्रोलाइट के थ्रू, आयंस जो है वो क्या करने लगेंगे, मूव करने लगेंगे। कैसे? अब इस सोल्यूशन में, इस सोल्यूशन में आप बोल सकते हो कि कॉपर आयंस हैं, फ्री कॉपर आयंस हैं। फ्री क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि ये मूव कर सकते हैं। भाई सीधी सी बात है, जब कोई चीज जुड़ी होती है ना किसी दूसरी या तीसरी चीज से, तो हम बोलते हैं कि वो कैसी है, बॉन्डेड है, वो मूव नहीं कर सकती है। लेकिन इस कॉपर सल्फेट सोल्यूशन में जो कॉपर के आयंस हैं और जो सल्फेट के आयंस हैं ना, वो किसी से जुड़े हुए नहीं है, वो खुले हैं, वो फ्री हैं, वो आसानी से जो है ना फ्रीली मूव कर सकते हैं। क्योंकि ऑब्वियस सी बात है, कॉपर सल्फेट अपने पानी में जाने के बाद में क्या हो गया है, अपने आयंस में टूट गया है। तो ये जो टूटे हुए आयंस है ना, they are free to move. तो होगा क्या कि जैसे Electric Current फ्लो होगा, कॉपर के जो आयंस होंगे उनके ऊपर चार्ज कौन सा है, पॉजिटिव चार्ज है। और हम सबको पता है कि जो ऑपोजिट चार्जेस है वो क्या करते हैं, अट्रैक्ट करते हैं। तो ये जो पॉजिटिव आयंस हैं ये क्या करेंगे, नेगेटिव चार्ज की तरफ भागेंगे। भाई जो पॉजिटिव आयंस आपके पास आए हैं कॉपर आयंस, ये क्या करेंगे, ऑपोजिट चार्ज यानी कि नेगेटिव चार्ज की तरफ की तरफ भागेंगे। और नेगेटिव चार्ज उनको कहाँ मिलने वाला है, तो याद करो अभी अभी मैंने आपको बताया था कि हमारा जो चाबी है वो क्या बन चुकी है, नेगेटिवली चार्ज बन चुकी है, यानी कि चाबी के ऊपर भर भर के क्या है, नेगेटिव चार्जेस हैं। तो जैसे ही कॉपर के आयंस जो कि कॉपर सल्फेट सोल्यूशन में है, जैसे ही फ्री कॉपर आयंस को पता चलेगा कि भाई चाबी के पास क्या है, बहुत सारे नेगेटिव चार्जेस हैं यानी कि ऑपोजिट चार्जेस हैं, कॉपर आयंस क्या करने लगेंगे, तुरंत जाकर के दौड़ेंगे और दौड़ते साथ ही कहाँ पहुंच जाएंगे, चाबी के पास पहुंच जाएंगे। और चाबी के पास पहुंचने के बाद करेंगे क्या, उससे जाकर के चिपक जाएंगे। क्यों? क्योंकि उनके खुद के पास पॉजिटिव चार्ज था और चाबी के पास क्या है, नेगेटिव चार्ज है। तो ऑपोजिट चार्जेस को क्या करना है, अट्रैक्ट तो करना ही पड़ेगा ना अल्टीमेटली। तो जाके copper ions, free copper ions क्या करेंगे, चाबी के ऊपर जाकर के चिपक जाएंगे। आई बात समझ में? चलो फिर इसके बाद में क्या होगा, the dissolved copper metal present in copper sulphate solutions as positively charged copper ions gets attracted to the negatively charged electrode iron key. The positively charged copper ions lose their positive charge on coming in contact with negatively charged iron key and form copper atoms. अब क्या हुआ, देखो जब कॉपर आयंस जब तक वो कहाँ थे, सोल्यूशन में थे, ठीक है, जब तक वो सोल्यूशन में थे तो उनके ऊपर पॉजिटिव चार्ज था। भाई पॉजिटिव या नेगेटिव चार्ज जब होता है किसी एटम में तभी तो वो क्या बनता है, आयन बनता है ना। तो हम अगर बोल रहे हैं कि कॉपर आयन से, इसका मतलब क्या कि कॉपर एटम्स के ऊपर पॉजिटिव चार्ज है। लेकिन ये पॉजिटिवली चार्ज्ड आयंस यानी कि जो कॉपर आयंस है, जैसे ही ये कहाँ जाएँगे, चाबी के ऊपर जाएँगे, चाबी के पास जाएँगे या नेगेटिव इलेक्ट्रोड के ऊपर जाएँगे, ये अपना नेगेटिव जो अपना पॉजिटिव चार्ज है ना उसको खो देंगे। जब तक ये सोल्यूशन में है तो इनके ऊपर पॉजिटिव चार्ज है कॉपर आयंस के पास, लेकिन जैसे ही ये कहाँ पहुँचते हैं, या बोल सकते हो कि यू नो आयरन की के पास पहुँचते हैं, तो अपना जो पॉजिटिव चार्ज है वो खो देते हैं और खोने के बाद क्या बन जाते हैं, सिंपल कॉपर एटम्स बन जाते हैं। भाई एटम्स ही तो आप बोल सकते हो कि पॉजिटिव और नेगेटिव आयंस बनाते हैं ना। तो सीधी सी बात है, सोल्यूशन में जब तक है तब तक कॉपर के आयंस हैं, जैसे ही चाबी के पास पहुँचे ये आयंस, ये अपने चार्जेस को, पॉजिटिव चार्जेस को लूज कर देंगे और क्या बन जाएँगे, कॉपर एटम्स बन जाएँगे। These copper atoms deposit on the iron key to form a thin layer. और यही कॉपर एटम्स क्या, भाई ये जो भी कुछ हो रहा है ये कहाँ हो रहा है, आयरन की के ऊपर ही हो रहा है, यानी कि लोहे की चाबी के ऊपर ही हो रहा है। तो जब कॉपर के आयंस अपने चार्ज को लूज करके एटम्स बन जाएँगे, ये एटम्स होने, इन एटम्स का होने क्या वाला है, ये एटम्स अल्टीमेटली चाबी के ऊपर ही क्या होने वाले हैं, डिपॉजिट होने वाले हैं, यानी कि चाबी के ऊपर क्या होने वाली है, एक कोटिंग आने वाली है, एक थिन लेयर आने वाली है, किस चीज की, कॉपर मेटल की, all over the surface of the iron key. और ऐसा नहीं है कि अगर आपकी चाबी जो है ना कुछ ऐसी है तो सिर्फ यहाँ यहाँ पे जो है ना कॉपर मेटल डिपॉजिट होगा, नहीं, पूरा जो एंटायर सरफेस है ना हमारे चाबी का, उस एंटायर सरफेस पे क्या होगा, कॉपर मेटल आकर के डिपॉजिट होने लगेगा। कॉपर आयंस कहाँ से मिल रहे थे, कॉपर आयंस थे कॉपर सल्फेट सोल्यूशन में। वो आयंस कैसे थे, फ्री थे। भाई कॉपर सल्फेट सोल्यूशन में हम बोल रहे हैं कि कॉपर डिसॉल्व फॉर्म में प्रेजेंट है in the form of copper positive ions. तो ये आयंस जैसे ही you know electric current flow होगा तो ये आयंस क्या करेंगे, मूव करना शुरू कर देंगे। कहाँ पहुँचेंगे, तो नेगेटिवली चार्ज्ड इलेक्ट्रोड के ऊपर। कौन सा वाला है वो, कैथोड। कैथोड तो है लेकिन कौन, चाबी है ना, तो चाबी के ऊपर भर भर के क्या है, नेगेटिव चार्ज है। तो कॉपर आयंस आएँगे, चाबी की तरफ अट्रैक्ट हो जाएँगे और चाबी के ऊपर आने के बाद में अपना पॉजिटिव चार्ज खो देंगे, सिंपल कॉपर एटम्स बन जाएँगे और यही कॉपर एटम्स पूरा जो एंटायर सरफेस है चाबी का उसके ऊपर जाकर के डिपॉजिट हो जाएँगे। यानी कि चाबी के ऊपर क्या हो रहा है, कॉपर मेटल का डिपॉजिशन हो रहा है। In this way copper metal in the electrolyte comes out of the solution and forms a thin layer of the iron on the iron key, which is the cathode here. तो बेसिकली जो आपने कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन लिया है उसमें जितना भी कॉपर है ना वो पूरा का पूरा जो कॉपर है वो क्या होने वाला है, कॉपर आयंस के फॉर्म में सबसे पहले तो जो चाबी है उसकी तरफ अट्रैक्ट होगा। अट्रैक्ट होने के बाद में जब वो चाबी के पास पहुंचेंगे आयंस, सभी के सभी कॉपर आयंस, तो अपना चार्ज लूज करके कॉपर एटम्स बन जाएंगे और ये पूरे के पूरे कॉपर एटम्स जो है चाबी के ऊपर डिपॉजिट होने लग जाएंगे। तो होगा क्या कि in this way the copper metal in the electrolyte comes out of the solution. जो कॉपर मेटल है ना वो इलेक्ट्रोलाइट जो कि कहाँ है, इलेक्ट्रोलाइट में है, वो हम बोल रहे हैं कि सोल्यूशन से बाहर निकल आएगा और थिन लेयर के फॉर्म में जाकर के डिपॉजिट हो जाएगा किसके ऊपर, चाबी के ऊपर। अब आप बोलोगे कि मैम अब तो समस्या हो गई। क्यों समस्या हो गई? क्योंकि कभी ना कभी तो इलेक्ट्रोलाइट जो आपने लिया है उसमें कॉपर आयंस खत्म होंगे ना। माना हम बोलते हैं कि बहुत सारे, सपोज 100 कॉपर आयंस हैं, लेकिन ये सभी के सभी कॉपर आयंस जो हैं ये पूरे के पूरे चाबी के जाके के ऊपर जाकर के डिपॉजिट हो जाएंगे। तो इसका मतलब क्या, सोल्यूशन में क्या कॉपर के आयंस खत्म हो जाएंगे? एक बात बताओ, आपने एनोड पे क्या लिया है? एनोड पर आपने एक कॉपर की प्लेट भी तो ली है ना, वो क्यों ली है? चलो देखते हैं। The copper metal of positively charged copper plate electrode dissolves by forming positively charged copper ions. Copper ions. This happens because copper atoms lose their negatively negative charge to positively charged electrode. The copper ions thus formed go into the copper sulfate solution. In this way, the loss of copper sulfate solution utilized in copper plating is made up and the process continues. तो एक मेजर हमारे पास यहाँ पे प्रॉब्लम ये होने वाली थी कि भाई जितना भी कॉपर के you know ions हैं, जो हमने इलेक्ट्रोलाइट लिया था कॉपर सल्फेट का सोल्यूशन, उसमें जितने भी फ्री कॉपर आयंस हैं वो सभी के सभी कॉपर आयंस क्या कर रहे हैं, तेजी के साथ अट्रैक्ट होते होते जो चाबी है, लोहे की चाबी है, उसकी तरफ दौड़ रहे हैं, पहुंच जाएंगे उसके पास। पहुंचने के बाद क्या होगा, अपने पॉजिटिव चार्जेस को आयंस, कॉपर के आयंस लूज कर देंगे और इसके बाद में कॉपर एटम्स बन के जो एंटायर सरफेस है चाबी का उसके ऊपर जाकर के डिपॉजिट हो जाएंगे। इतना क्लियर है? तो कभी ना कभी तो इलेक्ट्रोलाइट के कॉपर आयंस खत्म हो जाएंगे और अगर आयंस खत्म हो जाएंगे इसका मतलब क्या कि अब फर्दर कॉपर की कवरिंग नहीं होने वाली है चाबी पे। जितने कॉपर के आयंस थे वो आयंस क्या कर चुके हैं, ऑलरेडी अपने आप को कॉपर एटम्स में कन्वर्ट करके चाबी के ऊपर जाकर के चिपक चुके हैं, अपने आप को चिपका चुके हैं। या आप ये बोल सकते हो कि अब जितनी कोटिंग हो गई कॉपर मेटल की चाबी के ऊपर उतनी हो गई, क्या अब और नहीं होगी? क्यों? क्योंकि जितने आयंस थे कॉपर सल्फेट सोल्यूशन में वो तो गए। अब क्या होगा, क्या इलेक्ट्रोप्लेटिंग की प्रोसेस रुक जाएगी? नहीं ना, एनोड पे आपने क्या करा हुआ है, कॉपर का, कॉपर की प्लेट ली है कि नहीं ली है, तो होगा क्या, कॉपर की प्लेट में जो कॉपर एटम्स प्रेजेंट हैं वो भाई हर चीज किसकी बनी होती है, एटम्स की तो बनी होती है ना। अब आपने क्या करा है, कॉपर की प्लेट ली है तो उस कॉपर प्लेट में भी क्या है, कॉपर के एटम्स हैं। तो कॉपर के एटम्स क्या करने वाले हैं कि आप बोल सकते हो कि अपने आप को आयंस में कन्वर्ट करेंगे। कौन से आयंस में, जैसे कि अगर मैं आपको बताऊं तो ये क्या है आपके पास, एनोड। एनोड आपने किसको बनाया है, कॉपर की प्लेट को ही तो बनाया है ना। लिख देती हूँ मैं यहाँ पे एनोड मतलब कि कॉपर प्लेट। अब इसमें जितने भी कॉपर के एटम्स हैं, जितने भी कॉपर के एटम्स हैं, ये सब खुद को क्या करने वाले हैं, कॉपर आयंस बनाने वाले हैं। अब जब एटम्स आयंस में कन्वर्ट हो ही जाएंगे तो फिर इन आयंस का होगा क्या, अल्टीमेटली ये आयंस कहाँ जाने वाले हैं, उसी इलेक्ट्रोलाइट में जाने वाले हैं जहाँ पे Electric Current फ्लो हो रहा था, यानी कि कॉपर सल्फेट सोल्यूशन में ही जाने वाले हैं। तो एक तरफ से आप बोल सकते हो कि कॉपर सल्फेट सोल्यूशन में जितने भी कॉपर आयंस हैं वो क्या कर रहे हैं, चाबी के ऊपर जाकर के डिपॉजिट हो रहे हैं। तो वो जो जगह खाली हो रही है कॉपर आयंस की, उस जगह को भरने के लिए क्या होने वाला है, एनोड पे जो हमने कॉपर प्लेट ली है उस कॉपर प्लेट में जो कॉपर एटम्स हैं वो खुद को अपने आप को आयंस बना करके वो आयंस कहाँ आने वाले हैं, अब सोल्यूशन में आने वाले हैं। जो कॉपर आयंस गए हैं ना डिपॉजिट होते हुए चाबी के ऊपर, उन कॉपर आयंस की जगह को भरने के लिए नए कॉपर आयंस आ रहे हैं। क्या आप इस चीज को समझ पाए कि कॉपर आयंस जितने भी थे सोल्यूशन में वो ऑलमोस्ट जाते जा रहे हैं, जाते जा रहे हैं, जाते जा रहे हैं, चाबी के ऊपर जाकर के चिपकते जा रहे हैं। अब उनके कारण जो जगह खाली हुई है उस जगह को भरने के लिए, खाली जगह को भरने के लिए कॉपर प्लेट के कॉपर आयंस आ जाएंगे, यानी कि नए कॉपर आयंस आ जाएंगे। तो यहाँ पे यही बोला जा रहा है कि the copper metal of positively charged copper plate electrode dissolves by forming positively charged copper ions. Uh, ये कैसे होता है? अच्छा, जो आप बोल रहे हो ना कि कॉपर मेटल के जो एटम्स हैं वो क्या कर रहे हैं, पॉजिटिव आयंस बना रहे हैं, CO2 positive ions बना रहे हैं। कैसे बना रहे हैं? This happens because copper atoms lose their negative charge to positively charged electrode. The copper ions अब जो बन चुके हैं वो कहाँ जाएंगे, कॉपर सल्फेट सोल्यूशन में ही जाएंगे। इन दिस वे जो लॉस हो रहा है कॉपर सल्फेट सोल्यूशन में, उस लॉस को जो है भर दिया जाएगा एंड प्रोसेस जो है हमारी वो कंटिन्यू हो जाएगी। हमारी दिक्कत यही तो थी कि अगर सारे के सारे कॉपर आयंस चले गए सोल्यूशन के तो फिर अब क्या होगा, इलेक्ट्रोप्लेटिंग रुक जाएगी, अब फर्दर और कोई भी जो ना कवरिंग नहीं हो पाएगी चाबी के ऊपर। लेकिन ऐसा नहीं होगा, क्यों? क्योंकि यहाँ से हम कॉन्टिन्यूसली क्या कर रहे हैं, कॉपर आयंस की सप्लाई भेज रहे हैं। कहाँ से? एनोड से, कॉपर प्लेट से। Since the copper ions are taken out from the solution at the negative electrode ion key but put into the solution at the positive electrode, therefore the con the concentration of copper sulfate solution remains constant. तो एक तरफ से आप क्या कर, देखो सल्फेट आयंस कहीं नहीं जा रहे हैं, जो आपके पास इलेक्ट्रोलाइट है वो क्या है, कॉपर सल्फेट सोल्यूशन है, तो उसमें कॉपर के आयंस भी थे, सल्फेट के आयंस भी थे। अब कॉपर के जो आयंस हैं वो हम बोल रहे हैं कि कैथोड के ऊपर या चाबी के ऊपर जाकर के जम रहे हैं, लेकिन सोल्यूशन में सल्फेट आयंस तो है ही ना, लेकिन कहीं ना कहीं जो कॉपर के आयंस हैं वो तो कम हो रहे हैं, तो उस कमी को भरने के लिए हम एनोड से कॉपर आयंस को भेज तो रहे हैं, यानी कि कुल मिलाकर के जो आपके पास सोल्यूशन है, जो आपके पास इलेक्ट्रोलाइट है, उसका जो कॉन्सेंट्रेशन है वो कैसा बना हुआ है, कांस्टेंट बना हुआ है, है ना। जो आयंस की कमी हो रही है सोल्यूशन में, उस कमी को लगातार भरा जा रहा है। कौन भर रहा है, तो एनोड पे जो आपने कॉपर प्लेट ली है ना, उस कॉपर प्लेट के कॉप-, जो कॉपर एटम से वही भर रहे हैं। आयंस बनते जा रहे हैं, कॉपर एटम से बनते जा रहे हैं, बनते जा रहे हैं, और जो कमी हो रही है सोल्यूशन में कॉपर आयंस की, उस कमी को वो भरते जा रहे हैं। तो कुल मिलाकर के इलेक्ट्रोलाइट का जो कंसंट्रेशन है वो कैसा रहेगा, कांस्टेंट रहेगा, वो चेंज नहीं होने वाला है, कुछ इस तरीके से। तो आप देख सकते हो कि यहाँ पे आपने क्या लिया था, यहाँ पे अगर सपोज एग्जाम्पल के लिए मैं यहाँ पे क्या ले लूँ, एक चाबी ले लूँ, ठीक है। अभी हम मान लेते हैं कि ये क्या है, हमारे पास एक चाबी है, ये रही हमारी चाबी। तो धीरे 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 होगा क्या कि इस चाबी के ऊपर कॉपर आकर के डिपॉजिट होने लगेगा, तो कहीं ना कहीं चाबी का जो you know size है बढ़ेगा ना। अब भाई लगातार आप किसी किसी चीज़ के ऊपर किसी और दूसरी चीज़ की कोटिंग करोगे, उसका साइज तो बढ़ेगा ही ना। और यहाँ पे एनोड के साथ क्या हो रहा है, एनोड के साथ हम बोल रहे हैं कि जो भी एनोड क्या है, कॉपर प्लेट ही तो है, वो किसका बना है, कॉपर के एटम्स का बना है। तो लगातार कॉपर के एटम्स जो है ना, आयंस बन बन के बन बन के कॉपर प्लेट से बाहर निकलते आ रहे हैं। तो कहीं ना कहीं जो कॉपर प्लेट है उसका जो आप बोल सकते हो कि जो साइज है वो क्या हो जाएगी, छोटी हो जाएगी, है ना। तो आप बोल सकते हो कि जो थिकनेस है एनोड की या कॉपर प्लेट की, वो क्या होती जाएगी, कम होती जाएगी, होती जाएगी, होती जाएगी। आई बात समझ में? क्यों? क्योंकि लगातार यहाँ से कॉपर एटम्स जाते जा रहे हैं। चलिए नेक्स्ट क्या है, so we conclude that during copper plating of an iron key, copper metal is transferred from copper plate to the iron key through the copper sulphate solution. तो आप कंक्लूजन क्या निकाल सकते हो कि जब कॉपर की प्लेटिंग करते हैं लोहे की चाबी के ऊपर, तो कॉपर मेटल का ट्रांसफर होता है कहां से कहां, कॉपर प्लेट से कहां तक, आयरन की तक, यानी कि कॉपर प्लेट पे भाई अल्टीमेटली सोल्यूशन में जितना भी आपने कॉपर सल्फेट लिया था या सोल्यूशन में आपके पास जितने भी कॉपर आयंस थे, वो कॉपर आयंस तो बहुत पहले ही जाकर के चाबी पे डिपॉजिट हो गए हैं। अब अगर हमने एनोड पर कॉपर प्लेट नहीं ली रहती तो कब की इलेक्ट्रोप्लेटिंग रुक जाती, लेकिन वो रुकी नहीं। क्यों नहीं रुकी? क्योंकि कॉपर प्लेट पे जो कॉपर है वो अल्टीमेटली आप बोल सकते हो कि चाबी के ऊपर जाकर के डिपॉजिट हो रहा है। कैसे? तो कॉपर सल्फेट सोल्यूशन के through, with the help of electric current definitely. So conclude आप ये बोल सकते हो कि कॉपर की जब प्लेटिंग करी जाती है चाबी के ऊपर, तो कॉपर मेटल जो है ट्रांसफर होता है कहां से कहां, कॉपर प्लेट से लोहे की चाबी के ऊपर through copper sulphate solution with the help of electric current. In other words, during electroplating with copper, Copper metal gets transferred from positive electrode to the negative electrode, the negative electrode being the metal object to be electroplated. तो से और आसान शब्दों में आप ये भी बोल सकते हो कि जब इलेक्ट्रोप्लेटिंग होती है कॉपर की, तो जो कॉपर मेटल है वो कहाँ से कहाँ ट्रांसफर होता है, एनोड से कैथोड, यानी कि पॉजिटिव इलेक्ट्रोड से नेगेटिव इलेक्ट्रोड। पॉजिटिव इलेक्ट्रोड पे है कौन, कॉपर की प्लेट, और नेगेटिव इलेक्ट्रोड पे है कौन, चाबी। तो कॉपर मेटल का ट्रांसफर कहाँ से कहाँ हो रहा है, पॉजिटिव इलेक्ट्रोड से नेगेटिव वाले में, यानी कि एनोड से कैथोड में। कार्बन इन द फॉर्म, अच्छा अब हम क्या कर रहे हैं, ग्रेफाइट कार्बन के इलेक्ट्रोड्स भी ले सकते हैं। इन अ नॉन, जो कार्बन है uh, उसको हम क्या कर रहे हैं, ग्रेफाइट के फॉर्म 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 में ले रहे हैं। ये क्या है, एक नॉन मेटल है which is a good conductor of electricity. So if we take a carbon rod in place of iron key, ठीक है ना। अब ज़रूरी नहीं है कि आप लोहे की चीज़ के ऊपर ही क्या करो, कॉपर का डिपोजिशन करो। एक काम करो ना, अब चाबी की जगह पे आप क्या ले लो, एक कार्बन इलेक्ट्रोड ले लो। कार्बन किसके फॉर्म में है, ग्रेफाइट के फॉर्म में, ठीक है। तो क्या होगा, आयरन की की जगह पे आपने अब कार्बन रॉड ले ली है in the above activity and and connect it to the negative terminal of the battery. जैसे कि आपने चाबी को बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल से जोड़ा था, वैसे ही आपने क्या करना है, अब कार्बन रॉड को भी बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल से जोड़ना है चाबी को हटा करके। Then a layer of copper metal will be formed on the carbon rod. तो जैसे कि चाबी के ऊपर जो कॉपर मेटल है वो डिपॉजिट हुआ है, वैसे ही जो आप कार्बन रॉड लोगे ना उसके ऊपर भी कॉपर का मेटल आकर के डिपॉजिट हो जाएगा। Thus a carbon rod also can also be electroplated with copper. तो ऐसा नहीं है कि सिर्फ लोहे की चाबी, नहीं, यहाँ पे आप बोल सकते हो कि कार्बन की रॉड को भी आप क्या कर सकते हो, कॉपर से इलेक्ट्रोप्लेट कर सकते हो। मुद्दा क्या है, बस किसी भी चीज़ के ऊपर हमें कॉपर की कोटिंग करवानी है, है ना, तो वो हमने करवा दी। अब वो चाबी है या आ, कार्बन की रॉड है, वो कुछ भी हो सकता है, बस हमने क्या करना है, कॉपर की प्लेटिंग करवा देनी है Electric Current के through. This is because carbon rod is a good conductor of electricity. Some special plastics have now been made with which are good conductors of electricity. Such plastics can also be electroplated with metal. अब हम बोलेंगे कि देखा जाए तो हमारे जो प्लास्टिक्स होते हैं वो कैसे होते हैं, कंडक्टर नहीं होते हैं अच्छे इलेक्ट्रिसिटी के, लेकिन अब उन प्लास्टिक्स को भी हम क्या कर रहे हैं, मेटल्स के साथ में इलेक्ट्रोप्लेट कर रहे हैं, जिसके कारण वो प्लास्टिक्स भी क्या हो रहे हैं, इलेक्ट्रिसिटी के अच्छे कंडक्टर्स बनते जा रहे हैं। This is because carbon rod is a, अच्छा ये रिपीट हो गया है, ठीक है ना। तो कुल मिलाकर के यहाँ तक आप पढ़ लो तो आपका जो काम है वो पूरा हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं।
अब इलेक्ट्रोप्लेटिंग के भी कुछ एप्लीकेशंस हम देख लेते हैं। तो इलेक्ट्रोप्लेटिंग का जैसे कि मैंने आपको बताया था कि डेकोरेटिव पर्पस के लिए कि चीज़ें जो है ना चमकने, मतलब ऑब्वियस सी बात है, अगर हम, अ, क्रोमियम की you know plating वगैरह कर रहे हैं नलों के ऊपर तो कहीं ना कहीं वो जो नल हैं वो दिखने में सुंदर हो ही जाते हैं। तो चीज़ों को डेकोरेट करने के पर्पज़ से, अट्रैक्टिव बनाने के पर्पज़ से, है ना, the metals which are used for electroplating are those which are resistant to corrosion and also give a shiny finish to the object. जिस भी मेटल की इलेक्ट्रोप्लेटिंग की जाती है, मतलब कि आपके पास एक मेटल है जिसके ऊपर आप डिजायर्ड मेटल की प्लेटिंग करवाना चाह रहे हो, तो वो जो आपके पास डिजायर्ड मेटल होगा ना, वो डेफिनेटली क्या होगा, कोरोजन से रेजिस्टेंस होगा, रेजिस्टेंट होगा, प्लस ऑब्जेक्ट को क्या करेगा, एक शाइनी फिनिश भी देगा। For example, bathroom taps made of iron या steel are electroplated with chromium plating, gives a shining appearance to the bathroom taps due to which they look more attractive. तो आजकल जो नल आते हैं सभी में जो है ना ऐसी क्रोमियम की प्लेटिंग की जाती है। पहले के ज़माने में अगर किसी का you know पुराना मकान हो तो वहाँ पे आप देखोगे तो पीतल के नल होते थे, है ना, ये नल होते भी थे लोहे के तो इतने कोई सुंदर दिखते नहीं थे, जंग लग चुकी रहती थी उसमें, और जब ज़्यादा जंग लग जाती है लोहे की चीज़ों के ऊपर तो ऑब्वियस सी बात है वो ख़राब हो जाते हैं, पानी वानी जो है ना लीक करने लगता है। फिर इसके बाद में बीच में प्लास्टिक के नलों का भी जो है ना एक वो ट्रेंड आया था कि भाई लोहे के अच्छे नहीं दिखते हैं, ख़राब हो जाते हैं, पीतल के अच्छे नहीं दिखते हैं, तो हम प्लास्टिक के you know वो लगाएँगे, नल लगाएँगे, लेकिन वो भी जो है ना ड्यूरेबल नहीं होते हैं। तो कुल मिलाकर के अब ऐसे नल आने लगे हैं, लोहे के होते हैं, स्टील के होते हैं, लेकिन ऊपर हम बोलते हैं कि क्रोमियम की प्लेटिंग होती है तो दिखने में बहुत अट्रैक्टिव दिखते हैं। प्लस क्योंकि नल लोहे का बना है तो क्रोमियम की प्लेटिंग से क्या होता है कि वो ख़राब भी नहीं होते हैं, उनका कोरोजन भी नहीं होता है। आई बात समझ? इसके अलावा, और ऐसा नहीं है कि अब जो क्रोमियम की प्लेटिंग है वो सिर्फ बाथरूम के नलों में ही होती है, नहीं, हमारे जो गैस स्टोव वगैरह जो होते हैं उनके ऊपर भी आपने देखा होगा कि टफन ग्लास वाले नहीं, ये वाले हमारे जो होते हैं, अ, गैस स्टोव, उनके ऊपर भी जो है ना काफ़ी शाइनी एक कोटिंग होती है। तो वो शाइनिंग कोटिंग क्यों है? क्रोमियम की ही है भाई। अंदर तो सामान किसका बना है? लोहे का बना है। साइकिल के जो हैंडल होते हैं वो भी किसके बने होते हैं? लोहे के बने होते हैं या स्टील के बने होंगे, लेकिन फिर भी जो शाइनिंग होती है वो लोहे की नहीं होती है, वो क्रोमियम वगैरह की ही होती है। इसके अलावा हम देखते हैं कि गाड़ियों में जो you know बहुत ही सुंदर सुंदर से रिम्स लगे होते हैं, है ना, तो वो रिम्स किसके बने होते हैं? कुछ इस तरीके के वो लोहे के ही बने होते हैं, लेकिन, अ, कोटिंग जो है ना उनके ऊपर क्रोमियम की की जाती है। कभी-कभी तो ये प्लास्टिक के भी बने होते हैं, अच्छे वाले प्लास्टिक के, तो प्लास्टिक के ऊपर भी हम बोलते हैं कि क्रोमियम की प्लेटिंग चढ़ा देते हैं ताकि वो चीज़ सुंदर दिखने लगे, अट्रैक्टिव और शाइनी दिखने लगे। द मेटल ऑब्जेक्ट्स या metal articles usually electroplated with chromium Tin, nickel, silver, gold, copper metals. When a metal object is electroplated with chromium, it is called chromium plating, है ना। जब मेटल ऑब्जेक्ट को क्रोमियम से प्लेट किया जाता है या क्रोमियम मेटल की कवरिंग चढ़ाई जाती है तो उसको हम क्या बोलते हैं, क्रोमियम प्लेटिंग बोलते हैं या क्रोम प्लेटिंग बोलते हैं। When metal object is electroplated with tin, it is called tin plating. अब आपको ये भी तो पता होना चाहिए ना, देखो हमने एक जनरलाइज्ड स्टेटमेंट तो पढ़ लिया कि हमारे वो वाले मेटल्स जिनको कि इलेक्ट्रोप्लेटिंग में यूज़ किया जाता है वो कैसे होने चाहिए, कोरोजन से रेजिस्टेंट होने चाहिए, प्लस हम बोलेंगे कि you know आप बोल सकते हो कि उनकी जो फिनिश है वो भी कैसी होनी चाहिए, अच्छी होनी चाहिए, शाइनिंग होना चाहिए। लेकिन वो हैं कौन कौन से मेटल्स, तो chromium, tin, nickel, silver, gold, copper, ये कुछ ऐसे मेटल्स हैं जिनकी कवरिंग चढ़ाई जाती है। इन पे कवरिंग चढ़ा नहीं रहे हैं, इनकी कवरिंग, इन मेटल्स की कवरिंग हम बोलते हैं कि किसी दूसरे मेटल के ऊपर चढ़ाई जाती है। तो अगर क्रोमियम चढ़ाया गया है तो उसको हम बोलेंगे क्रोमियम प्लेटिंग, अगर टिन की कोटिंग चढ़ाई गई है तो उसको हम क्या बोलेंगे, टिन प्लेटिंग बोलेंगे। टिन की प्लेटिंग मतलब क्या, वो जो आपके डब्बे होते हैं ना घरों में या जो जग वगैरह होते हैं, तो वो बने किसके होते हैं, वो लोहे या स्टील के ही बने होते हैं, मोस्टली वो स्टील के बने होते हैं। और उनके ऊपर जो शाइन होती है वो क्यों हो रही है, क्योंकि उनके ऊपर टिन की प्लेटिंग की गई है। हर कहीं आपको क्रोमियम की प्लेटिंग नहीं मिलेगी, कभी-कभी आपको टिन, निकल, गोल्ड, सिल्वर इनकी भी प्लेटिंग मिल जाएगी। आई बात समझ में? तो यहाँ पे आप बोल सकते हो कि हमारे घरों में जो स्टील के बर्तन होते हैं, है ना, तो स्टील में तो हम बोल रहे हैं कि 98% क्या है, आयरन ही है, तो फिर उसमें जंग क्यों नहीं लगती है, क्योंकि उसके ऊपर टिन की प्लेटिंग की जाती है, टिन की कोटिंग करी जाती है ताकि वो खराब ना हो, कोरोड ना हो और उनकी शाइन भी बरकरार रहे, अट्रैक्टिव दिखे। इसके अलावा when metal object is electroplated with nickel it is called nickel plating. अब जब निकल की प्लेटिंग हो रही होगी तो उसको हम निकल प्लेटिंग बोलेंगे। When metal object is electroplated with silver it is called silver plating. हमारे पास बहुत सारे you know ऐसे ज्वेलरी आती है जिसको कि देखने में लगता है कि यार ये तो बिल्कुल ना गोल्ड की होगी, या देख के लगेगा कि ये ज्वेलरी किसकी, मतलब ये जो ये जो ज्वेलरी है वो किसकी है, सिल्वर की बनी है, लेकिन ऐसा होता नहीं है, है ना। उसे हम क्या बोलते हैं, आर्टिफिशियल ज्वेलरी बोलते हैं। क्यों बोल रहे हैं आर्टिफिशियल ज्वेलरी? क्योंकि दिखने में तो वो सोने चांदी जैसी दिख रही है, लेकिन वो होती नहीं। क्यों नहीं होती है? ऑब्वियस सी बात है। अब आपको समझ में आया होगा कि भाई उनके ऊपर कोटिंग करी जाती है, प्लेटिंग की जाती है, बनी वो लोहे की होती है ज्वेलरी, लेकिन उसके ऊपर हम बोल रहे हैं कि गोल्ड की प्लेटिंग कर दी जाती है, कवरिंग चढ़ा दी जाती है, वो ठोस सोना नहीं होता है। दिखने में आपको लगेगा कि सोना है, लेकिन सोना होता नहीं है। आई बात समझ में? तो कुछ इस तरीके से हम बोलते हैं कि सोने की प्लेटिंग करी जाती है, गोल्ड प्लेटिंग कर रहे हैं, इसका मतलब क्या, वो क्या कहलाएगी, गोल्ड प्लेटिंग कहलाएगी, ठीक है। इसके अलावा हम बोल रहे हैं कि अब सिल्वर को हम किसी दूसरे मेटल के ऊपर जो है ना कवर कर रहे हैं सिल, सिल्वर से उसको, तो वो क्या कहलाएगी, सिल्वर प्लेटिंग कहलाएगी। फिर इसके अलावा a metal object is electroplated with copper, it is called copper plating. Copper की अगर कवरिंग चढ़ा रहे हैं तो उसको हम क्या बोलेंगे, कॉपर प्लेटिंग बोलेंगे। फॉर एग्जाम्पल हमारे पास ऐसे बर्तन होते हैं ये वाले बर्तन अलग हैं, ये स्टील के बर्तन हैं, है ना, इसके ऊपर टिन की कोटिंग है। इसके अलावा बोलते हैं कि नहीं भाई, खाने की जो you know बर्तन होते हैं उसमें वो कैसे होने चाहिए, कॉपर के बने होने चाहिए, ताकि जो कॉपर है, ये जो हमारे पास you know ions हैं, कॉपर के जो एटम्स हैं, आयंस हैं, वो हमारे बॉडी के अंदर जो हमारे बॉडी के लिए अच्छे होते हैं। तो हम क्या करते हैं, कॉपर के बने हुए बर्तन यूज़ करते हैं। लेकिन कॉपर मेटल जो है ना, आप बोल सकते हो कि लगातार यूज़ करने के कारण उसके ऊपर एक ग्रीन कलर की कोटिंग आ जाती है, कहीं ना कहीं वो भी ख़राब होता है। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, क्योंकि हमको बर्तन ऐसा चाहिए जो कि कैसा हो, ड्यूरेबल हो, तो इसके लिए हम क्या करते हैं, लेते हम स्टील का बर्तन ही है, लेकिन उसके ऊपर हम क्या करते हैं, कॉपर की कवरिंग कर देते हैं, तो वो दिखने में भी अच्छा लगता है और कहीं ना कहीं कॉपर के जो गुण हैं वो भी जो है ना बर्तन में आ जाते हैं। तो कुल मिलाकर के ऐसे जो आपको you know बर्तन दिखाई देते हैं, तो ये बने स्टील के ही होते हैं, लेकिन इनके ऊपर कॉपर की कोटिंग करी जाती है। ये ज्वेलरी जो आपको सिल्वर और गोल्ड की दिखाई देती है वो असली में क्यों नहीं होती है, इमिटेशन ज्वेलरी, हाँ, जिसको क्या बोलते हैं, इमिटेशन ज्वेलरी, यानी कि वो जो ज्वेलरीज हैं वो क्या कर रही हैं, इमिटेट कर रही हैं, नकल उतार रही हैं, किसकी, गोल्ड और सिल्वर की। क्यों? क्योंकि गोल्ड और सिल्वर की पॉलिश उन पर की गई है, कवरिंग उनके ऊपर की गई है, असली में वो सोने चांदी के जेवर नहीं है। ये टिन कोटिंग है, ये कॉपर कोटिंग है, ये प्लेटिंग है, ये गोल्ड प्लेटिंग है। आई बात समझ? फिर इसके बाद में इलेक्ट्रोप्लेटिंग के कुछ और यूजेस क्या हो सकते हैं। इलेक्ट्रोप्लेटिंग हम बोल रहे हैं कि एक बहुत ही is a very success, is a very useful process, काफ़ी यूजफुल प्रोसेस होती है। It is widely used in industries for coating metal objects या metal articles with a thin layer of desired metal. The metal which is deposited in the form of a thin layer has desired properties which the metal of the object does not possess. अब हमारे पास सपोज एक ऐसा मेटल है, जैसे कि हमने स्टील के बारे में बात करी कि क्या ज़रूरत पड़ गई है स्टील के ऊपर टिन की कोटिंग करने की, है ना। तो हमने बोला कि भाई स्टील के जो बर्तन होते हैं ये ख़राब हो जाते हैं, कोरोड हो जाते हैं लगातार, अगर हमने पानी भर के रखा है जग में, है ना, या कुछ दही वगैरह भर के रखा है, तो वो हो सकता है जग खराब हो जाए। उसके ऊपर हम क्या करेंगे, टिन की कोटिंग करेंगे। क्यों करेंगे? क्योंकि टिन के पास वो प्रॉपर्टी होती है कि वो जल्दी कोरोड नहीं होता। तो जिस भी मेटल की कवरिंग आप किसी दूसरे मेटल के ऊपर चढ़ाना चाहते हो, तो क्यों चढ़ा रहे हो? क्योंकि उस मेटल की क्या है, कुछ ऐसी प्रॉपर्टीज हैं जो कि आपके लिए कैसी हैं, डिजायरेबल हैं। उस मेटल की प्रॉपर्टी आपको क्या लगती है, अच्छी लगती है, जिसके कारण आप उस मेटल को किसी दूसरे मेटल के ऊपर चढ़ाना चाह रहे हो। और जो आपके पास दूसरा मेटल है ना जिसके ऊपर इलेक्ट्रोप्लेटिंग की जा रही है, कहीं ना कहीं उस मेटल के पास में वो वाली प्रॉपर्टी नहीं है। वही जो लोहा है, जो स्टील है, उसके पास प्रॉपर्टी नहीं, मतलब वो तो कोरोड होता ही होता है, वो अपने आप को कोरोजन से नहीं बचा सकता है, तो ये प्रॉपर्टी उसके पास नहीं है। किसके पास है? टिन के पास है। तो हम क्या करते हैं, जल्दी से टिन की कोटिंग कर डालते हैं कि भैया टिन के पास तो प्रॉपर्टी है अपने आप को बचा के रखने की, तुम्हारे पास भले ही ना हो, तो टिन की कोटिंग इसीलिए की जाती है।
फिर the metal which is deposited in the form of a thin layer has some desired properties which the metal of the object does not possess. For example, the metal which is deposited during electroplating is less reactive than the metal of the object and hence resist corrosion. जैसे कि हमने बताया मैंने आपको कि जो लोहा है, ये जो स्टील है, वो जल्दी कोरोड क्यों हो रहा है? क्योंकि वो ज़्यादा रिएक्टिव है। तो टिन की कोटिंग चढ़ाने से क्या होता है, टिन ज़्यादा रिएक्टिव नहीं होता है। तो ऐसा नहीं है कि वो कभी भी रिएक्शन करेगा ही नहीं, करेगा लेकिन बहुत समय बाद करेगा। जब बर्तन बहुत पुराना हो जाएगा तब जाकर के आपको लगेगा कि थोड़ा सा काला पीला हो गया है ये। तो क्योंकि ज़्यादा या बोल सकते हो कि अनरिएक्टिवनेस की प्रॉपर्टी किसके पास थी, टिन के पास थी, तो इसलिए टिन हमारे लिए कैसा रहा, डिजायरेबल रहा और उसको हमने लोहे या स्टील की बर्तन के ऊपर चढ़ा दिया, उसकी कवरिंग कर डाली। It has also a shiny appearance whereas the metal of the object, उसकी अपीयरेंस अच्छी नहीं है। This will become more clear from the following example. Chromium metal has a shiny appearance and it does not corrode, uh, या आप ये भी बोल सकते हो कि it does not rust. Chromium metal is however quite expensive and hence it is not economical to make whole object out of chromium. अब जैसे कि हम बार-बार बोल रहे हैं ना कि घरों के जो नल होते हैं उसके ऊपर हम क्रोमियम की प्लेटिंग करते हैं, तो आपके दिमाग में डेफिनेटली एक सवाल आया होगा कि मैम अगर क्रोमियम इतना अच्छा होता है, दिखने में अच्छा है, you know corrosion से भी बचा रहा है, इतना रिएक्टिव भी नहीं होता है, तो क्यों ना हम क्रोमियम के ही जो वो हैं क्या बोलते हैं टैप्स नल, वो बना दें पूरे के पूरे। लेकिन ऐसा हो नहीं सकता। क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि क्रोमियम हम बोलते हैं कि थोड़ा सा महँगा होता है, तो पूरा का पूरा नल क्रोमियम से बनाना पॉसिबल नहीं है। तो हम क्या करेंगे, सो द ऑब्जेक्ट या article is made of a cheaper metal जैसे कि आयरन या steel, and only a thin coating of chromium metal is deposited all over its surface by electroplating. तो बेसिकली हम क्या करते हैं, हम जुगाड़ बिठाने की कोशिश करते हैं कि पूरा का पूरा नल क्रोमियम से नहीं बनाया जा सकता है, तो एक काम करते हैं ना, पूरा जो नल है वो हम एक सस्ते और एक चीप मेटल से बना देते हैं, लोहा या स्टील। इसके ऊपर काम चलाने के लिए क्रोमियम की पॉलिश कर देंगे, क्रोमियम की प्लेटिंग कर देंगे, तो दोनों काम हो जाएँगे, मजबूती भी आ जाएगी और दिखने में भी नल अच्छा बन जाएगा, कोरोजन भी नहीं होगा। प्लस हम बोलते हैं कि जो, कि जो नल है वो कैसा रहेगा, सबके लिए अफोर्डेबल रहेगा, ऐसा नहीं है कि लाखों का एक नल मिल रहा है। आई बात समझ? चलो, after chromium plating it looks as if the whole iron steel जो ऑब्जेक्ट है is made up of chromium metal. और प्लेटिंग के बाद में ऐसा लगता है कि you know पूरा का पूरा जो नल है वो किसका बना है, क्रोमियम का ही बना है, जबकि ऐसा होता नहीं है। For example, chromium plating is done on many objects made of iron या steel such as bicycle handles, bathroom fittings, wheel rims, bicycle belts, LPG stoves, motorcycle parts and many many other objects. Metallic car bumpers and car grills are also chromium plated. Moreover, iron या steel objects corrode or rust gradually. So a thin coating या layer of chromium metal or iron on iron and steel objects deposited by electroplating क्या होगा?
Makes the iron and steel object look shiny and attractive as well as protects them from corrosion या रस्टिंग। तो कुल मिलाकर के जैसे कि मैंने आपको बताया कि बहुत सारी चीज़ों के ऊपर, लोहे या स्टील से बनी हुई बहुत सारी चीज़ों के ऊपर क्रोमियम की प्लेटिंग की जाती है, जैसे कि बाथरूम फिटिंग्स हो गए, बाइसिकल बेल्स हो गई, एलपीजी स्टोव्स हो गए, मोटरसाइकिल के पार्ट्स हो गए, कार के पार्ट्स हो गए, है ना, व्हील के रिम्स हो गए। तो बहुत सारी चीज़ों के ऊपर ये सब किसकी बनी होती है, लोहे की बनी होती है, स्टील की बनी होती है। तो इनके ऊपर हम बोलते हैं कि क्रोमियम की प्लेटिंग कर दी जाती है ताकि ये अट्रैक्टिव भी हो जाए और कोरोजन से भी जो है ना इनको बचाया जा सके। If however the thin layer of chromium plating on an object is accidentally scratched, then the shiny coating of chromium comes off and the iron या steel surface beneath its get gets exposed. तो सीधी सी बात है, अगर you know scratch वगैरह लग गया तो जो कवरिंग होती है क्रोमियम की वो निकल जाती है, तो उसके नीचे का जो भी लोहा है या जो भी स्टील है वो एक्सपोज हो जाता है। Rusting of iron and steel objects can takes place. अब अगर you know covering ही निकल गई है तो अंदर का जो लोहा है या जो स्टील है वो एक्सपोज हो जाएगा, और अगर वो एक्सपोज हो गया इसका मतलब क्या कि मॉइस्चर या एटमॉस्फेरिक एयर के कांटेक्ट में आने के कारण उसके रस्टिंग या उसका जो कोरोजन है वो शुरू हो जाएगा। From the above discussion we conclude that electroplating is used to cover iron and steel objects with a thin layer of chromium metal. This chromium layer gives an attractive shiny surface and also protects the iron and steel objects from rusting. तो कुल मिलाकर के बस दो ही पर्पस हैं, एक तो आ, किसी भी तरह की you know rusting या कोरोजन से बचाने के लिए मेटल को, और उसको अट्रैक्टिव दिखाने के लिए हम प्लेटिंग, इलेक्ट्रोप्लेटिंग का सहारा लेते हैं। आई बात समझ में? So it's all about electroplating कि कैसे हम चीज़ों को जो है ना ड्यूरेबल, अच्छा, अट्रैक्टिव, अफोर्डेबल बना सकते हैं। चलिए अब हम बात करते हैं किसकी। अच्छा, एक और यहाँ पे एग्जाम्पल दिया गया है कि tin metal has a shiny appearance, it does not corrode and it is non it is non poisonous. Tin हम बोलते हैं कि एक मेटल है जो कि काफ़ी अच्छा होता है अपीयरेंस में, जल्दी खराब भी नहीं होता है और पॉइजनस भी नहीं होता है। It is less reactive than iron, लोहे से हम बोलते हैं कि कम ही रिएक्टिव होता है। Tin cans used for storing foods are made by electroplating tin metal onto iron. तो आपने देखा होगा ना कोल्ड ड्रिंक के कैंस वगैरह हो गए, तो वो किसके बनते हैं? बनते वो लोहे की हैं, लेकिन उसके ऊपर टिन की प्लेटिंग की जाती है। तो due to tin plating over the surface of iron the food does not come in contact with iron and it and is protected from getting spoiled. In fact, the less reactive and shiny metals like chromium, tin and nickel are electroplated on more reactive and dull looking metals like iron and steel to protect them from corrosion and give them unattractive finish. तो जैसे कि आपने देखा होगा कोल्ड ड्रिंक वगैरह हो गए है ना, तो वो तो भाई उनके अंदर हम बोल रहे हैं कि एसिड वगैरह है, केमिकल्स हैं, तो कहीं ना कहीं इन कोल्ड ड्रिंक में जो एसिड वगैरह है, जो केमिकल्स हैं, उसके साथ जो लोहे के जो कंटेनर हैं, भाई अगर आपने किसी लोहे के कैन में, स्टील के कैन में कोल्ड ड्रिंक को डाल दिया है तो कोल्ड ड्रिंक के अंदर के जो केमिकल्स होंगे वो लोहे या स्टील के जो आयरन है उसके साथ में रिएक्ट कर जाएंगे और कुछ you know harmful reactions हो सकती हैं, कुछ हार्मफुल प्रोडक्ट्स बन सकते हैं और ये हार्मफुल प्रोडक्ट्स को अगर हम लेंगे तो कहीं ना कहीं हमारे लिए ही वो चीज़ घातक हो जाएगी। कुछ you know आप बोल सकते हो कि पॉइजन्स बन सकते हैं जो कि हमारी बॉडी के लिए बहुत ही नुकसान वाले हो सकते हैं। तो ऐसा ना हो, खाना ख़राब ना हो, इसके लिए हम क्या करते हैं, जो भी आपके पास लोहे का you know can है, स्टील का कैन है, उसके ऊपर आप बढ़िया से टिन की कोटिंग कर दो। तो क्या होगा कि जो खाना है ना, या जो भी आपके पास फूड आइटम है, वो फूड आइटम के जो भी कंपोनेंट्स होंगे वो अब लोहे के कांटेक्ट में नहीं आएंगे, वो टिन के कांटेक्ट में आएंगे। और टिन कैसा होता है, दिखने में तो अच्छा होता ही है, शाइनी अपीयरेंस होती है, इसके अलावा कोरोड नहीं होता है और ना ही हम बोलते हैं कि पॉइजनस होता है। तो चाहे खाने में एसिड हो, खट्टापन हो, चाहे वो कुछ भी हो खाने में, वो खाने का कंपोनेंट टिन के साथ में रिएक्ट नहीं करता है। और जब रिएक्शन ही नहीं होगी तो कोई भी पॉइजन्स नहीं बनेंगे, और अगर पॉइजन्स नहीं बनेंगे इसका मतलब क्या कि वो खाना भी हम बोलते हैं कि ख़राब नहीं होगा और उसे खाना हमारे लिए भी हार्मफुल नहीं होगा। तो सीधी सी बात है, ये जो मेटल्स होते हैं ना, shiny metals, chromium, tin, nickel वगैरह, इनको आ, उन मेटल्स के ऊपर कवर चढ़ाया जाता है जिनके आप बोल सकते हो कि जो ज़्यादा रिएक्टिव होते हैं और लुक वाइज भी कैसे होते हैं, डल होते हैं। किस चीज़ के लिए? To protect them from corrosion और एक अट्रैक्टिव फिनिश देने के लिए। आई बात समझ में? Electroplating is used to give objects made of cheap metal on a coating of more expensive metal to make them look more attractive. तो सस्ते मेटल के ऊपर, चीप मेटल के ऊपर हम एक महंगे मेटल की कोटिंग कर देते हैं ताकि अच्छा दिखने लगे वो। For example, less expensive metals are electroplated with more expensive metals like silver and gold to make jewelry या ornaments. These ornaments have uh, appearance of silver or gold, but they are much less expensive than ornaments made of pure gold or silver. तो ऑब्वियस सी बात है, जैसे कि मैंने आपको बताया जो इमिटेशन ज्वेलरी होती है कि देखने में ऐसा लगता है कि हाँ गोल्ड का बना है, सिल्वर का बना है, लेकिन ऐसा होता नहीं है। नॉर्मल हम बोलते हैं कि चीप मेटल के ऊपर गोल्ड या सिल्वर की पॉलिश कर दी जाती है, कवरिंग चढ़ा दी जाती है, और ऑब्वियस सी बात है दिखने में अच्छा लगेगा लेकिन दाम में हम बोलते हैं कि काफ़ी कम होता है। प्योर अगर गोल्ड और सिल्वर ज्वेलरी से हम कंपेयर करें तो वो जो इमिटेशन ज्वेलरी होती है वो सस्ती होती है, अफोर्डेबल होती है ईजिली। तो सस्ता हो मेटल, दिखने में अच्छा ना हो, रिएक्टिव हो, आसानी से you know corrode हो जाए, तो ऐसे मेटल के ऊपर आ, हम इलेक्ट्रोप्लेटिंग करते हैं। So many times the ornaments worn by women may appear to be made of gold, but they are not really of gold. They are gold plated ornaments. However, with repeated use, the gold coating of these electroplated ornaments wears off, revealing the cheaper metal, silver or some other metal beneath it. These ornaments have then to be, uh, gold again. Similarly, aluminium objects look more, uh, when electroplated with nickel. तो बेसिकली यहाँ पे बोला जा रहा है कि अगर वही वाली बात है ना, अगर प्लेटिंग निकल गई है तो अंदर का जो चीप मेटल होगा, सस्ता वाला मेटल, वो बाहर आ जाएगा, मतलब वो दिखने लगेगा। तो फिर उस दिखने को छुपाने के लिए हम क्या करते हैं, दोबारा से उसको इलेक्ट्रोप्लेट करना ही पड़ता है। आई बात समझ में? तो ये पूरी कहानी है किसकी, इलेक्ट्रोप्लेटिंग की। एक और यहाँ पे छोटी सी चीज़ दी गई है इलेक्ट्रोप्लेटिंग के बारे में, उसको भी हम जल्दी से एक बार पढ़ लेते हैं। अब क्या बात बोली गई है, जल्दी से एक बार हम रीड कर लेते हैं। द कंडक्टिंग सॉल्यूशंस या electrolytes used in electroplating contain various types of salts which may be poisonous. तो इलेक्ट्रोप्लेटिंग की प्रोसेस के दौरान जो भी आपने इलेक्ट्रोलाइट्स लिए हैं या जो आपने कंडक्टिंग लिक्विड्स या सॉल्यूशंस लिए हैं, उनमें वेरियस टाइप के सॉल्ट्स होते हैं। और ये वेरियस टाइप के सॉल्ट्स कैसे हो सकते हैं हमारे लिए, पॉइजनस हो सकते हैं। The conducting solutions are usually acidic in nature. जो भी हम इलेक्ट्रोप्लेटिंग के दौरान सॉल्यूशंस लेते हैं, इलेक्ट्रोलाइट्स लेते हैं, वो अधिकतर कैसे होते हैं नेचर में, एसिडिक होते हैं। So in electroplating factories the disposal of used conducting solutions या electrolytes is a major problem. अब इलेक्ट्रोप्लेटिंग फैक्ट्रीज मतलब क्या, वो वाली फैक्ट्रीज जहाँ पे बड़े पैमाने पर इलेक्ट्रोप्लेटिंग की जाती है। अब अगर एक बार इलेक्ट्रोप्लेटिंग हो गई है, इसके बाद में जो you know electrolyte बचा है या जो कंडक्टिंग सॉल्यूशंस बचे हैं, उनको डिस्पोज करना एक बड़ी समस्या होती है, एक मेजर प्रॉब्लम होती है। किसकी? इलेक्ट्रोप्लेटिंग फैक्ट्रीज की ही। द कंडक्टिंग सॉल्यूशंस और electrolytes used in electroplating process are polluting wastes and hence should be disposed of in a proper way so, so as to protect the environment. अब देखो ऐसा है कि हमने प्रीवियस चैप्टर्स में कई तरह के पोल्यूशंस के बारे में बात करी है, है ना। इनफैक्ट आप अपनी जूनियर क्लासेस में सिक्स में सेवन्थ में water pollution, soil pollution, air pollution, ये सब आप पढ़ के आए होंगे। अगर हम पोल्यूशन की बात कर ही रहे हैं तो हमारे आसपास हमें सबसे ज़्यादा दो टाइप के पोल्यूशन दिखाई देते हैं।
Air pollution and water pollution. Air pollution की अगर हम बात करें तो आज के टाइम पे हर घर में क्या है, एक ना एक गाड़ी तो होती है। फोर व्हीलर हो, टू व्हीलर हो, कुछ भी हो, हर एक घर में एक ना एक गाड़ी तो होती है। और जब गाड़ी चलेगी तो उससे धुआं निकलेगा, धुएं में क्या होता है, कुछ पार्टिकल्स होते हैं, पॉइजनस गैसेस होती हैं। ये सभी की सभी पॉइजनस गैसेस अल्टीमेटली कहाँ जाती हैं, हमारी एटमॉस्फेरिक एयर में ही जाती हैं। एयर में जाकर के ही ये गैसेस मिल जाती हैं। तो कहीं ना कहीं हमारी जो एटमॉस्फेरिक एयर है उसकी जो क्वालिटी है, उसका जो कॉम्पोजिशन है वो डिटोरिएट हो जाता है। भाई कॉम्पोजिशन अगर एयर का बिगड़ेगा तो उसकी जो क्वालिटी है वो भी ख़राब हो जाएगी, और जहाँ पे एयर की क्वालिटी ख़राब हुई, डिटोरिएट हुई, वहाँ समझ लो क्या हुआ है, एयर पल्यूट हो गई है, यानी कि वहाँ पे एयर पोल्यूशन हो चुका है। ना सिर्फ गाड़ियाँ भाई, बड़ी बड़ी जो फैक्ट्रीज होती हैं, इंडस्ट्रीज़ होती हैं, उनसे जो धुआं निकलता है, उस धुएं में भी हम बोलते हैं कि you know बहुत सारी और बहुत अलग अलग तरह की पॉइजनस गैसेस होती हैं, और ये सभी की सभी गैसेस कहाँ मिलती हैं, जाकर के एटमॉस्फेरिक एयर में ही मिलती हैं। तो कुल मिलाकर के एयर का पोल्यूशन तो बहुत ज़्यादा है। इसके अलावा वाटर पोल्यूशन भी एक बड़ी समस्या है आज के टाइम पे हमारे लिए। क्यों? जैसे कि अगर मैं बात कर रही हूँ अभी इंडस्ट्रीज़ की, तो इंडस्ट्रीज़ में हम बोल रहे हैं कि बहुत सारी चीज़ें बन रही हैं, बहुत सारी चीज़ों की मैन्युफैक्चरिंग हो रही है, तो चिमनीज़ हैं, धुआं उनसे निकल ही रहा है। इसके अलावा बहुत सारा you know waste भी निकलता है। अब जब कोई चीज़ बन रही होती है तो बनने के प्रोसेस के दौरान कुछ ना कुछ you know raw material भी लगता है। अब ऐसा थोड़ी है कि अगर आपने हंड्रेड परसेंट रॉ मटेरियल लगाया है तो उसमें से पूरा का पूरा जो हंड्रेड परसेंट है उससे कोई चीज़ बन जाए, कुछ ना कुछ वेस्ट भी निकलेगा। और फिर इस वेस्ट को फैक्ट्री से बाहर निकाला जाता है, उसको डंप किया जाता है, उसको you know dispose किया जाता है। और सबसे आसान तरीका क्या होता है वेस्ट को डिस्पोज करने का? पानी में ले जा कर के फेंक दो। फैक्ट्री के आसपास जो भी you know नदी है, तालाब है, उस नदी के पानी में, तालाब के पानी में जा कर के चीज़ों को, वेस्ट को डिस्पोज कर दिया जाता है। अब आप खुद ही सोचो, इंडस्ट्रीज से निकलने वाला जो वेस्ट है वो ऑब्वियस सी बात है, अगर वो काम का होता, अगर उसमें कोई अच्छी चीज़ होती तो कहीं ना कहीं उसको यूज़ कर लिया जाता, रीयूज़ करते। वो टोटली वेस्ट है, उसमें पॉइजन है, बहुत तरह की you know harmful metals हैं। तो अल्टीमेटली इसीलिए तो उनको फैक्ट्री से बाहर निकाला जा रहा है, डिस्कार्ड करा जा रहा है। और डिस्कार्ड भी कहाँ कर रहे हैं, पानी में जा कर के कर रहे हैं। तो कहीं ना कहीं पानी में रहने वाले जो हमारे you know life जो है, एक्वेटिक लाइफ जो है, वो सफ़र करती है। और इसी नदी के पानी को तो हम क्या करते हैं, पीते हैं। तो ऑब्वियस सी बात है, हर कोई तो आज के टाइम पे you know महंगे महंगे आर ओज वगैरह नहीं ले सकता है कि चाहे जितना भी गंदा पानी क्यों ना हो, चाहे जितना भी पॉइजनस पानी क्यों ना हो, उसको हमारा आर ओ प्योरीफाई कर लेगा और हम क्या करेंगे, प्योरीफाइड वाटर पियेंगे। नहीं, ऐसा नहीं होता है। कुछ लोगों के पास में इतनी फैसिलिटीज़ नहीं होती हैं। तो क्या होगा, जो भी पानी आ रहा होगा, चाहे उसमें इंडस्ट्रीज़ का वेस्ट मिला हो ना मिला हो, वो पानी क्या करते हैं लोग पीते हैं और कहीं ना कहीं हार्मफुल मेटल्स, पॉइजन्स उनकी बॉडी में जाते हैं। एक्वेटिक लाइफ जो सफ़र कर रही है वो तो कर ही रही है, इसके अलावा ह्यूमन बींग्स भी ऐसा नहीं है सफ़र करते हैं। तो कुल मिलाकर के इलेक्ट्रोप्लेटिंग फैक्ट्री से जो भी you know acidic electrolytes या कंडक्टिंग सोल्यूशंस निकल रहे हैं, उनको डिस्पोज करना बहुत ही ज़रूरी होता है। मतलब डिस्पोज तो किया जाएगा ही, लेकिन एक सेफर मेथड के साथ डिस्पोज करना इंपॉर्टेंट होता है। तो इसके लिए हुआ क्या है, there are specific guidelines issued by the government for the safe disposal of electrolyte waste produced by the electroplating factories. तो गवर्नमेंट ने कुछ गाइडलाइंस दी हुई हैं कि इन गाइडलाइंस का आप फॉलो करिए और फिर इसके बाद में ही जो है ना, मतलब गाइडलाइंस को फॉलो करते हुए फैक्ट्री से जो भी वेस्ट निकल रहा है, इलेक्ट्रोप्लेटिंग फैक्ट्री से जो भी वेस्ट निकल रहा है इलेक्ट्रोलाइट्स वगैरह का, उसको आप डिस्पोज कर सकते हैं। तो गाइडलाइंस के अंदर रहते हुए ही डिस्पोजल होता है, ये नहीं कि जितना मन चाहा जो है ना उतना हमने वेस्ट इलेक्ट्रोलाइट्स का जाकर के पानी में फेंक दिया या डंप कर दिया किसी और तरीके से, ऐसा नहीं होता है। चलिए, तो ये पूरा हुआ क्या फर्स्ट एप्लीकेशन हमारे Electric Current के केमिकल इफ़ेक्ट्स की, ठीक है, इलेक्ट्रोप्लेटिंग। तो जैसा कि आपको पता होगा, मैंने आपको इसीलिए सेशन की स्टार्टिंग में बता दिया था कि कब आपको पता चलेगा कि Electric Current के केमिकल इफेक्ट्स होते हैं। तो कलर चेंज हो रहा है सोल्यूशन का, इलेक्ट्रोलाइट का, जिसमें कि करंट फ्लो हो रहा है, मेटल का जो है ना आकर के डिपोजिशन हो रहा है इलेक्ट्रोड्स के ऊपर, या कुछ बबल्स बन रहे हैं गैसेस के। तो अब आपको समझ में आया होगा इलेक्ट्रोप्लेटिंग को पढ़ने के बाद कि कैसे आ, आप बोल सकते हो कि एक इलेक्ट्रोलाइट में जब करंट फ्लो होता है तो किस तरीके से मेटल इलेक्ट्रोड के ऊपर आकर के डिपॉजिट होता है। अब समझ में आ गया ना? चलो, तो ये पूरा खेल किसके कारण हुआ? ये खेल हुआ है करंट के कारण। अगर इलेक्ट्रोलाइट में, कॉपर सल्फेट सोल्यूशन में अगर हम बोलेंगे कि करंट फ्लो होगा ही नहीं, तो फिर आयंस मूव करेंगे ही क्यों? और अगर आयंस मूव नहीं करेंगे तो फिर चाबी के ऊपर जाकर के डिपॉजिट होगा कौन? कोई नहीं होगा। तो लोहे की चाबी के ऊपर कॉपर का डिपॉजिशन तभी हुआ है जब हमने कॉपर सल्फेट सोल्यूशन या इलेक्ट्रोलाइट के थ्रू Electric Current को फ्लो करवाया। अगर करंट फ्लो नहीं होगा तो कोई भी केमिकल चेंज आपको, कोई भी चेंज आपको देखने को नहीं मिलेगा, कोई केमिकल रिएक्शन नहीं होगी। जब आप हायर क्लासेस में जाओगे ना तो एनोड और कैथोड पे होने वाली जो रिएक्शंस है आप वो भी पढ़ोगे। यानी कि जैसे कि मैंने आपको बताया ना कि कैथोड में क्या होता है कि कॉपर आयंस आते हैं, अपना पॉजिटिव चार्ज छोड़ते हैं और कॉपर एटम्स जो है ना बन जाते हैं। सिमिलरली एनोड यानी कि कॉपर प्लेट पे क्या होता है कि जो भी कॉपर के एटम्स होते हैं वो कॉपर एटम्स क्या करते हैं, चार्ज अटेन कर लेते हैं, पॉजिटिव चार्जेस ले लेते हैं और फिर चार्जेस के फॉर्म में, मतलब पॉजिटिव आयंस के फॉर्म में कॉपर आयंस सोल्यूशन में उतर आते हैं खाली जगह को भरने के लिए। तो यहाँ पे तो बोलने में बहुत यू नो आसानी से मैंने बोल दिया, लेकिन जब आप क्लास नाइन्थ में टेंथ में जाओगे, मोस्ट प्रोबेबली टेंथ में, तो आप कैथोड और एनोड में होने वाली जो रिएक्शंस है ना आप वो भी प्रॉपरली पढ़ोगे। अभी क्योंकि आप क्लास 8 में हो, ज़्यादा डिटेल आपको है ही नहीं, इसलिए मैंने भी आपको ज़्यादा डिटेल पढ़ाया ही नहीं है, ठीक है, बस इतना आपको समझना है। तो कुल मिलाकर के ये हुई कि हमारी फर्स्ट एप्लीकेशन। अब हम बात करते हैं अपने सेकेंड एप्लीकेशन की, कि सेकेंड एप्लीकेशन क्या है, purification of metals. The chemical effects of electric current is used in the purification of impure metal which are extracted from their naturally occurring compounds called ores. In the purification of an impure metal by using the chemical effect of uh, current और electrolysis. तो बेसिकली होता क्या है कि एक इम्प्योर uh, मेटल है, ठीक है, या बहुत सारे हमारे पास इम्प्योर मेटल्स भी हो सकते हैं। उन मेटल्स को हम इम्प्योर क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि उन मेटल्स को ना उनके रिस्पेक्टिव कंपाउंड्स जिनको कि हम ओर्स बोलते हैं उनसे निकाला गया है। तो कहीं ना कहीं उन मेटल्स में क्या है, बहुत सारी इम्प्योरिटीज़ हैं, ठीक है। तो उन इम्प्योरिटीज़ को दूर करने के लिए हम क्या करते हैं, Electric Current का ही सहारा लेते हैं। कैसे? तो हम मेटल्स को प्योरीफाई करने के लिए भी क्या करते हैं, इलेक्ट्रोलिसिस करते हैं। इम्प्योर मेटल को प्योर करने के लिए इलेक्ट्रोलिसिस ही हम करते हैं, Electric Current का ही सहारा लेते हैं। कैसे? A thick rod of impure metal is made positive electrode या anode and it is connected to the positive terminal of the battery. अब आपके पास इम्प्योर मेटल की क्या है, एक मोटी सी रॉड है, और फिर इसके बाद में आपने इस इम्प्योर मेटल की थिक रॉड को क्या करना है, एनोड बनाना है। कैसे बनाओगे एनोड? सिंपल है ना, बैटरी का जो पॉजिटिव टर्मिनल है उससे जाकर के आप उसे जोड़ दोगे। किसको? इम्प्योर मेटल की थिक या मोटी सी रॉड को। A thin strip of pure metal is made negative electrode and it is connected to the negative terminal of the battery. और जो प्योर मेटल है उसकी आप क्या लोगे, पतली सी एक स्ट्रिप लोगे। इम्प्योर मेटल की आपने मोटी सी रॉड लेनी है और प्योर मेटल की आपको पतली सी एक स्ट्रिप लेनी है, और उसको आपको क्या करना है, नेगेटिव टर्मिनल बनाना है, सॉरी नेगेटिव इलेक्ट्रोड बनाना है। कैसे? तो बैटरी की नेगेटिव टर्मिनल से जाकर के जोड़ देना। अब water soluble salt of the metal to be purified is taken as electrolyte. अब जिस मेटल को आप प्योरीफाई करना चाह रहे हो ना, उसी मेटल का आप क्या करोगे, पानी में घुलने वाला सॉल्ट ले लोगे। किसके तौर पे? As an electrolyte. On passing electric current the metal dissolves from the impure anode and goes into electrolyte solution. अब जैसे ही Electric Current पास होगा इलेक्ट्रोलाइट में तो क्या होगा, इम्प्योर मेटल रॉड जो आपने ली है ना, उसमें से मेटल रॉड में से जो मेटल होगा ना वो रॉड से बाहर निकलेगा और कहाँ आ जाएगा, goes into electrolytic solution. The metal present in the dissolved form in electrolyte gets deposited on the cathode in the pure form. अब देखो इम्प्योर मेटल की जो रॉड थी उसमें से जो मेटल है वो बाहर निकल चुका है। कहाँ आ चुका है? इलेक्ट्रोलाइट में आ चुका है। इलेक्ट्रोलाइट में आने के बाद होगा क्या, अब वो जाएगा कहाँ, कैथोड में। और कैथोड में, कैथोड में था क्या आपके पास, प्योर मेटल की स्ट्रिप थी ना, तो उसी कैथोड में प्योर मेटल की स्ट्रिप में जाकर के वो मेटल क्या करने वाला है, जाकर के चिपकने वाला है। तो धीरे धीरे क्या होगा, आपके पास आप बोल सकते हो कि एक बहुत ही मोटी सी रॉड थी इम्प्योर मेटल की, उसमें आप बोल सकते हो कि you know बहुत सारे, मतलब मेटल तो था ही, ऐसा नहीं है कि मेटल नहीं था, मेटल था, लेकिन उसके साथ साथ बहुत सारी इम्प्योरिटीज थी। तो उसको प्योरीफाई करने के लिए आपको क्या करना पड़ा, इलेक्ट्रोलिसिस की हेल्प लेनी पड़ी है। तो एनोड आपका कुछ इस तरीके का था, ये क्या है आपका एनोड, इम्प्योर, अ, मेटल रॉड है थिक वाली, और यहाँ पे आप बोल सकते हो कि बहुत ही क्या है, एक पतली सी स्ट्रिप है, एक पतली सी स्ट्रिप है जिसको कि आपने कैथोड बनाया हुआ है। ये किसकी है? ये है प्योर मेटल की। तो होगा क्या, जैसे ही आप Electric Current पास कराओगे इलेक्ट्रोलाइट के थ्रू, तो यहाँ से कॉप-, जो भी मेटल होगा वो निकलेगा। यहाँ से हम बोलेंगे कि मेटल निकलेगा, ठीक है, और कहाँ जाएगा? इलेक्ट्रोलाइट में जाएगा। फिर इलेक्ट्रोलाइट से क्या होगा? इलेक्ट्रोलाइट से अल्टीमेटली वो जाने वाला है कहाँ? कैथोड के ऊपर, यानी कि इसी पतली सी प्योर मेटल की स्ट्रिप के ऊपर, और जा कर के क्या होगा, डिपॉजिट होने लगेगा कुछ इस तरीके से, ठीक है। तो जब तक इलेक्ट्रोलिसिस चलेगी ना, या आप ये बोल सकते हो कि जब तक आपकी इलेक्ट्रोलिसिस पूरी होगी, और उसके एंड में आपको पता है क्या देखने को मिलेगा कि शुरुआत में आपने एनोड पे जो मोटी सी रॉड ली थी ना, अब वो बिल्कुल पतली हो जाएगी, और शुरुआत में आपने ये जो पतली सी प्योर मेटल की स्ट्रिप ली थी वो क्या हो जाएगी, मोटी हो जाएगी। क्यों मोटी हो जाएगी? क्योंकि उसके ऊपर लगातार आकर के मेटल डिपॉजिट होता जा रहा है। कहाँ से हो रहा है? तो ये जो आपने इम्प्योर मेटल की रॉड ली थी, थिक रॉड, इसमें जो मेटल था वो ही मेटल डिसॉल्व होते होते, मतलब रॉड से बाहर निकला और इलेक्ट्रोलाइट में जाकर के डिसॉल्व हो गया। फिर इलेक्ट्रोलाइट से भी निकल के कहाँ चला गया है, वो कैथोड में चला गया है। तो क्योंकि मेटल यहाँ से निकल रहा है इस रॉड से, तो ये रॉड पतली हो जाएगी, और इस रॉड पे आकर के मेटल डिपॉजिट हो रहा है, तो इसलिए ये रॉड क्या हो जाएगी, मोटी हो जाएगी। फिर on passing electric current the metal dissolves from the impure anode and goes into electrolyte solution. The metal present in the dissolved form in electrolyte gets deposited on the cathode in the pure form. The impurities are left behind in the electrolyte solution. The metals like copper, अच्छा इसके बाद में जो impurities होंगी वो electrolyte solution में रह जाएंगी। The copper metal like, uh, sorry, the metals like copper, zinc and aluminium etc. are purified by the process of electrolysis by using the chemical effects of electric current. तो कौन-कौन से metals को आप purify कर सकते हो इलेक्ट्रोलिसिस से? कॉपर हो गया, जिंक हो गया, एल्यूमिनियम हो गया, एक्सेट्रा हो गया, ठीक है। तो ये एक बहुत ही बढ़िया सा आपको एग्जाम्पल दिया जा रहा है, पिक्चर को ध्यान से देखिएगा। नॉर्मल आपने अब यहाँ पे हम फिर से क्या कर रहे हैं, कॉपर को, इम्प्योर कॉपर मेटल को प्योरीफाई करना चाह रहे हैं, है ना। तो कैसे, एक मोटी सी आपने रॉड ले ली है इम्प्योर कॉपर मेटल की, और यहाँ पे आपने एक पतली सी रॉड ले ली है प्योर कॉपर मेटल की। कॉपर का कलर क्या होता है, ब्राउन होता है ना, इसीलिए इसका कलर कैसा है, लाइट ब्राउन है।
बाकायदा इसको आपने इम्प्योर रॉड को जो है ना बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से लगाया हुआ है, अटैच किया हुआ है, इसका मतलब ये क्या है, एनोड है, और प्योर वाला क्या है, ये आपका कैथोड है। तो जैसे ही अच्छा सोल्यूशन आपने क्या लिया है, जिस मेटल को आप प्यूरिफाई करना चाह रहे हो उसी मेटल का वाटर सोल्यूबल सॉल्ट, यानी कि आपने फिर से यहाँ पे आप क्या ले सकते हो, कॉपर सल्फेट सोल्यूशन ले सकते हो। अब क्या होगा, जैसे Electric Current फ्लो होगा तो इस रॉड में से जो भी कॉपर होगा वो निकल निकल के निकल निकल के कहाँ जाएगा, पहले सोल्यूशन में, फिर सोल्यूशन से यहाँ आ जाएगा। आई बात समझ में? तो ये रॉड इलेक्ट्रोलिसिस के एंड में जाकर के मोटी हो जाएगी और ये पतली हो जाएगी। शुरुआत में ये मोटी ये पतली है, बाद में जाकर के ये मोटी हो जाएगी और ये पतली हो जाएगी। तो ये इम्प्योर कॉपर है एज एनोड और ये प्योर कॉपर एज कैथोड। इसी का जीआईएफ मैंने आपको पहले दिखाया था और उस जीआईएफ में मैंने कैथोड को, कैथोड में आप बोल सकते हो कि उसको हटा करके, रॉड को हटा करके मैंने चाबी लगा दी थी। अब वो मिल जाए तो अच्छी बात है। हाँ ये रहा, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से देखो आप, ये एनोड है, इम्प्योर कॉपर है, ये क्या है, कैथोड है। शुरुआत में ये मोटा है, ये पतला है। अब देखो पूरा का पूरा जो कॉपर है वो इसमें जाकर के डिपॉजिट हो जा, होता जा रहा है, प्योरीफाई होता जा रहा है, है ना। तो देखो ये मोटा ये पतला, अब ये पतला और ये मोटा। तो जितना भी कॉपर था इस इम्प्योर कॉपर रॉड में, मेटल रॉड में, पूरा का पूरा, पूरा जो कॉपर है वो क्या होता जा रहा है, इस वाली रॉड में आकर के चिपकता जा रहा है। तो यहाँ पे अब इलेक्ट्रोलिसिस के बाद ये जो आपके पास रॉड आएगी ना मोटी वाली, इसमें सिर्फ और सिर्फ क्या होगा, कॉपर ही होगा। यानी कि यहाँ पे हमने क्या करा है, कॉपर का प्योरिफिकेशन कर दिया है, ठीक है ना। चलो आगे अब हम बढ़ जाते हैं। आगे हमारे पास क्या है, काफ़ी पीछे चले गए हैं हम, आगे आ जाते हैं, आ गए, चलो ठीक है। अब इसके बाद में तो ये दूसरी एप्लीकेशन थी, कुछ इस तरीके से हम मेटल्स को प्योरीफाई करते हैं with the help of electrolysis. अब हम बात करते हैं प्रोडक्शन ऑफ मेटल्स। अब हम मेटल्स का प्रोडक्शन भी करवाने वाले हैं। The chemical effect of electric current is used in the production या extraction of certain metals from their naturally occurring compounds called ores. तो बेसिकली जब आप क्लास टेंथ में जाओगे ना, तो मेटल्स का उनकी रिस्पेक्टिव ओर्स से कैसे एक्सट्रैक्शन किया जाता है वो आप एकदम डिटेल में समझोगे। लेकिन अभी के लिए आप ये समझ लो कि मेटल्स जो होते हैं वो नेचुरली कुछ कंपाउंड्स में प्रेजेंट होते हैं और उन कंपाउंड्स को हम क्या बोलते हैं, ओर्स बोलते हैं। तो अब उन ओर्स से, या आप बोल सकते हो कि उन कंपाउंड्स से मेटल को हमको क्या करना है, एक्सट्रैक्ट करना है, यानी कि हमको मेटल का प्रोडक्शन करवाना है। तो ये हम कैसे करते हैं, अगेन इलेक्ट्रोलिसिस की ही हेल्प से करते हैं। Actually the chemically reactive metals are produced by this method. जो केमिकली रिएक्टिव मेटल्स होते हैं ना, उनको इस मेथड से ही बनाते हैं। For example the reactive metals such as sodium, aluminium and magnesium etcetera are produced by passing electric current या electricity through their compounds in molten state या मेल्टेड स्टेट। तो बेसिकली जो हमारे रिएक्टिव मेटल्स होते हैं जैसे कि मैग्नीशियम, सोडियम, एल्यूमिनियम, इन सभी को हम कैसे प्रोड्यूस करते हैं, तो आ, आप बोल सकते हो कि by passing electric current through their compounds in molten state. इनके हम कंपाउंड्स लेते हैं पिघले हुए स्टेट में, ठीक है। और उन्हीं पिघले हुए स्टेट में जो कंपाउंड्स होते हैं उसमें जब हम इलेक्ट्रिसिटी का you know passage करवाते हैं तो जाकर के ये रिएक्टिव मेटल्स बन जाते हैं। तो इलेक्ट्रोप्लेटिंग तो एक इफेक्ट, मतलब एक एप्लीकेशन हो ही गया है Electric Current के Chemical Effects का। इसके अलावा मेटल्स को हमने अभी प्योरीफाई करना सीखा है। अब हम यहाँ पे मेटल्स को बनाना सीख रहे हैं कि मेटल्स को हम प्रोड्यूस कैसे करें, उनका हम एक्सट्रैक्शन कैसे करवाएं फ्रॉम their ores. तो इलेक्ट्रोलिसिस की ही हेल्प से हम करते हैं। Sodium metal is produced by the electrolysis of molten sodium chloride, whereas aluminium metal is produced by the electrolysis of molten aluminium oxide. तो बेसिकली हम बोलते हैं कि sodium chloride, sodium chloride NaCl, पिघला हुआ सोडियम क्लोराइड में हम क्या करते हैं, आप बोल सकते हो कि इलेक्ट्रोलिसिस करते हैं, इलेक्ट्रोलाइसिस करते हैं, जिसकी हेल्प से हमें क्या मिल जाता है, सोडियम मेटल मिल जाता है। And let me tell you one thing, ये सोडियम मेटल बहुत रिएक्टिव होता है, इतना रिएक्टिव कि जहां होगा वहां आग लगा देगा। पानी में रखो तो पानी में आग लगाएगा, हवा में रखो तो हवा में आग लगाएगा, हाँ तेल में डुबो के रखोगे तो आग नहीं लगा पाएगा। इसके अलावा आपके पास क्या है, एल्यूमिनियम ऑक्साइड है, A L two O three, ठीक है ना। तो ये सोडियम क्लोराइड है क्या, सोडियम का ही तो एक कंपाउंड है। एल्यूमिनियम ऑक्साइड है क्या, एल्यूमिनियम का ही तो ऑक्साइड है। इसमें भी हम क्या करते हैं, इलेक्ट्रोलिसिस करते हैं, जिसके कारण यहाँ पे हमें क्या मिल जाता है, एल्यूमिनियम मेटल मिल जाता है। In all the cases, metal is produced at the negatively charged electrode या cathode. This is because the positively charged ions of metals present in their molten compounds are attracted by the aluminium, sorry, by the negatively charged या oppositely charged electrode. अब जो भी देखो मेटल का प्रॉपर जो प्रोडक्शन है, ठीक है, वो आप उसका जो प्रोसीजर है वो आपके सिलेबस में नहीं है, वो आपको नहीं पढ़ना है। क्लास टेंथ में जाकर के जब you know extraction वाला टॉपिक आएगा मेटल्स का, वहाँ पे आप डिटेल में पढ़ लीजिएगा। लेकिन अभी सिर्फ आपको इतना बताया जा रहा है कि इलेक्ट्रोप्लेटिंग के अलावा मेटल्स के प्रोडक्शन में, मेटल्स के you know purification में भी इलेक्ट्रोलिसिस को यूज़ किया जाता है, वहाँ पे भी Electric Current के Chemical Effects का एप्लीकेशन होता है, ठीक है। तो यहाँ पे हुआ क्या, जैसे कि मैंने आपको बता दिया कि जो रिएक्टिव मेटल्स होते हैं उनको कैसे बनाया जाता है, तो उन्हीं के, उन्हीं मेटल के कंपाउंड में, वो कंपाउंड्स कैसे होते हैं, मॉल्टन स्टेट में होते हैं, पिघले हुए स्टेट में होते हैं, और वहाँ पे इलेक्ट्रो, Electric Current का सप्लाई किया जाता है, पैसेज करवाया जाता है, जिसके कारण मेटल बन जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल सोडियम क्लोराइड जो कि कंपाउंड है सोडियम का, पिघले हुए स्टेट में जब हम क्या करेंगे, Electric Current करवाएंगे पास, तो सोडियम बन जाएगा। एल्यूमिनियम ऑक्साइड में जब पास करवाएंगे करंट तो क्या होगा, एल्यूमिनियम बन जाएगा। तो कुछ इस तरीके से हाईली रिएक्टिव जो मेटल्स हैं वो बनाए जाते हैं इलेक्ट्रोलिसिस की ही हेल्प से। और यहाँ पे बस आपको इतना नॉलेज, इतना you know information दी गई है कि ये जो भी मेटल्स बन रहे हैं, चाहे सोडियम हो चाहे वो एल्यूमिनियम हो, ये हमेशा कहाँ बनते हैं, नेगेटिव इलेक्ट्रोड पर, यानी कि कैथोड पर। क्यों? क्योंकि अगर मैं बात करूं NaCl की, तो NaCl में हमें क्या चाहिए है, हमें सोडियम बनवाना है ना, तो सोडियम हम बोलते हैं कि इस कंपाउंड में, इस कंपाउंड को अगर आप तोड़ोगे तो ये टूटेगा किस में, सोडियम आयंस में और क्लोराइड आयंस में। तो सोडियम आयंस के पास कैसा चार्ज है, पॉजिटिव चार्ज है। तो ऑब्वियस सी बात है, ये जो पॉजिटिव चार्ज है ये कौन से इलेक्ट्रोड के पास जाएगा, जिसके पास क्या होगा, नेगेटिव चार्ज होगा। और नेगेटिवली चार्ज इलेक्ट्रोड कौन सा होता है, कैथोड ही होता है। तो कुल मिलाकर के सोडियम आयंस जो हैं वो जाकर के कैथोड पर ही जाके जम जाएंगे। इसका मतलब कैथोड पर ही आपको क्या मिलेगा, सोडियम मेटल मिलेगा। इसके अलावा अगर मैं बात करूं किसकी, एल्यूमिनियम की, तो एल्यूमिनियम को भी अगर आप तोड़ोगे, मतलब ये जो आपके पास एल्यूमिनियम ऑक्साइड आया है, इसको भी अगर आप तोड़ोगे तो आपके पास क्या आने वाला है, एल्यूमिनियम के आयंस आने वाले हैं और ऑक्सीजन के आयंस आने वाले हैं। तो एल्यूमिनियम के आयंस के पास चार्ज कौन सा है, पॉजिटिव है ना। तो ये जो पॉजिटिव, अ, आयंस होंगे एल्यूमिनियम के, ये कहाँ जाएंगे, डेफिनेटली कैथोड के पास जाएंगे अट्रैक्ट होकर के। क्यों? क्योंकि कैथोड के पास क्या है, नेगेटिव चार्ज है। तो ऑपोजिट चार्जेस हमेशा ही अट्रैक्ट करते हैं, चाहे वो कुछ भी हो। तो एल्यूमिनियम के आयंस जाएंगे और कैथोड के ऊपर जाकर के चिपक जाएंगे। तो जो भी यहाँ पे प्रोडक्शन हो रहा है मेटल्स का, वो सब के सब कहाँ होगा, इलेक्ट्रोलिसिस से तो होगा, इलेक्ट्रिक करंट के हेल्प से तो होगा, लेकिन कहाँ बनेंगे मेटल्स, कैथोड पे बनेंगे। आई बात समझ में? क्योंकि इन, आ, इनके जो मॉल्टन कंपाउंड्स हैं उनमें ये जो मेटल्स हैं वो पॉजिटिव आयंस के फॉर्म में प्रेजेंट हैं। जो भी कंपाउंड्स आपने लिए हैं उन कंपाउंड्स में जो मेटल हैं वो अपने पॉजिटिव आयंस के फॉर्म में प्रेजेंट हैं, है ना, पॉजिटिव आयंस के फॉर्म में। तो जब इलेक्ट्रिक करंट पास होगा तो ये कैथोड के पास जाकर के चिपक जाएंगे। चलिए आगे बढ़ जाते हैं। फिर क्या है, एक और एप्लीकेशन अब आ चुका है, फोर्थ एप्लीकेशन है ये, कौन सा, प्रोडक्शन ऑफ कंपाउंड। तो इलेक्ट्रोप्लेटिंग हो गया है और प्योरिफिकेशन हो गया है मेटल्स का, है ना। इसके अलावा प्रोडक्शन हो गया है किसका, मेटल्स का। अब हम बात कर रहे हैं प्रोडक्शन ऑफ कंपाउंड्स की। अब हम पूरे के पूरे क्या करने वाले हैं, कंपाउंड्स बनाने वाले हैं। कैसे, जरा देखो। The chemical effect of electric current या electrolysis is used in the various, uh, in the production of various chemical compounds. For example, sodium hydroxide, caustic soda is produced by the electrolysis of an aqueous solution, water solution of sodium chloride. अगर मैं बात करूं किसकी, कॉस्टिक सोडा की, मतलब ये सोडियम हाइड्रोक्साइड, तो ये जो सोडियम हाइड्रोक्साइड है ना, कॉस्टिक सोडा, ये पता है कैसे बनता है? ये भी हम बोल रहे हैं कि इलेक्ट्रोलिसिस से ही बनता है। कैसे? बड़ा सा बीकर हम लेते हैं, इस बड़े से बीकर में ना हम ब्राइन वाटर लेते हैं। अब आप बोलोगे कि मैम ब्राइन वाटर क्या होता है, लिख देती हूँ मैं, ये टर्म्स आपको पता होने चाहिए क्योंकि क्लास नाइन्थ में जा करके तो आपको ये पढ़ना ही है। ब्राइन वाटर मतलब क्या, नमक को पानी में घोल दो, तो वो जो आपके पास सॉल्ट सोल्यूशन आएगा ना, उसी को हम बोलते हैं क्या, ब्राइन वाटर। तो एक बड़ा सा वेसल आपको लेना है जिसमें कि आपको लेना है ब्राइन वाटर, यानी कि पानी और नमक लेना है। या मैं लिख देती हूँ, आपने क्या लेना है, पानी और नमक लेना है।
फिर क्या करेंगे, एनोड लगा देंगे, कैथोड लगा देंगे, दोनों को ही हम क्या करेंगे, बैटरी से कनेक्ट कर देंगे। अब क्या होगा, जैसे ही Electric Current फ्लो होगा तो NaCl टूटेगा अपने आयंस में, NaCl टूट गया अपने आयंस में, कौन से आयंस, सोडियम आयंस और क्लोराइड आयंस। सिमिलरली जो आपका ये है ना पानी, ये टूटेगा किस में, H पॉजिटिव आयंस में और OH नेगेटिव आयंस में। आई बात समझ में? तो नमक टूट गया सोडियम आयंस में और क्लोराइड आयंस में, पानी टूट गया H पॉजिटिव आयंस में और OH नेगेटिव आयंस में। अब होगा क्या, ये जो क्लोराइड आयंस है ना, इनके ऊपर कौन सा चार्ज है, नेगेटिव चार्ज है। तो ये नेगेटिव चार्ज वाले आप बोल सकते हो कि अट्रैक्ट होकर के कहाँ जाएंगे, पॉजिटिव जो आप बोल सकते हो कि you know charge carry करने वाला इलेक्ट्रोड होगा। भाई देखो सीधी सी बात है, आपने वेसल में ब्राइन वाटर यानी कि नमक का पानी लिया था, जैसे ही उस नमक के पानी में Electric Current फ्लो हुआ, नमक टूट गया अपने अपने आयंस में, सोडियम और क्लोराइड आयंस में, पानी टूट गया H पॉजिटिव और OH नेगेटिव आयंस में। अब होगा क्या, जैसे ही क्लोराइड आयंस को देखेगा कि भाई मेरे ऊपर तो नेगेटिव चार्ज है और मुझे एक ऐसा इलेक्ट्रोड दिखाई दे रहा है जहां पे क्या है, पॉजिटिव चार्ज है। पॉजिटिव चार्ज कौन से वाले इलेक्ट्रोड पे होता है, एनोड पर। एनोड को हम हमेशा पॉजिटिव बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से ही जोड़ते हैं, तो इसका मतलब क्या, उसके ऊपर कौन सा चार्ज होगा, पॉजिटिव चार्ज होगा। सिमिलरली कैथोड के ऊपर क्या होगा, नेगेटिव चार्ज होगा। तो जैसे ही इलेक्ट्रोड मतलब क्लोराइड आयंस को पता चलेगा कि भाई हमारे ऊपर नेगेटिव चार्ज, लेकिन हमको एक ऐसा इलेक्ट्रोड दिखाई दे रहा है जिसके ऊपर क्या है, पॉजिटिव चार्ज है, हम जाते हैं और उनसे जाकर के जुड़ जाते हैं। तो सभी के सभी जो क्लोराइड आयंस हैं वो जाएंगे कहाँ, एनोड के ऊपर, अपना नेगेटिव चार्ज खो देंगे और क्या बन जाएंगे, क्लोरीन के एटम्स बन जाएंगे। क्लोरीन के एटम्स मिलकर क्या बना लेंगे, क्लोरीन गैस बना लेंगे। तो आप बोल सकते हो कि एनोड पे आपको क्या मिलने वाली है, क्लोरीन गैस मिलने वाली है। इसके अलावा ये जितने भी आपको H पॉजिटिव आयंस दिखाई दे रहे हैं, ये H पॉजिटिव आयंस सोचेंगे कि भाई हमारे ऊपर तो पॉजिटिव चार्ज है, लेकिन हमको एक ऐसा इलेक्ट्रोड दिखाई दे रहा है जिसके ऊपर क्या है, नेगेटिव चार्ज है। तो सभी के सभी H पॉजिटिव आयंस कहाँ चले जाएंगे, कैथोड यानी कि नेगेटिवली चार्ज इलेक्ट्रोड के पास, और अपना पॉजिटिव चार्ज लूज कर देंगे, हाइड्रोजन एटम्स बन जाएंगे और ये एटम्स मिलकर क्या करेंगे, हाइड्रोजन गैस बना लेंगे। तो आप बोल सकते हो कि कैथोड पे आपको क्या मिलने वाली है, हाइड्रोजन गैस मिलने वाली है। तो एनोड पे आपको मिल गई क्लोरीन गैस और कैथोड पे आपको मिल गई क्या, हाइड्रोजन गैस। तो अब मुझे ये बताओ कि इस पूरे सोल्यूशन में अब कौन-कौन से आयंस बचे हैं। क्लोरीन आयंस चले गए हैं, मतलब जो क्लोराइड आयंस है वो चले गए हैं एनोड के पास, H पॉजिटिव आयंस चले गए हैं किसके पास, कैथोड के पास। जो क्लोरीन के आयंस हैं उनने क्या बना ली है, क्लोरीन गैस बना ली है। H पॉजिटिव आयंस ने क्या कर लिया है, कैथोड पर हाइड्रोजन गैस बना ली है। तो अब पानी में बचा क्या, अब पूरे इलेक्ट्रोलाइट में सोल्यूशन में बचा क्या, अब बचे हैं सोडियम के आयंस और हाइड्रोक्साइड आयंस, OH नेगेटिव आयंस। तो होगा क्या, भाई हाइड्रोक्साइड आयंस के ऊपर नेगेटिव चार्ज और सोडियम आयंस के ऊपर क्या, पॉजिटिव चार्ज। तो जैसे ही पॉजिटिवली चार्ज सोडियम आयंस को दिखाई देंगे क्या, नेगेटिवली चार्ज हाइड्रोक्साइड आयंस या वाइस वर्सा, तो दोनों ही आपस में आकर के कंबाइन हो जाएंगे, अट्रैक्ट हो जाएंगे और यहाँ क्या बन जाएगा हमारे पास, सोडियम हाइड्रोक्साइड बन जाएगा। तो हमें करना क्या था, हमें यही तो बनवाना था, हमें कॉस्टिक सोडा सोडियम हाइड्रोक्साइड ही चाहिए था। तो हमने कैसे किया, पानी को, सॉरी पानी में हमने नमक घोल दिया और इलेक्ट्रोड्स को डाल करके उसमें इलेक्ट्रिसिटी का फ्लो करवा दिया। तो अपने अपने आयंस में टूट गए पानी और नमक। क्लोराइड आयंस ने एनोड के ऊपर जाकर के क्लोरीन गैस बना दी, H पॉजिटिव आयंस ने जाकर के कैथोड के ऊपर हाइड्रोजन गैस बना दी। बचा क्या, सोडियम के आयंस, हाइड्रोक्साइड आयंस, तो कंबाइन होकर क्या बन गए हैं, सोडियम हाइड्रोक्साइड बन चुका है। आई बात समझ में? तो कुछ इस तरीके से सोडियम हाइड्रोक्साइड जो कि क्या है, एक कंपाउंड है, उसका प्रोडक्शन होता है कैसे, तो Electric Current के केमिकल इफेक्ट्स के कारण ही। सिमिलरली जैसे कंपाउंड्स बन रहे हैं वैसे कंपाउंड्स टूट भी तो सकते हैं। भाई अगर आप, जैसे कि हमारे पास जो अभी अभी हमने एग्जाम्पल देखा उसमें हमारे पास ब्राइन वाटर था, उसमें हमारे पास पानी भी था और नमक भी था। तो जैसे ही इलेक्ट्रिसिटी का फ्लो हुआ तो पानी अपने आयंस में टूटा, वो डिकम्पोज हुआ। सिमिलरली जो आप बोल सकते हो कि नमक है वो भी तो अपने आयंस में टूटा, तो कंपाउंड्स का वहाँ पे डिकम्पोजिशन हो रहा है कि नहीं हो रहा है, कैसे हो रहा है, Electric Current के कारण। तो जैसे कंपाउंड्स बन सकते हैं इलेक्ट्रोलिसिस से, वैसे ही कंपाउंड टूट भी, टूट भी सकते हैं। तो डिकम्पोजिशन ऑफ कंपाउंड्स क्या है, फिफ्थ और लास्ट एप्लीकेशन है chemical effects of electric current की। The chemical effect of electric current या electrolysis is used to decompose various chemical compounds into their elements. For example, water can be decomposed by passing electric current into two uh, elements, hydrogen and oxygen. We are now in a position. अच्छा, तो कुल मिलाकर के आप बोल सकते हो कि कुछ इस तरीके से पानी का एग्जाम्पल दिया गया है कि पानी को अगर आप you know electric current से तोड़ना चाहो तो आप तोड़ सकते हो, किसमें, हाइड्रोजन में और ऑक्सीजन में। तो इलेक्ट्रोप्लेटिंग भी कर सकते हो, प्योरिफिकेशन भी कर सकते हो मेटल्स का, मेटल्स का प्रोडक्शन भी कर सकते हो, कंपाउंड्स का प्रोडक्शन भी कर सकते हो और कंपाउंड्स का डिकम्पोजिशन भी कर सकते हो। कैसे, Electric Current की ही हेल्प से। तो ये सभी के सभी बहुत ही इंपॉर्टेंट एप्लीकेशंस हैं किस चीज़ के, हमारे Electric Current के केमिकल इफेक्ट्स के। इनमें से किसी भी एप्लीकेशन को आप बिल्कुल नहीं भूलोगे, क्योंकि कहीं ना कहीं हायर क्लासेस में जाकर के आपको इन सभी एप्लीकेशंस का जो है ना एक आप बोल सकते हो कि और इनको डिटेल्ड मैनर में पढ़ा पढ़ना है, उसकी पढ़ाई करनी है। तो I hope आज के सेशन की सभी बातें आप सबको समझ में आई होंगी। अब हम मिलेंगे अपने नेक्स्ट सेशन में, और नेक्स्ट सेशन में इस चैप्टर की भाई टॉपिक्स तो अब सारे कवर हो गए हमारे, है ना। अब नेक्स्ट सेशन में हम मिल करके इस चैप्टर के जितने भी एक्सरसाइज क्वेश्चंस हैं, एक्टिविटीज़ हैं, उनको हम कर लेंगे। हेलो एवरीवन, आज के इस सेशन में हम class 8 science के fourteen chapter chemical effects of electric current के एक्सरसाइज क्वेश्चंस को सॉल्व करने जा रहे हैं।
प्रीवियस सेशंस में हमने इस चैप्टर के सभी टॉपिक्स को एकदम डिटेल में जाकर के डिस्कस कर लिया है। तो अब बारी आती है इस चैप्टर के एक्सरसाइज क्वेश्चंस को सॉल्व करने की। तो क्वेश्चंस तो हम सॉल्व कर ही लेंगे, साथ ही साथ इस चैप्टर में जो भी इन टेक्स्ट एक्टिविटीज़ दी गई हैं आपकी एनसीईआरटी टेक्स्ट बुक में, उन एक्टिविटीज़ को भी हम करेंगे डिस्कस। सो आई होप आज के सेशन का जो टारगेट है वो सभी बच्चों को है एकदम क्लियर। तो एक काम करते हैं ना, जल्दी से आज के हमारे इस सेशन को भी हम स्टार्ट कर लेते हैं। So this is Vibhuti Khare, welcome to Magnet Brains, जहाँ पे आपको सभी चैप्टर्स के वीडियो लेक्चर्स मिलते हैं बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। यानी कि Magnet Brains में आपको दो चैप्टर्स पढ़ने के बाद किसी भी तरह का पेमेंट करने की या पैकेज परचेज करने की रिक्वायरमेंट बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि Magnet Brains आप सब तक पहुंचा रहा है क्वालिटी एजुकेशन बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। तो इसी अच्छी बात से हम स्टार्ट कर लेते हैं आज का हमारा ये सेशन। और इस सेशन को हम स्टार्ट करने जा रहे हैं क्वेश्चंस के साथ। तो सबसे पहले तो हम क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे, इसके बाद में एक्टिविटीज़ को हम करेंगे डिस्कस। तो आज के हमारे सेशन का फर्स्ट क्वेश्चन है ये वाला कि फिल इन द ब्लैंक्स, यानी कि यहाँ पे आपके पास टोटल कुछ चार स्टेटमेंट्स दिए गए हैं। चारों ही स्टेटमेंट्स में कुछ कुछ ब्लैंक्स हैं। आपने करना क्या है, इन्हीं ब्लैंक्स को फिल करना है। तो हम स्टार्ट करते हैं अपने फर्स्ट स्टेटमेंट के साथ कि most liquids that conduct electricity are solutions of dash dash and dash. तो भाई इस पूरे चैप्टर में हमने करा क्या है, इस पूरे चैप्टर में हमने बात करी है उन लिक्विड्स के ऊपर जो कि इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन करवाते हैं, यानी कि वो लिक्विड्स जो कि अपने थ्रू Electric Current को पास होने देते हैं। ऐसे लिक्विड्स को ही हम क्या बोलते हैं, गुड कंडक्टर्स ऑफ इलेक्ट्रिसिटी। या आप ये भी बोल सकते हो कि ऐसे लिक्विड्स जो कि अच्छे कंडक्टर्स होते हैं इलेक्ट्रिसिटी के, उन्हें हम बोलते हैं इलेक्ट्रोलाइट्स। तो मेरा सवाल आपसे ये है कि हमारे आसपास जितने भी लिक्विड्स होते हैं, क्या वो सभी इलेक्ट्रोलाइट्स होते हैं? यानी कि हमारे आसपास जितने भी लिक्विड्स हैं, क्या सभी के सभी लिक्विड्स इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन करवाते हैं? नहीं। देयर आर सर्टेन लिक्विड्स, हमारे पास कुछ लिक्विड्स ऐसे हैं जो कि इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन करवाते हैं। तो मुद्दा ये है कि आखिर उन सर्टेन लिक्विड्स के पास ऐसा क्या है कि वो इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन करवा पा रहे हैं और बाकी जो लिक्विड्स हैं वो नहीं करवा पा रहे हैं। तो मुद्दा है आयंस का। हमारे वो वाले लिक्विड्स जिनके पास आयंस होते हैं वो डेफिनेटली इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन करवा लेते हैं। जिन लिक्विड्स के पास आयंस होते हैं वही Electric Current को अपने थ्रू पास होने देते हैं। यानी कि अगर लिक्विड के आयंस फ्लो करते हैं तो हम ये कंक्लूड करते हैं कि उस लिक्विड में Electric Current फ्लो हो रहा है। तो किसी लिक्विड के पास अगर आयंस नहीं होंगे तो वो इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन नहीं करवा पाएगा। तो इस पूरे चैप्टर में हमने तीन टाइप के सॉल्यूशंस पढ़े हैं जिनमें कि भर भर के आयंस होते हैं।
पहला एसिडिक सॉल्यूशंस, दूसरा बेसिक सॉल्यूशंस एंड तीसरा सॉल्ट सॉल्यूशंस। यानी कि अगर हम पानी में एसिड डाल दें या पानी में बेस डाल दें या पानी में नमक डाल दें तो क्या बन जाएंगे? एसिड का सोल्यूशन बन जाएगा, बेस का सोल्यूशन बन जाएगा, सॉल्ट का सोल्यूशन बन जाएगा। तो होगा क्या, जैसे ही एसिड्स, बेसिस और सॉल्ट्स अपने अपने सोल्यूशन में जाते हैं वो अपने अपने रिस्पेक्टिव आयंस में टूट जाते हैं, डिसएसोसिएट हो जाते हैं। यानी कि उनके सोल्यूशंस में क्या आ जाते हैं, आयंस आ जाते हैं। और जहां आयंस आए किसी भी सोल्यूशन में या जि-, किसी भी लिक्विड में, तो वो लिक्विड क्या करने लगेगा, Electric Current का जो फ्लो है वो करवाने लगेगा या अपने थ्रू Electric Current को पास होने देगा। तो यहाँ पे आप क्लियरली लिख सकते हो कि मोस्ट लिक्विड्स जो कि इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करते हैं वो किसके सॉल्यूशंस होते हैं, एसिड्स के, बेसिस के एंड सॉल्ट्स के। क्लियर है? चलिए अब इसके बाद में हम बात करते हैं अपने सेकेंड स्टेटमेंट की। The passage of electric current through a solution causes dash effects. जब किसी लिक्विड या किसी सोल्यूशन के थ्रू Electric Current पास होता है तो कौन से इफेक्ट्स कॉज होते हैं? देखा जाए तो हमारे Electric Current के तीन तीन इफेक्ट्स हमने इस चैप्टर में पढ़े हैं। पहला हमने पढ़ा है उसका मैग्नेटिक इफेक्ट, इसके अलावा हमने पढ़ा है Electric Current का हीटिंग इफेक्ट। लेकिन जब Electric Current किसी लिक्विड या किसी सोल्यूशन के थ्रू you know पास होता है तो उस सोल्यूशन में ना Electric Current के Chemical Effects आपको देखने को मिलते हैं। कौन से वाले इफेक्ट्स? Chemical Effects. तो Electric Current के अब तक हमने तीन इफेक्ट्स देख लिए हैं, मैग्नेटिक इफेक्ट, हीटिंग इफेक्ट और Chemical Effects. Chemical Effects क्या हो सकते हैं कि अगर किसी सोल्यूशन में Electric Current फ्लो हो रहा है तो हो सकता है कि उस सोल्यूशन का जो कलर है वो चेंज हो जाए, उस सोल्यूशन में कुछ you know gases के बबल्स आपको बनते हुए दिखाई दें, या ये भी हो सकता है कि किसी एक इलेक्ट्रोड के ऊपर you know metal आकर के डिपॉजिट होने लगे। तो जब भी किसी लिक्विड या सोल्यूशन के थ्रू Electric Current फ्लो होता है तो ये तीन चेंजेस आपको देखने को मिल सकते हैं कि कलर चेंज हो रहा है सोल्यूशन का, इलेक्ट्रोड के ऊपर कोई मेटल आकर के डिपॉजिट हो रहा है, या सोल्यूशन में कुछ you know gas के बबल्स बनते हुए आपको नज़र आ रहे हैं। तो ये जो भी चेंजेस हैं ये क्यों हो रहे हैं? क्योंकि जब Electric Current किसी लिक्विड के थ्रू फ्लो होता है तो वहाँ पे कुछ केमिकल रिएक्शंस होती हैं और उन्हीं केमिकल रिएक्शंस के कारण आपको चेंजेस नज़र आते हैं। तो ये चेंजेस हैं क्या? ये चेंजेस आप बोल सकते हो कि Electric Current के ही इफेक्ट्स हैं, और क्योंकि ये चेंजेस कैसे हैं, केमिकल चेंजेस हैं, इसीलिए इसको हम क्या बोलते हैं, Chemical Effects of Electric Current. ठीक है, तो इस ब्लैंक में क्या आएगा? केमिकल इफेक्ट्स आएगा। चलिए नेक्स्ट क्या है स्टेटमेंट कि if you pass current through a copper sulphate solution, copper gets deposited on the plate connected to the dash terminal of the battery. जैसे कि मैंने आपको बताया कि जब आप किसी लिक्विड में करंट फ्लो करते हो तो ये भी हो सकता है, मतलब आपको अलग-अलग चेंजेस दिखाई देते हैं, गैसेस के बबल्स बन रहे हैं, सोल्यूशन का जो कलर है वो चेंज हो रहा है, या किसी इलेक्ट्रोड के ऊपर मेटल आकर के डिपॉजिट हो रहा है। अब यहाँ पे हुआ क्या कि आपके पास एक बीकर में कॉपर सल्फेट सोल्यूशन था, यानी कि आपने पानी में कॉपर सल्फेट का पाउडर डाल रखा था। अब हुआ क्या, जैसे ही कॉपर सल्फेट जाएगा अपने पानी में, ये आयंस में टूट जाएगा। तो इसके आयंस कौन-कौन से बनने वाले हैं? कॉपर आयंस बनने वाले हैं, साथ ही साथ सल्फेट आयंस भी बनने वाले हैं। आई बात समझ में? अब Electric Current जा तो रहा है किसके ऊपर, मतलब किसके अंदर, कॉपर सल्फेट। देखो बेसिकली हुआ क्या कि कॉपर सल्फेट सोल्यूशन को, मतलब कॉपर सल्फेट को जैसे ही आपने पानी में डाला, उसका सोल्यूशन बनाया, तो आयंस तो उसके बन गए। अब जब तक कि लिक्विड में या सोल्यूशन में आयंस फ्लो नहीं करेंगे तब तक किसी भी लिक्विड में Electric Current का कंडक्शन पॉसिबल नहीं होगा। तो हम चाहते हैं कि ये आयंस जो बने हैं ये फ्लो करने लगे। फ्लो कैसे करेंगे? जब इस इलेक्ट्रोलाइट के अंदर या इस सोल्यूशन के अंदर हम Electric Current भेजेंगे। Electric Current कैसे भेजते हैं? तो ऑब्वियस सी बात है, हम क्या करते हैं, इलेक्ट्रोड्स डाल देते हैं। क्या डालते हैं? इलेक्ट्रोड्स डाल देते हैं। तो ये मैंने डाल दिए क्या, दो इलेक्ट्रोड्स, एक होता है एनोड और दूसरा होता है कौन सा वाला, अपना कैथोड। ठीक है, एनोड को हम कनेक्ट करते हैं किसके साथ, बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल के साथ, और जो कैथोड है उसको हम कनेक्ट करते हैं किसके साथ, बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल के साथ। तो ये अपना क्या हो गया, एनोड हो गया, और ये क्या हो गया, अपना कैथोड हो गया। तो क्योंकि हमने एनोड को बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से कनेक्ट किया है तो एनोड के ऊपर चार्ज कौन सा होगा, पॉजिटिव होगा। सिमिलरली कैथोड के ऊपर अगर हमने, कैथोड को अगर हमने बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल से जोड़ा हुआ है तो डेफिनेटली कैथोड के ऊपर कौन सा चार्ज आने वाला है, एक नेगेटिव चार्ज आने वाला है। तो इन्हीं आप बोल सकते हो कि इलेक्ट्रोड्स के थ्रू हम क्या करने वाले हैं, Electric Current भेजने वाले हैं कॉपर सल्फेट सॉल्यूशंस में, और इसी Electric Current के कारण जो आयंस हैं वो अब वो फ्लो करना शुरू कर देंगे, यानी कि जो आयंस है सोल्यूशन में अब वो मूव करना शुरू करेंगे। और जहां आयंस का फ्लो शुरू हुआ वहां आप समझ लीजिए कि सर्किट में या इस लिक्विड में Electric Current फ्लो हो रहा है। तो अब होगा क्या, सवाल में बोला जा रहा है कि जब आप एक कॉपर सल्फेट सोल्यूशन से क्या करोगे, करंट पास करवाओगे, तो जो कॉपर है वो प्लेट पे जाकर के डिपॉजिट हो जाएगा। तो सवाल ये है कि डिपॉजिट तो हो रहा है प्लेट के ऊपर, लेकिन वो जो प्लेट है वो बैटरी के कौन से टर्मिनल से जुड़ी हुई है।
तो प्लेट बोल लो, इलेक्ट्रोड बोल लो, बात तो एक ही है, है ना। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि कॉपर के ऊपर चार्ज कैसा है भाई, कॉपर आयंस जो बने हैं उनके ऊपर चार्ज कैसा है, पॉजिटिव है। हम सबको पता है कि जो पॉजिटिव चार्जेस होते हैं, सॉरी जो ऑपोजिट चार्जेस होते हैं वो क्या करते हैं, अट्रैक्ट करते हैं, यानी कि पॉजिटिव नेगेटिव अट्रैक्ट करेंगे, positive positive repel, negative negative repel. तो अगर कॉपर आयंस के ऊपर पॉजिटिव चार्ज है तो वो किस प्लेट की तरफ भागेंगे, किस प्लेट या किस इलेक्ट्रोड की तरफ अट्रैक्ट होंगे, जिस इलेक्ट्रोड के पास या प्लेट के पास ऑपोजिट चार्ज होगा। ऑपोजिट चार्ज मतलब कि नेगेटिव चार्ज। तो ऑब्वियस सी बात है ना, कॉपर के ये जो आयंस हैं, क्योंकि इनके ऊपर पॉजिटिव चार्ज है, ये पॉजिटिव आयंस हैं, इसीलिए ये अट्रैक्ट होकर के उस प्लेट या उस इलेक्ट्रोड के पास जाएंगे, ऊपर जाएंगे जिसके ऊपर नेगेटिव चार्ज होगा। और नेगेटिव चार्ज हमारे इलेक्ट्रोड या प्लेट के ऊपर क्यों आ रहा है, क्योंकि उसको हमने बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल से जोड़ा हुआ है। तो सवाल यही तो था कि अगर कॉपर जाकर के किसी प्लेट के ऊपर डिपॉजिट हो रहा है तो उस प्लेट को हम बैटरी के कौन से टर्मिनल से कनेक्ट करेंगे, तो योर आंसर शुड बी कि भाई नेगेटिव टर्मिनल से कनेक्ट करेंगे। बैटरी का जो नेगेटिव टर्मिनल होगा ना, उससे हम प्लेट को कनेक्ट करेंगे, जिसके कारण प्लेट के ऊपर नेगेटिव चार्ज आ जाएगा और नेगेटिव चार्ज के कारण यानी कि ऑपोजिट चार्ज के कारण जो कॉपर आयंस है वो अट्रैक्ट होते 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 वहाँ पहुँच जाएंगे और अपना you know charge loose करके कॉपर एटम्स बन जाएंगे और कॉपर एटम्स क्या हो जाएंगे, पूरे इस प्लेट के ऊपर इकट्ठा यानी कि एक्यूमुलेट होने लगेंगे। चलिए फिर इसके बाद में तो नेगेटिव क्यों आया यहाँ पे वो मैंने आपको बता दिया। अब हम बात करते हैं अपने नेक्स्ट स्टेटमेंट की। The process of depositing a layer of any desired metal on another material by means of electricity is called. अब जैसे कि यहाँ पे हमने क्या लिया था, कॉपर सल्फेट सोल्यूशन लिया था, हमने देखा कि किस तरीके से जो कॉपर आयंस हैं वो प्लेट या इलेक्ट्रोड के ऊपर जाकर के जम रहे हैं। अब एक काम करो ना, फॉर अ चेंज आप इस प्लेट की जगह, इस प्लेट की जगह पे आप क्या ले लो, एक लोहे की चाबी ले लो। यहाँ पे आपने क्या ले ली है, एक लोहे की चाबी ले ली है। ये क्या है, आयरन नेल है, सॉरी लोहे की की है, ठीक है ना, ये क्या है, आयरन की है। कहने को तो ये जो चाबी है ये किसकी बनी हुई है, लोहे की बनी हुई है। अब जब इसको हम बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल से कनेक्ट करेंगे तो ये कैथोड की तरह काम करेगी चाबी, यानी कि इसके ऊपर एक नेगेटिव चार्ज आ जाएगा। और जब इसको हम कॉपर सल्फेट सोल्यूशन में डालेंगे तो होगा क्या, जो भी कॉपर आयंस होंगे वो जैसे ही देखेंगे कि भाई इस लोहे की चाबी के ऊपर नेगेटिव चार्ज है, तो कॉपर आयंस जाएंगे लोहे की चाबी के ऊपर, अपना जो चार्ज है वो लूज करेंगे, कॉपर एटम्स बन जाएंगे और यही कॉपर एटम्स जाकर के जम जाएंगे किसके ऊपर, लोहे की चाबी के ऊपर। यानी कि हो क्या रहा है, लोहे की चाबी के ऊपर कॉपर डिपॉजिट हो रहा है। चाबी किसकी बनी हुई है, लोहे की बनी हुई। लोहा खुद क्या है, एक मेटल है। तो एक मेटल के ऊपर दूसरे मेटल का जो डिपोजिशन है, दूसरे डिजायर्ड मेटल का जो डिपोजिशन है with the help of electric current. भाई जो भी डिपोजिशन हो रहा है ये क्यों हो रहा है, क्योंकि Electric Current हम बहा रहे हैं। अगर Electric Current हम देते ही नहीं कॉपर सल्फेट सोल्यूशन को तो आयंस ट्रैवलिंग शुरू करते ही नहीं अपना।
तो एक मेटल के ऊपर दूसरे डिजायर्ड मेटल का जो डिपोजिशन हो रहा है, जो एक्यूमुलेशन हो रहा है बाय मीन्स ऑफ इलेक्ट्रिसिटी, इसी प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं? इलेक्ट्रोप्लेटिंग बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Electroplating. Is that clear? चलिए, तो ये वाला क्वेश्चन तो आपका हो चुका है सॉल्व। अब हम बात करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की। अच्छा, तो ये उन सभी you know blanks की uh, जो वर्ड्स हमने लिखे हैं ये उनकी आंसर की है बेसिकली प्रीवियस क्वेश्चन की। तो आप वीडियो को पॉज करके इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, या मैं तो कहती हूँ कि बेस्ट क्या है आपके लिए, आप मेरे साथ साथ एनसीईआरटी बुक जो है ना खोल करके रखिए और जैसे जैसे मैं आपको आंसर्स बताती जा रही हूँ वैसे वैसे आप ब्लैंक्स में फिल करते जाइए। एनीवेज, अब हम बात करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की कि when the free ends of a tester are dipped into a solution the magnetic needle shows deflection, can you explain the reason? यानी कि हमारे पास एक टेस्टर है और उसके फ्री एंड्स को हमने क्या करा है, एक सोल्यूशन में डिप करके रखा है। अब जो मैग्नेटिक नीडल होगी वो क्या करने लगेगी, डिफ्लेक्शन शो करने लगेगी। Can you explain the reason? देखो भाई, यहाँ पे हुआ क्या है, आपने जो कंपास की, जो आपने कंपास लिया है, कंपास कौन सा, नेविगेशन वाला, तो नेविगेशन वाले कंपास में जो नीडल होती है वो खुद कैसी होती है, मैग्नेटिक होती है, यानी कि कंपास की जो नीडल है वो खुद क्या है, एक छोटा सा मैग्नेट है। अब हम सबको पता है कि एक मैग्नेट जो है वो डिफ्लेक्शन कब शो करेगा, जब वो किसी दूसरे मैग्नेट की मैग्नेटिक फील्ड में आएगा। भाई एक मैग्नेट दूसरे मैग्नेट के ऊपर या तो एक अट्रैक्टिव फोर्स लगाएगा या रिपल्सिव फोर्स लगाएगा। यानी कि अगर हम दो मैग्नेट्स के दो सेम पोल्स पास पास लेकर के आए हैं तो डेफिनेटली उनके बीच में रिपल्सिव फोर्स लगेगा। लेकिन दोनों ही मैग्नेट्स के अगर हम क्या कर रहे हैं, अपोजिट पोल साथ में लेकर के आ रहे हैं, तो उनके बीच में क्या होगा, अट्रैक्शन हो जाएगा। यानी कि दो मैग्नेट्स एक दूसरे के ऊपर या तो अट्रैक्टिव फोर्स लगाते हैं या रिपल्सिव फोर्स लगाते हैं, यानी कि कोई ना कोई मैग्नेटिक फोर्स तो लगता ही है। तो आप बोल सकते हो कि कंपास की जो नीडल है वो खुद क्या है, छोटा सा एक मैग्नेट है। तो इस मैग्नेट को जब हम किसी दूसरे मैग्नेट की मैग्नेटिक फील्ड में लेकर के आते हैं तो या तो उसके ऊपर अट्रैक्टिव फोर्स लगेगा या रिपल्सिव फोर्स लगेगा, और इसी मैग्नेटिक फोर्स के कारण क्या होता है, उसमें डिफ्लेक्शन जो है ना दिखाई देने लगता है आपको। अब सवाल यह है कि आखिर ये डिफ्लेक्शन हो ही क्यों रहा है? एज सच हमारे पास कोई दूसरा मैग्नेट तो था ही नहीं, तो फिर कैसे कंपास की नीडल में डिफ्लेक्शन हुआ? एक्चुअली जिस सोल्यूशन में आपने टेस्टर की you know free ends dip करके रखे हैं, वह सोल्यूशन क्या है, एक अच्छा कंडक्टर है इलेक्ट्रिसिटी का। यानी कि वो सोल्यूशन क्या कर रहा है, आगे इलेक्ट्रिक करंट को भेज रहा है, अपने पास करंट को रोक के नहीं रख रहा है, यानी कि जो सर्किट है उसमें करंट दौड़ रहा है। अब जब किसी तार में करंट दौड़ता है ना, तो टेम्परेरी बेसिस पे आप बोल सकते हो कि वो जो तार है, वो जो वायर है, वो एक मैग्नेट बन जाता है। एक करंट कैरिंग वायर क्या करता है, टेम्परेरी मैग्नेट की तरह बिहेव करता है। अब ऑब्वियस सी बात है, मैग्नेट होगा तो उसकी फील्ड भी होगी। अगर मैग्नेटिक फील्ड है, इसका मतलब क्या कि वो जो करंट कैरिंग वायर है, जो कि अभी टेम्परेरी क्या है, मैग्नेट है, वो मैग्नेट क्या करने वाला है, एक मैग्नेटिक फोर्स लगाने वाला है किसके ऊपर, कंपास की नीडल के ऊपर।
जैसे ही सर्किट में करंट फ्लो करना बंद करेगा तो वो जो तार है करंट कैरिंग वायर, मतलब अब तो उस वायर में करंट होगा ही नहीं ना, जब करंट फ्लो नहीं होगा तो अब वो तार एक मैग्नेट की तरह बिहेव नहीं करेगा। अगर मैग्नेट नहीं है तो उसकी कोई भी मैग्नेटिक फील्ड नहीं है, अगर मैग्नेट नहीं है तो फिर मैग्नेटिक फोर्स भी नहीं लगेगा। इसका मतलब क्या कि अब कंपास की नीडल में कोई भी डिफ्लेक्शन नहीं होगा। तो यहाँ से हमने क्या सीखा कि करंट का क्या होता है, मैग्नेटिक इफेक्ट भी होता है। अभी अभी हमने थोड़ी देर पहले करंट के केमिकल इफेक्ट के ऊपर बात करी थी, अब हम बात कर रहे हैं करंट के मैग्नेटिक इफेक्ट के ऊपर कि भाई अगर किसी तार में करंट फ्लो हो रहा है तो टेम्प्रेरी बेसिस पे वो करंट टेम्प्रेरी ही सही, लेकिन फिर भी वो जो तार है वो एक क्या बन जाएगा, मैग्नेट बन जाएगा। और उसी करंट कैरिंग वायर के पास अगर कंपास की नीडल ला करके आप रखोगे तो वो अपनी यूजुअल पोजीशन नॉर्थ साउथ से क्या हो जाएगी, डिफ्लेक्ट होती जाएगी। आई बात समझ में? चलिए, the deflection of magnetic needle shows that the circuit is complete and the solution conducts electricity, that is, it is a good conductor. अगर डिफ्लेक्शन हो रहा है नीडल के ऊपर या मतलब नीडल में, मैग्नेटिक नीडल में, इसका मतलब क्या कि जो सोल्यूशन आपने लिया है जिसमें आपने टेस्टर के दोनों एंड्स जो है ना डिप करके रखे थे, वो सोल्यूशन क्या कर रहा है, वो इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन करवा रहा है, रोक के नहीं रख रहा है Electric Current को, वो Electric Current को अपने थ्रू जाने दे रहा है, फ्लो करवा रहा है, जिसके कारण पूरे सर्किट में करंट फ्लो हो रहा है। आई बात समझ? चलिए नेक्स्ट हम बात करते हैं अपने क्वेश्चन की, क्वेश्चन नंबर थ्री की, कि name three liquids which when tested in the manner shown in figure this may cause the magnetic needle to deflect. यानी कि आपको ऐसे तीन लिक्विड्स के नाम बताने हैं जो कि क्या कर सकते हैं, अगर इनको हम इस मैनर में क्या करें, टेस्ट करें, तो वो तीनों लिक्विड्स क्या करें, नीडल जो होती है कंपास की उसको डिफ्लेक्ट करें। तो यहाँ पे हो क्या रहा है देखो, सिंपल है, यहाँ पे हमने एक सेल लगा करके रखा है, एक बैटरी लगा के रखी है, एक यहाँ पे हमने कंपास लिया है और कंपास को बिल्कुल जो है ना एक तार से लपेट दिया है। फिर इसके बाद में तारों को हमने एक you know solution में डिप करके रखा है। अब सॉल्यूशंस आपको टोटल कैसे बताने हैं, तीन बताने हैं, मतलब अलग-अलग आपको तीन लिक्विड्स बताने हैं जो कि क्या करें, इस पूरे सर्किट में आप बोल सकते हो कि Electric Current को फ्लो करवाएं, इस सर्किट को क्या करें, कंप्लीट करें। क्यों? अगर सर्किट हमारा कंप्लीट होगा यानी कि सर्किट में क्या होगा, करंट फ्लो होगा, और अगर करंट फ्लो होगा तो जो भी तार है ना, ये तार क्या करेंगे, मतलब ये जो तार लपेटा हुआ है हमने कंपास के ऊपर, इस तार में क्या होगा, करंट फ्लो होगा, जिसके कारण ये जो करंट कैरिंग वायर है वो एक मैग्नेट बन जाएगा। तो जब इस मैग्नेट के पास हम कंपास की मैग्नेटिक नीडल को लेकर के आएँगे तो दूसरे मैग्नेट की मैग्नेटिक फील्ड में आकर के कंपास की जो नीडल है वो क्या करने लगेगी, डिफ्लेक्शन शो करने लगेगी, जस्ट लाइक दिस। ठीक है, तो उसका डिफ्लेक्शन हमें क्या बताएगा कि डेफिनेटली जो कंपास की नीडल है वो किसी दूसरे मैग्नेट की मैग्नेटिक फील्ड में आ चुकी है। दूसरा मैग्नेट कौन सा होगा? यही वाला, टेम्परेरी वाला, करंट कैरिंग वायर। तो अगर डिफ्लेक्शन हुआ है नीडल में, इसका मतलब क्या कि सर्किट में करंट फ्लो हो रहा है, तारों में करंट फ्लो हो रहा है, यानी कि सर्किट जो है आपका कंप्लीट है। तो ऐसे तीन लिक्विड्स आपको बताने हैं जिनको जब हम इस तरीके से टेस्ट करें तो यहाँ पे डिफ्लेक्शन हो। तो पहला तो आपका क्या हो सकता है, विनेगर ले लो, विनेगर सोल्यूशन। पानी में आप विनेगर डालो तो विनेगर में क्या होता है भाई, विनेगर है क्या, एसिटिक एसिड ही तो है, वो एक एसिड है। हमारे एसिड्स के पास क्या होते हैं, आयंस होते हैं। अब वो एसिड वीक हो स्ट्रॉन्ग हो वो बात अलग है, लेकिन एसिड्स के पास क्या होते हैं, आयंस होते हैं। और जब एसिड अपने रिस्पेक्टिव सोल्यूशन में यानी कि पानी में जाते हैं तो वो पानी में जाकर के अपने रिस्पेक्टिव आयंस में टूट जाते हैं। सिमिलरली जो एसिटिक एसिड है, मतलब जो विनेगर है, उसमें कौन सा एसिड होता है, एसिटिक एसिड, जो कि माइल्ड है, ईडेबल है, खा सकते हैं हम, खाते ही हैं, उसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो जब एसिटिक एसिड को हम पानी में डालते हैं, यानी कि जब हम विनेगर को पानी में डालते हैं तो उसके आयंस बन जाते हैं। और अगर आयंस आ गए हैं तो फिर वो लिक्विड क्या करने वाला है, विनेगर सोल्यूशन क्या करने वाला है, कुछ इस तरीके से Electric Current का कंडक्शन करवाएगा। इसके अलावा अगर हम ले लें क्या, लेमन जूस सोल्यूशन, यानी कि आपने नींबू का रस लिया है और उसको आपने पानी में डाल दिया, तो नींबू के रस में क्या होता है, सिट्रिक एसिड, माइल्ड है, ईडेबल एसिड है, लेकिन एसिड तो है, यानी कि आयंस तो उसके पास भी होंगे। तो जब हम लेमन जूस को पानी में डालते हैं तो वो अपने आयंस में टूट जाता है। और फिर इसके बाद में जब इसको हम कुछ इस तरीके से टेस्ट करते हैं लेमन जूस सोल्यूशन को, तो फिर डेफिनेटली यहाँ पे आपको uh, जो नीडल है उसमें डिफ्लेक्शन दिखाई देगा ही देगा। क्यों? क्योंकि सर्किट जो है वो कंप्लीट हो जाएगा। क्यों? क्योंकि सर्किट में करंट फ्लो होगा। क्यों? क्योंकि जो आपने लेमन जूस सोल्यूशन लिया है उसमें आयंस हैं। जैसे ही करंट पहुंचेगा लेमन जूस सोल्यूशन में, जो आयंस है वो यहाँ वहाँ मूव करना शुरू कर देंगे, और जहाँ आयंस फ्लो करते हैं वहाँ समझ लीजिए करंट भी फ्लो करने लगेगा। इसके अलावा टैप वाटर, नल का जो हमारा पानी होता है उसमें भी क्या होते हैं, बहुत सारे डिजॉल्व्ड सॉल्ट्स होते हैं, नमक होते हैं। तो नमक जब पानी में जाता है तो वो भी अपने आयंस में जो है ना टूटता है। फॉर एग्जाम्पल हमारे पास कॉमन सॉल्ट है NaCl, NaCl, ठीक है, जिसको कि हम डेली बेसिस पे खाते हैं, जो कि हमारे खाने का जो टेस्ट है उसको बढ़ाता है। तो जब ये पानी में जाता है तो अपने आयंस, Na positive ions और क्लोराइड आयंस में स्प्लिट हो जाता है, टूट जाता है बेसिकली, ठीक है। तो आयंस बन जाएंगे सोल्यूशन में। फिर क्या है, इन आयंस को आप Electric Current की हेल्प से फ्लो करवा दो तो पूरे सर्किट में जो Electric Current है वो फ्लो करने लगेगा। तो वो तीन लिक्विड्स कौन कौन से होते हैं, विनेगर, लेमन जूस और टैप वाटर, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं कि the bulb does not glow in the setup shown in the figure, list the possible reasons, explain your answer. तो आपके पास एक फिगर है, ये क्वेश्चन ऑलरेडी हम अपने किसी एक सेशन में सॉल्व कर चुके हैं, ठीक है। तो एक बार फिर से इसको हम देख ही लेते हैं क्योंकि एनसीईआरटी का सवाल है ये, तो ज़रूरी है हमारे लिए। ये एक फिगर है, फिगर में हो क्या रहा है कि हमने एक बैटरी लगा के रखी है, बैटरी से एक बल्ब भी जोड़ा रखा है। ये क्या है, बल्ब का सिंबल होता है, ठीक है ना, ये क्या है, बल्ब।
और साथ ही साथ हम क्या कर रहे हैं, इस सर्किट में एक लिक्विड को शामिल कर रहे हैं, यानी कि हम ये देखना चाह रहे हैं कि क्या ये लिक्विड इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन करवा पाएगा, यानी कि जो भी सर्किट में Electric Current फ्लो हो रहा है वो अल्टीमेटली करंट कहाँ जाने वाला है, इस लिक्विड में जाने वाला है। हमें ये देखना है कि क्या ये लिक्विड उस Electric Current को जो कि उसके अंदर आ रहा है आगे बढ़ावा बढ़वा पाएगा, यानी कि क्या Electric Current इस सर्किट में फ्लो होगा इस लिक्विड के थ्रू। तो यहाँ पे हुआ क्या कि जो बल्ब है वो ग्लो नहीं कर रहा है। अब आपको कुछ पॉसिबल रीजंस बताने हैं कि बल्ब ग्लो क्यों नहीं कर रहा है। अगर बल्ब ग्लो नहीं कर रहा है, देखो ऐसा है, यहाँ पे ना Electric Current का हीटिंग इफेक्ट यूज़ हो रहा है। तो प्रीवियस क्वेश्चंस में हमने Electric Current का you know जो केमिकल इफेक्ट है वो हमने देखा है, उसका जो मैग्नेटिक इफेक्ट है वो हमने देखा है। यहाँ पे Electric Current का हीटिंग इफेक्ट यूज़ हो रहा है। कैसे, एक बात बताओ, बल्ब कैसे ग्लो करता है? बल्ब के होते हैं दो फिलामेंट्स। जब Electric Current किसी बल्ब के अंदर जाता है तो Electric Current के फ्लो होने के कारण बल्ब में एक हीट प्रोड्यूस हो जाती है। उसी हीट को बल्ब के जो दो फिलामेंट्स होते हैं वो अब्जॉर्ब कर लेते हैं और अब्जॉर्ब करने के कारण वो गर्म हो जाते हैं, और जहां बल्ब के फिलामेंट्स गर्म हुए वो ग्लो करने लगते हैं, यानी कि बल्ब ग्लो करने लगता है, बल्ब से रोशनी आने लगती है। तो क्या आपको ये चीज़ समझ में आई कि जब Electric Current किसी बल्ब में जाता है तो वहाँ पे एक हीट प्रोड्यूस होती है, हीट के कारण ही बल्ब के फिलामेंट्स गर्म होते हैं और गर्म होने के कारण ही फिलामेंट्स ग्लो करते हैं, जिसके कारण पूरा का पूरा जो बल्ब है वो ग्लो करने लगता है। Is that clear? तो यहाँ पे हुआ क्या कि बल्ब ग्लो नहीं कर रहा है। जैसे ही हमने देखा कि यार सर्किट में बल्ब ग्लो नहीं कर रहा है, इसका मतलब क्या कि ये जो लिक्विड हमने लिया था सर्किट में, ये लिक्विड डेफिनेटली Electric Current का कंडक्शन नहीं करवा पा रहा है। ऐसा नहीं है करंट तो गया था इस लिक्विड में, लेकिन शायद ये लिक्विड Electric Current का कंडक्शन नहीं करवा पाया, करंट को आगे नहीं भेज पाया, जिसके कारण करंट बल्ब के अंदर नहीं गया, और अगर करंट बल्ब के अंदर नहीं जाएगा तो फिर बल्ब ग्लो क्यों करेगा। तो हमने यहाँ पे घोषित कर दिया, अनाउंस कर दिया कि भाई जो बल्ब है, सॉरी जो लिक्विड है हमारा, वो एक बैड कंडक्टर है इलेक्ट्रिसिटी का, वो कंडक्शन करवा ही नहीं पा रहा है इलेक्ट्रिसिटी का। ये एक रीज़न हो सकता है, लेकिन ये भी तो रीज़न हो सकता है ना कि आपका बल्ब ही ख़राब हो। हमेशा ज़रूरी नहीं है कि लिक्विड की ही गलती हो। हाँ, लिक्विड एक बैड कंडक्टर हो सकता है इलेक्ट्रिसिटी का, लेकिन हमें सभी पॉसिबल रीजंस लिस्ट आउट करने हैं। तो एक पॉसिबल रीज़न तो ये भी हो सकता है ना कि बल्ब ही ख़राब है, बल्ब फ्यूज़ है। एक पॉसिबल रीज़न ये भी हो सकता है कि जो आपने बैटरी यूज़ करी है वो कैसी है, एग्जॉस्ट हो चुकी है, बैटरी में ही दम नहीं है, तो फिर Electric Current लिक्विड तक जाएगा कैसे? अगर लिक्विड तक Electric Current जाता तो शायद लिक्विड उसका आगे कंडक्शन करवा देता, यानी कि बल्ब ग्लो कर जाता, लेकिन बैटरी ही खराब है, करंट पहुंचा ही नहीं है लिक्विड तक, तो फिर लिक्विड कंडक्ट करवाएगा किसको आगे, नहीं करवा पाएगा। तो लिक्विड बैड कंडक्टर हो सकता है इलेक्ट्रिसिटी का।
बल्ब भी फ्यूज़ हो सकता है, जो बैटरी है वो भी क्या हो सकती है, एग्जॉस्ट हो सकती है। इसके अलावा जो भी आपने तार वगैरह जोड़े हुए हैं, हो सकता है कि तार जो कनेक्शंस आपने लगाए हैं वो लूज़ हो, तो अगर कनेक्शंस लूज़ होंगे तो प्रॉपरली जो है ना करंट फ्लो नहीं कर पाएगा। इसके बाद में एक और रीज़न हो सकता है। रीज़न क्या है कि लिक्विड जो है वो कंडक्टर तो है इलेक्ट्रिसिटी का, लेकिन वो ना ज़्यादा Electric Current नहीं आप बोल सकते हो कि कंडक्ट करवा पा रहा है। यानी कि बल्ब तक Electric Current पहुंच तो रहा है लेकिन सफिशिएंट अमाउंट में नहीं पहुंच रहा है, कम पहुंच रहा है, वीक करंट पहुंच रहा है। इस वीक करंट के कारण ज़्यादा हीट प्रोड्यूस नहीं हो पाएगी, इतनी सफिशिएंट हीट प्रोड्यूस नहीं होगी कि बल्ब के फिलामेंट्स अब्जॉर्ब कर लें और अब्जॉर्ब करके ग्लो करने लगे। तो ऐसा नहीं है, करंट पहुंच तो रहा था बल्ब तक लेकिन वीक था। इस वीक करंट के कारण सफिशिएंट हीट प्रोड्यूस नहीं हुई, जिसके कारण बल्ब के फिलामेंट्स गर्म नहीं हो पाए, और अगर वो गर्म नहीं हो पाएंगे प्रॉपरली तो फिर वो ग्लो भी नहीं करेगा। कौन? बल्ब। तो कंक्लूजन क्या निकलता है कि वायर्स हो सकता है कि लूजली कनेक्टेड हो सर्किट में, बल्ब फ्यूज हो, सेल्स जो है ना वो ख़राब हो चुके हो, यूज्ड अप हो, लिक्विड जो है वो क्या हो, एक इंसुलेटर हो, यानी कि पुअर कंडक्टर हो इलेक्ट्रिसिटी का। और एक और रीज़न, फिफ्थ रीज़न आप ये भी लिखना कि हो सकता है कि वीक करंट फ्लो हो रहा हो सर्किट में, weak current is flowing in the circuit. तो वीक करंट को डिटेक्ट करने के लिए, जैसे कि हमने अपने इस चैप्टर में प्रीवियस सेशंस में डिस्कस किया है कि अगर वीक करंट को डिटेक्ट करना है तो हम बल्ब का यूज़ नहीं करते हैं, हम एलईडी का यूज़ करते हैं, हम जो जो कंपास नीडल है उसका यूज़ करते हैं। तो अगर सर्किट में वीक करंट को डिटेक्ट करना है तो बल्ब का हम यूज़ नहीं करते क्योंकि बल्ब जो है ना वीक करंट को डिटेक्ट नहीं कर पाता है। बल्ब ग्लो करता ही नहीं तो कहीं ना कहीं हमारे दिमाग में ये बैठ जाता है कि अरे बल्ब ग्लो नहीं कर रहा है, इसका मतलब क्या कि हो सकता है कि करंट पहुंच ही ना रहा हो। करंट पहुंच रहा है भाई, लेकिन वो वीक करंट है। आई बात समझ में? तो ये पॉसिबल रीजंस हमने लिस्ट आउट कर लिए हैं जिसके कारण बल्ब हमारा ग्लो नहीं कर रहा है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ जाते हैं। A tester is used to check the conduction of electricity through two liquids labeled A and B. It is found that the bulb of the tester glows brightly for liquid A while it glows very dimly for liquid B. Uh, you would conclude that, यानी कि हमारे पास दो सॉल्यूशंस हैं, दो लिक्विड्स हैं ए और बी। टेस्टर हम यूज़ कर रहे हैं दोनों ही लिक्विड्स को टेस्ट करने के लिए कि कौन सा वाला लिक्विड जो है इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन करवा रहा है। तो जब हमने लिक्विड ए को टेस्ट किया तो टेस्टर का जो बल्ब है वो कैसा ग्लो कर रहा है, ब्राइटली ग्लो कर रहा है। और जब हमने लिक्विड बी को टेस्ट किया है तो लिक्विड बी को टेस्ट करने के लिए टेस्टर का जो बल्ब है वो ग्लो तो कर रहा है लेकिन डिमली, यानी कि हल्के हल्के ग्लो कर रहा है।
तो आप क्या कंक्लूड करोगे, चारों ऑप्शंस में से बताइए। फर्स्ट ऑप्शन ये है कि लिक्विड ए बेटर कंडक्टर है लिक्विड बी से। Option two, liquid B better conductor है लिक्विड ए से। Option C, both liquids are equally conducting. या लास्ट ऑप्शन डी कि conducting properties of liquid can not be compared in this manner. तो यहाँ पे बोला जा रहा है कि हो सकता है कि जो लिक्विड ए है वो बेटर कंडक्टर हो लिक्विड बी से। क्यों? क्योंकि लिक्विड ए के साथ टेस्टर का जो बल्ब है वो ब्राइटली ग्लो कर रहा है। अगर ब्राइटली ग्लो कर रहा है इसका मतलब क्या कि हो सकता है कि सफिशिएंट अमाउंट में जो करंट है वो टेस्टर के बल्ब तक गया। कैसे? लिक्विड ए के थ्रू। तो अच्छी खासी हीट भी प्रोड्यूस हुई और इसी हीट को टेस्टर के बल्ब के फिलामेंट्स ने अब्जॉर्ब कर लिया और बल्ब के फिलामेंट्स ग्लो करने लगे, यानी कि टेस्टर का जो बल्ब है वो ग्लो करने लगा। लिक्विड बी हम बोल रहे हैं कि अच्छा कंडक्टर नहीं है इलेक्ट्रिसिटी का। क्यों? क्योंकि लिक्विड बी थोड़ा बहुत ही Electric Current सप्लाई कर रहा है टेस्टर के बल्ब तक, जिसके कारण थोड़ी बहुत हीट प्रोड्यूस हो रही है और कम हीट के कारण बल्ब के जो फिलामेंट्स हैं वो कम गर्म हो रहे हैं और कम गर्म होने के कारण डिमली ग्लो कर रहा है क्या? टेस्टर का बल्ब। तो जो लिक्विड ए है वो लिक्विड बी के कंपैरिजन में कैसा है? एक अच्छा कंडक्टर है, लिक्विड बी उतना अच्छा कंडक्टर नहीं है। तो ये हमारा जवाब हो सकता है। ऑप्शन सी जो बोल रहा है कि both liquids are equally conducting, नहीं ऐसा नहीं है। अगर दोनों ही लिक्विड्स इक्वली कंडक्टिंग होते तो दोनों ही केसेस में टेस्टर का जो बल्ब है वो equally you know equal brightness के साथ ग्लो करता। लेकिन हमें पता है कि लिक्विड ए के साथ जो बल्ब है वो ब्राइटली ग्लो कर रहा है और लिक्विड बी के साथ जो बल्ब है वो डिमली ग्लो कर रहा है। इसका मतलब क्या कि दोनों लिक्विड्स इक्वली कंडक्टिंग नहीं है। और लास्ट क्या है कि conducting properties of liquids can not be compared in this manner. कर सकते हैं भाई कंपैरिजन, ऐसा नहीं है। अगर लिक्विड बी के साथ टेस्टर का बल्ब ग्लो करता ही नहीं तो हम बोलते कि हो सकता है कि जो लिक्विड बी है वो एक वीक करंट फ्लो करवा रहा है, मतलब वो करंट इतना वीक है कि उस वीक करंट को टेस्टर का जो बल्ब है वो डिटेक्ट कर नहीं पा रहा है, जिसके कारण बल्ब जो है टेस्टर का वो ग्लो नहीं कर पा रहा है। लेकिन लिक्विड बी के साथ टेस्टर का जो बल्ब है वो ग्लो कर रहा है। कर रहा है मतलब क्या कि लिक्विड बी के थ्रू जो भी करंट जा रहा है वो करंट बल्ब तक पहुंच रहा है टेस्टर के, और उसी करंट के कारण जो बल्ब है वो ग्लो कर रहा है। तो ऑप्शन फोर्थ गलत है, सी गलत है, सेकंड गलत है। सही कौन सा होगा? फर्स्ट ऑप्शन कि liquid A is better conductor than liquid B. ठीक है, चलिए अब हम बात करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की कि Does pure water conduct electricity? If not, what can we do to make it conducting? Pure water का मतलब क्या है? डिस्टिल्ड वाटर, ठीक है। जो प्योर वाटर है या आप उसको डिस्टिल्ड वाटर भी बोल सकते हो, क्या इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्टर होता है? नहीं। प्योर वाटर या डिस्टिल्ड वाटर इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्टर नहीं होता है। क्यों नहीं होता है? क्योंकि प्योर वाटर में या डिस्टिल्ड वाटर में डिसॉल्व्ड सॉल्ट्स नहीं होते हैं। अब जब सॉल्ट्स ही नहीं होंगे तो फिर आयंस भी नहीं होंगे, और अगर आयंस नहीं होंगे किसी भी लिक्विड में, it's not about only you know, uh, distilled water या प्योर वाटर, किसी भी लिक्विड के पास अगर आयंस नहीं है तो वो लिक्विड कभी भी इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन नहीं करवा सकता है। तो डिस्टिल्ड वाटर या प्योर वाटर के साथ भी यही कंडीशन है, यही सिचुएशन है कि कोई भी सॉल्ट्स उसमें नहीं होते हैं पानी में, प्योर वाटर में, जिसके कारण आयंस नहीं होते हैं, और अगर आयंस नहीं होंगे फिर इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन पॉसिबल नहीं है। फिर नेक्स्ट पार्ट क्या है इस सवाल का कि if not what can we do to make it conducting. और अगर आप इसको कंडक्टिंग करना ही चाहते हो प्योर वाटर को, तो फिर आप क्या कर सकते हो, उसमें थोड़ा सा नमक डाल दो, कॉमन सॉल्ट। जहां आप उसमें नमक डालोगे प्योर वाटर में या डिस्टिल्ड वाटर में, नमक के क्या आ जाएंगे पानी में, आयंस आ जाएंगे, और अगर आयंस आ गए तो फिर इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन भी हो जाएगा। So no, pure water doesn't conduct electricity, but when salt is dissolved in pure water, or you can say कि when salt is mixed with pure water, it conducts electricity. क्यों? क्योंकि फिर हम बोलेंगे कि आयंस आ गए हैं प्योर वाटर के पास भी। अब वो पता है, अगर आपने पानी में, डिस्टिल्ड वाटर में, प्योर वाटर में नमक डाल दिया तो अब वो डिस्टिल्ड वाटर नहीं कहलाएगा वैसे भी, अब वो सॉल्ट सोल्यूशन ही कहलाएगा। और जहाँ सॉल्ट सोल्यूशन आया, उसके आयंस आए, इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन वहाँ पे हो जाएगा। तो ये वाला क्वेश्चन भी अपना हो चुका है सॉल्व। अब हम बात करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की कि in case of fire, before the fireman use the water hose, they shut off the main electrical supply for the area. Explain why they do this. तो भाई जब भी हमारे you know कहीं आग वगैरह लग जाती है आसपास किसी इलाके में, पड़ोस वगैरह में, तो फायरमैन आते हैं उस आग को बुझाने के लिए। अब वो आग कैसे बुझा रहे हैं? पानी डाल करके। तो इससे पहले कि वो आग बुझाने के लिए पानी यूज़ करें, वो क्या करते हैं कि जहाँ भी आग लगी है उस जगह की और उसके आसपास के एरिया की जो इलेक्ट्रिक सप्लाई है वो बंद कर देते हैं, शट डाउन कर देते हैं। आपको बताना है कि ऐसा क्यों हुआ है, क्योंकि जिस पानी का हमारे फायरमैन यूज़ कर रहे हैं आग बुझाने के लिए, वो पानी है कैसा? वो है, अ, टैप वाटर, सिंपल नल का पानी है, डिस्टिल्ड वाटर नहीं है वो, है ना। वो सिंपल वाटर है, टैप वाटर है, जिसमें कि बहुत सारे सॉल्ट्स होते हैं, यानी कि बहुत सारे आयंस होने वाले हैं उस पानी में, जिससे कि फायरमैन क्या करने वाले हैं, आग बुझाने वाले हैं। अब जब इतने सारे आयंस होंगे पानी में तो अगर पानी में इलेक्ट्रिकल, अ, Electric Current की सप्लाई अगर आ जाएगी तो वो पानी क्या करने वाला है, अपने रिस्पेक्टिव आयंस के थ्रू उस Electric Current को कंडक्ट करवाने वाला है। अब हुआ क्या, आग बुझाने के लिए फायरमैन ने पानी डाला, ठीक है, और पानी हम बोल रहे हैं कि सपोज यहाँ पे कहीं आग लगी हुई है, यहाँ पे हम बोल रहे हैं कि कुछ इस तरीके से आग लगी हुई है, ठीक है, और फायरमैन ने क्या किया है, इस आग को बुझाने के लिए पानी डाला। अब ऐसा तो नहीं है कि जहाँ पे आग लगी है केवल उसी रीजन में पानी जाता है, पानी तो यहाँ वहाँ भी जा सकता है। तो सपोज हम बोल रहे हैं कि पानी बहते हुए यहाँ भी आ गया। अब पानी में क्या थे, आयंस थे। अच्छा, ये जो आग लगी हुई है किसकी वजह से लगी हुई है, सपोज यहाँ पे आप बोल सकते हो कि, अ, Electric Current दौड़ रहा है, ठीक है ना, यहाँ पे हम बोल रहे हैं कि करंट भी दौड़ रहा है, तो होगा क्या कि ये करंट जो है कहाँ आ जाएगा, पानी के कांटेक्ट में आ जाएगा, और पानी क्या करेगा, इस करंट को कंडक्ट करवाने लगेगा। अब यहाँ पे हम बोल रहे हैं कि पानी यहाँ पे था पहले तो, तो जो करंट है वो यहाँ है। अब पानी हम बोल रहे हैं कि पड़ोस वाले इलाके में भी फैल गया, पानी को आप फैलते हुए रोक थोड़ी ना सकते हो, पड़ोस वाले इलाके में आग लगी नहीं थी, लेकिन हुआ क्या, पानी पड़ोस वाले एरिया में भी फैल गया। और हुआ क्या कि जहाँ जहाँ पानी जा रहा है अपने साथ साथ Electric Current को भी कंडक्ट करवा रहा है। क्यों? क्योंकि पानी में क्या है, आयंस हैं। पानी के पास ऑलरेडी क्या हो गया है, Electric Current आ चुका है, और वो Electric Current क्या कर रहा है, उसको यहाँ वहाँ सप्लाई कर रहा है, या, या बोल सकते हो कि अपने साथ साथ लेके जा रहा है। तो पानी अगर यहाँ गया बहते हुए तो करंट वहाँ भी चला जाएगा, यहाँ गया तो करंट बहते हुए यहाँ भी आ जाएगा, यानी कि जहाँ जहाँ पानी जाएगा वहाँ वहाँ करंट जाएगा और वहाँ वहाँ आग लग सकती है, यानी कि आग कम होने की जगह उल्टा फैल जाएगी। इनफैक्ट जो पानी है वो डाल कौन रहा है, फायरमैन डाल रहा है। तो बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि भाई जो पाइप उसने पकड़ा हुआ है फायरमैन ने, है ना, वो पाइप तो फायरमैन के हाथ में ही है और पानी वहीं से आ रहा है, तो हो सकता है कि जो Electric Current है वो कंडक्ट होते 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 कहाँ तक पहुँच जाए, फायरमैन तक पहुँच जाए, और फायरमैन को ही क्या लग जाए, शॉक लग जाए। So water is used in the water hoses is not pure water and it is a good conductor of electricity. So the firemen shut off the electric supply before spraying water to save themselves and other from, uh, आप बोल सकते हो कि इलेक्ट्रोक्यूशन, मतलब कि झटका ना लगे, पानी, you know, electricity का कंडक्शन ना करवा दे, इसीलिए आसपास की जो सप्लाई है बिजली की वो बंद कर दी जाती है कि भाई Electric Current की सप्लाई बंद ही कर दो, और फिर इसके बाद में पानी डाल के क्या करो, आग बुझाओ, तो पानी जो है Electric Current का कंडक्शन करवाएगा ही नहीं। सिंपल। चलिए ये वाला क्वेश्चन भी हो चुका है। अब हम आते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर कि a child staying in a coastal region test the drinking water and also the sea water with his tester. He finds that the compass needle deflects more in the case of sea water. Can you explain the reason? देखो ऐसा है कि समुद्र का जो पानी होता है, जो सी वाटर होता है, वो बहुत नमकीन होता है। हमारे जितने भी you know, जो हम नमक खाते हैं, कॉमन सॉल्ट, ये आता कहाँ से है? तो जो समुद्र का पानी है ना, उसी से कॉमन सॉल्ट को निकाला जाता है। कैसे? तो समुद्र के किनारे आप बोल सकते हो कि नैरो बेड बनाए जाते हैं और वहाँ पे समुद्र का पानी भर दिया जाता है। कई सारे बेड्स बनाते हैं, यानी कि गड्ढे बनाते हैं और उनमें समुद्र का पानी भर दिया जाता है और इसके बाद में उस पानी को छोड़ दिया जाता है इवेपोरेट होने के लिए। तो पानी उड़ जाता है हवा में भाप बन के, लेकिन पीछे पानी में जो नमक डिजॉल्व थे वो पीछे रह जाते हैं उन बेड्स में। फिर उन नमक को जो है ना फर्दर हम प्योरीफाई करते हैं और वहीं से हम अपने खाने का नमक ऑब्टेन करते हैं। तो हुआ क्या कि एक बच्चा है जो कि कहाँ रहता है, एक कोस्टल रीजन में रहता है और वहाँ पे वो क्या कर रहा है, ड्रिंकिंग वाटर और सी वाटर को टेस्ट कर रहा है टेस्टर से। तो उसने देखा कि जो कंपास नीडल है वो सी वाटर के केस में ज़्यादा डिफ्लेक्ट कर रही है। Can you explain the reason? Obvious सी बात है, जो सी वाटर है उसमें बहुत सारे सॉल्ट डिजॉल्व हैं, तो ऑब्वियस सी बात है बहुत ज़्यादा आयंस होने वाले हैं सी वाटर में। जितने आयंस होंगे Electric Current का कंडक्शन उतना ज़्यादा होगा और जितना Electric Current का कंडक्शन ज़्यादा होगा उतना ही आप बोल सकते हो कि जो कंपास की जो नीडल है वो क्या करेगी, डिफ्लेक्शन शो करेगी। क्यों? क्योंकि अगर सर्किट में तार के थ्रू ज़्यादा Electric Current फ्लो हो रहा है, इसका मतलब क्या कि वो जो तार है करंट कैरिंग वायर जो है वो एक स्ट्रॉन्ग मैग्नेट बन जाएगा। जितना स्ट्रॉन्ग मैग्नेट उतना ही स्ट्रॉन्ग क्या होने वाला है, उसका मैग्नेटिक फोर्स होने वाला है, जो कि अल्टीमेटली किस पे लगेगा, कंपास की नीडल पे ही लगने वाला है। अब यहाँ पे क्या हुआ कि जब बच्चे ने ड्रिंकिंग वाटर को टेस्ट किया तो इतना डिफ्लेक्शन नहीं हुआ। क्यों? क्योंकि ऑब्वियस सी बात है, पीने का जो पानी है उसको हम, जो नॉर्मल पानी होता है, टैप वाटर होता है, उसी को हम प्योरीफाई करते हैं और प्योरीफाई करने के बाद ही वो क्या बनता है, ड्रिंकिंग वाटर बनता है। तो जब हम प्योरीफाई करते हैं पानी को तो उस समय जितने भी you know नमक वगैरह उसमें डिजॉल्व होते हैं वो सब हट जाते हैं। तो ड्रिंकिंग वाटर में नंबर ऑफ आयंस कम होते हैं। इसका मतलब क्या कि इलेक्ट्रिसिटी का जो कंडक्शन होगा वो कैसा होगा, वीक होगा ड्रिंकिंग वाटर के थ्रू सर्किट में। तो sea water contains a huge amount of salts in comparison to drinking water. Hence, the sea water is a better conductor of electricity and it produces a stronger magnetic field in the wire and hence deflects the compass needle more. ये जो हम बार-बार सेटअप देख रहे हैं ना, ये वाला कि हम सोल्यूशन लेते हैं, उसको हम कंपास के साथ जोड़ते हैं, सेल या बैटरी के साथ जोड़ते हैं, कंपास के ऊपर हम क्या करते हैं, पूरा तार लपेट देते हैं कि जब करंट फ्लो होगा सर्किट में तो करंट कहाँ जाएगा, वायर में जाएगा। और अगर वायर में करंट गया इसका मतलब क्या कि वायर बन जाएगा क्या, एक मैग्नेट। अगर वो मैग्नेट बन चुका है, अगर हमारा तार क्या बन गया है, एक मैग्नेट बन चुका है, इसका मतलब क्या, का उस, क्या उसका मैग्नेटिक फोर्स होगा? हाँ बिल्कुल होगा। और इसी मैग्नेटिक फोर्स के कारण जो कंपास है उसकी जो नीडल है वो क्या करेगी, ऐसे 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 डिफ्लेक्ट करेगी। आई बात समझ? चलिए, तो ऑब्वियस सी बात है सी वाटर में ज़्यादा नमक है इसलिए नंबर ऑफ आयन ज़्यादा है, तो ऑब्वियस सी बात है जो डिफ्लेक्शन होगा नीडल का वो ज़्यादा होगा। क्यों? क्योंकि सर्किट में बढ़िया करंट फ्लो होगा, जो तार है आ, उसमें बहुत ज़्यादा करंट फ्लो होगा जिसके कारण वो एक स्ट्रॉन्ग मैग्नेट बन जाएगा। और जितना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग मैग्नेट होगा उसकी जो मैग्नेटिक फील्ड है वो भी क्या होगी, उतनी ही ज़्यादा होगी, जिसके कारण जो डिफ्लेक्शन है कंपास की नीडल में वो ज़्यादा होगा। आई बात समझ? चलिए, फिर क्या है नेक्स्ट कि is it safe for the electrician to carry out electrical repairs outdoors during heavy downpour, explain. जब बाहर बहुत ही तेज़ बारिश हो रही है और ऐसी तेज़ बारिश में क्या जो हमारे इलेक्ट्रिशियंस होते हैं उनके लिए बाहर, अ, तेज़ बारिश में बिजली का काम करना या कुछ रिपेयर वगैरह करना सेफ़ है, एक्सप्लेन करिए। No, it is highly dangerous to carry out the electrical repairs outdoors during the heavy downpour. It can cause electrocution as water is a good conductor of electricity. बात तो वही है ना, जैसे कि हमने देखा था कि हमारे जो फायरमैन थे वो क्या कर रहे थे, आग को बुझाने के लिए पहले तो उस एरिया की क्या करते हैं, बिजली को काट देते हैं ताकि जो भी पानी वो डाल रहे हैं वो पानी इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन ना करवा पाए। सिमिलरली जब बाहर तेज़ बारिश हो रही है तो बारिश में देखा जाए तो जो बारिश का पानी होता है वो उसमें ज़्यादा आयंस होते नहीं हैं, लेकिन होता क्या है कि जैसे ही बारिश का पानी अर्थ के एटमॉस्फेयर में आता है, अर्थ की एयर में आता है, तो अर्थ की एयर में कार्बन डाइऑक्साइड गैस है, है ना, सल्फर डाइऑक्साइड गैस है, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड गैसेस हैं। तो होता क्या है, इन सब गैसेस, मतलब सल्फर अगर मैं बात करूं, carbon dioxide, sulphur dioxide, nitrogen के ऑक्साइड्स, ठीक है ना, ये सब हम बोलते हैं कि अर्थ की एयर में प्रेजेंट होते हैं ये सब गैसेस। तो जब बारिश का पानी अर्थ की एयर में आता है तो बारिश के पानी में ये सभी के सभी गैसेस क्या हो जाती हैं, मिल जाती हैं, और ये गैसेस पानी के साथ मिलके क्या बना लेती हैं, कार-, अलग-अलग एसिड बना लेती है। फॉर एग्जाम्पल, इसके मिलने से क्या होता है, कार्बोनिक एसिड बनता है। इसके मिलने से क्या होता है, सल्फ्यूरिक एसिड बन जाता है पानी में। इसके मिलने से क्या होता है, नाइट्रिक एसिड बन जाता है। यानी कि एयर में जो गैसेस प्रेजेंट है, harmful gases, carbon dioxide, sulphur dioxide, अरे ये तो सल्फर डाइऑक्साइड है, एसओ फोर नहीं, ये एसओ टू होगा, ठीक है ना, सल्फर डाइऑक्साइड है, नाइट्रोजन ऑक्साइड वगैरह, ये सब हार्मफुल गैसेस हैं। तो जब ये गैसेस पानी, बारिश के पानी में मिलती हैं तो क्या बना लेती हैं, कार्बोनिक एसिड, सल्फ्यूरिक एसिड और नाइट्रिक एसिड। अब ये तीनों के तीनों क्या है, एसिड्स है ना। एसिड्स के क्या होते हैं, आयंस होते हैं, यानी कि रेन वाटर में क्या हो जाता है, अ, बहुत सारे आयंस आ जाते हैं, और जहाँ रेन वाटर में आयंस आए वहाँ समझ लीजिए लीजिए कि जो रेन वाटर है वो क्या करने वाला है, Electric Current का जो कंडक्शन है वो करवाने वाला है। तो इनिशियली रेन वाटर में आयंस नहीं होते हैं, लेकिन क्योंकि अर्थ के एटमॉस्फेयर में इतने you know gases होती हैं कि ये गैसेस बारिश के पानी में मिल जाती हैं और अलग-अलग टाइप के एसिड्स बनाती हैं, जिसके कारण बारिश के पानी में आयंस आ जाते हैं। तो बारिश का पानी जो है ना पा-, अ, इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्टर बन जाता है। तो अगर तेज़ बारिश में इलेक्ट्रिशियन बाहर कोई बिजली का you know काम कर रहा है, रिपेयर वगैरह कर रहा है, तो वो उसके लिए सेफ नहीं होगा। क्यों? क्योंकि बारिश का जो पानी है वो Electric Current का कंडक्शन करवा देगा और इलेक्ट्रोक्यूशन हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम आते हैं कि Paheli had heard that rain water is as good as distilled water.
So she collected some rainwater in a clean glass tumbler and tested it using a tester. To her surprise, she found that the compass needle showed deflection. What could be the reasons? तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि पहेली ने ये सुना था कि रेन वाटर यानी कि बारिश का पानी जैसा डिस्टिल्ड वाटर होता है ना वैसे ही होता है। डिस्टिल्ड वाटर में मैंने आपको बताया कि इसको हम प्योर वाटर बोलते हैं, क्यों? क्योंकि इसमें कोई भी डिजॉल्व सॉल्ट्स नहीं होते हैं, कोई भी आयंस नहीं होते हैं। तो पहेली ने ये सुना था कि डिस्टिल्ड वाटर की तरह क्या होता है, रेन वाटर होता है, यानी कि रेन वाटर में भी कोई भी आयंस नहीं होते हैं। तो उसने क्या करा, बारिश के पानी को एक ग्लास के टम्बलर में कनेक्ट, अ, कलेक्ट किया और इसके बाद में उसको टेस्ट किया। हुआ क्या कि टेस्ट करने के बाद उसको पता चला कि भाई कंपास का जो नीडल है उसमें डिफ्लेक्शन हुआ। डिस्टिल्ड वाटर के साथ में अगर वो टेस्ट करती तो कंपास की नीडल में कोई भी डिफ्लेक्शन नहीं होता, लेकिन रेन वाटर के साथ में जब टेस्ट किया तो कंपास की नीडल में डिफ्लेक्शन हुआ। इसका क्या मतलब है? इसका ये मतलब है कि मैंने आपको अभी अभी बताया कि रेन वाटर में कोई आयंस नहीं होते हैं, कोई सॉल्ट्स नहीं होते, लेकिन जब रेन वाटर अर्थ की एयर में आता है तो एयर में कार्बन डाइऑक्साइड गैस है, सल्फर डाइऑक्साइड गैस है, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड गैस है, ये तीनों के तीनों गैसेस पानी, बारिश के पानी के साथ कंबाइन होती हैं और क्या बना लेती हैं, acids, sulphuric acid, carbonic acid, nitric acid. और इन एसिड्स के क्या हो जाते हैं, आयंस आ जाते हैं बारिश के पानी में, यानी कि बारिश के पानी में आयंस आ चुके हैं। अब जब बारिश के पानी में आयंस आ चुके हैं तो वो जो बारिश का पानी है वो आसानी से क्या करेगा, इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन करवाएगा, जिसके कारण कंपास की जो नीडल है वो क्या करेगी, डिफ्लेक्शन शो करेगी। Is that clear? So rain water is a pure water which is an insulator, but it gets mixed with air pollutants like sulfur dioxide, nitrogen oxides and form acidic solutions, which is a good conductor of electricity. So the compass needle showed deflection. तो ये बात बिल्कुल सही है कि बारिश का पानी is as good as distilled water, लेकिन अर्थ की you know air में आकर के पॉल्यूटेंट्स के एडिशन के कारण अलग-अलग एसिड्स बन जाते हैं बारिश के पानी में, आयंस आ जाते हैं बारिश के पानी में, जिसके कारण वो एक अच्छा कंडक्टर बन जाता है इलेक्ट्रिसिटी का। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि prepare a list of objects around you that are electroplated. तो आपको अब अपने आसपास जो भी आपको चीज़ें दिखाई देती हैं उन चीज़ों में से कुन, कुछ ऐसी चीज़ों की आपको लिस्ट बनानी है जो कि क्या है, इलेक्ट्रोप्लेटेड है, यानी कि एक मेटल के ऊपर किसी दूसरे डिजायर्ड मेटल की क्या हो, कवरिंग हो। तो जैसे कि हमारे जो you know बर्तन होते हैं, आजकल जो हमारे स्टील के बर्तन आने लगे हैं, उन स्टील के बर्तन के ऊपर हम बोलते हैं कि कॉपर की प्लेटिंग होती है। और इसके अलावा हमारे घरों में you know जो, अ, इमिटेशन ज्वेलरी होती है, है ना, तो वो ज्वेलरी दिखने में तो सोने और चांदी की तरह लगती है, लेकिन ऐसा होता नहीं है। वो प्योर गोल्ड या प्योर सिल्वर ज्वेलरी नहीं होती है। क्यों? क्योंकि उस-, किसी दूसरे मेटल के ऊपर गोल्ड की पॉलिश या सिल्वर की प्लेटिंग कराई जाती है। एक, अ, ऐसा ही कुछ हमको कहाँ देखने को मिलता है, अ, हमारे घरों के जो you know taps होते हैं, नल होते हैं, तो वो नल किसके बने होते हैं, वो लोहे के बने होते हैं, लेकिन लोहे के नलों के ऊपर क्रोमियम की प्लेटिंग करी जाती है ताकि एक अच्छी सी शाइन मिल जाए नलों को और वो अट्रैक्टिव दिखने लगे। प्लस रस्टिंग से भी जो है ना प्रिवेंट किया जाता है। इसके अलावा स्टील के जो हमारे बर्तन होते हैं, स्टील के ऊपर भी हम बोलते हैं कि क्रोमियम की प्लेटिंग कराई जाती है। और you know हमारे जो गाड़ियों के जितने भी you know steel के जो पार्ट्स होते हैं, उन स्टील के पार्ट्स के ऊपर प्लेटिंग कराई जाती है क्रोमियम की, ताकि you know chromium की प्लेटिंग से एक शाइन आ जाए उन पार्ट्स के ऊपर, कुछ इस तरीके से। तो objects that are electroplated are door handles, taps, rims of cycles, showers and the handle bars of cycles and the bikes, gas burners, tin cans, uh, metallic almirahs, buckles of belts, etcetera. तो ये आपने आसपास आप you know थोड़ा सा नज़र घुमा करके देखो, एक्सप्लोर करके देखो कि कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो कि इलेक्ट्रोप्लेटेड हैं। ये आपके लेवल पे करने वाला सवाल है, लेकिन फिर भी मैंने आपको एग्जाम्पल के तौर पे कुछ सामान बता दिए हैं जो कि क्या होते हैं, आर इलेक्ट्रोप्लेटेड। चलिए अब हम बात करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की कि the process that you saw in activity 14.7। अब सबसे पहले तो हमको 14.7 एक्टिविटी देखनी पड़ेगी, तब हमको ये वाला क्वेश्चन समझ में आएगा। तो अभी इस क्वेश्चन को हम स्किप करते हैं और हम आ जाते हैं कहाँ, एक्टिविटीज़ के ऊपर। एक एक करके सभी एक्टिविटीज़ हम डिस्कस कर लेते हैं। ये जो एक्टिविटी है ये दी गई है आपकी एनसीईआरटी के टेक्स्ट बुक के पेज नंबर 173 पे। क्या बोला जा रहा है यहाँ पे कि join the free hands of a tester together for a moment. This completes the circuit of a tester and the bulb should glow. However, if the bulb does not glow, it means that the tester is not working. Can you think of the possible reasons? Is it possible that the connections are loose or the bulb is fused or your cells are used up? Check that all the connections are tight. If they are, then replace the bulb with another bulb. Now test if the tester is working or not. If it is still not working, then replace the cells with fresh cells. तो बेसिकली यहाँ पे हुआ क्या, आपको बोला जा रहा है कि एक टेस्टर है आपके पास, उसके दोनों ही जो फ्री एंड्स हैं उनको आपने ज्वाइन कर दिया है। इससे क्या होगा, जो सर्किट होगा टेस्टर का वो क्या हो जाएगा, कंप्लीट हो जाएगा और बल्ब को ग्लो करना चाहिए। अगर बल्ब ग्लो नहीं कर रहा है इसका मतलब क्या कि टेस्टर काम नहीं कर रहा है, ऑब्वियस सी बात है। टेस्टर का काम ही होता है ग्लो करना, अगर वो ग्लो नहीं कर रहा है इसका मतलब वो काम नहीं कर रहा है। Can you think of the possible reasons, क्या आप पॉसिबल रीजंस बता सकते हो कि टेस्टर का जो बल्ब है वो ग्लो क्यों नहीं कर रहा है? Is it possible that the connections are loose? Possible है कि जो भी हमने कनेक्शंस बिठाए हैं सर्किट में वो लूज हैं। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, अच्छा ये भी पॉसिबल है कि जो बल्ब हमने लिया है वो कैसा है, फ्यूज़ है। और ये भी पॉसिबल है कि जो सेल हमने यूज़ करे हैं सर्किट में वो कैसे हैं, एग्जॉस्ट हो चुके हैं। तो चेक ऑल द कनेक्शंस, ये करें, ये आप मेक श्योर करिए कि जो भी आपने कनेक्शंस किए हैं सर्किट में वो एकदम टाइट हैं। इसके बाद में बल्ब को आप एक नए बल्ब से जो है ना रिप्लेस कर दीजिए। अब इतना करने के बाद भी अगर टेस्टर नहीं जल रहा है तो हो सकता है कि जो बैटरी है वो काम नहीं आ रही है, तो बैटरी को या जो पुराने सेल्स हैं उनको आप नए सेल से रिप्लेस कर दीजिए।
In this activity if the bulb does not glow it means that either the connection of the circuit are loose या बल्ब फ्यूज है या सेल्स कैसे हैं यूज्ड अप हैं। If the tester is working, it can be used to test the materials whether it is a conductor or non-conductor of electricity. तो बेसिकली इस एक्टिविटी में आपसे पूछा कम गया है, आपको इन्फॉर्मेशन ज़्यादा दी गई है कि अगर किसी सर्किट में टेस्टर ग्लो नहीं कर रहा है, टेस्टर का बल्ब ग्लो नहीं कर रहा है, तो उसके अलग-अलग रीज़न हो सकते हैं कि आपने कनेक्शंस ठीक से नहीं बिठाए हैं, बल्ब आपका ऑलरेडी फ्यूज्ड है, जो आपने सेल की जो बैटरी यूज़ करी है वो कैसी है, ऑलरेडी एग्जॉस्ट है। तो कुल मिलाकर के आपको सीधे कंक्लूजन पे जंप नहीं करना है कि भाई अगर बल्ब नहीं ग्लो कर रहा है टेस्टर का, इसका मतलब क्या कि लिक्विड ही ख़राब है, लिक्विड क्या है, पुअर कंडक्टर है इलेक्ट्रिसिटी का या एक इंसुलेटर है। नहीं, ऐसा नहीं है, वो कंडक्शन करवा रहा है लेकिन आ, जो बल्ब है टेस्टर का वो काम नहीं कर रहा है क्योंकि कनेक्शन हमने नहीं बिठाए हैं प्रॉपरली, टाइटली, बल्ब फ्यूज़ है, जो बैटरी है वो ही जो है ना काम नहीं कर रही, तो ऑब्वियसली बात है जो पूरा सर्किट होगा उसमें करंट कहाँ से फ्लो करेगा। तो कुल मिलाकर के इस एक्टिविटी में इंफॉर्मेशन ज़्यादा है और सवाल आपसे कम पूछा गया है। नेक्स्ट एक्टिविटी पे आते हैं जो कि आपकी एनसीईआरटी के टेक्स्ट बुक के पेज नंबर सेवन, सेवन सेवेंटी थ्री नहीं, ये वन सेवेंटी थ्री होगा, ठीक है ना, वन सेवेंटी थ्री पे दी गई है कि collect a few small plastic या rubber caps of discarded bottle and then clean them. Pour 1 teaspoon of lemon juice या vinegar in one cap. Bring your tester over this cap and let the ends of the tester clips tester dip into lemon juice या vinegar as shown in the figure. Take care at the ends are not more than 1 centimeter apart. At the same time, do not touch each other. Does the bulb of the tester glow? Does lemon juice या vinegar conduct electricity? How could you classify lemon juice या vinegar a good conductor or a poor conductor? यानी कि आपको कुछ इस तरीके का पूरा you know सेटअप बनाना है और इस सेटअप में आपको जो बेकार की जो डिस्कार्डेड प्लास्टिक की बॉटल्स होती है ना, उनके आपको कैप्स लेने हैं। कैप में आपने करना क्या है कि या तो लेमन जूस ले लो या विनेगर ले लो, या आप दोनों के साथ ही जो है ना टेस्ट परफॉर्म कर सकते हो। हाँ, लेकिन सेपरेटली आपको लेना है, यानी कि एक कैप में आप विनेगर लोगे तो दूसरे कैप में आपको लेमन जूस लेना है। फिर इसके बाद में जब आप टेस्टर के दोनों एंड्स को आप सोल्यूशन में डिप करोगे तो मेक श्योर करिए कि दोनों ही जो एंड्स हैं वो वन सेंटीमीटर अपार्ट हो और एक दूसरे को टच ना कर रहे हों। Does the bulb of the tester glow? Does lemon juice या विनेगर कंडक्ट इलेक्ट्रिसिटी? तो क्या इतना करने पर इस पूरे सेटअप में बल्ब ग्लो करेगा? क्या विनेगर और लेमन जूस इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन करवाते हैं? आप कैसे क्लासिफाई करेंगे विनेगर या लेमन जूस को, अच्छे कंडक्टर्स या पुअर कंडक्टर्स? तो इसका जवाब क्या हो सकता है कि in this activity the bulb glows, which shows that lemon juice and vinegar both conducts electricity, hence they are good conductors of electricity. भाई लेमन जूस में क्या होता है? सिट्रिक एसिड होता है। कहाँ गया लेमन जूस? ये रहा। इसमें क्या होता है? सिट्रिक एसिड होता है। इसके अलावा जो विनेगर है उसमें क्या होता है? एसिटिक एसिड होता है।
तो दोनों में ही क्या है, माइल्ड ईडेबल एसिड्स हैं। एसिड्स तो मतलब क्या, उनके पास आयंस भी होंगे, और जहाँ आयंस हुए किसी भी लिक्विड या किसी भी सोल्यूशन के पास, तो वो लिक्विड, वो सोल्यूशन क्या करेगा, Electric Current को अपने थ्रू अलाउ करेगा, अपने थ्रू पास होने देगा। तो इस केस में आप बोल सकते हो कि जब आप एसिडिक एसिड को या सॉरी विनेगर को या लेमन जूस को आप क्या ले रहे हो, एक, एक, एक आप बोल सकते हो कि इलेक्ट्रोलाइट ले रहे हो, तो डेफिनेटली जो बल्ब है सर्किट में वो ग्लो करेगा। क्यों? क्योंकि इन दोनों ही लिक्विड्स के थ्रू Electric Current पास होगा। ये बल्ब, ये जो करंट है ये कहाँ जाएगा, बल्ब में जाएगा। बल्ब के फिलामेंट्स जो है ना वो ग्लो करने लगेंगे, और अगर बल्ब के फिलामेंट्स ग्लो कर रहे हैं इसका मतलब क्या कि जो लिक्विड आपने लिया है सर्किट में वो कैसा है, कंडक्टर है इलेक्ट्रिसिटी का। आई बात समझ में? चलिए देखा जाए तो विनेगर और लेमन जूस की अगर, अ, you know conductivity को चेक करना है तो हमें बल्ब नहीं, हमें कंपास लेना चाहिए। क्यों? क्योंकि जो बल्ब है वो वीक करंट को डिटेक्ट नहीं कर पाता है, और लेमन जूस और विनेगर जो होते हैं ये कंडक्टर तो होते हैं इलेक्ट्रिसिटी के, लेकिन इतने अच्छे नहीं होते हैं इन, क्योंकि इनके पास जो आयंस है वो क्या होते हैं, थोड़े से कम होते हैं। आयंस तो है लेकिन कम है, जिसके कारण करंट का कंडक्शन तो होगा लेकिन कम होगा। तो सफिशेंट हो सकता है कि करंट बल्ब तक ना पहुंचे, जिसके कारण जो बल्ब है वो प्रॉपरली आप बोल सकते हो कि ग्लो ना कर पाए। ठीक है, तो to be on a safer side हम क्या करते हैं, हम जो है कंपास नीडल का यूज़ करते हैं वीक एसिड्स की जो कंडक्टिविटी है उसको चेक करने के लिए। एनीवेज, नेक्स्ट एक्टिविटी क्या है, एक्टिविटी 3 पेज नंबर 174 पे दी गई है कि take the tray from inside a discarded match box, matchbox, wrap an electric wire a few times around the tray. Place a small compass needle inside it. Now connect one free end of the wire to the terminal of a battery. Leave the other free end. Take another piece of wire and connect it to the terminal of the battery, to the other terminal of the battery. Join the free ends of the two wires. Uh, the compass needle show deflection. Your tester with the two free ends of the wire is ready. Now repeat activity 14.2 using this tect-, uh, tester. 14.2 मतलब कौन सी? यही वाली, लेमन जूस वाली और विनेगर वाली। जैसे, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि जब भी हम लेमन जूस या विनेगर के साथ you know activity perform करते हैं तो बल्ब लेने से अच्छा है हम क्या करें, कंपास, वो जो नेविगेशन के लिए जो हम यूज़ करते हैं कंपास, वो ले लें along with its magnetic needle. क्यों? क्योंकि ये वाला जो सेटअप है ना, जो कंपास की जो नीडल है, ये वीक करंट को भी सर्किट में डिटेक्ट कर लेता है। तो यहाँ पे आपको कंपास बनाना ही सिखाया जा रहा है कि आप कैसे कंपास बना सकते हो।
फिर इसके बाद में बोला गया है कि आप एक्टिविटी 14.2 रिपीट करिए इस टेस्टर के साथ। Do you find a deflection in the compass needle the moment you dip the free ends of the tester in lemon juice? Take out the ends of the tester from the lemon juice, dip them in water and then wipe them dry. Repeat the activity with other liquids such as tap water, vegetable oil, milk, honey. Remember to wash and wipe the ends of the tester after testing each liquid. In each case, observe whether the magnetic needle shows deflection or not. Record your observations in table 14.1. देखा जाए तो कुल मिलाकर के यहाँ पे आपके पास जो है ना बहुत सारे सोल्यूशंस आने वाले हैं। लेमन जूस, विनेगर, तेल, मिल्क, हनी, टैप वाटर, इन सभी सोल्यूशंस के साथ में आपको क्या करना है, ये वाली एक्टिविटी परफॉर्म करनी है, यानी कि आपको देखना है कि क्या ये सभी के सभी लिक्विड्स इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन करवा पा रहे हैं या नहीं करवा पा रहे हैं। तो आपका रिजल्ट क्या आएगा, देखो मैं आपको ऑलरेडी बता चुकी हूँ कि जो कंपास का जो नीडल है वो किस तरीके से काम करता है, ठीक है ना। तो अब उस चीज़ को हम दोबारा रिपीट नहीं करेंगे, अब हम सिर्फ इतना देख रहे हैं कि किस तरीके से अलग-अलग जो लिक्विड्स हैं वो डिफ्लेक्शन लेकर के आ पा रहे हैं या नहीं ला पा रहे हैं। लेमन जूस के साथ में डिफ्लेक्शन होगा, बिल्कुल होगा। विनेगर के साथ बिल्कुल होगा। टैप वाटर के साथ होगा, बिल्कुल होगा। क्यों? क्योंकि टैप वाटर में क्या होते हैं, सॉल्ट्स होते हैं। भाई किसी भी सोल्यूशन को, किसी भी लिक्विड को अगर इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करवाना है तो उसके पास आयंस होने चाहिए। इसके पास सिट्रिक एसिड के आयंस हैं, इसके पास एसिटिक एसिड के आयंस हैं, टैप वाटर के पास सॉल्ट्स के आयंस हैं, वेजिटेबल आयंस के, वेजिटेबल ऑयल के पास कोई भी आयंस नहीं है, तो यहाँ पे डिफ्लेक्शन नहीं होगा। मिल्क के पास भी कोई आयंस हैं क्या? बिल्कुल है। तो मिल्क के पास हम बोलते हैं कि आयंस होंगे तो वो कंडक्टर होगा इलेक्ट्रिसिटी का, यानी कि डिफ्लेक्शन यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। इसके अलावा अगर हम बात करें किसकी, हनी की, तो हनी में कोई भी जो है ना वो नहीं है आपके पास, आप बोल सकते हो कि आयंस नहीं है, तो डिफ्लेक्शन नहीं होगा। सोडा के पास में आयंस होते हैं, डिफ्लेक्शन होगा। डिस्टिल्ड वाटर के पास में आयंस नहीं होंगे, ऑब्वियस सी बात है। केरोसिन ऑयल में भी हम बोल रहे हैं कि आयंस नहीं होंगे। कर्ड और पानी को अगर हम देखें तो आयंस होंगे इनमें, तो डिफ्लेक्शन होगा। Thus lemon juice, vinegar, tap water, milk, curd water, sorry curd and water, soda, ये सब के सब क्या है, गुड कंडक्टर्स हैं। भाई जो भी इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन करवा पा रहे हैं, जिनके पास भी आयंस हैं, वो क्या करेंगे, डिफ्लेक्शन शो करेंगे। और अगर वो डिफ्लेक्शन हो रहा है, इसका मतलब क्या कि वो सभी के सभी अच्छे कंडक्टर्स हैं। जिनमें डिफ्लेक्शन नहीं हो रहा है, जैसे कि डिस्टिल वाटर हो गया, हनी हो गया, वो पुअर कंडक्टर्स हैं। तो कंक्लूजन यहाँ पे क्या निकलता है कि lemon juice, vinegar, tap water, milk, curd water, soda, ये सब के सब क्या है, अच्छे कंडक्टर्स हैं इलेक्ट्रिसिटी के। On the other hand vegetable oil, honey, kerosene oil, distilled water, ये सब के सब क्या है, पुअर कंडक्टर्स हैं इलेक्ट्रिसिटी के। Is that clear? चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट एक्टिविटी पे आते हैं। पेज नंबर 175 पे दी गई है कि take about two, two teaspoonfuls of distilled water in a clean and dry plastic या rubber cap of a bottle.
Use the tester to test whether distilled water conducts electricity or not. What do you find? Does distilled water conduct electricity? No, of course. Now dissolve a pinch of common salt in distilled water. Again test. What do you conclude this time? हम सबको पता है कि डिस्टिल्ड वाटर में आयंस नहीं होते हैं। जब आयंस नहीं होंगे तो इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन नहीं होगा। लेकिन अगर हमने एक पिंच कॉमन सॉल्ट डाल दिया है तो आयंस आ ही जाएंगे ना भाई। अगर आपने डिस्टिल्ड वाटर में एक पिंच ही सही कॉमन सॉल्ट डाला है तो उसके आयंस आ जाएंगे, और अगर आयंस आ जाएंगे इसका मतलब क्या कि अब वो आसानी से क्या करेगा, पानी इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन करवाएगा। तो इसके ऊपर भी हम ऑलरेडी बात कर चुके हैं, तो बार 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 बात करने का मतलब नहीं बनता है। If the tester is put in distilled water, the bulb of the tester does not glow. This shows that distilled water does not conduct electricity. But when salt is dissolved in distilled water and then, and then again tested, the bulb glows, which shows that water containing salts conduct electricity. Thus, water which is free of salts are poor conductors, while water with salts is a good conductor of electricity. चलिए नेक्स्ट क्या है, एक्टिविटी 5 पेज नंबर 176 पे दी गई है कि टेक, ये जेक नहीं होगा, ये टेक होगा। टेक 3 क्लीन प्लास्टिक या rubber caps of bottles, pour about 2 teaspoon. अच्छा ये रिपीट हो रही है क्या? नहीं, ठीक है। Pour 2 teaspoon full of distilled water in each of them. Add a few drops of lemon juice या dilute hydrochloric acid to distilled water in one cap. Now in the cap, in the second cap containing distilled water, add a few drops of base such as caustic soda या potassium iodide. Add a little sugar to the distilled water in the third cap and dissolve it. Test which solutions conduct electricity and which do not. What results do you obtain? तो बेसिकली आपको 3 कैप लेनी है, तीनों ही कैप में आपको डिस्टिल्ड वाटर डालना है। पहली वाली कैप में डिस्टिल्ड वाटर के साथ में आप लेमन जूस डालोगे या एच सी एल डालोगे डाइल्यूट वाला। दूसरी वाली कैप में आप डिस्टिल्ड वाटर के साथ में क्या डाल दोगे, कॉस्टिक सोडा यानी कि बेस डाल दोगे। तीसरी वाली में आप शक्कर डालोगे डिस्टिल्ड वाटर के साथ में, और फिर तीनों को ही आप क्या करोगे, टेस्ट करोगे। तो कौन से वाले सोल्यूशन में आपको you know electricity का कंडक्शन मिलेगा, तो जिसमें आपने एच सी एल या लेमन जूस डाला है वो वाले सोल्यूशन में आपको कंडक्शन मिलेगा इलेक्ट्रिसिटी का। क्यों? एसिड डाला है ना, तो एसिड के पास तो आयंस होते हैं। सिमिलरली उस वाले डिस्टिल्ड वाटर में जिसमें कि आपने बेस डाला है, जैसे कि कॉस्टिक सोडा हो गया, कॉस्टिक सोडा मतलब कि एन ए ओ एच हो गया या पोटेशियम आयोडाइड हो गया, तो ऐसे बेस को जब आप पानी में डालोगे तो इन बेस के आयंस आ जाएंगे पानी में, डिस्टिल्ड वाटर में, यानी कि अब वो पानी क्या करेगा, कंडक्शन करवाएगा। फिर इसके बाद में जब आपने शक्कर डाली है तीसरे वाली कैप में जिसमें कि आपने you know शक्कर डाली है डिस्टिल्ड वाटर में, क्या वहां पे आपको इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन मिलेगा?
नहीं, नहीं मिलेगा, क्योंकि शक्कर के पानी में कोई आयंस नहीं होते हैं और जहां आयंस नहीं होंगे वहां पे कोई इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन नहीं होगा। तो पहली और दूसरी कैप में आपको कंडक्शन मिलेगा, तीसरी में जिसमें कि आपने डिस्टिल वाटर में शक्कर डाला है उसमें आपको कंडक्शन नहीं मिलेगा। चलिए नेक्स्ट क्या है एक्टिविटी, पेज नंबर 176 पे दी गई है कि take out carbon rod carefully from the two discarded cells, clean their metal caps, uh, with sandpaper, wrap copper wires around the metal caps or the carbon rods and join them to a battery. We call these two rods electrodes. You may take two iron nails about 6 centimeter long. Pour a cupful of water in a glass or plastic bowl. Add a teaspoon of salt or a few drops of lemon juice to water to make it more conducting. Now immense, sorry, now immerse the electrodes in the solution. Make sure that the metal caps of the carbon rods are outside the water. Wait for 3 to 4 minutes. Observe the electrodes carefully. Do you notice any gas bubbles near the electrodes? Can we call the change taking place in the solution a chemical change? Recall the definition of a chemical change that you learned in class 7th. तो बेसिकली यहाँ पे हुआ क्या कि आपने जो भी सेटअप लिया था, ठीक है ना, उसमें आपने कार्बन रॉड्स ली थी, पानी लिया था, पानी को और कंडक्टिंग बनाने के लिए, है ना, पानी भी आपने कौन सा लिया था, I guess आपने टैप वाटर ही लिया था, लेट मी चेक। हाँ, तो यहाँ पे आप बोल सकते हो कि आपने सिंपल पानी लिया था और उसको और कंडक्टिंग बनाने के लिए आपने उसमें कुछ ड्रॉप्स लेमन जूस के डाल दी हैं या उसमें नमक डाल दिया है। अब होगा क्या, क्या यहाँ पे आपको कोई भी गैस के बबल्स बनते हुए नजर आएंगे? हाँ बिल्कुल, यहाँ पे हमें हाइड्रोजन और हाइड्रोजन गैस और ऑक्सीजन गैस के बबल्स बनते हुए नजर आएंगे। On passing the electric current through the conducting solution of lemon juice and water, chemical reaction takes place, water is disassociated. भाई पानी में अगर आप Electric Current फ्लो करवाओगे तो क्या होगा, पानी टूटेगा किसमें, H पॉजिटिव आयंस में और OH नेगेटिव आयंस में, ठीक है, H पॉजिटिव आयंस में और OH नेगेटिव आयंस में। Water is dissociated into its constituent gases, that is hydrogen and oxygen. Oxygen bubbles are formed on the electrode connected to the positive terminal of the battery and hydrogen bubbles are formed on the electrode, uh, on the other electrode. तो बेसिकली जब पानी में आप Electric Current पास करवाते हो तो वो अपने आयंस में टूटता है। आयंस में टूटने के अलावा पानी से अब क्या बन जाता है, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन गैसेस बन जाती हैं, जिसके ऊपर ऑलरेडी हमने अपने प्रीवियस सेशन में बात करी हुई है। तो यहाँ पे आप बोल सकते हो कि बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से जो इलेक्ट्रोड जुड़ा हुआ है, यानी कि जो एनोड है, वहां पे आपको क्या मिलेगा, ऑक्सीजन गैस मिलेगी, और कैथोड पे आपको क्या मिलेगा, हाइड्रोजन गैस मिलेगी। तो डेफिनेटली यहाँ पे आप बोल सकते हो कि ये केमिकल चेंज है। क्यों? पानी जो टूटा है अपने आप बोल सकते हो कि रिस्पेक्टिव कॉन्स्टिट्यूएंट गैसेस में, ये क्या है, एक केमिकल चेंज ही है, बाकायदा एक केमिकल रिएक्शन हुई है। पानी का जो टूटना है, जो उसका डिसएसोसिएशन है, तो डिसएसोसिएशन क्या होता है, केमिकल रिएक्शन ही होती है। तो यहाँ पे केमिकल रिएक्शन हुई है, यहाँ पे केमिकल चेंज हुआ है। क्यों हुआ है? क्योंकि Electric Current को आपने पास करवाया है। तो change of colour of solution may occur depending on what the solution and electrodes are used. This process is known as chemical effects of electric current. तो ये क्या है, किसी चीज़ का बनना, मतलब कि गैसेस, गैस बबल्स का बनना, कलर चेंज होना सोल्यूशन का, किसी इलेक्ट्रोड के ऊपर मेटल का डिपोजिशन, ये सब के सब क्या है, Electric Current के ही केमिकल इफेक्ट्स हैं। चलिए नेक्स्ट एक्टिविटी क्या है, पेज नंबर 177 पे दी गई है कि we will need copper sulphate and two copper plates of size around uh, 10 centimeter and 4 centimeter. Take 250 ml of distilled water in a clean and dry beaker. Dissolve 2 teaspoonfuls of copper sulfate in it. Add a few drops of dilute sulfuric acid to copper sulfate solution to make it more conducting. Clean copper plates with sandpaper. Now rinse them with water and dry them. Connect the copper plates to the terminal of a battery and immerse them in copper sulfate solution. तो कुछ इस तरीके से आपको करना है कि कॉपर सल्फेट सोल्यूशन ही आपको लेना है, और इसके अलावा आप क्या कर रहे हो, कॉपर सल्फेट सोल्यूशन तो आपने ले लिया है, ठीक है ना। इसके अलावा आप क्या कर रहे हो, टू कॉपर प्लेट्स भी ले रहे हो, ठीक है। और डिस्टिल वाटर में आपने क्या करा है, कॉपर सल्फेट का जो यू नो पाउडर है वो आपने डाल दिया है, तो आपके पास सोल्यूशन आ चुका है। कॉपर प्लेट्स को आपको सैंड पेपर से प्रॉपरली साफ करना है और इसके बाद में पानी से उसको धोना है और सुखाना है। इसके बाद में आपको दोनों ही प्लेट्स को बैटरी के साथ में कनेक्ट करना है, बैटरी के टर्मिनल्स के साथ में कनेक्ट करना है। Allow the current to pass for about 15 minutes. Now remove the electrodes from the solution and look at them carefully. Do you find any difference in one of them? Do you find a coating over it? What color is the coating? Note down the terminal of the battery which is which this electrode is connected. तो बेसिकली जब आप पूरी प्रोसेस करोगे पंद्रह से मिनट, पंद्रह मिनट के लिए होने देना, इसके बाद में इसको रोक लेना। रोकने के बाद में क्या दोनों ही इलेक्ट्रोड्स में आपको कुछ डिफरेंस मिलेगा? हाँ बिल्कुल मिलेगा। होगा क्या कि आपने जो कॉपर सल्फेट सोल्यूशन लिया है, आपने जो कॉपर सल्फेट सोल्यूशन लिया है उसके जो आयंस हैं वो टूटेंगे। बेसिकली आपके पास कॉपर आयंस और सल्फेट आयंस आने वाले हैं। तो बैटरी का वो वाला टर्मिनल, मतलब बैटरी का जो नेगेटिव टर्मिनल है उससे अटैच्ड जो इलेक्ट्रोड होगा, ठीक है ना, उस इलेक्ट्रोड के ऊपर क्या होगा, नेगेटिव चार्ज होगा। तो कॉपर आयंस जैसे ही देखेंगे कि भाई हमारे ऊपर पॉजिटिव चार्ज है और सामने वाले प्लेट के ऊपर या सामने वाले इलेक्ट्रोड के ऊपर नेगेटिव चार्ज है, तो वो दौड़ते हुए इनके पास आ जाएंगे और इनसे जाकर के चिपक जाएंगे। कैसे? नेगेटिव इलेक्ट्रोड पे पहुंच करके या कैथोड पे पहुंच करके, कैथोड पे पहुंच करके क्या होगा, कि वो अपने आयंस खो देंगे, अपने चार्जेस खो देंगे कॉपर आयंस, और चार्जेस को खोने के बाद में वो क्या बन जाएंगे, कॉपर एटम्स। और कॉपर एटम्स हम बोलते हैं कि पूरे के पूरे इस कैथोड के ऊपर क्या हो जाएंगे, डिपॉजिट हो जाएंगे, जिसके कारण इसका कलर क्या हो जाएगा, ब्राउन हो जाएगा। लगातार इसके ऊपर कॉपर आकर के डिपॉजिट हो रहा है तो ऑब्वियस सी बात है इसका जो कलर है वो ब्राउन चेंज, मतलब ब्राउन ब्राउन हो जाएगा। अब ये कॉपर आयंस आ कहाँ से रहे थे, सोल्यूशन में से आ रहे थे। अब सोल्यूशन में कभी ना कभी कॉपर आयंस की कमी तो हो जाएगी। सोल्यूशन में जितने भी कॉपर आयंस हैं वो सभी के सभी कहाँ जा रहे हैं, इस कैथोड के ऊपर जाकर के चिपक रहे हैं, जाकर के अपने चार्जेस को लूज करते हैं और कॉपर एटम्स बन जाते हैं और इससे चिपक जाते हैं। लेकिन सोल्यूशन में कॉपर आयंस की जो कमी है उसको फिर बैलेंस कैसे किया जाए, तो ये जो आपने दूसरा कॉपर की प्लेट रख के रखी है ना, इस प्लेट में है क्या, बेसिकली ये प्लेट कैसी है, ये इम्प्योर कॉपर प्लेट है। तो इसमें जितने भी कॉपर के एटम्स होंगे ना, वो सभी के सभी कॉपर एटम्स चार्जेस को गेन करके कहाँ आ जाएंगे, सोल्यूशन में आ जाएंगे। और सोल्यूशन से जो कॉपर आयंस कैथोड के ऊपर जाकर के चिपक रहे हैं, तो सोल्यूशन में जो कॉपर आयंस की कमी हो रही है उस कमी को पूरा करने के लिए इस प्लेट में से कॉपर एटम्स आयंस की फॉर्म में बाहर निकलेंगे और यहाँ पे कॉपर आयंस आते जाएंगे। इसका मतलब क्या कि सोल्यूशन में कॉपर आयंस रहेंगे ही रहेंगे। सोल्यूशन क्या है इसका, after removing the electrodes from the solution we find that the copper metal gets deposited on the plate at the negative terminal of the battery. It is concluded that when electric current is passed through copper sulfate solution, copper sulfate disassociate होता है कॉपर आयंस में, सल्फेट आयंस में। The free copper atoms, sorry, जो फ्री कॉपर आयंस हैं वो डिपॉजिट हो जाते हैं प्लेट के ऊपर जो कि कैथोड की तरह बिहेव कर रही है। Gradually a layer of copper builds up on the plate, this is known as what, electroplating. अब एक्टिविटी सेवन हमने कर ली है, तो जो हमारा लास्ट क्वेश्चन था वो अब हमसे बन जाएगा कि जो हमने, अच्छा वो कहाँ गया क्वेश्चन, ये रहा। तो लास्ट एक्टिविटी जो हमने अभी देखी है वो क्या है, प्योरिफिकेशन ऑफ कॉपर है। A thin plate of pure copper and a thick rod of impure copper are used as electrodes. Copper from impure rod is sought to be transferred to the thin copper plate. Which electrode should be attached to the positive terminal of the battery and why? तो बेसिकली यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, कॉपर का प्योरिफिकेशन देख सकते हैं कि हमने जो एक मोटी सी रॉड ली थी इम्प्योर की, इम्प्योर कॉपर की, और वहीं हमने एक पतली सी रॉड ली थी प्योर कॉपर की, और सोल्यूशन हमने कौन सा लिया था, कॉपर सल्फेट लिया था, तो उसके आयंस आ गए थे। तो सोल्यूशन में जितने भी कॉपर आयंस थे वो सभी के सभी जो पतली सी जो हमने you know pure copper की जो प्लेट ली थी हमने पतली सी, जिसको कि हमने कैथोड के समान जो बिहेव कर रहा था, जिसको हमने बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल से जोड़ा हुआ था, तो पूरा का पूरा जो कॉपर आयंस है वो उसी कैथोड के ऊपर, उसी प्योर कॉपर प्लेट के ऊपर आकर के डिपॉजिट हो रहा था। और जो भी जगह बन रही थी सोल्यूशन में कॉपर आयंस की, उस जगह को भरने के लिए जो इम्प्योर कॉपर मेटल की जो रॉड थी वहां से कॉपर एटम्स निकल निकल के बाहर आ रहे थे। तो इस पूरी प्रोसेस के बाद में क्या होगा, जो प्योर मेटल की जो रॉड होगी वो मोटी हो जाएगी और इम्प्योर कॉपर मेटल की जो रॉड है वो पतली हो जाएगी।
तो यहाँ पे हुआ क्या, The thick rod of impure copper plate is to be attached to the positive terminal of the battery because when electric current is passed through the copper sulfate solution, it gets disassociated into copper and sulfate. The free copper being positively charged attract हो जाएंगे कहाँ, कैथोड के ऊपर। On the other hand, loss of copper from the solution is regained from the impure copper rod which is attached to the positive terminal of the battery. ठीक है, तो कुछ इस तरीके से हम ये चैप्टर को अब फिनिश करते हैं। क्वेश्चंस हमने डिस्कस कर लिए हैं, एक्टिविटीज़ हमने डिस्कस कर ली हैं। तो अब हम मिलेंगे अपने नेक्स्ट सेशन में और नेक्स्ट सेशन में हम नए चैप्टर को शुरू करेंगे। लेकिन तब तक आप क्या करेंगे, आप विजिट कर लीजिए हमारी ऑफिशियल वेबसाइट Magnet Brains डॉट कॉम। जैसे ही विजिट करोगे आपके सामने आएगा ये वाला पेज जहाँ पे लिखा रहेगा India number one hundred percent free online education platform, जहाँ पे आपके पास क्लास ट्वेल्व से लेकर के किंडरगार्टन तक के सभी कोर्सेज होंगे अवेलेबल। class 8 science को जैसे ही आप क्लिक करोगे आपके सामने आ जाएगा ये वाला page, class 8 science N C E R T by Vibhuti Khare. अब अभी तक हमने class 8 science के जितने भी चैप्टर्स कर लिए हैं, जो भी हम कर रहे हैं, सभी चैप्टर्स के सभी लेक्चर्स यहाँ पे आपको एकदम प्रॉपर्ली सीक्वेंस में अरेंज मिल जाएंगे। प्लस यहाँ पे आपको सभी टॉपिक्स के होते हैं नोट्स भी available. So do visit our official website, कौन सी वाली, यही वाली, Magnet Brains dot com. Till then keep learning with Magnet Brains. Thank you for.